Hey guys, this is Kuldeep and you watching UPSC library. So आज के लेक्चर में हम देखेंगे ज्योग्राफी की क्लास नाइन्थ की एनसीईआरटी के बारे में। सो, ये क्लास नाइन्थ ज्योग्राफी की एनसीईआरटी जो है ये है INDIAN GEOGRAPHY और ये लेक्चर है पहला। सो, इस पहले लेक्चर में हम देखेंगे चैप्टर नंबर वन के बारे में। ऐसे ये सीरीज चलते है कि वन टू थ्री करके। तो ये चैप्टर जो क्लास नाइन की एनसीईआरटी की INDIAN GEOGRAPHY, तो ये इन्हीं लेक्चर में ये कंप्लीट करा दी जाएगी। ऐसे ही आगे जाके नेक्स्ट लेक्चर आते रहेंगे और इसी वजह से इसमें ये वीडियो लेक्चर में ही आपकी जो INDIAN GEOGRAPHY है वो कंप्लीट हो जाएगी। सो, आज के लेक्चर में हम देर पहले देखेंगे चैप्टर वन के बारे में, जो है पहला चैप्टर है Indian size and location. So इसमें देखेंगे इंडिया के पहले साइज़ के बारे में देखेंगे, फिर उसको एंड उसकी लोकेशन के बारे में देखेंगे, वो ये काफ़ी ज़्यादा पूछा जाता है। सो, अगर आपने UPSC library को सब्सक्राइब नहीं किया तो UPSC library को आप सब्सक्राइब भी कर सकते हैं और आप टेलीग्राम, फेसबुक और इंस्टाग्राम पर UPSC library को फॉलो कर सकते हैं। लिंक्स वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दी हुई हैं, आप जाके फॉलो कर लेना। सो, इंडिया, जिसको भारत भी बोलते हैं, जिसका नाम हिंदी में भारत और इंग्लिश में इंडिया बोलते हैं। सो, जो एनसीईआरटी में लिखा है तो वो मैंने इसमें इसमें स्लाइड्स में बना दिया है, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट वो मैंने लिखा है और भी चीज़ें। सो इंडिया जो कि is one of the ancient civilization in the world, मतलब जो वर्ल्ड में जो सिविलाइजेशन है ना उनमें एंशिएंट सिविलाइजेशन इंडिया उनमें से एक एक है। और इंडिया की सिविलाइजेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जिसमें कि इंडस वाली हो गए, काफ़ी मोस्ट फेमस है और काफ़ी एग्जाम में पूछी जा सकती इंडस सिविलाइजेशन हो गया, उसमें काफ़ी सारे पॉइंट्स हैं जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एंशिएंट हिस्ट्री में जो आती है। सो, एक ancient civilization one of the one of the ancient civilization जो कि वर्ल्ड में, also it has achieved multifaceted socio economic progress during the last five decade. मतलब लास्ट फाइव डिकेड में, मतलब एक डिकेड में होते हैं दस साल, तो पाँच में हो गए पचास साल। तो इसमें बोला गया है कि इंडिया जो लास्ट पचास सालों में जो अचीव वो काफ़ी ज़्यादा हो गया। मतलब इसमें इंडिया न्यूक्लियर कंट्री भी बना हुआ है, इसमें न्यूक्लियर इंडिया के पास खुद का ऐसी कंपनी है जिसको हम इसरो बोलते हैं, जो खुद के अपने रॉकेट लॉन्च भी कर सकते हैं। इंडिया चंद्रमा पर, मून पर भी गए, मून पर काफ़ी सारे मिशन है इंडिया के। और इंडिया मून के अलावा जो मंगलयान है, वो मंगलयान वो कहाँ गया था, वो मार्स पर गया था। सो मार्स पर भी गया। तो ऐसे कर करके इंडियन ब्लास्ट के जो पचास सालों में काफ़ी चीज़ें अचीव की हैं जो काफ़ी कंट्रियाँ अभी तक नहीं कर पाई हैं। और इंडिया इन्हीं इन्हीं पास पचास सालों में इंडिया की जो जीडीपी है वो फिफ्थ लार्जेस्ट जीडीपी है। सो ये नहीं बताया गया है कि इंडिया से पचास सालों में काफ़ी काफ़ी सारी चीज़ें अचीव की गई हैं। सो ऐसे ये बताया। सो और इसके अलावा It has move forward displaying remarkable progress in the field of, उसने बोला है कि ऐसे जो इंडिया की जो, जो प्रोग्रेस है वो काफ़ी और ज़्यादा आगे बढ़ती जा रही है, और जो रिमार्केबल लाइक और उसमें अलग अलग सेक्टर बताएँगे, हम अलग अलग फील्ड बताएँगे, लाइक एग्रीकल्चर फील्ड में भी इंडिया की जो प्रोग्रेस है वो काफ़ी ज़्यादा है, क्योंकि इंडिया को एग्रीकल्चर मतलब कृषि प्रधान देश जिसको बोलते हैं, बोला जाता है इंडिया को। सो इसी चीज़ में बोला कि एग्रीकल्चर फील्ड में भी इंडिया ने काफ़ी अच्छा प्रोग्रेस हासिल किया। इंडस्ट्री में हो गया, इंडस्ट्री में लाइक इंडिया की काफ़ी सारी कंपनी सार्को मतलब बेल हो गया, स्टील में काफ़ी सारी स्टील में तो नंबर वन या नंबर टू है इंडिया, ऐसी काफ़ी सारी कंपनी है वो काफ़ी हैं। और रिलायंस इंडस्ट्रीज़ हो गया, ये हो, और टाटा हो गया, टेस्ट। सो इन सब चीज़ों में ना इंडस्ट्री में काफ़ी सारा इंडियन क्या है, लाइक टेक्नोलॉजी में हो गया, तो टेक्नोलॉजी में जो सॉफ्टवेयर है या और आईटी, इंडिया का जो आईटी हब है, जो इंडिया का जो आईटी है वो काफ़ी ज़्यादा वर्ल्ड में फेमस है, अपनी सर्विसेज प्रोवाइड करता है इंडिया बाकी अदर कंट्रीज़ में। देन ओवरऑल इकोनॉमिक डेवलपमेंट है जो इंडिया में वो काफ़ी अच्छा है। इसी चीज़ की वजह से इंडिया की जी डी पी है वो फिफ्थ लार्जेस्ट जी डी पी है। सो इस चीज़ को याद रखना। सो इस चीज़ को सब देखते हुए India has also contributed sign significantly to the making the world history, मतलब जो वर्ल्ड हिस्ट्री चल रही है तो इंडिया का जो कॉन्ट्रीब्यूशन है वो काफ़ी सिग्निफिकेंट है, मतलब काफ़ी इंपॉर्टेंट है जो वर्ल्ड हिस्ट्री में इंडिया का कॉन्ट्रीब्यूशन। सो इस चीज़ को आप याद रखना। देन इसके बाद ये है वर्ल्ड मैप। सो इस वर्ल्ड मैप में देखो इंडिया की जो पोजीशन काफ़ी एक स्ट्रेटेजिकल पोजीशन, बिकॉज इंडिया की जो एक्सेस है पूरे, पहले तो ये देखो पूरे को पूरा जो सी है उसका पूरा का नाम इंडियन ओशन है, जो कि इंडिया के नाम पर है, पहले तो ये हो गया। फिर जो इंडिया की जो लोकेशन है वो काफ़ी स्ट्रेटेजिक है, बिकॉज इंडिया का पूरा का पूरा एक्सेस सी का पूरा एक्सेस मिलता है, और यहाँ से वर्ल्ड का काफ़ी सारा ट्रेड, मतलब सेवेंटी से एट्टी परसेंट जो वर्ल्ड ट्रेड है, जो ऑयल है, वो सब यहीं से निकलते होते बाद की अदर कंट्रीज़ में जाता है। सो यहाँ से बिकॉज यहाँ से काफ़ी सारी कंट्रीज है जो ऑयल इम्पोर्ट मतलब ऑयल एक्सपोर्ट करती हैं बाकी अदर कंट्रीज़ को पूरे वर्ल्ड में, और इंडिया भी ऑयल कहीं से ही इम्पोर्ट करता है। सो यहाँ से जब भी जाता है वो काफ़ी सारे ट्रेड जाता है बाकी अदर कंट्रीज, यहाँ सुएज कनाल से होते हुए गया या फिर यहाँ से इस स्टेट से होते हुए गया। सो यह काफ़ी स्ट्रेटेजिक पोजीशन है। सो इस चीज़ को याद रखना कि इंडिया इन चीज़ों को एक्सेस करता है। अगर इन फ्यूचर अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है तो इंडिया यहाँ पर बहुत ईजिली और जल्दी यहाँ पर एक्शन ले सकता है। सो इसी वजह से और उसको पूरा का पूरा इंडियन ओशन का पूरा एक्सेस मिला हो काफ़ी ज़्यादा। देन इसके बाद में काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट स्टेट है यहाँ पर, सुएज कनाल हो गया, फिर यहाँ पर सॉरी यहाँ पे सारे काफ़ी सारे सुएज कनाल हो गया, यहाँ पर यहाँ स्ट्रेट ऑफ मलक्का हो गया, तो यहाँ, यहाँ पर स्ट्रेट ऑफ मलक्का होगा। सो काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट यहाँ पे स्टेट हैं जो इंडिया के लिए काफ़ी अच्छे हैं और उनके पास में है। तो अगर कोई भी फॉरेन कंट्री या कोई भी ऐसी कंट्री अगर इन पर, इन स्टेट पर अपना कब्जा करना चाहती है, इलीगली कुछ भी करना चाहता है, तो इंडिया बहुत ही जल्दी इन पर रेस्पॉन्स कर सकता है और उन पर एक्शन भी ले सकता है। और बाकी अदर कंट्रीज़ के साथ इंडिया की जो नेवी है वो अपनी एक्सरसाइज, एक्सरसाइज कंफर्म को एक्सरसाइज करते रहती है। सो ये भी चीज़ भी देखनी पड़ेगी। सो इंडिया को और इंडिया के जो ईस्ट में पहले तो यहाँ पर बे ऑफ बंगाल है और, और वेस्ट में अरेबियन सी है, तो ये भी है। इंडिया की आइलैंड कंट्री भी है, मतलब इंडिया में आइलैंड भी है, लाइक जो लग, इधर लक्षद्वीप हो गया वेस्ट में और ईस्ट में हो गया अंडमान निकोबार। इंडिया की पोजीशन में और, और इंडिया में सभी तरह के मौसम है, लाइक नॉर्थ में हो गया बर्फ़ भी पड़ती है, वेस्ट में रेगिस्तान भी है, साउथ में साउथ की तरह जो बीच हो गया विंटर्स में लाइक वैसे हो गया बीच कोस्टल एरिया भी है, और ईस्ट में तो ईस्ट वाला सर्दी गर्मी जो दोनों होता। और ये और जो एरिया जो इंडिया का यह पोजीशन है, इंडिया से वो कौन से ट्रॉपिक वो कैंसर वो, वो कर्क रेखा जो होती है वो यहाँ से होके जाते हैं। सो चीज़ को भी याद रखना। सो इस आगे चीज़ में देखते हैं। सो इनके यहाँ पर कॉल लोकेशन पता चलेगी। सो इंडिया इज होगी एक वास्ट कंट्री है, lying the entire to the northern hemisphere. जो फिगर जो उसमें दिखाई थी नदर्न हेमिस्फीयर में पूरा लाई करता है। और इसका जो मेन लैंड जो है वो कहाँ से कहाँ तक एक्सटेंड है, इन लैटिट्यूड्स को याद रखना। एट डिग्री फोर मिनट से लेके thirty seven degree nine minute तक लैटिट्यूड है। सो इसमें देखिए इस पिक में दिखाई पड़ेगा आपको। सो एट डिग्री से लेके यहाँ देखो, सो यहाँ से, यहाँ से एट डिग्री से लेके थर्टी सेवन यहाँ, यहाँ तक। सो ये मतलब ये जो इधर साइड जो लेटिट्यूड रहती है उनको लैटिट्यूड्स बोलते हैं, और जो स्टैंड हो गया उनको लॉन्गिट्यूड बोलते हैं। इन चीज़ को याद रखना। सो इस चीज़ में बताई जाएंगी। सो इस चीज़ को याद रखना। सो लैटिट्यूड कितना, एट डिग्री फोर मिनट से लेके thirty seven degree six minute ये इसका लैटिट्यूड। और लॉन्गिट्यूड हो गया सिक्सटी एट से sixty eight degree seven minute से लेके ninety seven degree twenty five minute. So ये लॉन्गिट्यूड ये हैं और लैटिट्यूड है। इन चीज़ इनको याद रखना, ये एग्जाम में डायरेक्टली पूछे जाते हैं। सो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो इंडिया से होकर जाती है ट्वेंटी थ्री डिग्री थर्टी, तो ये इसकी लोकेशन मतलब डायरेक्शन दे रखी है जो कि इंडिया को पूरा डिवाइड करती है, पूरे ऑलमोस्ट टू इक्वल पार्ट्स में इंडिया को डिवाइड करती है। सो इसके बाद to the south east in the south west of the mainland lie the Andaman Nicobar and island and the Lakshadweep island in the Bay of Bengal. मतलब इंडिया की जो पोजीशन में देखा है कि जो ये जो इंडिया है तो इसके यहाँ पर तो अरेबियन सी हो गया और यहाँ पर हो गया बे ऑफ बंगाल। तो इंडिया के कहाँ ये बे ऑफ बंगाल किधर से तरफ हो गया, ईस्ट में। इंडिया के ईस्ट में बे ऑफ बंगाल हो गया, इंडिया के वेस्ट में हो गया अरेबियन सी। तो यहाँ पर ही लक्षद्वीप है अरेबियन सी में, और बे ऑफ बंगाल में अंडमान एंड निकोबार। सो इस चीज़ को याद रखना, ये बताया गया है। देन इसके बाद साइज बताया गया है इंडिया का। So land mass of the India has area of three point two eight million square kilometre है। इस चीज़ को याद रखना, ये पूछा जाता है, डायरेक्टली क्वेश्चन आते हैं। And India total area account for the two point four percent of the total geographical area in the world. मतलब पूरे वर्ल्ड का जो लैंड है तो इंडिया कितना कंट्रीब्यूट करता है, टू पॉइंट फोर परसेंट। सो इस चीज़ को याद रखना, टू पॉइंट फोर परसेंट। और इंडिया की जो पोजीशन है इनमें वो सेवन में है। और सबसे बड़ा कंट्री कौन है, रशिया।
रशिया सबसे बड़ा कंट्री है in in terms of land mass में। और पॉपुलेशन में सबसे बड़ा कंट्री कौन है? चाइना, और चाइना के बाद है इंडिया। सो चीज़ को याद रखना, पॉपुलेशन में सेकंड है लेकिन लैंड मास में सेवन है। सो इंडिया की पोजीशन सेवन जो इसमें लिखा है कि India is the seven largest country of the world. So इसके बाद India has a land boundary of the about fifteen hundred, fifteen thousand two hundred kilometre and the total length of the coast line of the mainland including Andaman and Nicobar, Lakshadweep. मतलब कोस्ट लाइन की लंबाई दे रखी है और ये बाउंड्री दे रखी है, land boundary. So land boundary और लैंड, और इंडिया काफ़ी सारी कंट्रीज के साथ वो अपनी लैंड बाउंड्री शेयर करता है। तो पहले किस और उसमें भी दे रखा है इंक्रीजिंग में ऑर्डर में, मतलब ये किसी किसी कंट्री के साथ ज़्यादा है, किसी किसी कंट्री के साथ कम है। तो पहला हो गया, सॉरी हाँ पहला हो गया ओ बांग्लादेश, दूसरा हो गया चाइना, तीसरा हो गया पाकिस्तान, फिर नेपाल, फिर हो गया म्यांमार, देन भूटान, देन अफगानिस्तान। ये, ये इनका डिक्रीजिंग ऑर्डर में लैंड बाउंड्री शेयर। सो सबसे ज़्यादा लैंड बाउंड्री इंडिया किसके साथ शेयर करता है? बांग्लादेश के साथ, उसके बाद चाइना के साथ, फिर भूटान के साथ करता है, फिर नेपाल के साथ करता है, फिर म्यांमार के साथ करता है, फिर इधर हो गया भूटान, फिर इधर हो गया अफगानिस्तान। सो ये इसी को याद रखना, ये पी है, ये पाकिस्तान है यहाँ पर। सो इस चीज़ को याद रखना, ये डायरेक्टली पूछा जाता है कि घटते हुए क्रम में लगाते हैं कि लैंड बाउंड्री इंडिया किस कंट्री के साथ शेयर करता है। तो ये इंडिया की पड़ोसी कंट्री जो इनको नेबरिंग कंट्री बोला जाता है, ये याद रखना। और इसमें दे रखा है कि जो लैंड, जो लैंड शेयर है वर्ल्ड में बाकी अदर कंट्री है, तो इंडिया की पोजीशन कितनी है? सातवीं, थ्री पॉइंट, और ये एरिया के हिसाब से दे रखा है। और ये यूएनडीपी, यूएन मतलब यूनाइटेड नेशन डेमोग्राफी ईयर ट्वेंटी उसके अकॉर्डिंग बोला गया है। तो seven largest country of the world three point two eight kilometre, three point two eight percent है। सो सबसे ज़्यादा क्या है? रसिया का, उस पहले कंट्री मतलब पहले पोजीशन पर रसिया है, उसके बाद है कनाडा, फिर यूएसए, फिर चाइना। सो यूएसए और चाइना में ज़्यादा अंतर नहीं है, कम है। फिर उसके बाद ब्राज़ील, फिर ऑस्ट्रेलिया, फिर इंडिया। सो इंडिया की पोजीशन कितनी है? सेवेंथ। इस चीज़ को याद रखना, अब तो नहीं पूछी जाती फिर भी याद रखना। देन इसके बाद India is bounded by young fold mountain in the north west, मतलब जो इंडिया की जो नॉर्थ वेस्ट में है, मतलब ये बनेगा तो नॉर्थ वेस्ट में इधर नॉर्थ इधर वेस्ट, तो यंग फोल्ड माउंटेन अरावली हिल्स हो गया ये सब, तो ये नॉर्थ वेस्ट हो गया, मतलब ये direction north south west east, तो नॉर्थ वेस्ट बीच में, तो ये हो गया अरावली हिल्स। तो उसमें होता है यंग फोल्ड माउंटेन्स हैं, अरावली हिल्स हो गया या हिमालय हो गई, हिमालय रेंज हो गया। अरावली तो काफ़ी पुरानी होगी, सबसे ज़्यादा पुरानी इंडिया में अरावली हिल्स को बोलते हैं। इनमें यंग फोल्ड माउंटेन्स हो गया नॉर्थ वेस्ट में, नॉर्थ और north east, south north east में, नॉर्थ वेस्ट नॉर्थ में और नॉर्थ ईस्ट में, ये हिमालय के बारे में बात करें। और साउथ में अबाउट ट्वेंटी डिग्री नॉर्थ में, साउथ में अगर ट्वेंटी नॉर्थ में जाएंगे latitude, it begin to a taper and extend towards the Indian Ocean divided into two seas, Arabian Sea and the west में है अरेबियन सी वेस्ट में और बे ऑफ बंगाल ईस्ट में। तो उसको दो डिवाइड करती हैं ये यंग फोल्ड माउंटेन। देन इसके बाद फिगर 1.3 में आप देखोगे, मैं आगे दिखाऊंगा, तो लिखा है कि latitude and longitude extend to the mainland is about 30 से 30 degree. Then despite this fact fact the east west extent appear to be smaller than the north north south extent. तो इसमें बोला गया है कि जो ईस्ट और वेस्ट का जो एक्सटेंड है, ईस्ट और वेस्ट का जो एक्सटेंड है वो स्मॉलर है किसके कंपैरिजन में, नॉर्थ और साउथ के कंपैरिजन में देखा जाए तो बताया कि नॉर्थ और साउथ का जो ये वाला हिस्सा है वो इंडिया का ज़्यादा है इन कंपेयर ईस्ट और वेस्ट में। So from the Gujarat to Arunachal Pradesh there is a time lag of two two hours. So इसमें ये भी बताया गया जो गुजरात, जब गुजरात हो गया वेस्ट में हो गया, गुजरात मतलब वेस्ट में हो गया, और जो अरुणाचल क्या अरुणाचल प्रदेश है वो ईस्ट में है। तो इन दोनों के बीच में जो टाइम डिफरेंस है, जो मतलब जो सन जब राइज होता है या जब सन सेट होता है तो उन दोनों के जी बीच में दो घंटे का डिफरेंस है। सो, सो ये बताया गया। सो इस चीज़ को याद रखना। देन इसके बाद hence time along the standard meridian of the India, मतलब एक सबकी टाइमिंग बटी हुई है अलग अलग कंट्री, तो जो इंडिया की जो टाइमिंग जो जाती है लाइन वो सॉरी सो सॉरी सो इंडिया की जो टाइमिंग जो जाती है तो वो एक eighty two degree thirty thirty minute से होके जाती है। सो यहाँ से इंडिया की टाइमिंग और इंडिया की timing five minute thirty hour plus में चलती है। सो इस चीज़ को याद रखना। और ये लाइन जो जाती है वो मिर्ज़ापुर, यूपी के मिर्ज़ापुर सिटी से होके जाती है। वो काफ़ी मिर्ज़ापुर काफ़ी फेमस भी है, तो इस चीज़ को याद रखना, पूछी जाती है और अभी भी पूछी जाती है। Is taken as the standard time of the whole country, और इसको standard time of the whole country मानते हैं, मतलब पूरी कंट्री के लिए ये स्टैंडर्ड टाइम है। देन इसके बाद the latitudinal extent influence the duration of the day and night. So one move from the south to north, so south से नॉर्थ के बीच में जो मूव होती है वो एक तरह का मतलब इसी को इन्फ्लुएंस करती है। सो, इस चीज़ को याद रखना। सो, इस इस मैप में आप देखो, इसमें पता चलेगा। सो, ये जो जा रही है लाइन, इसी को स्टैंडर्ड मेरिडियन टाइम जोन बोलते हैं, जो यहाँ से जा रही है यूपी के मिर्ज़ापुर सिटी से होके जाती है। इसको लिखा है ना कि स्टैंडर्ड मेरिडियन टाइम जोन, तो यही है एट्टी नाइन्टी और एट्टी फोर के बीच एट्टी टू, इस चीज़ को याद रखना। और यहाँ पर गुजरात और, और अरुणाचल प्रदेश, सो इन दोनों के बीच में जो टाइमिंग लैग है इसको मानते नहीं है। सो अगर यहाँ पर सूर्य उदय, यहाँ पर सब, यहाँ पर जब सनराइज होता है तो यहाँ गुजरात से दो घंटे दो घंटे पहले यहाँ पर सनराइज हो जाता है, और यहाँ पर गुजरात में जब होगा तो दो घंटे बाद होगा। तो ये चीज़ उसमें बताई गई है, तो इस चीज़ को बिकॉज ऑफ द जो डिफरेंस है इन दोनों के बीच वो काफ़ी है, two nine three three kilometre है। सो ये और जो इसमें जो बताया गया कि ईस्ट और वेस्ट के बीच में जो एक्सटेंड है वो कम है, मतलब स्मॉलर है किसके कंपेयर में, नॉर्थ और साउथ के कंपेयर। सो इसी ये तो ये डिस्टेंस भी देखा गया कि two nine three three kilometre east और वेस्ट के बीच में, और वही जब नॉर्थ और साउथ को भी देखेंगे तो उनके बीच में कितनी है, three two one four kilometre. तो इस चीज़ को आप याद रखना। और इंडिया के ईस्ट में क्या हो गया? बे ऑफ बंगाल। और इंडिया के वेस्ट में क्या हो गया? अरेबियन सी। सो ये चीज़ को भी याद रखना। और लक्षद्वीप अरेबियन सी के पास में ये है, और ये हो गया अंडमान निकोबार, सॉरी हाँ ये हो गया अंडमान निकोबार, ये चीज़ को याद रखना। देन इसके बाद में India and the world. So India को अगर वर्ल्ड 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 में कंपेयर किया जाए या वर्ल्ड के साथ देखा जाए तो इंडियन को जो लैंड मास है as a central location between the east and the west Asia. So east और वेस्ट एशिया की मैं कंपेयर देखा तो इंडिया को सेंट्रल पोजीशन है, सेंट्रल लोकेशन है। देन इसके बाद India is a southward extension of the Asian continent, मतलब एशियन कॉन्टिनेंट का साउथवर्ड एक्सटेंशन में आया, मतलब एशिया पूरा हो गया तो एशिया का जो साउथ वाला हिस्सा है वहाँ पर इंडिया लोकेट करता है। So the trans in Indian Ocean route which connect the countries of Europe in the west and the countries of East Asia provided strategical central location to India. So इसी चीज़ की वजह से, इन्हीं कारण और रीज़न की वजह से इंडिया की जो लोकेशन जो हो जाती है वो स्ट्रेटेजिक हो जाती है। जो मैंने पहले बताया कि इंडिया की पोजीशन काफ़ी स्ट्रेटेजिक है, बिकॉज उसको सी का एक्सेस मिलता है, उसको यूरोप में जाकर एंट्री करनी है तो वो काफ़ी अच्छा है। देन यूरोप में in the west and countries of east के लिए दोनों कनेक्शन मिलता है, तो इसी चीज़ की वजह से इंडिया की जो लोकेशन है वो काफ़ी स्ट्रेटेजिक हो जाती है। इस चीज़ को आप याद रखना। देन इसके बाद नोट दैट जो डेक्कन पेनिनसुला है जो इंडिया का, जो जिसको साउथ पार्ट साउथ पोर्शन में जो आता है, साउथ में आता है, it protrude into the Indian Ocean, thus helping India to establish close contact with the West Asia. So जो इंडिया के साउथ इंडिया की वजह से इसको जो कॉन्टैक्ट बनाने में हेल्प मिलती है वेस्ट एशिया में, अफ्रीका में और यूरोप में from the western coast, western coast की तरफ से। एंड विद इन साउथ ईस्ट में, साउथ ईस्ट और साउथ ईस्ट एशिया के लिए ईस्टर्न कोस्ट से हेल्प मिलती है। सो इंडिया के इस दोनों तरफ के जो वेस्ट कोस्ट और east coast, so west coast वाला देखता है यूरोप और, और वेस्ट एशिया वाला, और ईस्ट कोस्ट देखता है साउथ ईस्ट और ईस्ट, ईस्ट एशिया वाला एरिया को वर्ल्ड में। सो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट माना जाता है, इस इम्पोर्टेंट चीज़ है, तो इसको आप याद रखना। देन इसके बाद sea routes and the land routes. So India के जो सी रूट्स है वो बताए गए हैं कि वेस्ट वाला वेस्ट एशिया और यूरोप वाला देखता है और ईस्ट कोस्ट वाला ईस्ट एशिया और आशियन कंट्रीज हैं उनको देखता है। सो इसमें बताया गया कि India's contact with the world have continued through ages but her relationship through land and routes are much older than the her maritime contact. So इसमें बताया गया है कि जो इंडिया का जो लैंड रूट्स है वो काफ़ी ज़्यादा ओल्डर है in comparison maritime contact, because पहले इतनी टेक्नोलॉजी नहीं थी शिफ्ट की, तो इसी चीज़ की वजह से पहले लैंड रूट्स ही जनरेट हुए। सो लैंड इंडिया में काफ़ी सारी जो ट्रेड होता था वो लैंड, लैंड रूट के थ्रू ही होता था। बाद में जब टेक्नोलॉजी आती है, जब शिप, जब शिप बनने लगे तो बाद में मैरीटाइम रूट का इस यूजेस होने लगे। सो इस चीज़ को आप याद रखना। देन इसके बाद various passes across the mountain in the north have provide passage to the ancient traveller while the ocean restricts such interaction for a long time. So बताया गया कि माउंटेन का जो रूट गए हैं वो काफ़ी सारे एंशिएंट ट्रेवलर उसमें बताया वहाँ से पासेज होते थे, बट ओशन में ऐसा नहीं था। ओशन में ये सब चीज़ें उनको रिस्ट्रिक्ट करती थी और जाने काफ़ी समय तक।
सो, आगे इस मैप में देखेंगे कि जो इंडिया का जो सी रूट था बाकी अदर कंट्रीज़ में कैसा था। सो, ये हमारा प्यारा भारत इंडिया, तो यहाँ जो डॉटेड डॉटेड जो लाइन है ये सी रूट है और जो डायरेक्ट जो लाइन है वो एयर रूट है। सो, इसमें देखा जाएगा जो ये वेस्ट एशिया के साथ हो गया था या जो वेस्ट एशिया के साथ मतलब ये हो गया और यहाँ से स्विज कनाल होता हुआ जो यूरोप को जाना है तो ये सी रूट है। तो ये यहाँ से अरेबियन सी के साथ में जो वेस्ट कोस्ट है उसमें यहाँ से ईस्ट एशिया मतलब वेस्ट एशिया की तरफ और यूरोप की तरफ यहाँ से जाते हैं जो पोर्ट बने हुए हैं वेस्ट मतलब वेस्ट कोस्ट पर यहाँ और यहाँ पर से और दूसरी तरफ जो ईस्ट कोस्ट है, इसको ईस्ट कोस्ट से यहाँ आसियन कंट्रीज़ की तरफ जाना या चाइना की तरफ या जापान की तरफ, तो इन सीज रूट का यूज़ किया जाता था इंडियन में इंटरनेशनल हाईवे और ट्रेड कॉमर्स में। सो ये चीज़ इसमें बताई गई है, तो इस चीज़ को आप याद रखना। तो बिकॉज सो बिकॉज यहाँ से काफ़ी सारे इंटरनेशनल ट्रेड भी होता है इंडिया का और बाकी अदर कंट्रीज से, और जो यहाँ पर जो कंट्रीज़ हैं सऊदी अरेबिया हो गया, यमन हो गया या बाकी जो अदर कंट्रीज़ हैं, यहाँ से जब ऑयल जाता है तो इन्हीं सी रूट का ही यूज़ किया जाता है। सो ये भी चीज़ को आप याद रखना। देन इसके बाद जो ये इसमें लिखा है कि दीज सी रूट्स जो रूट्स हैं have contributed in the exchange of ideas and commodities since ancient time. तो इनका जो इम्पोर्टेंस है वो काफ़ी ज़्यादा है, क्योंकि बिकॉज एंशिएंट टाइम में इनका वो आइडिया मतलब इसमें कमोडिटी एक्सचेंज होता है, मतलब ट्रेड भी होता था और प्लस जो आइडियाज़ थे जो वहाँ का कल्चर था उनके भी एक्सचेंज होता था। सो वहाँ का जो कल्चर है वो इंडिया में आता था और इंडिया का कल्चर है वो वहाँ दूसरी अदर कंट्रीज़ में जाता था, तो इसी वजह से थोड़ा कल्चर का भी एक्सचेंज होता था। So the ideas of the Upanishad इसमें और दे रखा है, तो उपनिषद का रामायण का और स्टोरी है जो पंचतंत्र की जो इंडियन न्यूमेरिकल है एंड द डेसिमल सिस्टम है, thus could be reach and many parts of the world. So इसी रूट्स की वजह से उपनिषद, रामायण और पंचतंत्र में जो आइडियाज़ हैं, जो उनके स्टोरीज हैं, वो other world part, other parts of the world में ये इनकी मतलब स्प्रेड हुए हैं। सो इन्हीं सी रूट्स की वजह से ये सब चीज़ें हुई हैं। सो आगे में है कि द स्पीसीज देन मसलिन हो गया, जो कॉटन हो गया, and the other merchandise पर taken from the India to different countries. So जब अगर बाकी अदर कंट्रीज में ये चीज़ें आती हैं तो इन्हीं रूट्स का यूज किया जाए। सो एंड इसमें आता है कि on the other hand the influence of Greek sculpture and the architectural style of the dome and minarets from the West Asia can be seen in different parts of the country. So जो बाहर की, बाहर की जो अदर कंट्रीज़ की जो स्टाइल है या जो उनका जो डोम बनाने का जो स्ट्रक्चर है या स्पीसीज हो गया या मसलिन हो गया वो की चीज़ है, तो वो अपनी कंट्री में भी मिलता है और बाहर की जो कंट्री में अपनी इंडिया का चीज़ है। तो ये उसमें बताया गया है कि इन सी रूट्स का या बाकी उनको क्या इंपॉर्टेंस है। सो, इसमें आगे देखते हैं इंडिया का, इंडिया का नेबर्स के साथ क्या क्या है। So India occupy in important strategic position in South Asia. So पहले तो आप ये चीज़ को याद रखना, इंडिया एशिया का पार्ट है और एशिया के साउथ एशिया में आता है, तो इस चीज़ को आप याद रखना, इंडिया साउथ एशिया का पार्ट है। सो इंडिया की जो पोजीशन है स्ट्रेटेजिक पोजीशन है साउथ एशिया में, and India has a 28 state, but अब 20 स्टेट नहीं है।
एंड नाइन यूटीज हैं। सो इन चीज़ को याद रखना, ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट स्टेट हैं, नाइन यूटीज हैं, जो कि फिगर वन पॉइंट फाइव में आपको दिखाऊंगा बाद में। So India share its land boundary with Pakistan, Afghanistan in the north west, मतलब पाकिस्तान अफगानिस्तान नॉर्थ वेस्ट में, चाइना और नेपाल एंड भूटान नॉर्थ में, म्यांमार और बांग्लादेश ईस्ट में। तो इन कंट्रीज़ के लोकेशन भी आप याद रखना। और जो हमारे सदर्न में है, सदर्न नेबर्स हैं अक्रॉस द सी, मतलब सी रूट्स में ये सी नेबर हैं, वो कौन कौन से हैं, श्रीलंका हो गया और मालदीव्स हो गया। तो ये हमारे नेबर्स हैं, सी नेबर्स, इनकी हमारी लैंड से बाउंड्री टच नहीं होती, बट जो ओशन है, जो सी रूट्स है वो टच होते हैं। सो आप इस मैप में देखो, इसमें पता चलेगा। सो नॉर्थ वेस्ट हो गया पाकिस्तान और अफगानिस्तान। सो पाकिस्तान का लैंड बॉर्डर है, हमसे शेयर करते हैं। देन अफगानिस्तान करता है जे एंड के की तरफ से। देन चाइना का हो गया, चाइना का तिब्बत वाला पार्ट हो गया जो उसने ऑक्यूपाई किया था इलीगली, तो वहाँ से हम करते हैं लैंड बॉर्डर शेयर। देन नेपाल वाला हो गया, देन यहाँ भूटान हो गया, देन यहाँ म्यांमार हो गया, और देन यहाँ पर बांग्लादेश हो गया। सो इस चीज़ को याद रखना, ये हो गया लैंड बॉर्डर। और सी रूट बॉर्डर हो गया, जैसे कि ये श्रीलंका हो गया, तो यहाँ से लैंड तो शेयर नहीं होता, लेकिन सी रूट मतलब सी से बॉर्डर होती है शेयर। देन इसके बाद मालदीव्स वाला ये हो गया ना मालदीव्स, तो मालदीव से करते हैं। सो इसी चीज़ में होता है, ये याद रखना पूरे तरीके से। और यहाँ इसमें और देखना, Arabian Sea in the west of the west of the Indian India and the east में, इंडिया के ईस्ट में बे ऑफ बंगाल में अंडमान एंड निकोबार आइलैंड, यहाँ पर लक्षद्वीप हो गया, ये आप याद रखना। सो इसके बाद Sri Lanka is separated from India, मतलब इंडिया और श्रीलंका बीच में जो चीज़ है वो सेपरेट कैसे होती है, एक नैरो चैनल है सी का जिसको बोलते हैं Palk Strait and Gulf of Mannar. ये तो श्रीलंका में, लेकिन जब हम मालदीव के बीच में देखते हैं तो मालदीव के बीच में मालदीव मतलब while Maldives island are situated in the south of the Lakshadweep. So Lakshadweep के बिल्कुल साउथ में जाएंगे तो वहाँ पर मालदीव है। सो बिकॉज देखो इस इमेज में देखो आपको पता चलेगा। सो लक्षद्वीप के बिल्कुल साउथ में ही मालदीव है। सो ये काफ़ी पास में है, तो इस चीज़ को आप याद रखना। सो इसमें बताया गया कि मालदीव उसके साउथ में है लक्षद्वीप के। So and India has had strong geographical and historical links with her neighbours. ये तो मैंने बताया दिया कि एंशिएंट में इंडिया के जो नेबर्स हैं उनके साथ काफ़ी स्ट्रॉन्ग लिंक थे। And look at the physical map of Asia in the your atlas, मतलब ये उसमें एनसीईआरटी बताएगा तो उन्होंने बताया। देन इसके बाद में यहीं पर ये लेक्चर यहीं पर ही एंड होता है। सो, आज के लेक्चर में बस इतना ही। अगर हैं तो इस, इस लेक्चर में वो जो क्लास नाइन्थ की, की ज्योग्राफी, ज्योग्राफी कौन सी, इंडियन वाली, INDIAN GEOGRAPHY का इसमें बताया था, जिसमें चैप्टर वन के बारे में बताया। तो ऐसे ही आगे सीरीज चलती रहेगी ज्योग्राफी क्लास नाइन्थ की, जब तक ये बुक कंप्लीट नहीं हो जाती INDIAN GEOGRAPHY। इस, इस चीज़ को आप देखते रहना। ये चैप्टर वन था, आगे कुछ दिनों में ही चैप्टर टू आएगा अगर रेस्पॉन्स अच्छा रहा तो। सो आप UPSC library को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो please subscribe the UPSC library and press the bell icon for the more updates. धन्यवाद। Hey guys, this is Kuldeep and you watching UPSC library. So आज के इस लेक्चर में हम बात करेंगे chapter number two Indian geography. मतलब ज्योग्राफी क्लास नाइन का जो सीरीज चल रही है, चैप्टर वन वहाँ पर कंप्लीट हो गया है। सो ये है चैप्टर नंबर टू जिसका नाम है फिजिकल फीचर्स ऑफ इंडिया। मतलब इंडिया जो कंट्री है उसके फिजिकल फीचर देखे जाएंगे, आखिर मतलब उसकी यूनिक वेज क्या है, आखिर उसमें डिफरेंसेस क्या है बाकी अदर कंट्रीज में। सो इंडिया के जो नॉर्थ नॉर्दर्न पार्ट है वहाँ पर आइस ज़्यादा होती है, वेस्ट पार्ट हो गया वहाँ पर INDIAN GEOGRAPHY मतलब इंडिया डेजर्ट है, डेजर्ट है मतलब रेगिस्तान हो गया। वहाँ पर इंडिया में कोस्टल सिटीज़ भी है, प्लस रे, रेन भी ज़्यादा होती है, बारिश भी ज़्यादा होती है। सो इसी चीज़ में इंडिया को डिवाइड किया गया है। सो इसी सो इस चीज़ के बारे में जानेंगे। Then इसमें माउंटेन्स और रिवर्स के बारे में देखेंगे। Then western घाट और ईस्टर्न घाट, मतलब वेस्टर्न साइड वाला जो एरिया है उसको वेस्टर्न घाट बोलते हैं। Then eastern घाट, ईस्टर्न घाट वाला जो एरिया है उसको ईस्टर्न घाट बोलते हैं। सो इसके बारे में पूरा डिटेल से इसमें देखेंगे और बहुत ही ईजी वे में देखेंगे ताकि जो NCERT है वो अच्छी तरीके से समझ में आ जाए। सो ये है chapter number two physical features of India, India के फिजिकल फीचर जो जियोलॉजी। सो अगर आपने UPSC library को फॉलो नहीं किया तो आप UPSC library को टेलीग्राम, फेसबुक और इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। लिंक्स वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई हैं और आप UPSC library को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। So physical features of India, तो इंडिया, सो इंडिया के जो काफ़ी जो फिजिकल जो वेरिएशन है वो काफ़ी फिजिकल वेरिएशन है, काफ़ी ज़्यादा है। तो इस बिकॉज इंडिया में बर्फ़ भी देखने को मिलेगा, इसमें रेगिस्तान भी है, मतलब डेजर्ट वाला एरिया भी है, रेन भी ज़्यादा पड़ती है, मतलब एक तरफ एक तरफ डेजर्ट है तो दूसरी तरफ रेन, रेन होती है, मतलब ये है कि एकदम अपोजिट होता है। तो एक तरफ आइस भी है तो दूसरी तरफ एकदम सूखा भी हो जाता है। सो ये है कि यूनिक, काफ़ी तरह यूनिक वे भी है। माउंटेन्स होती हैं तो किसी तरह एकदम प्लेन है पूरा, एक तरफ जहाँ रेन्स मतलब जहाँ रिवर्स हैं तो दूसरी तरफ रिवर्स ऐसी हैं कि वो वैसी हैं कि सब जहाँ जब बारिश होगी तभी उसमें पानी ज़्यादा होगा। सो ये एकदम यूनिक वेज दे रखा है। कोस्टल सिटीज़ भी हैं तो कहीं कहीं बीच में एकदम लैंडलॉक टाइप की है। सो इसमें बोला है कि so geologically peninsula plateau constitute one of the ancient landmass. जो इंडिया का जो लैंडमास है वो काफ़ी एंशिएंट एंशिएंट के वेज में देखा वो काफ़ी ज़्यादा पुराना है। जो अर्थ के सरफेस से, उस अर्थ का जो सरफेस है उसके कंपेरिजन में देखा जाए वो काफ़ी पुराना है, वन ऑफ द ओल्डेस्ट या एंशिएंट बोला जाएगा। So it was suppose to be one of the most stable and block, मतलब उसको एक मोस्ट स्टेबल और ब्लॉक की तरह सपोज, सपोज किया जाता है, मतलब है वो स्टेबल है, मतलब one of the most.
एंड जो हिमालय, जो the Himalaya the northern plains are the most recent landform. जो इंडिया में जो लैंड हिमालय जो नॉर्दर्न प्लेन्स है वो काफ़ी रिसेंट लैंडफॉर्म, मतलब वह काफ़ी मतलब बाकी अदर इंडिया के बाकी अदर माउंटेन्स या रीजन देखा जाए, उसके कंपेयर में देखा किया जाए बाकी अदर माउंटेन्स में इंडिया में, तो हिमालय वाला जो रीजन है वो काफ़ी, उसकी एज बाकी अर्थ से काफ़ी कम है, ये इसमें बताया गया है। सो, इसके बारे में बोला है कि from the point of view of geology, मतलब जियोलॉजी के पॉइंट ऑफ व्यू से Himalayan mountains form unstable zone, मतलब जियोलॉजी के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो हिमालय जो माउंटेन्स हैं वो फॉर्म हुई है अनस्टेबल जोन की वजह से। So the whole mountain system Himalaya represent very youthful topography. तो पूरी पूरी जो हिमा जो पूरा का पूरा जो हिमालय है वो एक यूथफुल टोपोग्राफी को रिप्रेजेंट करता है विद द हाई पीक, मतलब विद द हाई पीक मतलब मतलब पीक्स माउंटेन काफ़ी ज़्यादा है, with deep deep valley also, deep valley consisted, मतलब वहाँ पर डीप वैली भी कंसिस्ट मतलब एग्जिस्ट करती है। And fast flowing river also exist in this area, मतलब फास्ट फ्लोइंग रिवर मतलब जो तेज़ी से बहने वाली जो रिवर है वो भी एग्जिस्ट करती हैं उस एरिया में, हिमालय वाले एरिया में। देन इसके बाद northern plains are form from the alluvial deposit. जो नदर्न प्लेन्स हैं वहाँ पर जो वो एलुवियल डिपॉजिट फॉर्म होते हैं। देन इसके बाद द द पेनिनसुलर प्लेटू जो आगे नीचे आता है, अगर आप साउथ में चलते जाओगे तो पेनिनसुलर कंपोज ऑफ इग्निशियस मेटाग्राफ, तो पेनिनसुलर प्लेटू आ जाता है। तो वो किस चीज़ से फॉर्म हुआ, वो igneous rock then metamorphic rock है, उन सबसे मिलके ये प्लेटू पेनिनसुलर प्लेटू फॉर्म हुआ है। Then gently rise hills and wide valley also exist in this area. वहाँ पर भी जो हिल है माउंटेन, वहाँ पे ये एरिया मतलब हिल और ये बाकी चीज़ें वहाँ पर भी एक्सेस एग्जिस्ट करती है, वहाँ पर ये चीज़ देखने को आपको मिलेगी। देन जो देन इसके बाद जो मेजर फिजियोग्राफी हो गया, इसको इंडिया का डिवाइड किया जाए तो वो छः पार्ट में इसको डिवाइड किया गया। पहला हो गया हिमालयन माउंटेन वाला, then second one is northern plains, third one is peninsula plateau, fourth one is Indian desert, fifth is coastal plain and six is island area. So और अच्छी तरीके से देखा है तो इन इंडिया में सब तरह की चीज़ें, सब तरह का मतलब सारी जगह का लैंड मास है। मतलब इंडिया में माउंटेन्स भी हैं तो प्लेन्स भी हैं। अगर पेनिनसुलर प्लेटो जहाँ सूखा रहता है तो इंडियन डेजर्ट भी है, तो इंडियन डेजर्ट के बाद वहाँ पर रेन एरिया भी है, देन कोस्टल प्लेन भी हो गया, देन आइलैंड कंट्री भी, मतलब इसको बोला जा बोला जा सकता है बिकॉज इंडिया ऑल्सो मैनी मतलब काफ़ी बड़े लार्ज नंबर में आइलैंड कंसिस्ट अपने अंदर मतलब कंसिस्ट करता है। लाइक लक्षद्वीप वाला हो गया, then Andaman and Nicobar island हो गया, तो ये काफ़ी बड़ा एक लैंड मास मतलब आइलैंड लैंड मास अपने अंदर समा समा हुआ है। सो इस चीज़ को आप याद रखना। देन ये है इंडिया का मैप, तो इसमें आप थोड़ा आपको थोड़ा क्लियर पता चल जाएगा। मैं इस, इस मैप में आपकी लोकेशन थोड़ा क्लियर हो जाएगी। सो इंडिया को जैसे ये है डायरेक्शन याद कर लो, north south east west. So इसके हिसाब से मैं बताऊंगा। सो इंडिया के नॉर्थ में हो गया हिमालय वाला, इंडिया के वेस्ट में हो गया ग्रेट इंडियन डेजर्ट मतलब रेगिस्तान वाला, और इंडिया के ईस्ट में हो गया नॉर्थ ईस्ट वाला स्टेट जहाँ बारिश ज़्यादा होती है, यहाँ पर भी माउंटेन्स वगैरह होते हैं, यहाँ पर भी हिमालय का कुछ पार्ट है जिसको पूर्वांचल के नाम से बोला जाता है। सो इस चीज़ को याद रखना। देन इंडिया के साउथ में हो गया coastal cities plus Deccan plateau, ये जिसको पेनिनसुला प्लेटो बोला जाता है, तो इस चीज़ को याद रखना। So north south east west के फॉर्म में मैंने आपको बता दिया है। देन जो प्लेन एरिया हो गया, प्लेन हो गया नॉर्थ वाला एरिया कोई यहाँ पर ये वाला हो गया जो हिमालय के फुटहिल्स में जो होता है, फुटहिल मतलब हिमालय से जब आप साउथ में जाओगे तो हिमालय का जो नीचे वाला एरिया है उसको बोला जाता है फुट हिल्स। तो हिमालय का जो नीचे वाला एरिया को ही नदर्न प्लेन बोला, मतलब प्लेन एरिया बोला जाता है। सो इस चीज़ को याद रखना। Deccan plateau, this is Deccan plateau. And and there is a Lakshadweep island, मतलब जहाँ आइलैंड के बारे में बात चल रही थी। सो ये लक्षद्वीप यहाँ पर आइलैंड्स मतलब आइलैंड्स हैं जिसको लक्षद्वीप बोला गया है। This is a Andaman and Nicobar island, ये आइलैंड है। सो इस चीज़ को याद रखना। And there is a Bay of Bengal, मतलब इंडिया के ईस्ट में बे ऑफ बंगाल एंड इंडिया के वेस्ट में अरेबियन सी। सो ये लोकेशन है, आप ढंग से ये मानना, इससे मोटा मोटा आपको आइडिया लग जाए कि इंडिया के चारों तरफ क्या क्या है। सो फर्स्ट जो हम इसको रीड करेंगे वो है हिमालय माउंटेन्स। सो काफ़ी इंपॉर्टेंट है बिकॉज इसे डायरेक्टली हर साल एवरी ईयर एक क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है, डायरेक्टली और इनडायरेक्टली में। सो हिमालय जियोलॉजी जियोलॉजिकली देखा जाए तो काफ़ी young and structurally fold mountain से बना हुआ और जो इंडिया के नदर्न बॉर्डर को ओवर मतलब बनता है, ओवर मतलब इंडिया के नदर्न में भी पड़ता है। Then these mountain is run in west east direction, मतलब वेस्ट ईस्ट डायरेक्शन। तो मैंने आपको बताया था direction north south east west, मतलब ये आप ये बोला कि वेस्ट ईस्ट डायरेक्शन में। सो ये जो हिमालय है वेस्ट ईस्ट डायरेक्शन चलता है, मतलब इधर चलता है, ऐसे फॉल है। इस पिक में आप देखोगे सो इसमें जो ये है तो ये है ये हिमालय है, तो ये पूरा वेस्ट ईस्ट डायरेक्शन में है। यहाँ तो मतलब यहाँ से ही ऐसे जा रहा है, तो इस चीज़ को इसमें बताने की कोशिश की गई है। सो वेस्ट ईस्ट डायरेक्शन में है। Then Himalaya represent the loftiest and one of the most rugged mountain, मतलब इसमें जो हिमालय है काफ़ी लॉफ्टेस्ट भी है और काफ़ी ज़्यादा रग्ड माउंटेन भी है, लाइक माउंट एवरेस्ट हो गया, वो काफ़ी मतलब सबसे ज़्यादा ऊंची माउंटेन्स वहाँ पर है, तो वन ऑफ द रग्ड होगी जो वर्ल्ड में संबंध। और ये एज ए बैरियर की तरह भी काम करता है इंडिया के लिए, जिसको ठंडी हवा वहाँ पर रोक जा, जाने से पहुँचाता है, मतलब रोकता है, पहुँचाता नहीं रोकता है। इसी वजह से वो इस चीज़ को उसको एज ए बैरियर भी बोला गया है। और स्ट्रेटेजिकली भी काफ़ी अच्छा, बिकॉज काफ़ी कम करने इसको क्रॉस नहीं कर पाती, मतलब कमी कर, कर कुछ ही हैं। इंडियन आर्मी काफ़ी कैपेबल है इस एरिया में सर्वाइव करने के लिए, बाकी अदर कंट्रीज़ में इतना कैपेबिलिटी नहीं है।
Then they form an arc, मतलब एक आर्क एरिया की तरह है जो कवर कर रहा है जैसे distance like twenty four hundred kilometre, इसकी टोटल डिस्टेंस है twenty four hundred kilometre. And इसकी जो विड्थ है वो काफ़ी वेरीज करती है। लाइक कश्मीर में इसकी विड्थ होगी फोर हंड्रेड किलोमीटर के आसपास, बट यही विड्थ अरुणाचल प्रदेश में काफ़ी कम हो जाती है, लाइक वन फिफ्टी किलोमीटर के आसपास इसकी विड्थ हो जाती है अरुणाचल प्रदेश में। मतलब जब हम इंडिया के ईस्ट में जाएंगे तो इंडिया के जब हम ईस्ट में जाएंगे तो ये विड्थ वन फिफ्टी किलोमीटर रह जाती है। सो इस चीज़ को आप याद रखना। सो इस पिक्चर में आपको मालूम पड़ जाएगा। सो ये है इंडिया का जो जम्मू कश्मीर वाला इलाका है, तो यहाँ पे इसकी विड्थ है फोर हंड्रेड फिफ्टी के अराउंड है, बट जब यही हिमालय हम नॉर्थ इंडिया के नॉर्थ ईस्ट में चले जाएंगे तो इसकी विड्थ हो जाती है अराउंड वन फिफ्टी, वन फिफ्टी किलोमीटर के अराउंड। सो इस चीज़ को आप याद रखना, ये मेजर डिफरेंस है, ये डायरेक्ट पूछ लिया जाता। और ये इंडिया के वेस्ट और वेस्ट से ईस्ट की तरफ जा रहा है, वेस्ट से ईस्ट की तरफ। सो इसके अलावा जो एल्टीट्यूड में वेरिएशन है वो भी काफ़ी ज़्यादा है in eastern half than the those western half है। तो ईस्टर्न हाफ में काफ़ी ज़्यादा वेरिएशन है। Himalaya consist of three parallel range, मतलब हिमालय तीन रेंज को पहले में एडजस्ट करता है लॉन्गिट्यूडनल एक्सटेंट में। A number of valleys and lie between the, मतलब काफ़ी सारी वैलीज हैं वो हमारे इस रेंज में काफ़ी सारी वैलीज एग्जिस्ट करती हैं। सो इसमें से एक पहली जो होगी नदर्न मोस्ट, मतलब जो, जो काफ़ी नॉर्थ, नॉर्थ में है, इसको हम बोलते हैं ग्रेट हिमालय या Himadri, also is called inner Himalayas. ये इसके सारे नाम हैं, इस चीज़ को आप याद रखना। Then इसके बाद it is the most continuous range, मतलब इसमें बोला है कि काफ़ी मतलब कंटिन्यू है, बीच में ब्रेक नहीं है। तो बोला है कि it is the most continuous range of the loftiest peak with an average height. इसकी जो एवरेज हाइट है सिक्स थाउजेंड मीटर्स है, मतलब ऑलमोस्ट सिक्स किलोमीटर के आसपास इसकी हाइट बोला गया है। और it, it contain all prominent Himalaya peak. So मतलब जितने भी प्रोमिनेंट पीक्स हैं हिमालय की वो इस ग्रेट हिमालयाज में एग्जिस्ट करती हैं या लोकेट करती हैं। Then इसके बाद the fold of the great Himalaya are asymmetrical in nature, ये असिमेट्रिकल नेचर मतलब कंटिन्यूस हैं। Then the core of this great great part of Himalaya is compose of granite, मतलब जो इसको जो फॉर्मेशन जो हुई है वो ग्रेनाइट की रॉक की वजह से फॉर्मेशन हुई है, तो इसमें कंपोज भी सब चीज़ें करती हैं। ऑल्सो इट इज़ पेरिनियल, मतलब पेरिनियल सदा, मतलब इट इज़ पेरिनियली, मतलब पेरिनियल मतलब जो स्नो पड़ती है वो साल भर रहती है, साल भर पड़ती रहती है। And a number of glacier descend in the from this range, मतलब काफ़ी सारे ग्लेशियर इस रेंज में पाएंगे, मतलब इस लोकेशन में आपको काफ़ी सारे ग्लेशियर देखने को मिलेंगे। सो, इसके अलावा the range lying, the range lying to the south of the Himadri form the most rugged mountain system known as Himachal Pradesh. Himachal मतलब हिमाचल प्रदेश नहीं, हिमाचल जिसको बोलता है। सो इसके बाद में जो रेंज आती है जो हिमाद्री में, इसकी साउथ हिमाद्री, हिमाद्री जो साउथ में है उस रेंज को क्या बोलते हैं, हिमाचल या लेसर हिमालय। वो ग्रेटर हिमालय थी, ये लेसर हिमालय। सो इस चीज़ को, ये डिफरेंस आप याद रखना। जो हिमाद्री के साउथ में है, मतलब इसके साउथ में उसको बोले हिमाचल बोलेंगे या लेसर हिमालय। सो इस सॉरी सो इस रेंज की जो वेरिएशन है, एल्टीट्यूड वेरिएशन काफ़ी ज़्यादा मतलब है इसका भी, लाइक थर्टी सेवन हंड्रेड से लेके फोर्टी फाइव हंड्रेड मीटर्स के अराउंड इसका वेरिएशन है। एंड इसकी जो विड्थ है वो फिफ्टी हंड्रेड फिफ्टी किलोमीटर के अराउंड है इसकी विड्थ। सो इस चीज़ को याद रखना। देन इसके बाद इसमें मोस्ट फेमस काफ़ी ज़्यादा आते हैं, लाइक इसमें रेंज ज़्यादा है, लाइक पीर पंजाल रेंज हो गया, इसमें कैसे एडजस्ट करते हैं, देन धौलाधार रेंज हो गया, देन महाभारत हो गया, महाभारत रेंज हो गया। तो ये सारी रेंज इस लेसर हिमालय में एडजस्ट करती हैं। देन इसके बाद दिस रेंज कंसिस्ट ऑफ, और इस रेंज में काफ़ी सारे वैलीज में लाइक कांगड़ा वैली हो गया, कुल्लू वैली हो गया जो हिमाचल प्रदेश में है, ये काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट वैलीज हैं, तो इस चीज़ को आप याद रखना। So this region is well known as hill. So इसी वैली की वजह से ये काफ़ी मोस्ट फेमस हिल स्टेशन बन जाता है। Also the outer most range of Himalaya is called Shivalik, मतलब आउटर रेंज मतलब ग्रेट लेसर, देन इसके बाद जो रेंज आती है उसको बोलते हैं शिवालिक रेंज, तो इसका नाम है शिवालिक रेंज। तो इस चीज़ को याद रखना, great lesser than Shivalik, G L S, ऐसे याद रख लेना, याद करने के लिए G L S. Shivalik they extend over the one ten to, मतलब इसका जो एक्सटेंड है, इसकी जो विड्थ है दस से लेकर पचास के बीच, पचास किलोमीटर के बीच में है। और इसका जो एल्टीट्यूड है वो बाकी इधर से कम है, मतलब हाइट में सबसे ज़्यादा है, बीच में थोड़ा कम, और लास्ट में जो साउथ में जाते जाओगे थोड़ा और उससे भी कम, तो नौ सौ मीटर से लेकर ग्यारह सौ मीटर के बीच में इसकी एल्टीट्यूड दे रखा है। एल्टीट्यूड मतलब हाइट, मतलब वैसे भी ज़मीन से लेकर पूरी जो हाइट है उसको एल्टीट्यूड भी बोला जाता है। सो, इसमें मैं आपको थोड़ा क्लियर पता चलेगा, यहाँ पर ग्रेट हिमालय, यहाँ पर लेसर हिमालय और यहाँ पर शिवालिक रेंज, तो ये याद रखना जी एल एस। देन यहाँ पर काराकोरम रेंज दे रखी है, देन यहाँ पर लद्दाख, फिर जास्कर, पीर पंजाल, धौलाधार रेंज, और यहीं पर ही काफ़ी सारे वैलीज़ हैं जो इसी वजह से इसको काफ़ी फेमस हिल स्टेशन बनाते हैं, तो इस चीज़ को आप याद रखना। Then Shivalik range also exist in there. तो यहाँ पर जैसे जाओ जाओगे तो यहाँ पे जो विड्थ है वो काफ़ी कम होती जाएगी, तो शिवालिक में जो इसकी विड्थ है वो ऑलमोस्ट टेन से फिफ्टी किलोमीटर की, मतलब टेन से फिफ्टी किलोमीटर के बीच में इसकी विड्थ है, तो इस चीज़ को याद रखना। और और इस इमेज में और देखो अरावली हिल्स यहाँ पे एग्जिस्ट करती हैं, अजंता वाली हिल्स भी यहाँ पे, Mahadev, Kaimur, Maikal and Rajmahal hills also exist in there, not Himalaya but Himalaya के साउथ में जाओगे वहाँ पर। देन हिमालय यहाँ भी एग्जिस्ट करता है नॉर्थ ईस्ट में, इंडिया के नॉर्थ ईस्ट में, तो वहाँ पर ही कुछ हिल्स भी हैं या कुछ वैसी हैं। देन गारो, खासी, जयंता, ये तीन इनको तो आप रट लेना तो काफ़ी हेल्पफुल रहेंगे। देन मिशमी हिल हो गया, देन पटकई बम हो गया, देन मीज़ो हिल हो गया। और इस पूरी, इस पूरे रीजन को जो हिमालय पड़ेगा उसको बोलते हैं पूर्वांचल हिमालय। चीज़ को आप याद रखना, यहाँ से एक एकदम शार्प बैंड होता है, तो इस चीज़ को आप याद रखना।
देन इसके बाद these range are composed of unconsolidated sediments, मतलब यहाँ पर अनकॉन्सोलिडेटेड सेडिमेंट्स है वो कंपोज होते हैं ब्रॉट डाउन द रिवर्स। तो इनसे की वजह से रिवर्स यहाँ से निकलती हैं, ओरिजिनेट होती है from the main Himalaya range located farther north. So यहाँ से काफ़ी सारी रिवर ओरिजिनेट होते हैं। So these valley are covered with the thick gravel and alluvium, मतलब इनसे थिक ग्रेवल की वजह से, मतलब थिक ग्रेवल से वो कवर होती है ये वैलीज। देन इसके बाद जो लॉन्गिट्यूडनल वैली है like between lesser Himalaya and Shivalik range. So जो वैलीज हैं, जो, जो मतलब जो लेसर और शिवालिक के रेंज में जो वैलीज हैं जो लोकेट हो रही हैं उनको क्या बोलते हैं, दून्स। और सो इन दून्स में काफ़ी सारे एग्जाम्पल लाइक देहरादून हो गया, कोतली दून हो गया, देन पातली दून है, ये सब इनके एग्जाम एग्जाम्पल हैं। तो ये बोला है सो लेसर हिमालय और शिवालिक के बीच में जो दून्स हैं उनको दून मतलब इन दोनों के बीच में जो एरिया है उनको दून्स बोलते हैं। तो और मैं जो एग्जाम्पल दिए हैं तो इस चीज़ को आप याद रखना। देन इसके बाद beside this longitudinal division Himalaya also divided on the basis of division west to east, मतलब इन लॉन्गिट्यूडनल डिवीजन के बाद हिमालय को कुछ लोकल लैंग्वेज में या वेस्ट टू ईस्ट के बेसिस में भी डिवाइड किया गया। लाइक इसमें एक एग्जाम्पल दे रखा है, जो हिमालय जो पार्ट कुछ हिमालय का जो पार्ट है जब वो इंडस और सतलुज के बीच में आता है तो उसको ट्रेडिशनली क्या बोलते हैं, पंजा हिमालय। तो ये ईस्ट सो जो इंडस और जो सतलुज रिवर है तो उन दोनों के बीच में जो हिमालय का जो पार्ट है उसको पंजा हिमालय बोला है। बट इट ऑल्सो नोज है उसका कुछ उस लोकल या रीजनल नेम भी है, लाइक कश्मीर हिमालय बोल दे या हिमाचल हिमालय उसको और नाम रख दिया, जो कि वेस्ट से ईस्ट की तरफ है रेस्पेक्टली। सो इसमें बताया गया कि उसके लोकल भी कुछ नेम्स हैं, ये इसमें बताया, तो इसी इसको आप थोड़ा याद रख लेना। देन इसके बाद part of the Himalaya lie between Sutlej and Kali river, मतलब कुछ हिमालय का पार्ट सतलुज रिवर और काली रिवर के बीच में अभी है जिसको कुमाऊं हिमालय बोलता है, और ये मोस्टली मेनली उत्तराखंड के रीजन में काफ़ी ज़्यादा है। सो देन इसके बाद काली और तीस्ता रिवर के बीच में भी कुछ हिमालय है, उसको नेपाल हिमालय बोला गया, और जो कुछ पार्ट है तीस्ता और दिहांग रिवर के बीच में जिसको असम हिमालय बोला गया। तो इसके ये लोकल नेम हो गए, अलग अलग रीजन के अलग अलग रीजन पर ये उसके नाम डिपेंड है। सो इस चीज़ को याद, so there are region name also in this broad category. So इनके बताया कि अलग अलग रीजन उनके काफ़ी ज़्यादा नाम है हिमालय के। देन इसके बाद beyond the Dihang gorge the Himalaya bend sharply south, मतलब मैंने बोला जैसे यहाँ पे एकदम शार्पली बेंड होता है हिमालय, तो ये बताया गया कि शार्पली बेंड होता है साउथ की तरफ। Then spread along the eastern boundary of the Himalaya. So और वो जो हिमालय है वो बाउंड ईस्टर्न इंडिया जो इंडिया की जो ईस्ट बाउंड्री है उसकी, उसकी अलोंग ही वो चल स्प्रेड होता गया। तो उसी एरिया को या उस रीजन में जो, जो हिमालय है उसको क्या बोलते हैं, पूर्वांचल, जो मैंने उस इमेज में बताया। तो उस, उस हिमालय को बोलते हैं पूर्वांचल हिमालय या ईस्टर्न हिल माउंटेन। सो इस चीज़ को आप याद रखना। देन इसके बाद These hills are running through the north east state are mostly compose strong sandstone. So वहाँ के जो माउंटेन है वो एकदम सैंडस्टोन से मिलकर कंपोज हुई हैं, विच आर सेडिमेंट्री रॉक, जो कि सेडिमेंट्री रॉक्स हैं। सो इस चीज़ को याद रखना, ये डिफरेंस है, ये डायरेक्टली लाइंस पूछी जाती हैं। Then cover with these dense forest, वहाँ पर डेंस फॉरेस्ट पाया जाता है या मिल, मतलब वहाँ पर डेंस फॉरेस्ट आपको देखने को मिलेगा। देन इसके बाद they most run as a parallel range, मतलब पैरेलल रेंज में काफ़ी चलती हैं। लाइक कुछ फेमस वहाँ पर हैं काफ़ी रीजन है, लाइक पटकई हिल हो गया, पटकई हिल हो गया, देन नागा हिल्स हो गया, मणिपुर हिल्स हो गया, मीजो हिल्स हो गया। सो ये पूर्वांचल हिमालय जो है वहाँ पर ही काफ़ी, वहाँ पर ये आपको देखने को मिलेगी। देन इस, इसमें आपको पता चल जाएगा। सो ये हिमालय, ये नॉर्थ ईस्ट वाला एरिया है इंडिया का, तो इसको नॉर्थ ईस्ट में है। ये नमचा बर्मा, इस, इसमें कंफ्यूजन है ना, ये नमचा बर्मा ये चाइना की टेरिटरीज में, टेरिटरीज में, तो इस चीज़ को याद रखना। सो ये अरुणाचल प्रदेश वाला हो गया। सो ये पूर्वांचल वाला, ये पूर्वांचल हिमालय हो गया, जैसे देखा पूर्वांचल, तो यहाँ पर ही Patkai Bum, Naga hills and Mizo hills यहाँ पर यहाँ, यहाँ और यहाँ पर ही गारो खासी जयंतिया हिल्स है। सो इसको याद रखना, यहाँ से ही ब्रह्मपुत्र रिवर फ्लो होती है। यहाँ पर ही काफ़ी सारे डाफला हिल्स हो गया, अरुणाचल प्रदेश में हो गया, तो अलग अलग तरह के। यहाँ पर वेस्ट बंगाल है, देन यहाँ पर सांगपो ही, मतलब ये ब्रह्मपुत्रा का ही नाम है जो चाइना में इसको बोलते हैं सांगपो, इसको अब याद रखना। देन इसके बाद हिमालय वाला क्लियर हो जाता है। तो हिमालय के बाद आता है नदर्न प्लेन। सो मतलब नदर्न प्लेन है, जो नदर्न प्लेन है वो हिमालय के फुट हिल्स, फुट हिल्स में ही है। तो हिमालय का जो साउथ वाला पार्ट है जिसको फुट हिल्स बोलते हैं, तो वहाँ पर ये पाया गया मिलेगा। So northern plains has been form interplay of the three major river system, मतलब नदर्न प्लेन तो तीन रिवर मेजर रिवर हैं उनसे मिलकर बना है। लाइक पहली कौन सी होगी, इंडस हो गई, दूसरी गंगा हो गई, तीसरी ब्रह्मपुत्र हो गई। तो ये याद रखना, तीन रिवर जो रिवर है उनका जो रिवर सिस्टम वहाँ से उनसे मिलकर ये नदर्न प्लेन बना, फॉर्म हुआ है। देन इसके बाद सॉरी हाँ इसके बाद this plain is form alluvial soil, और ये अलूवियल सॉइल से फॉर्म होता है। Also the deposition of alluvial is vast basin, वो काफ़ी बड़े ज़्यादा लास्ट वास्ट बेसिन है इनका, बिकॉज तीनों रिवर का जब मिलाएंगे तो काफ़ी बड़ा बेसिन हो जाएगा। और ये फोर्ट हिल्स और हिमालय, हिमालय के फोर्ट हिल्स में जो मैंने पहले ही बता दिया था, इसका एरिया लगभग सेवन लाख स्क्वायर किलोमीटर का है। सो इस चीज़ को अब याद रखना। Then the plain being about the twenty four hundred kilometre long, जो चौबीस सौ किलोमीटर तक ये लंबा है, इस चीज़ को अब याद रखना। और दो सौ चालीस से लेकर दो तीन सौ बीस किलोमीटर ये चौड़ा है, ब्रॉड है। Is a densely populated area because जहाँ पर काफ़ी सारी रिवर पाई जाती है, इसी चीज़ की वजह से वहाँ का एरिया भी काफ़ी फर्टाइल एरिया भी, तो वो जो खेती करने के लिए अच्छा है, तो इस वजह से वो वहाँ पर फिजियोग्राफी काफ़ी पॉपुलेटेड फिजियोग्राफी है। With a rich soil cover combined with adequate water supply, वहाँ पर वाटर सप्लाई, वाटर सप्लाई भी काफ़ी अच्छी है और सॉइल, सॉइल भी काफ़ी रिच है। तो वहाँ पर ये सारी फेवरेबल और जो फेवरेबल क्लाइमेट है वो काफ़ी अच्छा है। इन सब कंडीशन की वजह से वहाँ का एरिया काफ़ी पॉपुलेटेड है। देन इसके बाद The northern plain is broadly divided into three section, तो उसको तीन सेक्शन में डिवाइड कर गया है। Like the western part of the northern, मतलब नदर्न प्लेन्स का जो वेस्टर्न, वेस्टर्न पार्ट है उसको पंजाब प्लेन्स में बोला गया, और जो Indus form by the Indus and tributaries वाला पार्ट है उसको पाकिस्तान में वो काफ़ी ज़्यादा लाई करता है। जो इंडस और जो उसकी ट्रिब्यूटरीज हैं वो काफ़ी ज़्यादा पाकिस्तान वाले एरिया में लाई करते हैं। और इंडस में जो ट्रिब्यूटरीज हैं, इंडस की ट्रिब्यूटरीज देख लेते हैं कितनी कौन कौन सी हैं। झेलम हो गया, चेनाब हो गया, रवि, ब्यास, सतलुज, ये इंडस रिवर की ट्रिब्यूटरीज हैं। तो इनसे याद रखना बिकॉज ये इंडस रिवर है कहाँ से ओरिजिनेट होती हैं, हिमालय से। सो इस चीज़ को याद रखें, हिमालय से ओरिजिनेट होती हैं। So this section of plain is dominated by the doabs. Doabs का मतलब ये है कि कोई एक जो कोई लैंड का हिस्सा, तो इसकी जो ये लैंड है यहाँ से भी रिवर कोई जाए, यहाँ से भी रिवर जाए। सो जो इन दोनों के रिवर के बीच में जो हिस्सा होता है, जो लैंड मास होता है, उसको ही डोब, दोब्स बोलते हैं, दोआब्स बोलते हैं। तो इस चीज़ को याद रखना। देन इसके बाद गंगा, गंगा प्लेन एक्सटेंड बिटवीन, आज जो गंगा वाला प्लेन है वो कहाँ से इनका एक्सटेंड है, घाघरा रे-, घाघरा रिवर से लेकर तीस्ता रिवर तक के बीच में जो एरिया आता है वो गंगा प्लेन होता है। It spread over the state of, उसमें नॉर्थ, नॉर्थ इंडिया के स्पे-, स्टेट में आता है, लाइक हरियाणा हो गया, दिल्ली, यूपी, बिहार, कुछ पार्ट झारखंड का हो गया, वेस्ट बंगाल का हो गया, और कुछ ईस्ट वाला हो गया, असम में लाई करता है ब्रह्मपुत्र प्लेन वाला। तो यहाँ, यहाँ तक ये गंगा वाला प्लेन एग्जिस्ट करता है। सो इस चीज़ को याद रखना, इन सभी स्टेट में होके प्लस असम वाला एरिया में थोड़ा बहुत लाइक करता है बिकॉज वहाँ पे ब्रह्मपुत्र मिक्स होने लगती हैं। देन इसके बाद northern plains are gently describe as a flat land, मतलब उसको फ्लैट लैंड की तरह बिकॉज जब भी वो प्लेन है इस वजह से फ्लैट लैंड है, वहाँ पर माउंटेन ज़्यादा नहीं है, कुछ ऊबड़ खाबड़ वाला ज़्यादा है, no variation and its relief, कोई भी वेरिएशन नहीं है। और, और ये इस बात सत्य भी नहीं है कि वहाँ पर कुछ भी वेरिएशन, बिकॉज कुछ प्लेन्स वहाँ पर है कि कुछ रिलीफ भी वहाँ पर मिलेंगे, थोड़ा बहुत ऊबड़ खाबड़ मिलेगा, लेकिन मोस्टली वहाँ पर एकदम प्लेन है। सो, इसके बाद according to the variation in relief the northern plain, so इसमें बोला है कि northern plains can be divided into four region, उसको फोर रीजन में पहले बांटा गया। लाइक जो रिवर्स है उसमें जो पहला वाला हो गया कि जो आठ से सोलह किलोमीटर वाला जो विड्थ है, the rivers after the descending from the mountain deposit, जो रिवर से आ रही है, माउंटेन से आ रही है, तो वहाँ और जो रिवर्स है वो अपने साथ कुछ और चीज़ भी चीज़ें लाएँ, तो उस वाले एरिया को ही भावा रीजन बोला है। बिकॉज जो आठ सौ किलोमीटर एरिया वो उसमें लाई करता है, जो बेल्ट है उस, उस बेल्ट वाले एरिया को ही भावा रीजन बोला गया। तो बिकॉज जो, जो शिवालिक वाले एरिया में आती है, तो इस चीज़ को याद रखना कि the rivers after descending from the mountains deposit pebbles in a narrow belt और अबाउट आठ सौ सोलह kilometre in width lying parallel to the slopes of the Shivalik range. So Shivalik range से लेके बीच में जो आठ सौ सोलह किलोमीटर, आठ सौ सोलह किलोमीटर वाले जो एरिया है वो वाली जो पूरी बेल्ट को ही भाबर बेल्ट बोलते हैं। So all the streams disappear in the Bhabar belt. So जितनी भी स्ट्रीम है वो भाबर बेल्ट में डिसअपियर हो जाती है और बाद में ये आगे जाके मिलती है तराई रीजन। और तराई रीजन वाला कौन सा, थोड़ा बहुत मुझको वहाँ पर रिवर थोड़ी रीमर्ज होने लगती हैं और वहाँ पर कुछ वेट और कुछ स्वैम्पी वाला एरिया, मासी एरिया होने लगता है। उसी मार्सी एरिया और स्वैम्पी एरिया को ही तराई रीजन बोला गया है। सो इस चीज़ को आप याद रखना। देन इसके बाद दिस वाज, उसमें बोला कि this was a thicky forest region और फुल वाइल्ड लाइफ। वहाँ पर काफ़ी सारी वाइल्ड लाइफ होती है और थिकी फॉरेस्ट बिकॉज यहाँ पर जब रिवर री इमर्ज होने लगते हैं थोड़ा कीचड़ टाइप वाला एरिया बनता है, इसी चीज़ को उसको तराई रीजन बोला गया। सो इसके अलावा the forest has been clear to create agriculture land and to settle the migrants from the Pakistan after. ये बाद में बताया गया कुछ थोड़ी है कि कुछ माइग्रेंट माइग्रेंट्स वहाँ पर बसने लगे। देन इसके बाद the largest part of the northern plain is form of the older alluvium. तो उसमें बोला है कि जो नॉर्दर्न प्लेन, जो बोला है कि नॉर्दर्न प्लेन का जो लार्जेस्ट पार्ट है वो इस एलुवियल ओल्डर एलुवियम पर ही फॉर्म हुआ है and it lie above the foot plains of the river, और रिवर का जो फ्लड प्लेन्स है वहाँ पर ये लाइज करता है। And the presence in the terrace like a feature, ये इसके फीचर है। और दिस पार्ट ऑल्सो भांगर रीजन, और इस पार्ट को क्या बोलते हैं, Bhangar region. So the soil in this region contain a calcite deposit and locally known as kankar. मतलब इसमें काफ़ी सारे कैल्साइट डिपॉजिट होते हैं और इसको लोकली क्या नाम दिया गया है, कंकर रीजन दिया गया है। सो इस चीज़ को आप याद रखना। Then the newer the newer younger deposit of the full plain are called khada. और जो जिसका जो नया जो बार बार रिवर लाती रहती है उसको खादा रीजन बोला है। और ये हर साल इसको रिन्यू करते रहे almost every year and so are they, इसी वजह से वो काफ़ी फर्टाइल होती है। दस ये सब चीज़ें इंटेंसिव एग्रीकल्चर के काफ़ी यूजफुल होती है। देन इसके बाद आ जाता है पेनिनसुलर प्लेटो, मतलब हिमालय हो गए, हिमालय के बाद नॉर्दर्न प्लेन हो गए, नॉर्दर्न प्लेन्स के बाद जो एरिया आता है उसको पेनिनसुलर प्लेटो बोला गया है। So the peninsular plateau is table and composed of old crystalline igneous metamorphic rock. मतलब बोला गया कि वहाँ पर कुछ क्रिस्टलाइन रॉक होते हैं, इग्निशियस हो गया, मेटामॉर्फिक रॉक, ये सब चीज़ें वहाँ पर पाई जाती हैं। मतलब इस तरह की रॉक्स वहाँ पर होती हैं, देखने को मिलेंगी। Then it was form due to the breaking and drifting of the Gondwana land. और ये सब चीज़ें, ये जो लैंड है वहाँ पर गोंडवाना लैंड, वो है गोंडवाना लैंड है ना, वहाँ का ड्रिफ्टिंग और ब्रेकिंग की वजह से ये सब वहाँ सब वो वाला एरिया बना हुआ है। And thus making it the part of the oldest land mass. उसी चीज़ की वजह से उस पार्ट को ओल्डेस्ट लैंड मास बोला जाता है सबसे। और, और इंडिया सबसे वन ऑफ द यंगेस्ट किसको बोला जाएगा, हिमालय को। तो ये सो ये दो डिफरेंस हैं इन दोनों के बीच में। सो इस चीज़ को आप याद रखना। Then the the plateaus है broad and shallow valleys and rounded hills. और वहाँ पर कुछ, वहाँ पर सेम हिमालय की तरह ब्रॉड भी है वैलीज हैं और राउंडेड हिल्स भी हैं देखने को मिले। बट वहाँ पर इतना हिमालय की तरह वहाँ पर ठंडा नहीं है, इतना आइस नहीं पड़ती, आइस नहीं है, बर्फबारी नहीं होगी। सो ये दो एक डिफरेंस है। देन इसके बाद the plateau consist of two broad division. So वहाँ पर प्लेट्यू में दो ब्रॉड डिवीजन मिलेंगे, लाइक सेंट्रल हाईलैंड हो गया, देन उसके बाद में सेंट्रल हाईलैंड के साउथ में जब जाओगे तो वहाँ पर उस एरिया को बोल रहे हैं डेक्कन प्लेटू। तो ये दो मेन डिवीजन हो गए। तो the part of peninsular plateau lying to the north of the Narmada river covering है। सो नर्मदा रिवर के नॉर्थ में जो पार्ट है उसी को वो एकदम मेजर एरिया है मालवा प्लेटो का, जिसको बोलते हैं सेंट्रल हाईलैंड। सो नर्मदा रिवर के नॉर्थ में वाला एरिया को बोलते हैं सेंट्रल हाईलैंड। सो इसको आप याद रखना।
देन इसके अलावा जो विंध्य रेंज है जो कि सतपुड़ा रेंज के साउथ में और अरावली हिल्स के नॉर्थ वेस्ट में है, वो सब विंध्य रेंज हो गया। देन द फर्दर वेस्टवर्ड, अब उसके जब वेस्ट में एक्सटेंशन जाओगे, वेस्ट में जो gradually merge with the sandy, so वो एकदम राजस्थान में वेट जो फर्दर द वेस्टवर्ड एक्सटेंशन में जाओगे तो एकदम सैंडी होता है, वहाँ पर राजस्थान, राजस्थान का रॉक ही डेजर्ट आने लगता है। सो ये बताया गया है। Then the flow of the river draining this region namely the Chambal and Sindh Betwa Ken, ये इसमें बताया कि उस रीजन में मोस्टली ये रिवर हैं जो साउथ वेस्ट और से लेके नॉर्थ वेस्ट नॉर्थ ईस्ट तक हैं, दस इंडिकेटेड स्लोप, और ये स्लोप को इंडिकेट करती हैं। Then central highland are wider in the west, इसमें वो लेकर जो सेंट्रल हाईलैंड है, हाईलैंड है वो वेस्ट में वाइडर है बट जो ईस्ट में थोड़ा नैरो है। तो वेस्ट में आप जाओगे तो वो काफ़ी चौड़ा है बट ईस्ट में थोड़ा कम है, तो ये इसमें बताया। देन द ईस्टवर्ड एक्सटेंशन में आप जाओगे वो प्लेटो लोकली, तो ईस्ट में उसका लोकल नाम है, इसको बुंदेलखंड बोला गया है या बघेलखंड बोला गया है, तो इस चीज़ को आप याद रखना। देन इस पिक्चर में आपको पता चल जाएगा। सो, आप यहाँ जाओगे तो वेस्ट में तो काफ़ी चौड़ा मिलेगा लेकिन ईस्ट में काफ़ी कम मिलेगा। यहाँ पर नर्मदा वेदर के बताएगा तो यहाँ पर विंध्या रेंज हो गया, सतपुड़ा रेंज हो गया, महोदा हो गया, सोनपुर हो गया, देन मालका रेंज यहाँ पर मिलेंगी। सो इसी को यहाँ पर ही अरावली वाला हो गया, तो यहाँ पर इंडिया डेजर्ट हो गया, तो इस चीज़ को आप याद रखना। देन इसके बाद छोटा नागपुर प्लेटो, सो छोटा Nagpur plateau marks the further eastward extent. So उसका जो ईस्टवर्ड में जाएंगे तो वो छोटा नागपुर प्लेटो मिलेगा, ईस्ट में जाएंगे तो उसका एक फर्दर एक्सटेंशन है, ईस्टवर्ड एक्सटेंशन है। और उसमें काफ़ी मेनली रिवर में लाइक दामोदर रिवर हो गया तो वहाँ पर ये ड्रेन होती है दामोदर रिवर। देन जो डेक्कन प्लेटो है it is a triangle land mass है जो कि लाई करता है south of the river of Narmada. So Narmada के जो साउथ में है ये लैंड मास ट्रायंगल के शेप में है, वहाँ पर ये लाई करता है। देन इसके बाद Satpura range flank its broad base in the north. Satpura range है वो इसके नॉर्थ में, it the north while the Mahadev, Mahadev है, महादेव रिवर है, मतलब सॉरी महादेव रिवर नहीं, महादेव रेंज है। एंड जो कैमूर हिल्स है जो मेका रेंज है देन फॉर्म ईस्टर्न एक्सटेंशन, और वो इसकी ईस्टर्न एक्सटेंशन में। सो छोटा नागपुर के। देन बाद में जो डेक्कन प्लेटो है वो हाइयर है इन द वेस्ट में। सो इसकी सिचुएशन है कि ये वेस्ट में हाइयर है एंड स्लोप है जो जेंटली है वो ईस्टवर्ड डायरेक्ट ईस्टवर्ड में। सो इसमें ये दे रखा है, इसमें काफ़ी सारे मेजर पॉइंट है, तो इस चीज़ को आप याद रख लेना। देन इसके बाद जो extension of the plateau is also जो also visible in the north east में। सो इसका जो एक्सटेंशन है जब आप और ज़्यादा ईस्ट में जाओगे तो वो नॉर्थ ईस्ट में भी देखने को मिलेगा, जिसको लोकली मेघालय बोला गया है या करबी एंगलोंग प्लेटो बोला गया है। Also it's call north कैचर हिल्स, तो ये बोला है कि इसमें ना अब इंडिया के अब नॉर्थ में, नॉर्थ ईस्ट में जाओगे तो वहाँ भी इसे ये देखने को मिलेगा। ऑल्सो इसके बाद बोला गया कि it is separated by a fault from the Chota Nagpur plateau, तो उसको जो डिवाइड करता है वो छोटा नागपुर प्लेटो डिवाइड करता है। सो थ्री प्रोमिनेंट हिल्स हैं वहाँ पर पाई जाती हैं, लाइक वो लाइक क्या, सॉरी कट कर देना, स्टार्ट। सो वहाँ पे थ्री तीन प्रोमिनेंट हिल्स रेंज वहाँ पर पाई जाती है जो वेस्ट से ईस्ट में डायरेक्शन दे रहे हैं कि गारो, खासी, जैंतिया, जो काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। सो वेस्ट से लेके ईस्ट में इनकी डायरेक्शन दे रखी है, गारो, खासी, गारो, खासी, जैंतिया। तो इन चीज़ को आप याद रखना एकदम उसमें क्रम में। देन इसके बाद वेस्टर्न घाट्स आते हैं, then eastern Ghats mark the western eastern edge of the Deccan plateau. So Deccan plateau का जो एज है तो वेस्ट में वेस्टर्न घाट होगा, ईस्ट में ईस्टर्न घाट में उसका वेस्टर्न उनका एज बनाता है, जो कि बनाता है डेक्कन प्लेटो का। सो इस चीज़ को अब याद रखना। सो अब आ जाते हैं वेस्टर्न घाट्स के बारे में। हम्म, तो वेस्टर्न घाट जो कि वेस्टर्न घाट वेस्टर्न कोस्ट पर लाई करता है इसको, और उसके वेस्टर्न कोस्ट के वेस्टर्न कोस्ट के पैरेलल ये चलता है। सो जैसे कि ये इंडिया का हो गया तो ये वेस्टर्न कोस्ट है तो इसी के पैरेलल ही ये वेस्टर्न घाट चलेगा। सो दे आर कंटिन्यूस है, ये कंटिन्यूस है मतलब बीच में कोई भी ब्रेक नहीं है। और जब इसको पास करना होगा तो वहाँ पर कुछ पास ऐसे दे रखे हैं या घाट दे रखे हैं, लाइक थाल हो गया, भोर या पाल घाट्स हो गया, तो यहाँ से होता है। ये फिजिकल मैप में देख रखेंगे। So the Western Ghat are the higher than the Eastern Ghat. अगर कंपेयर किया गया, अगर कंपेयर किया जाए ईस्टर्न घाट का और वेस्टर्न घाट का, तो वेस्टर्न घाट की हाइट जो है काफ़ी ज़्यादा वो मिलेगी। देन इसके बाद जो एवरेज इसका एलिवेशन निकाला जाए तो एवरेज एलिवेशन इसका निकलेगा नौ सौ, नौ सौ मीटर से लेके सोलह सौ मीटर तक, मीटर तक इसका एवरेज एलिवेशन लिखा है। बीच में छब्बीस सौ या सात में भी नहीं लेगा, लेकिन इसका एवरेज निकाला है तो इतना मिलेगा। और इसके अगर ईस्टर्न से घाट से कंपेयर किया जाए तो ईस्टर्न घाट का कितना हुआ छः सौ मीटर का, तो ईस्टर्न घाट वाला की हाइट कम है, तो इससे पता चलता है। Then Eastern Ghats stretch from the Mahadev Mahanadi valley. जो ईस्टर्न घाट है वो कहाँ से कहाँ तक स्ट्रेच है, महानदी रिवर वैली है, महानदी वैली, महानदी वैली से लेके नीलगिरी, नीलगिरी है जो साउथ तक, वहाँ तक ईस्टर्न घाट स्ट्रेच्ड है। Then Eastern Ghat are discontinue, eastern उसमें बोला कि ईस्टर्न घाट है वो डिसकंटिन्यू, मतलब वेस्टर्न घाट रेगुलर है बट ईस्टर्न घाट है वो डिसकंटिन्यू, बीच बीच में उसमें ब्रेक आएगा। देन इरेगुलर है, डिसेक्टेड, डाइसेक्टेड बाय रिवर्स, मतलब काफ़ी सारे रिवर्स में वो बीच में ब्रेक करती हैं इस चीज़ का, और वहाँ की जो रिवर है वो बे ऑफ बंगाल में ड्रेन हो जाती हैं, ये इसमें बताया गया है। देन इसके बाद Western Ghats cause orography rain by facing the rain bearing, मतलब मतलब वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा रेन होती हैं। Most wind to rise along the western slope, और काफ़ी सारे जो रेन है या विंड है वो वेस्टर्न स्लोप के अकॉर्डिंग चलती रहती हैं, मतलब उनके पैरेलल चलती रहती हैं। और इसके अलावा Western Ghats are known by, मतलब उसके वेस्टर्न घाट है उसके कुछ लोकल नाम भी है, उसको एक नाम इसका हो गया सादरी, उसको सादरी भी बोला जाता है।
सो, ये उसका एक नाम और भी उसके लोकल नाम हो गया। और वेस्टर्न घाट में कुछ हाईएस्ट पीक्स भी हैं, जिनमें से एक है अनाईमुड़ी हो गया, जिसकी हाइट है छब्बीस सौ पचानवे मीटर। देन इसके बाद डोडा बेटा, उसकी हाइट है छब्बीस सौ सैंतीस मीटर। देन महेंद्रगिरी हिल हो गए, ये ईस्टर्न घाट की सबसे ऊंची पीक है। सो इस चीज़ को याद रखना, महेंद्रगिरी ईस्टर्न घाट की सबसे ऊंची पीक है। देन सेवरॉय हिल्स है या जो जावादी हिल्स है वो ईस्टर्न घाट के साउथ ईस्ट में है, मतलब साउथ के ईस्ट में ईस्टर्न घाट पे। तो ये Shevaroy hills and Javadi hills, so इनकी लोकेशन आप याद रखना, डायरेक्टली एग्जाम में पूछी जाती है या मैच द फॉलोइंग में पूछे जाते हैं ये कहाँ पर किस हिल्स में या किस स्टेट में है। देन इसके बाद one of the distinct feature of peninsula plateau, उसका डिस्टिंक्ट फीचर है कि ब्लैक सॉइल वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा होती है, जिसको वजह से उसको also known as Deccan trap. So this is of the well, और ये सब चीज़ किसकी वजह से, वॉल्केनिक ओरिजिन की वजह से, बिकॉज वहाँ पे पहले काफ़ी सारे वॉल्केनिक थे, ज्वालामुखी थे, हैंस उनकी जो रॉक थी इसी वजह से इग्निशियस रॉक जिसको काफ़ी बोला जाता है वहाँ पर देखने को मिलेगी। और इसमें बोला कि actually these rocks have denied over time are responsible for the deformation of black soil. और जो टाइम के टाइम के साथ साथ काफ़ी टाइम के बाद ये इसमें ब्लैक सॉइल का इनकी वजह से ब्लैक सॉइल फॉर्मेशन उनका ब्लैक सॉइल का फॉर्मेशन होने लगा, ये इसका रीजन देखा है। देन इसके बाद Aravalli hills lie in the western and north western margin. So so बोला है कि अरावली हिल्स है वो वेस्टर्न और नॉर्थ वेस्टर्न मार्जिन ऑफ पेन, मतलब जो पेनिनसुला है उसका वेस्टर्न पार्ट में अरावली हिल्स आपको देखने को मिलेंगी। Then these are the highly eroded hills and are founded as the broken hills. इसमें बोला है कि highly eroded, highly highly eroded इस वजह से बिकॉज अरावली हिल्स की जो एज है इंडिया में सबसे ज़्यादा है, मतलब सबसे पुरानी हिल्स इसको बोला जाएगा अरावली, इसी इसी वजह से हाईली इरोडेड है। और बीच बीच में देखने मतलब बीच में टूटी फूटी ब्रोकन हिल्स भी इसमें देखने को मिलेगी। और इसमें बताइए इसकी लोकेशन है जो कहाँ तक कहाँ तक फैली हुई है, ये गुजरात से लेकर दिल्ली तक इसकी लोकेशन आपको देखने को मिलेगी। और डायरेक्शन देखा जाएगा तो साउथ वेस्ट और नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन इसकी होगी। सो, इसके बाद आ जाता है Indian desert. So Indian desert देखते हैं। इंडियन डेजर्ट है Aravalli hills, Aravalli western margin हो गया अरावली हिल्स का, और वहाँ पर ये इंडियन डेजर्ट देखने को मिलेगा। और जो वहाँ पर सैंडी प्लेन्स काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेगी बिकॉज और इंडियन डेजर्ट में एक ये कि वहाँ पर रेनफॉल काफ़ी मतलब बारिश वो काफ़ी कम होती है, काफ़ी कम होती है, इसी चीज़ की वजह से वहाँ पर डेजर्ट है। मतलब पूरे साल में अगर देखा जाए तो एक सौ पचास एम एम वहाँ तक और पचास एम एम या उससे नीचे ही वहाँ पर बारिश होती है। सो इसके बाद वहाँ का क्लाइमेट काफ़ी एरिड क्लाइमेट है, लो वेजिटेशन है बिकॉज वहाँ पर कल्टीवेशन इतनी ज़्यादा नहीं होती बिकॉज वहाँ सॉइल भी इतनी रिच नहीं है। Then stream appear during the rainy season, और जहाँ पर जो रिवर्स हैं या जो इसकी जो रिवर्स की जो स्ट्रीम है वो सिर्फ रेनी सीजन में देखने को मिलती हैं, बाद में वो डिसअपियर होने लगती हैं। वहाँ की सबसे फेमस रिवर होगी लूनी रिवर, वो जो बाद में only large river in the region. So वहाँ पे जो उस रीजन में सबसे बड़ी रिवर लूनी रिवर है। सो अब इस चीज़ को आप याद सॉरी इस चीज़ को आप याद रखना।
देन इसमें ये एक मेन फीचर्स है इंडियन डेजर्ट में बार्चन्स, मतलब डून्स इनको बोला जाता है। सो जैसे जैसे यहाँ विंड जब चलती है, जैसे इस डायरेक्शन में इस इमेज में पता चला कि विंड इस डायरेक्शन में चलती है तो ये अपने साथ अपने साथ अपने रेत को भी ले जाती है। तो इस रेत को ले जाने की वजह से वहाँ पे ये क्रिसेंट फेम में ये डून्स बनने स्टार्ट होते हैं। तो उनसे सो ये एक डून्स का एक फॉर्म में फॉर्म है, इसको बार्चन्स डून बोला गया है। तो इसमें इसको इस में ये बताया गया कि ऐसे ड्यून्स है, ऐसे इनको बार्चन्स डून्स बोला गया है। ये जैसलमेर में काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेंगे, अगर आप जैसलमेर चाहोगे तो ये चीज़ को नोटिस करना। देन इसके बाद इंडिया का कोस्टल प्लेन। सो इंडिया का कोस्टल प्लेन को देखते हैं। इंडिया का कोस्टल प्लेन तो ये है कि पेनिनसुलर प्लेटो का प्लेटो का जो स्ट्रेच है, नैरो जो साउथ की तरफ जाएंगे तो वहाँ पर जो पेनिनसुलर जो स्ट्रेच आएगा वो कोस्टल प्लेन में आएगा। तो stretch of narrow coastal plain है, चाहे अरेबियन सी वाला हो गया जो वेस्ट में साइड में आ जाता है, और बे ऑफ बंगाल वाला हो गया जो ईस्ट साइड में आ जाता है। सो वेस्टर्न कोस्ट वाला sandwich between the Western Ghat. So western coast में सैंडविच बीच में वेस्टर्न घाट हो जाता है, Arabian Sea and narrower than plain. ये पहले ही बता दें कि वेस्टर्न कोस्ट वाला प्लेन थोड़ा नैरो है। देन इसके बाद northern part of the coast is called Konkan, मतलब इसमें उसको डिवाइड कर गया है कि जो वेस्टर्न घाट में जो नदर्न प्लेन है उसको कोंकण बोला गया है। देन उसके बाद जो कर्नाटका वाला प्लेन आ जाता है उसका उसको डिवाइड किया है, उसका नाम क्या है, कन्नड़ प्लेन बोला गया है। उसमें मालाबार, बाद में इसको जो साउथ साउथ स्टेज है जो बिल्कुल साउथ हुआ है उसको बोला गया मालाबार कोस्ट। इस पिक्स में आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा मैं क्या बोल रहा था। सो, जो वेस्टर्न घाट वाला ये एरिया चल रहा है तो इसको ही डिवाइड किया गया है अलग अलग नामों से, लोकल नाम है। सो, जो गुजरात वाला एरिया है उसको बोला गया है कथियावाड़ प्लेन, और जो महाराष्ट्र वाला एरिया है उसको कोंकण प्लेन बोला गया है, और जो कर्नाटका वाला एरिया है उसको कन्नड़ प्लेन्स बोला गया है, और जो केरला वाला एरिया है उसको मालाबार रीजन बोला गया है। ऐसे ही ईस्टर्न कोस्ट को भी डिवाइड किया गया है। सो ये वाला एरिया है उसको सिरकारी बोला रीजन बोला गया, और जो ये वाला एरिया है उसको सॉरी उसको को, कोरोमंडल कोस्ट बोला गया होगा। सो ऐसे ही इसमें ईस्टर्न कोस्ट को भी इसमें बांटा गया है। सो नॉर्थ सिरकार एरिया जो नॉर्थ ईस्ट का जो नॉर्थ वाला ईस्टर्न घाट का जो नॉर्थ वाला एरिया था उसको नॉर्थ सिरकार बोला गया है, और जो ईस्टर्न घाट का साउथ वाला पार्ट था उसको कोरोमंडल कोस्ट बोला गया है। जैसा मैंने बताया southern part Coromandel coast, northern part north Circar region, जैसे मैं पिक्स में बताया था। ऐसा ही इधर और जो नॉर्थ और ईस्टर्न घाट की जो कुछ रिवर हैं काफ़ी बड़ी, लाइक महानदी रिवर हो गई, गोदावरी रिवर हो गई, कृष्णा हो गई, कावेरी हो गई, ये उसी डेल्टा से वहाँ पर फॉर्म होती है और वो डेल्टा बनाती है। फिर बाद में ये रिवर अरेबियन सी में सॉरी बे ऑफ बंगाल में ड्रेन हो जाते हैं। देन इसके बाद वहाँ पर एक लेक भी है, चिल लेक चिली का, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट, ये काफ़ी फेमस है इस रीजन में। ये चीज़ आप इसको याद रखना। सो, एक और बार दोबारा बताते हैं।
गुजरात वाला एरिया कथियावाड़ रीजन हो गया, महाराष्ट्र वाला हो गया कोंकण रीजन हो गया, कर्नाटक वाला रीजन हो गया कन्नड़ वाला, कन्नड़ प्लेन। देन केरला वाला रीजन हो गया कौन सा हो गया मालाबार। देन साउथ वाला पार्ट, ईस्टर्न घाट का साउथ वाला part sorry Coromandel. Then north वाला पार्ट ईस्टर्न घाट का नॉर्थ सिरकार रीजन। सो इसे इसको आप याद रखना, काफ़ी इजी है, आप बार बार करोगे तो भी हो जाएगा। देन इसके बाद आइलैंड, इंडिया के वन ऑफ द लास्ट, मतलब last not the least island topography, India में आइलैंड भी पाए जाते हैं। सो, पहला हो गया लक्षद्वीप आइलैंड, जो इंडिया के ईस्ट सॉरी इंडिया के वेस्ट में पाया जाता है, अरेबियन सी में। सो, ये आइलैंड का लक्षद्वीप आइलैंड जो ग्रुप है वो कहाँ पर करता है, मालाबार कोस्ट ऑफ केरला, मतलब केरला के मालाबार कोस्ट पर ये लाइज करता है। This group island is composed of small coral island, और वहाँ कुछ कोरल आइलैंड भी है। सो इन कोरल आइलैंड को मिलाकर ये आइलैंड ग्रुप बनता है जिसको नाम दिया गया है लक्षद्वीप आइलैंड। सो इससे पहले इसका कुछ अलग नाम था, देख लो, इससे पहले इसका नाम था लक्षद्वीप, देन इसका बाद मिनाकोय एंड अमरद्वीप, ये टोटल इसका नाम था। बाद में 1973 में इसका नाम चेंज करके लक्षद्वीप कर गया। और also it cover small area, इसमें काफ़ी कम एरिया कवर करता है, लाइक 32 स्क्वायर किलोमीटर का ये इसका एरिया है। सो इस चीज़ को याद रखना, ये डायरेक्टली एग्जाम में पूछा जाता है। देन इसके बाद Kavaratti island is the administrative headquarter. So मतलब कावारती आइलैंड है, ये इसका एडमिनिस्ट्रेटिव हेडक्वार्टर है। देन यहाँ पर लार्ज नंबर ऑफ काफ़ी सारी डाइवर्सिटी है फ्लोरा और फौना की। और जो पित्ती आइलैंड है विच इज़ अनहेबिटेड है, वहाँ पर एक बर्ड सेंचुरी है, मतलब वहाँ पर लोग नहीं रहते बट वहाँ पर एक बर्ड सेंचुरी है, कहाँ पर है पित्ती आइलैंड, जो कि लक्षद्वीप आइलैंड पर है। सो इस चीज़ को आप याद रखना। सो इस पिक में थोड़ा और क्लियर पता चल जाएगा। सो ये लक्षद्वीप वाला एरिया दे रखा है और लक्षद्वीप एरिया में कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें भी हैं। सो लक्षद्वीप का जो कोरल आइलैंड है, सो लक्षद्वीप आइलैंड और प्लस मिनिकॉय आइलैंड है, उनको बीच, उनके बीच में एक चीज़ डिवाइड करती है, 9 डिग्री चैनल आता है। सो ये 9 डिग्री चैनल इन दोनों को बीच, दोनों को बीच से डिवाइड करता है। देन मिनिकॉय आइलैंड और जो मालदीव्स कंट्री है उन दोनों को कौन सा चैनल डिवाइड करता है, 8 डिग्री चैनल। सो मतलब ये लैटिट्यूड्स दिए गए हैं, सो लैटिट्यूड्स इन दोनों आइलैंड को डिवाइड करता है। सो ये डायरेक्टली एग्जाम में पूछा जाता है। देन ये दे रखा है map Andaman and Nicobar island का, सेम ऐसा ही है। सो ये लिटिल अंडमान निकोबार और जो निकोबार है उनको डिवाइड करता है 10 डिग्री चैनल। और डंकन पेस, इसमें साउथ अंडमान और लिटिल अंडमान के बीच में डंकन पेस पास पास होता है। Then Indira point Nicobar island पर है। देन बेरल आइलैंड जो कि इंडिया का ओनली एक्टिव वॉल्केनो वो कहाँ पर है, जो डोरमेंट वॉल्केनो है वो मिडिल अंडमान निकोबार पर पाया जाता है, जो अंडमान निकोबार के पूरे आइलैंड पर जाता है, मेनली वो मिडिल अंडमान पर ही वो मिलेगा देखने को। सो इस चीज़ को आप पूरा याद रखना, ये फैक्ट्स काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं।
देन इसके बाद ये बोला गया है the elongated chain of island blockade in Bay of Bengal, मतलब ये पूरा लक्षद्वीप अंडमान और निकोबार आइलैंड के बारे में बोला है कि ये साइज में बाकी वो, वो लक्षद्वीप से काफ़ी बड़ा है। They are bigger in size and more numerous island scatter. Lakshadweep उसमें काफ़ी बड़ा है और आइलैंड भी काफ़ी ज़्यादा है। Then the entire group of island is divided into two broad category. So पूरे के पूरे आइलैंड को दो कैटेगरी में डिवाइड कर रखा है। पहला हो गया अंडमान जो कि नॉर्थ में है, दूसरा हो गया निकोबार जो कि साउथ में है। सो ये अब फैक्ट्स है, इसको याद रखना। देन इसके बाद these islands group are great of strategic importance of country, मतलब स्ट्रेटेजिक मतलब डिफेंस के पर्सपेक्टिव में काफ़ी इंपॉर्टेंट लोकेशन है इंडिया के लिए अंडमान एंड निकोबार की। There is a great diversity of flora also, यहाँ पर फ्लोरा फोना की काफ़ी ज़्यादा डाइवर्सिटी है, same as Lakshadweep. Then there is island is like close, और ये आइलैंड इक्वेटर के काफ़ी करीब है। देन एक्सपीरियंस इक्वेटोरियल क्लाइमेट, और यहाँ पर इक्वेटोरियल क्लाइमेट को एक्सपीरियंस किया जाता है। सो अगर आप जाओगे वहाँ पर थिक फॉरेस्ट भी मिलेगा और इक्वेटोरियल क्लाइमेट भी देखने को मिलेगा, और ये लोकेशन इक्वेटो इक्वेटर के इक्वेटर के काफ़ी पास में है। देन इसके बाद detail account of different physiography units and highlands and the unique feature of each region. It would however be clear that each region complete, मतलब ये बस में बताया गया कि अपने अपने रीजन की अलग अलग जो फिजियोग्राफी है उसकी इंपॉर्टेंस अलग अलग है। सो इन टोटल को सभी को मिला के उनकी अलग अलग रीजन हो जाता है। सो जो इन सब टोटल इन सब रीजन को टोटल मिला के जो मिक्स करोगे तो वो एक कंट्री को जो होता है और ज़्यादा रिच करवाता है रिसोर्सेज में, और जो नेचुरल रिसोर्स है उनकी चीज़ की वजह से और ज़्यादा रिच हो जाती है वो country. So makes the country richer in the natural resources सभी को मिला के। देन इसके अलावा जो माउंटेन्स हो गया are the major source of water, like जैसा वो एग्जांपल देगा कि माउंटेन हो गया वो वाटर का काफ़ी बड़ा सोर्स हो जाता है, फॉरेस्ट और वेल्थ भी हो जाता है। देन नदर्न प्लेन्स में जो है वो ग्रीनरी काफ़ी ज़्यादा हो जाती है। सो ये बताया गया कि अलग अलग रीजन की अलग अलग इंपॉर्टेंस है। Then they provide a base of early civilization हो गया, देन प्लेटू हो गया, पोस्टियर्स हो गया मिनरल्स का। तो इसमें एग्जांपल देखें अलग अलग रीजन के अलग अलग इंपॉर्टेंस दे गए। सो इसी सो इसी चीज़ को बोला गया कि वो कंट्री के लिए काफ़ी रिचर और नेचुरल नेचुरल रिसोर्स का बन जाता है, एकदम सोर्स बन जाता है। इसमें आपको प्रॉफिट बताया गया है बाकी अलग अलग रीजन का। सो और उसमें और इसमें जो बाकी अदर रीजन का तो उसमें कोस्टल रीजन का बताया गया, कोस्टल रीजन हो गया, वो आइलैंड ग्रुप हो गया, वो फिशिंग सेक्टर के लिए या जो पोर्ट एक्टिविटी के लिए काफ़ी अच्छा होता है। सो उसमें कोस्टल रीजन हो गया, पोर्ट मतलब उसमें फिशिंग सेक्टर भी काफ़ी ज़्यादा होगा, प्लस पोर्ट की जो एक्टिविटी हो गया, वहाँ जहाज़ वगैरह हो गए, वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा एक्टिविटी और ज़्यादा इंक्रीज होगी। सो इसमें बताया गया है। तो अलग अलग रीजन की अलग अलग इंपॉर्टेंस इसमें बताई गई है। So thus the diverse physical feature of the land have immense future possibilities of development. So जो जितना डाइवर्स जितना भी डाइवर्स फिजिकल फीचर होंगी उतनी फ्यूचर में पॉसिबिलिटी डेवलपमेंट की और ज़्यादा होंगी। सो इसमें ये बताया। सो आज के लेक्चर में बस अब इतना ही। अगर आपने UPSC library को सब्सक्राइब नहीं किया तो please subscribe the UPSC library and press the bell icon for the more updates. धन्यवाद।
Hey guys, this is Kuldeep and you watching UPSC library. So आज के इस लेक्चर में हम बात करेंगे INDIAN GEOGRAPHY के चैप्टर नंबर थ्री जिसका नाम ड्रेनेज है। इससे पहले चैप्टर नंबर वन और टू ऑलरेडी आ चुके हैं UPSC library के यूट्यूब चैनल पर, आप उनको देख सकते हैं। सो, इस चैप्टर में हम बात करेंगे ड्रेनेज सिस्टम के बारे में। सो, इस ड्रेनेज सिस्टम में हम देखेंगे हिमालयन रिवर और पेनिनसुलर रिवर। सो आखिर हिमालयन रिवर और पेनिनसुलर रिवर कौन सी होती है, बाद में हम देखेंगे रिवर पॉल्यूशन के बारे में आखिर में। सो चैप्टर नंबर थ्री जिसका नाम ड्रेनेज है उसको याद रख लेना। आप UPSC library को टेलीग्राम, फेसबुक और इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। लिंक्स वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। देन इसके बाद है ड्रेनेज जिसका नाम है ड्रेनेज। सो जो ड्रेनेज इसका टर्म है उसका मतलब है river system of an area. मतलब जो रिवर सिस्टम, जो एक रिवर है तो रिवर के आसपास एक ये पहले मेन रिवर है, इस रिवर के अलावा इसकी ट्रिब्यूटरीज होती हैं जो आगे जाके इसको मिलते हैं, कुछ इधर से लेफ्ट से कुछ राइट से। सो इस पूरे एरिया को ही ड्रेनेज सिस्टम बोला गया है। सो इस पिक्स में आपको पता चल जाएगा। सो ये है गंगा का। सो ये मेन रिवर है गंगा, बट गंगा की जो मेन रिवर के अलावा इसकी कुछ ट्रिब्यूटरीज हैं, जैसे ये यमुना हो गई या यमुना की ट्रिब्यूटरी हो गई या बाकी ये अदर होगी गोमती, राप्ती, घाघरा, ये इसकी ट्रिब्यूटरीज हैं। सो ये सब पूरा का पूरा जितना भी एरिया है, जो ये पूरे पूरे का एरिया है, ये पूरा गंगा रिवर सिस्टम बोला जाता है, जिसको ड्रेनेज सिस्टम भी बोला जाता है। सो ये गंगा का है। सो इससे, इससे आपको पता चले इसको ही हम ड्रेनेज सिस्टम बोलते हैं। सो इससे आपका आइडिया लग जाएगा। सो ड्रेनेज पता, सो फिजिकल मैप जब आप देखोगे तो इससे पता चलेगा, you will notice that small stream flowing from different direction and come together to form main river. जैसे मैंने बताया जो ट्रिब्यूटरीज होती हैं वो अलग-अलग जगह से आती हैं और बाद में वो मेन रिवर, जो मेन रिवर है उससे मिल जाती हैं। तो जैसे इसमें बताया कि मेन रिवर से मिल जाए, which ultimately drains into large water. बाद में जो मेन रिवर है वो बाद में ओशन में मिल, मिल जाती है, ओशन में कनेक्ट, ओशन से कनेक्ट हो जाती है, मिल जाती है। जैसे गंगा या बाकी अदर रिवर्स है वो भी मिल जाती है। सो इस जो लार्ज बॉडी है उस वजह से लेकिन या सी या ओशन सब में मिल जाती है, इसमें ऐसा बताया। So the area drain by a single river system is called drainage basin. So इस पूरे के पूरे एरिया को ही ड्रेनेज बेसिन बोला गया। जैसे गंगा रिवर सिस्टम है उसको वो एक ड्रेनेज बेसिन है। सो जैसे मैं बताया इस पिक्स में आपको बता दिया पहले ही। सो इसके अलावा एक closer observation on a map will indicate that any elevated area, मतलब एनी एलिवेटेड मतलब एक दो वाटर बॉडीज है। सो इनके बीच में जो, जो एलिवेटेड एरिया जो लैंड है उस पूरे लैंड एरिया को ही हम वाटर डिवाइड बोलते हैं, बिकॉज ये जो लैंड एरिया है वो इन दोनों वाटर बॉडीज़ को डिवाइड कर रहा है। सो इसमें ये कहने का मतलब so separate two drainage system या ड्रेनेज सिस्टम या वाटर बॉडीज़ उनको डिवाइड कर रहा है, उसी को वाटर डिवाइड बोला है। Such an upland, so such an upland known as the water divide, जैसा कि थ्री पॉइंट वन जैसे वाटर डिवाइड बताया गया है। सो और इसमें बताया कि the world largest drainage basin is of Amazon river. So Amazon river जो साउथ अमेरिकन कॉन्टिनेंट में हुए हैं, ब्राज़ील में, बाकी अदर कंट्रीज़ में, सो उसका सबसे बड़ा वर्ल्ड का लार्जेस्ट ड्रेनेज बेसिन बेसिन है। सो इस चीज़ को आप याद रखना। देन इसके अलावा drainage system in India. So India के ड्रेनेज सिस्टम के बारे में पढ़ते हैं। सो इंडियन, इनसे पहले इंडियन रिवर पढ़े थे। So Indian river are divided into two major group. So Indian की जो रिवर हैं उनको दो मेजर ग्रुप में डिवाइड किया गया। पहला कौन सा है? पहला हिमालयन रिवर, दूसरा है पेनिनसुलर रिवर। सो हिमालयन रिवर में मोस्टली नॉर्थ में होती हैं और पेनिनसुलर रिवर इंडिया के साउथ में। सो नॉर्थ और साउथ दो चीज़ों में बांट दिया गया है, जिसको हिमालयन बोला गया, बाद में पेनिनसुलर रिवर बोला गया है। सो, इसमें बोला कि apart from originating from the two major physiographic region of India, मतलब अलग अलग इनकी फिजियोग्राफिक रीजन है, बिकॉज ये आइस है, ये माउंटेन से रिवर और ये पेनिनसुलर एक लैंड एरिया है। So the Himalaya and peninsular rivers are different from each others in many ways. So ये दोनों रिवर जो हिमालय और पेनिनसुलर रिवर काफ़ी डिफरेंट हैं बाकी काफ़ी वेज में। And most of the Himalayan, और इसमें बोला गया कि जो हिमालयन रिवर है काफ़ी most of the Himalayan rivers are perennial. Perennial का मतलब है कि ये पूरे साल में, मतलब ये होल ईयर, मतलब पूरे साल में इनमें पानी की कमी नहीं होती, बिकॉज ये एक तो इनका सोर्स हिमालय से होता, माउंटेन्स होता, माउंटेन्स मतलब जो आइस होती है वो जब मेल्ट होती है तो इन रिवर में जाता है उसका पानी। सो इसका सो इसी वजह से उनको पेरिनियल रिवर बोला गया है। सो इसमें आगे पता चल जाएगा आपको। इसमें बोला है कि it means that they have water throughout the year, मतलब पूरे साल उसमें पानी रहता है। Then these river receive water from rain as, मतलब उसके अलावा ये जो वाटर और कहाँ कहाँ से इनको प्रोवाइड मिलता है, रेन से, मतलब बारिश जो होती है वहाँ से भी इनको मिलता है। देन इसके अलावा जो मेल्टेड स्नो है, जो मतलब जो माउंटेन में जो स्नो है जब वो मेल्ट होती है तो वो इन रिवर्स में जाता है, रिवर्स में जाता है, तो यहाँ से भी इसको पानी प्रोवाइड होता है। तो इसके सो टू मेजर हिमालय रिवर्स के बारे में बताया गया है, जैसे कि लाइक पहले हो गया इंडस होगी, दूसरी ब्रह्मपुत्र। ये दो रिवर हैं जिनका ओरिजिनेशन होता है north of the mountain. So इन्हीं हिमालय रिवर सब इनमें दो दो रिवर हैं उनका ओरिजिनेशन बताया गया है। सो इसके अलावा they have cut through the mountain making gorges, मतलब जब रिवर निकलती है तो जो माउंटेन के बीच में जो, जो काटती है उसको जॉर्ज बोला गया है। सो इस चीज़ से पता चल जाएगा। Then the Himalaya rivers have long course from their source, मतलब इसमें वही जो सोर्स से लेकर जो बाद में इनका जो कोर्स होता है, जो ड्रेनेज सिस्टम होता है वो काफ़ी बड़ा होता है, जो सी तक जो जहाँ जब ड्रेन ड्रेन होती हैं, जो ओरिजिनेट हो गया, देन ये ड्रेनेज जहाँ पे ड्रेन हो रही है, जो ओशन बॉडी हो गया, तो यहाँ तक इनका वो काफ़ी बड़ा होता है ड्रेनेज सिस्टम, इसमें ये बताया गया है। देन इस पिक में इसमें बोला है कि इस आगे है कि they perform intensive erosional activity in the upper course, मतलब जो अपर कोर्स है इस पिक में देखिए, ये इसका अपर कोर्स हो गया, ये इसका मिडिल कोर्स, ये इसका लोअर कोर्स। तो इस अपर कोर्स में इनकी जो इन, इसमें जो पावर है, ये जो वाटर फ्लोइंग है, जो इनकी इंटेंसिव है वो काफ़ी इरोजन एक्टिव है वो काफ़ी ज़्यादा होती है। सो अपने साथ ये काफ़ी सारा Huge load of silts and sand, मतलब काफ़ी ज़्यादा सिल्ट एंड सैंड्स ये काफ़ी ज़्यादा इनके साथ लेके आती हैं अपने यहाँ से। तो बिकॉज ये अपर सोर्स हो गया तो यहाँ से ये सिल्ट और सैंड काफ़ी ज़्यादा लेके आते हैं। बाद में फिर ये मिडिल कोर्स आ गया। So in the middle and lower course, तो दोनों एक साथ बताया कि मिडिल और लोअर कोर्स में ये meander, oxbow lake and many other deposition feature, मतलब यहाँ पे पहले मेंडर फॉर्म होता है, बाद में ऑक्सबो लेक फॉर्म होती है। सो मेंडर कहाँ होता है? मिडिल कोर्स में। मेंडर मतलब जब एक रिवर चल रही है तो जैसे ही वो टर्न लेती है ऐसे आती है, जैसे इसमें बताया गया है कि ये ऐसे आ रही है, तो इस पूरे एरिया को, पोर्शन को मेंडर बोला गया है। Then oxbow lake, oxbow lake है जैसे ये इसी है, बाद में जब ये पानी यहाँ से सीधा आने लगता है और यहाँ से ये कट होने लगता है, इस पूरे एरिया को ऑक्सबो लेक बोला है। सर ये, ये पहले जब ये मेंडर था, बाद में ये शायद आगे और आगे शिफ्ट हो गया, इसका जो पैटर्न है आगे शिफ्ट हो गया, तो इसको पूरा ऑक्सबो लेक बोला गया। सो इसमें भी पता चल जाएगा। So many other different feature and they also have, so इसमें ये पिक्स में देखा है। एंड बाद में ये डेल्टा, बाद में ये अलग अलग हो जाती हैं स्ट्रीम, तो इस पूरे एरिया को डेल्टा बोला गया है। सो इस पिक्चर में आपको काफ़ी ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। देन इसके बाद a large number of peninsular river, अब पेनिनसुलर रिवर के बारे में बोला है कि a large number of peninsular river are seasonal. So जो पेनिनसुलर रिवर होती हैं वो सीजनल होती है, वो मोस्टली जो रेन होती है उन पर डिपेंड होती हैं। Season as their flow dependent on rainfall. So उनको जो मेनली किस पर डिपेंड होती है, रेनफॉल या बारिश पर। सो ड्यूरिंग, सो इसके अलावा सो इसमें बोला है कि जो ड्राई सीजन आ जाता है, even the large river have reduce, reduce flow of water in their channel. So जितनी भी बड़ी बड़ी रिवर भी होती है तो उनका जो फ्लो पानी है, जो पानी का जो फ्लो है वो कम हो जाता है जब ड्राई सीजन होता है। So the peninsular river have short and shallow course as compare to their Himalayas. So, so compare किया जाए पेनिनसुलर रिवर और हिमालय रिवर से, तो पेनिनसुलर रिवर का जो कोर्स है वो काफ़ी शॉर्ट होगा और शैलो होगा इन कंपेयर हिमालय काउंट, हिमालय रिवर के कंपेयर में। सो इस चीज़ को आप याद रखना। देन इसके अलावा however some of them originate in the central highland and flow toward the west. तो इसमें बताया गया कुछ रिवर हैं जो वेस्ट की तरफ फ्लो करती हैं, मतलब पेनिनसुलर कुछ ईस्ट की तरफ फ्लो कर रही हैं और कुछ वेस्ट की तरफ फ्लो कर रही हैं, तो इस चीज़ को याद रखना। सो इसमें अलावा most of the river peninsula India originate in the Western Ghat. So peninsula की जो काफ़ी रिवर हैं, मोस्ट ऑफ द रिवर हैं वो वेस्टर्न घाट से ओरिजिनेट होती हैं and flow toward the Bay of Bengal, और बाद में वो बे ऑफ बंगाल में फ्लो हो जाती हैं। सो इस चीज़ को आप याद रखना। सो इस पिक में आपको पता चल जाएगा। से ये पूरा हिमालयन रिवर का हो गया और ये हो गया पेनिनसुलर रिवर को, ये डिवाइड कर दिया गया है। सो ये न, सो इसमें जो ये महानदी हो गई या पेनगंगा हो गया या ये कोलेरा लेक या कृष्णा रिवर हो गई, कावेरी हो गया, ये सब ईस्ट की तरफ फ्लो कर रही हैं। और बाकी जो नर्मदा है, ये नर्मदा हो गया या तापी हो गया, ये वेस्ट की तरफ फ्लो कर रही हैं। तो ये ईस्ट फ्लोइंग रिवर होगी, ये वेस्ट फ्लोइंग रिवर होगी। और बाद में फिर ये है, ये हिमालय, और ये इनको पेनिनसुलर रिवर बोला है बिकॉज ये इनका मोस्टली डिपेंड किस पर होती है, रिवर मतलब रेनफॉल, मतलब रेनफॉल मतलब बारिश के पानी पर डिपेंड होती है। और जो हिमालयन रिवर है वो माउंटेन्स पर डिपेंड होती है, उनकी बर्फ़ पर डिपेंड होती है, जो स्नो होती है जो मेल्ट हो जाती है उनके पर डिपेंड होती है मोस्टली। सो यहाँ से गंगा हो रही है, यहाँ से इंडस वाला हो रहा है, यहाँ से ये ब्रह्मपुत्रा है। सो इस चीज़ को आप याद रखना। सो ये कृष्णा रिवर, यहाँ कावेरी हो गया, यहाँ महानदी हो गया। सो इस चीज़ को आप याद रखना। सो अब आ जाता है स्पेस अलग से Himalaya river, Himalaya river. So <clears throat> the major Himalaya river are Indus. So जो मेजर हिमालय रिवर है, इंडस हो गई, गंगा हो गया, ब्रह्मपुत्रा, ये तीन मेजर रिवर है Himalaya river. So these river are long and joined by many large and important branch. So ये काफ़ी लंबी हैं और ये इनकी काफ़ी सारी ट्रिब्यूटरी हैं जो इनको ज्वाइन करती हैं। सो ये रिवर अलॉन्ग विद ट्रिब्यूटरीज में कॉल्ड रिवर सिस्टम। सो जो रिवर होती है और प्लस उनकी जो ट्रिब्यूटरी है उसको पूरे को क्या बोलते हैं, रिवर सिस्टम। सो जो इसमें बोला गया है। सो सबसे पहले पढ़ते हैं Indus river system. So Indus river system जो है, इंडस जो है वो कहाँ से ओरिजिनेट होती है, तिब्बत से। चाइना का ऑक्यूपाइड, मतलब चाइना जो ऑक्यूपाइड कर लिया तो तिब्बत के नियर मानसरोवर लेक से। सो मानसरोवर लेक से ये ओरिजिनेट होती है। बाद में फ्लोइंग वेस्ट, सो ये ईस्ट की तरफ फ्लोइंग होती है, मतलब ये मानसरोवर, ये मानसरोवर लेक है तो इसको वेस्ट की तरफ ये फ्लो करती है। अब बाद में वहाँ से फिर इंडिया में लद्दाख की तरफ से ये एंटर होती है। And it form a picturesque gorge in the part, और ये जॉर्ज क्रिएट करती है, जैसे हम बताया कि माउंटेन्स के बीच में से निकलती है। सो ये जॉर्ज की जॉर्ज क्रिएट करती है। सो इसके अलावा इसकी काफ़ी सारी ट्रिब्यूटरी हैं, लाइक जास्कर हो गई, नुब्रा हो गया, श्योक हो गया या हुंजा, ये इसकी ट्रिब्यूटरीज हैं जो कि इसको कश्मीर रीजन में इन सबको ज्वाइन करती है। मतलब कश्मीर रीजन में इन सबको, ये सब रिवर इस इंडस को ज्वाइन करती हैं। देन इसके अलावा Indus flow through Baltistan and Gilgit, Gilgit मतलब गिलगित और बल्तिस्तान रिवर में भी फ्लो करती हैं। And emerge from the mountain at Attock, और बाद में ये इमर्ज कहाँ हो जाती है, माउंटेन एटॉक माउंटेन से और इमर्ज होती है। बाद में इसमें सल-, सतलुज, ब्यास, रवि, चिनाब, झेलम ज्वाइन टुगेदर, ये इसकी ट्रिब्यूटरी हैं। बाद में इसको ज्वाइन कर लेते हैं और enter into the Indus near Mithankot, जो पाकिस्तान का जो मिथानकोट एरिया वहाँ पर ये सब रिवर इंडस को ज्वाइन कर लेती हैं। देन इसके अलावा beyond this the Indus flow southward eventually, और बाद में ये इंडस साउथ में फ्लो होने लगती है और बाद में ये मतलब पाकिस्तान के जो कराची वाला, कराची का जो ईस्ट एरिया वहाँ पर ये ड्रेन हो जाती है अरेबियन सी में। सो अरेबियन सी में ये ड्रेन हो जाती है इंडस रिवर, इस चीज़ को आप याद रखना। Then Indus plain has very gentle slope, वो काफ़ी जेंटल स्लोप है, इसी चीज़ की वजह से इसका जो फ्लो काफ़ी ज़्यादा है। सो इसकी जो टोटल लेंथ है 2900 किलोमीटर है और Indus is the one of the longest river of the world. So one of the longest river है इंडस, इस चीज़ को आप याद रखना। So a little over third of the Indus basin is located in India, मतलब इंडिया में वन थर्ड पार्ट इंडस का, मतलब इंडिया में इंडस का वन थर्ड पार्ट पाया जाता है, जो कि लद्दाख, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, पंजाब में है और बाकी का हिस्सा पाकिस्तान में आता है। सो इस चीज़ को आप याद रखना। देन इससे मैं, मैं आपको पता चल जाएगा। सो यहाँ से ये, ये मानसरोवर लेक से इंडस ओरिजिनेट हो रही है। सो यहाँ से ऊपर चलते ही फिर लद्दाख से ये एंटर होती है, बाद में यहाँ यूटर्न लेके बाद में पाकिस्तान में एंटर होती है और बाद में ये अरेबियन सी में ड्रेन हो जाती है। सो ये रिवर इंडस रिवर का, और ये इंडस रिवर है, ये मेन रिवर, और ये है इंडस रिवर का ड्रेनेज सिस्टम। सो ये इंडस रिवर से बाद में ये श्योक हो गया, जास्कर हो गया, ये ब्यास हो गई, सतलुज, रवि, चिनाब, गिलगित वाला एरिया श्योक हो गया। सो ये सब इसकी ट्रिब्यूटरीज हैं जो इसका, और ये इसका ड्रेनेज सिस्टम है। सो इस पिक से आपको पूरा क्लियर चल जाएगा। और यहाँ पर ये अरेबियन सी में ये ड्रेन हो रही है। इसके बाद इंडस के बाद पढ़ते हैं Ganga river system. So head water of the Ganga called, जिसको भागीरथी से जो ओरिजिनेट होती है, जिसको भागीरथी बोला जाता है, वो गंगोत्री ग्लेशियर से ओरिजिनेट होती है, निकलती है और बाद में ही अलकनंदा में ज्वाइन हो जाती है। और कौन किस जगह पर, देवप्रयाग जो कि उत्तराखंड में है। इस चीज़ को आप याद रखना है, डायरेक्टली क्वेश्चन पूछे जाते हैं इसमें से। So at the Haridwar the Ganga emerge from the mountain on the plains, और ये हरिद्वार में ये माउंटेन से इमर्ज होती है, बाद में ये प्लेन्स में चली जाती है। Then Ganga is joined by the many tributary, और गंगा काफ़ी सारी ट्रिब्यूटरीज के द्वारा ज्वाइन की जाती है हिमालयस में। और फ्यू इसमें काफ़ी मेजर हो तो कुछ काफ़ी इसमें मेजर है, लाइक यमुना काफ़ी बड़ी रिवर है, वो इसकी ट्रिब्यूटरीज है। घाघरा हो गई, गंडक हो गया, कोसी हो गई, ये सब इसकी ट्रिब्यूटरीज हैं और ये मेन रिवर भी हैं और गंगा की ट्रिब्यूटरीज हैं। So the river Yamuna rises from the Yamunotri glacier, जैसे गंगा है, गंगा गंगोत्री ग्लेशियर से होती है, ऐसे ही यमुना यमुनोत्री, यमुनोत्री ग्लेशियर से इमर्ज होती है जो कि हिमालयज में ही है। सो इस पिक्स में आपको क्लियर पता चल जाएगा, ये भागीरथी यहाँ से आ रही है, ये गंगोत्री ग्लेशियर यहाँ से भागीरथी देवप्रयाग में अलकनंदा रिवर से में, मतलब मिल रही है, तो यहाँ से गंगा स्टार्ट होती है, जो ये देवप्रयाग जो कि उत्तराखंड में पड़ता है। सो यहाँ से गंगा स्टार्ट होती है और ये यमुना यमुनोत्री ग्लेशियर से और गंगा गंगोत्री ग्लेशियर से, इस चीज़ को आप याद रखना।
देन इसके अलावा जो गंगा है it flow parallel to the Ganga, और जो यमुना है वो गंगा के ही पैरेलल फ्लो करती है, और जो ही इसकी गंगा की राइट बैंक ट्रिब्यूट पे। इस चीज़ पॉइंट को याद रखना, डायरेक्टली पूछा जाता है। और ये गंगा यमुना से, जो यमुना है वो गंगा से कहाँ मिलती है? इलाहाबाद में। It meets Allahabad, it meet at Allahabad. And the Ghaghara, Gandak and Kosi rise in the Nepal. और ये जो घाघरा, गंडक, कोसी है वो नेपाल हिमालय में राइज होती है, इमर्ज होती हैं। So they are rivers which flood part of the northern plain. जो नदर्न प्लेन्स का जो फ्लड पार्ट है वहाँ से ये आती हैं। एवरी ईयर कॉजिंग वाइड, और जो रिवर है काफ़ी फ्लड निकालते हैं, मतलब फ्लड की वजह से काफ़ी फ्लड आता है। So it causing wide spread damage to life and property. So इसकी वजह से लाइफ को डैमेज होता है, प्लस लाइफ के प्लस इसके अलावा प्रॉपर्टी, लाइफ प्लस प्रॉपर्टी दोनों को डैमेज होता है। Whereas they they enrich the soil for agriculture use. इसके अलावा ये एग्रीकल्चर यूज़ के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एंड द मेन ट्रिब्यूटरीज इनकी है which come from peninsular upland are the Chambal. उनकी जो मेन ट्रिब्यूटरीज हैं जो कि पेनिनसुलर पेनिनसुलर इंडिया की तरफ से आती हैं, मतलब साउथ साउथ इंडिया से आती हैं, जो कि चंबल है, बेतवा, सन, मतलब नॉट अप वो मेनली साउथ है, जो बीच मेनलैंड अपलैंड अपलैंड एरिया वहाँ से आती हैं, वो उनकी ट्रिब्यूटरी हैं जिसका नाम है चंबल हो गया, बेतवा हो गया और सोन रिवर हो गया। सो, इसके अलावा enlarged with the waters from its right and left bank tributaries, the Ganga flow eastward fill till Farakka in, मतलब जब ये इसकी राइट और लेफ्ट से जितनी ट्रिब्यूटरी मिल जाते तो ये भाई फरक्का जो कि वेस्ट बंगाल है वहाँ तक फ्लो करती है। इसके बाद इसका नदर्न मोस्ट नदर्न मोस्ट पॉइंट होता है गंगा का। देन इसके बाद रिवर बाइफरकेट, मतलब यहाँ रिवर मतलब दो हिस्सों में बट जाती है, पहला भागीरथी, दूसरा हुगली, इन दो रिवर में ये बाइफरकेट हो जाती है। देन इट्स बाद में ये साउथ वर्ड की तरफ फ्लो होने लगती है, बाद में ये बे ऑफ बंगाल में ड्रेन हो जाती है। सो इस चीज़ को याद रखना, ये दो भागों में डिवाइड हो जाती है। इसके अलावा the main stream flow southward into Bangladesh, जो बांग्लादेश की तरफ जो फ्लो होता है जो ज्वाइन किसके द्वारा करता है, ब्रह्मपुत्रा के द्वारा। बाद में इसका नाम क्या हो जाता है, मेघना। सो इस चीज़ को आप याद रखना, बाद में इसका नाम मेघना हो जाता है। This mighty river with water from the Ganga and Brahmaputra flow into the Bay, और ये बाद में बे ऑफ बंगाल में फ्लो हो जाती है। और the delta form by these above, और जो डेल्टा जो फॉर्म करते हैं इस इन रिवर के द्वारा, उसका क्या नाम है, उसको बोला जाता है सुंदरबन डेल्टा, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो इंपॉर्टेंट है। देन इसके अलावा जो लेंथ है जो गंगा की ओवर 2500 किलोमीटर है, मतलब 2500 किलोमीटर से तक इसकी लेंथ है। और Ambala is the located on the water divide between the Indus and Ganga. जो इंडस और गंगा में, गंगा का जो वाटर डिवाइड पोर्शन है वो कहाँ पर, अम्बाला में लोकेटेड है, इस चीज़ को याद रखना।
इसके अलावा the plains from Ambala to the Sundarban stretch over nearly 1800 kilometre but the fall in its slope is hardly 300 metre. So इस चीज़ को याद रखना। इसके अलावा in other words there is a fall of just 1 metre for every 6 kilometre. मतलब जब भी ये 6 किलोमीटर कवर कर जाती है तो इसकी जो जो हाइट में या जो फॉल आता है वो 1 मीटर में आता है। मतलब every six metre, every 6 kilometre, uh, 1 metre ये एकदम डाउन हो जाती है। सो इस चीज़ को आप याद रखना। Therefore the river develops large meander. So इसी चीज़ के अलावा ये काफ़ी मतलब सो ये काफ़ी ज़्यादा मेंडर भी क्रिएट करती है। सो ये गंगा रिवर का ड्रेनेज पैटर्न है, सिस्टम है, पूरा इस चीज़ का पता चल जाएगा। सो ये भागीरथी, यहाँ पर ये गंगा मर्ज होती है, ऐसे ये गंगा पूरी होती हुई आती है कानपुर, वाराणसी, इलाहाबाद, पटना, भागलपुर, देन फरक्का। इसके बाद यहाँ से दो भागों में डिवाइड हो जाती है, एक तरफ हुगली, दूसरी तरफ भागीरथी। सो ये दिल्ली और ये यहाँ पर ये यमुना है, यमुना जो दिल्ली होते हुए आगरा, बाद में बेतवा, इलाहाबाद, ये इलाहाबाद में मिलती है। सो ये यमुना, ये गंगा जो कि इलाहाबाद में मिलती है, ये इसकी ये, ये ट्रिब्यूटरी जो है ये इनकी यमुना की ट्रिब्यूटरीज है। और जो यमुना है वो गंगा की ट्रिब्यूटरी है, गंगा और जो यमुना है गंगा की राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है। सो इस चीज़ को याद रखना। फिर ये रामगंगा, राप्ती, घाघरा, गोमती, ये सब इसकी गंगा की ट्रिब्यूटरीज हैं। सो इस चीज़ को आप याद रखना। सो इसके बाद है ब्रह्मपुत्रा रिवर सिस्टम। इंडस हो गया, गंगा हो गया, फिर गंगा इसके बाद है Brahmaputra river system. So Brahmaputra river है जो वो भी वो इंडस की तरह तिब्बत से ही राइज होती है, बट वो मानसरोवर, जो मानसरोवर से वो वेस्ट जाती है, बट ये मानसरोवर ईस्ट से राइज होती है, ये मानसरोवर लेक से, जो कि क्लोज सोर्स है इंडस का भी। So it is slightly longer than Indus, जो कि इंडस से काफ़ी थोड़ी लंबी है, and most of it course lie outside the India, और जो कोर्स है इसका काफ़ी ज़्यादा मोस्टली इंडिया के बाहर ही लाई करता है, मेनली चाइना में। So it flow eastward parallel to the Himalaya, और जो हिमालय के ईस्टवर्ड पैरेलल में चलती है, पहला जो हिमालय से चला है ऐसे ही इंडस चल रही है ईस्टवर्ड में, ईस्ट की तरफ। On reaching the Namcha Barwa, जब ये नमचा बरवा माउंटेन पर पहुंचती है जो कि चाइना में, तो वहाँ से भी ये जब पहुँचती है तो वहाँ से फिर ये यू टर्न लेती है पूरा। सो यहाँ पर जो इस पॉइंट को ही नमचा बरवा बोला गया है, जो कि ये पॉइंट चाइना में, इस चीज़ को आप याद रखना। Take U turn and enter, और यहाँ से ही फिर ये एंटर इंडिया में एंटर होती है अरुणाचल प्रदेश में, जब इसका जब ये जॉर्ज क्रिएट करती है, जब इसका और जब ये एंटर होती है जब इसका नाम होता है दिहांग। सो इस चीज़ को याद रखना, दिहांग, और बाद में दिहांग से कौन ज्वाइन होता है, दिबांग। सो दिहांग और दिबांग में कन्फ्यूजन ना होना, बाद में दिबांग और लोहित ये सब दोनों, ये दोनों ये दिहांग में ज्वाइन होती हैं। एंड मैनी अदर ट्रिब्यूटरी है जो कि ब्रह्मपुत्रा की है, जो असम में जाके मिल जाती है। सो ये इसका ब्रह्मपुत्र रिवर का है, ये वाला, ये वाला गंगा का हो गया, तो ये वाला हिस्सा ये ब्रह्मपुत्रा का हो गया।
सो, इस वाले पॉइंट को ही नमचा बर्मा बोला बिकॉज यहाँ से ही एकदम रिटर्न लेते आती है। सो, जैसे यहाँ से एंटर होती है तो यहाँ इसको दिहांग बोला गया है और जो लोहित है और दिबांग यहाँ से एंटर होता है। सो, ब्रह्मपुत्रा ये भी बे ऑफ बंगाल में ड्रेन हो जाती है। और ये और ये इस पूरी डेल्टा को माउथ ऑफ गंगाज बोला गया है, इस चीज़ को एक बार याद रखना। So in Tibet the river carries a smaller volume of the water. So जो तिब्बत में जो इसका जो रिवर का पार्ट है तो उस टाइम ये काफ़ी कम पानी का वॉल्यूम लेके चलती है और लेस, और उस टाइम सिल्ट भी काफ़ी कम होती है because of the because of the cold and dry area, जो ड्राई एरिया और कोल्ड है। बट जब इंडिया में एंटर जब होती है, बट इंडिया में जब एंटर होती है तो जो नॉर्थ ईस्ट वाला जो एरिया है वो काफ़ी रेनफुल है, मतलब वहाँ बारिश का ज़्यादा, बारिश ज़्यादा होती है। तो इसी चीज़ की वजह से वो रिवर में पानी की जो पानी का जो वॉल्यूम है वो काफ़ी ज़्यादा हो जाता है। So large volume of the area, large volume of the water carries this river by the this river and the considerable amount of silt, और बाद में सिल्ट भी हो जाती है। सो इस पॉइंट को याद रखना, चाइना में कम होता है वॉल्यूम और सिल्ट और इंडिया में ज़्यादा होता है। इसके अलावा Brahmaputra has braided channel in its entire land and Assam form many riverine island, मतलब काफ़ी सारे रिवरिन आइलैंड भी इसमें ये क्रिएट करके चलती है। Every year during the rainy season, जब भी रेनी सीजन आता है तब ये फ्लड भी, तभी फ्लड भी क्रिएट करती है, causing widespread devastation due to floods and Assam Bangla, Assam और बांग्लादेश में फ्लड काफ़ी क्रिएट करती है। ये हर साल इसका यही होता है जब भी बारिश का मौसम होता है। देन इसके अलावा unlike the other north Indian rivers the Brahmaputra is marked by the huge deposit deposits of silt on its bed. मतलब जो और रिवर है इंडियन रिवर्स हैं उसके अलावा उनको उनके अलावा बस ये एक ब्रह्मपुत्र रिवर है जो काफ़ी ज़्यादा सिल्ट डिपोजिट कर देती है अपने माउथ पर जब यह ड्रेन होती है, causing the river bed of the rise the river and shift its channel frequent. और बाद में जो इसके जो चैनल है वो काफ़ी फ्रीक्वेंटली चेंज होते रहते हैं, जैसे अभी यहाँ पर है, बाद में कुछ, कुछ टाइम बाद फिर यहाँ से होने लगा है, फिर यहाँ से चेंज होना, तो ये इसके चैनल काफ़ी फ्रीक्वेंटली चेंज होते रहते हैं। तो इसी चीज़ की वजह से जो, जो सिल्ट आती है, जो सिल्ट आती है वो काफ़ी ज़्यादा डिपॉजिट करती है ये रिवर। अब नॉर्थ रिवर के बारे में पढ़ ली, हिमालय रिवर, अब इसके बाद पढ़ेंगे पेनिनसुलर रिवर। सो पेनिनसुलर, सो इसके पेनिनसुलर रिवर में main water divide in peninsular India is form by Western Ghat. मतलब इसको डिवाइड करता है किसको, पेनिनसुलर इंडिया को वेस्टर्न घाट ये डिवाइड करता है, विच रन फ्रॉम जो कि नॉर्थ से साउथ की तरफ है और जो वेस्टर्न कोस्ट की तरफ होता है। So most of the major river of the peninsula, इनकी मोस्ट, मोस्ट रिवर कौन सी है, मेनली महानदी हो गई, गोदावरी हो गई, कृष्णा हो गया, कावेरी, ये सब ईस्ट की तरफ फ्लो करती हैं और बाद में जाके बे ऑफ बंगाल में, बे ऑफ बंगाल में ड्रेन कर जाए। इसके अलावा कुछ रिवर ऐसे भी हैं जो वेस्ट की तरफ फ्लो करती हैं और जो अरेबियन सी में ड्रेन हो जाते हैं, लाइक नर्मदा हो गया, तापी हो गई। सो इनका ये ओनली रिवर है जो कि वेस्ट की तरफ फ्लो करते हैं। So the drainage basin of the peninsular river are comparatively smaller in size. So peninsular river का ड्रेनेज बेसिन कंपेयर किया जाए हिमालय रिवर से तो उसका पेनिनसुलर रिवर का जो ड्रेनेज सिस्टम है वो काफ़ी छोटा होता है इन कंपेयर हिमालयन रिवर्स, ये इसमें बताया गया है। सो इस पिक में आपको क्लियरली पता चल जाएगा, ये पेनिनसुलर रिवर का मैप है, चार्ट है, इसमें ये क्लियर पता चलेगा। सो इस साइड की जितनी भी रिवर है ये ईस्ट फ्लोइंग रिवर है और ये वेस्ट फ्लोइंग रिवर है। और भी यहाँ पर ईस्ट फ्लोइंग वो वेस्ट फ्लोइंग रिवर है, इसमें यहाँ पे नहीं दे रखी। सो नर्मदा और तापी ये वेस्ट फ्लोइंग रिवर है, बाद में जाकर ये वेस्ट अरेबियन सी में ये ड्रेन हो जाती है। और ये जो ईस्ट फ्लोइंग रिवर है ये बे ऑफ बंगाल में ड्रेन हो जाती हैं, जैसे कि महानदी हो गया, गोदावरी होगी, कृष्णा होगी, कावेरी होगी, ये सब ईस्ट फ्लोइंग रिवर है। सो इस चीज़ को आप याद रखना। सो, सबसे पहले हम पढ़ते हैं नर्मदा रिवर के बारे में। सो, नर्मदा राइज होती है अमरकंटक हिल से, जो कि एमपी में मतलब मध्य प्रदेश में है। सो, अमरकंटक हिल से राइज होती है, इस चीज़ को आप याद रखना, जो कि इट फ्लो टुवर्ड द, जो वेस्ट की तरफ ये फ्लो करती है, मतलब ये वेस्ट फ्लोइंग रिवर है जो कि रिफ्ट वैली से रिफ्ट वैली फॉर्म करते हुए जाती है। On its way to the sea the Narmada creates many pictures की लोकेशन, मतलब काफ़ी अच्छी लोकेशन यहाँ से होती हुई जाती हैं। सो इस चीज़ को याद रखना, नर्मदा वेस्ट फ्लोइंग रिवर है। देन इसके अलावा बताया गया कि marble rocks near Jabalpur where the Narmada flow through a deep gorge and the Dhuandhar fall, जो धुआंधार फॉल्स है, मतलब धुआंधार फॉल्स है वो नर्मदा रिवर पर है। Where the river plugs over the steep rock, मतलब स्टीप रॉक है, काफ़ी गहरी है डायरेक्ट, तो वहाँ से ये धुआंधार फॉल्स वहाँ से बनता है। आर सम नोटेबल वंस है। सो इसमें बताया गया कि इसमें जो पिक्चर इस लोकेशन उसमें से एक एक पार्ट है। इसके अलावा जो ऑल ट्रिब्यूटरीज और नर्मदा की जो ट्रिब्यूटरीज हैं वो काफ़ी छोटी हैं और most of these join main stream in the right angle, मतलब छोटी हैं और जो सभी के सभी मोस्टली वो राइट की तरफ से इसको ज्वाइन करती हैं। देन इसके अलावा Narmada basin cover parts of MP और गुजरात। नर्मदा का जो बेसिन है वो मध्य प्रदेश और गुजरात स्टेट को ही कवर करता है। इस पिक्चर में आपको क्लियरली पता चलेगा ये नर्मदा रिवर है और नर्मदा रिवर जहाँ से होती है जाते हैं, सो ये गुजरात और एमपी वाला स्टेट आ जाता है। सो इस चीज़ को आप याद रखना है, नर्मदा गुजरात और एमपी से होकर जाती है। देन इसके बाद तापी बेसिन, जो तापी रिवर जो आ जाती है ये सतपुड़ा रेंज से इमर्ज होती है in the Betul district of MP, ये भी एमपी से होकर होती है। It flow in the rift valley parallel to the Narmada, मतलब ये नर्मदा रिवर्स के पैरेलल जाती है, but it is much shorter in length, but ये नर्मदा रिवर से काफ़ी शॉर्ट, मतलब लेंथ में कंपेयर किया जाए तो काफ़ी छोटी है। And its basin cover parts of Madhya Pradesh, Gujarat और महाराष्ट्र। और इसका जो बेसिन है मध्य प्रदेश और गुजरात के अलावा महाराष्ट्र में भी है, बट नर्मदा का महाराष्ट्र में नहीं है, तो इस चीज़ को आप याद रखना। देन इसके अलावा द कोस्टल प्लेन वेस्टर्न, जो कोस्टल प्लेन है between Western Ghat and Arabian Sea are very narrow. जो वेस्टर्न घाट का और अरेबियन सी का जो कोस्टल प्लेन है वो काफ़ी narrow, hence the coastal river are short. So इसी चीज़ की वजह से कोस्टल रिवर वो काफ़ी छोटी हैं। द मेन वेस्ट फ्लोइंग रिवर इसमें बताया गया कि लाइक साबरमती हो गई, माही हो गई, भारत पूजा हो गया, पेरियार रिवर, ये सब कोस्टल रिवर हैं। सो इन चीज़ को आप याद रखना। सो इस पिक्चर में आप ताप्ती रिव-, ताप्ती रिवर देखो, सो यहाँ से होके जाने से एमपी, गुजरात, महाराष्ट्र है। सो इस चीज़ को आप याद रखना। देन इसके अलावा Godavari river basin, so Godavari जो कि लार्जेस्ट पेनिनसुलर रिवर है, तो इस चीज़ को आप याद रखना, लार्जेस्ट पेनिनसुलर रिवर, और जो कि राइज होती है कहाँ, it rise from the slope of the Western Ghats, जो नासिक डिस्ट्रिक्ट ऑफ महाराष्ट्र है वहाँ से ये राइज होती है। इसकी सॉरी इसकी जो लेंथ है वो फिफ्टीन हंड्रेड किलोमीटर की अप्रॉक्स है। It drain into Bay of, ये बे ऑफ बंगाल में ड्रेन हो जाती है बीजेपी। सो इससे मालूम, इससे मालूम चलता है कि ईस्ट फ्लोइंग रिवर है। It drain basin also the largest among the peninsular river, और इसका जो ड्रेनिंग बेसिन, बेसिन है वो पेनिनसुलर रिवर में सबसे लार्जेस्ट है। So the basin cover parts, और इसका जो ड्रेनिंग बेसिन है किन किन स्टेट्स होके जाता है, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश। और महाराष्ट्र में इसका फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा बेसिन है, पाया जाता है। सो इस चीज़ को भी याद रखना, फिफ्टी परसेंट रिवर महाराष्ट्र से होके जाते हैं, बाकी अदर स्टेट जो एमपी है, उड़ीसा है और आंध्र प्रदेश है। इसके अलावा Godavari joined by number of tributary, Godavari की काफ़ी सारी ट्रिब्यूटरी लाइक पूर्णा हो गया, वर्धा, प्राणहिता, मांजरा, वेन गंगा, पेन गंगा, ये सब इसकी ट्रिब्यूटरीज हैं। And the last three tributaries are very large, जो, जो तीन लास्ट, तीन की जो लास्ट ट्रिब्यूटरी है वो काफ़ी बड़ी है। Because if length the area at cover it also knows the Dakshin Ganga. So इसकी जो लेंथ है और जो उसका जो एरिया, जो बेसिन एरिया को देखते हुए इसको दक्षिण गंगा बोला गया, मतलब साउथ की गंगा, दक्षिण भारत की गंगा इसको बोला गया है। सो इसकी इतनी इंपॉर्टेंस वैल्यू है। सो इस पिक्चर में आपको पता चल जाएगा। सो यहाँ से ये गोदावरी स्टार्ट हो रही है, बाद में आके यहाँ गोदावरी यहाँ से इस ड्रेन बेसिन है जो अरेबियन सी, वो सॉरी बे ऑफ बंगाल में होता है। सो इस चीज़ से आपको पता चल जाएगा, इसी को, इसी चीज़ की वजह से इसको दक्षिण गंगा बोला गया है। सो इसको पेन गंगा हो गया या मंगरी हो गया, ये सब वेन गंगा, ये इसकी ट्रिब्यूटरीज हैं। सो इस चीज़ को आप याद रखना। देन इसके अलावा महानदी रिवर, ये भी ईस्ट फ्लोइंग रिवर है। सो महानदी रिवर कहाँ से राइज होती है, छत्तीसगढ़ के हाई, हाई हाईलैंड से, और it flow through Odisha to reach the Bay of Bengal. और ये छत्तीसगढ़ से होते उड़ीसा से फ्लो करती है और बाद में ये बे ऑफ बंगाल में मिल जाती है। और इसकी जो लेंथ है एट, एट हंड्रेड सिक्सटी किलोमीटर के अप्रोक्स है। एंड इट ड्रेन बेस, जो it, its drainage basin shared by the Maharashtra, Chhattisgarh, Jharkhand, Orissa. So ये महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, झारखंड, उड़ीसा स्टेट से होकर जाती है। इस पिक्चर में आपको पता चल जाएगा।
हम्म, इस पिक्चर में आपको महानदी रिवर, सो महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, एमपी ये स्टेट से होके जो जाती है ये। देन इसके अलावा sorry Krishna river, so Krishna river rising from the spring near Mahabaleshwar जो है वहाँ से ये कृष्णा रिवर राइज होती है। Krishna flow from about 400, इसका जो बेसिन है वो 1400 किलोमीटर के अप्रॉक्स है and it's reach Bay of Bengal, बाद में ये बे ऑफ बंगाल में ड्रेन हो जाती है। द जो तुंगभद्रा और जो कोयना द घाट, जो घाट प्रभा, मूसी, भीमा जी इसकी मेनली ट्रिब्यूटरीज हैं। देन इसके अलावा its basin is shared by Maharashtra, Karnataka, Andhra Pradesh, ये तीन स्टेट्स इस रिवर को शेयर करती हैं। सो कृष्णा रिवर, सो यहाँ से ये कृष्णा रिवर है, यहाँ महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, बाकी तीन स्टेट हैं कर्नाटका। सो इस चीज़ को आप याद रखना। देन इसके बाद Kaveri basin, so Kaveri river है वो ब्रह्मगिरी रेंज से स्टार्ट होती है जो वेस्टर्न घाट में है, और बाद में ये बे ऑफ बंगाल में मिल जाती है। ब्रह्मगिरी रेंज से स्टार्ट होती है, इमर्ज होती है, बाद में ये बे ऑफ बंगाल में मिल जाती है, जो तमिलनाडु से ये पॉइंट से, ये जो तमिलनाडु साउथ ऑफ कुडल कडलोर से। सो इस चीज़ को आप याद रखना कावेरी बेसिन के बारे में, Kaveri river. So the total length इसकी है 760 किलोमीटर, और इसकी जो मेन ट्रिब्यूटरी अमरावती हो गई, भवानी, हेमावती एंड कावेरी, ये इसकी मेन ट्रिब्यूटरीज है। और इसका जो ड्रेनेज बेसिन है कर्नाटका, केरला, तमिलनाडु, ये तीन स्टेट शेयर करते हैं कावेरी रिवर को। सो कर्नाटक, सो केरला, तमिलनाडु और कर्नाटका, कर्नाटका, केरला, तमिलनाडु, इस तीन स्टेट्स को शेयर करते हैं। सो इस चीज़ को अब याद रखना। देन इसके अलावा लेक्स, सो रिवर्स के अलावा लेक्स भी इंडिया में काफ़ी ज़्यादा पाई जाती हैं। So India has many lakes, these differ from each other, मतलब हर अलग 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 जगह पर अलग अलग साइज की अलग अलग कैरेक्टरिस्टिक्स की लेक्स होती हैं। So most of lakes are permanent, कुछ लेक्स परमानेंट होती हैं या कुछ, बट कुछ लेक्स होती हैं जो बारिश पर डिपेंड करती हैं। So water only during the rainy season, like lakes in the basin of inland drainage, semi arid drainage. So इन की करेक्टरिस्टिक होती हैं। सो इस चीज़ को आप याद रखना। Then there are some lakes which are the result of action of the glacier. कुछ जो कुछ लेक हैं वो एकदम ग्लेशियर के मेल्ट होने पर क्रिएट होती हैं, जो या बाद में आइस शीट होती हैं उनको मेल्ट होने से क्रिएट होती हैं। बाकी के जो फॉर्म होती है वो विंड या रिवर एक्शन की वजह से या ह्यूमन एक्टिविटी, मतलब कुछ ग्लेशियर मेल्ट के होने से वजह से, कुछ रिवर एक्टिविटी की होने, कुछ ह्यूमन मेड एक्टिविटी, मतलब कुछ मैन मेड रिवर्स लेक होती हैं। सो इन चीज़ को आप याद रखना। सो या कुछ रिवर्स होती हैं जब मेंडर, मेंडर क्रिएट करती है, बाद में जब मेंडर वो जुड़ जाता है तो बाद में वो आगे जाके वो लेक्स क्रिएट हो जाती है, कट ऑफ मतलब बाद में, या बाद में जो ऑक्सबो लेक होती हैं जो कट हो जाती हैं लैंड से, तो बाद में ये रिवर लेक्स में तब्दील हो जाते हैं। बाद में स्पीड्स एंड बार्स या लगून्स फ्रॉम कोस्टल एरियाज, एरियाज हैं, कोस्टल एरिया में जो स्पीड है बार्स हैं या लगून्स के, वहाँ पे भी लेक्स क्रिएट हो जाए। लाइक इसमें जो एग्जांपल है चिल्ली का लेक या पुलीकट लेक या कोलेरू लेक, इन सब का एग्जाम्पल है। देन इसके अलावा Lakes in the region of inland drainage are sometimes seasonal. So lakes जो इन इनलैंड ड्रेनेज सिस्टम है वो सीजनल है। लाइक सांभर लेक होगी राजस्थान में, वो सीजनल रिवर, जब जब बारिश होगी जब उसमें पानी काफ़ी ज़्यादा होगा, और वो सॉल्ट वाटर लेक भी है। So its water use for producing salt. So उसका जो वाटर है सॉल्ट के पर्पज से उसको यूज़ किया जाता है। देन इसके अलावा most of the fresh water lakes are Himalaya, और जो फ्रेश वाटर लेक्स होती हैं वो हिमालय रीजन से ओरिजिनेट होती हैं, हिमालय रीजन में पाई जाती हैं। So they are the glacier origin, मतलब जो ग्लेशियर में जो स्नो होती है, जो उसको पानी जब मेल्ट होता है स्नो, तब ये ग्लेशियर जब तब ये लेक ओरिजिनेट होती है, जब क्रिएट होती है। मतलब इन अदर वर्ड्स देखा जाए तो they form when glacier dug out a basin which was later filled with the snow melt, जैसा मैंने बताया वही है। देन इसके इसमें एग्जांपल दिया था द वुलर लेक जो कि जम्मू कश्मीर में है, वो एक इसका एग्जांपल है। In contrast the result of tectonic activity की वजह से भी हो सकता है या वुलर, सो इसमें ये बताएगा। सो इट इज़ वुलर लेक के बारे में बताया गया है कि it is the largest fresh water lake in the India and the lake Bhimtal, Nainital, Loktak, Barapani are some of other important fresh water lake. और ये बाकी अदर जो लेक थी वो फ्रेश वाटर लेक्स का एग्जाम्पल थी, इन चीज़ को भी आप याद रखना। इसके अलावा apart from the natural lakes dam भी क्रिएट किए जाते हैं रिवर्स पर, जो कि हाइडल पावर या हाइड्रो प्रोजेक्ट उनको उनके लिए यूज़ होते हैं। So has also led to formation of lakes such as Guru Gobind Sagar. So इन चीज़ की वजह से भी लेक्स क्रिएट हो जाती है, जो कि भाखड़ा नंगल प्रोजेक्ट बोला गया, बोला जाता है जिसको नाम है, वहाँ पर भी एक लेक फॉर्म की गई है इस ऐसे हाइड्रो प्रोजेक्ट की वजह से। सो, इसके अलावा lakes are of the great value to human beings, और ह्यूमन बींग्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है। Lakes are have to regulate regulate the flow of river, जो रिवर का जो फ्लो है वो भी रेगुलेट उसकी लेक्स के द्वारा फ्लो किया जाता है, मतलब उसको रेगुलेट किया जाता है। इसके अलावा ड्यूरिंग द हैवी रेन, जब रेन ज़्यादा हैवी होती है तो इट प्रिवेंट फ्लडिंग, तो उसको फ्लड मतलब ये लेक्स फ्लड को भी प्रिवेंट करती है, या ड्राई सीजन में जो पानी की कमी आती है उन लेक्स के द्वारा ही उसको पूरा किया जाता है। Also it help to maintain even flow of water. So इसमें बताया गया कि रिवर्स की जो लेक्स की जो करेक्टरिस्टिक क्या है, उसकी यूजेस क्या है। So lakes can also be use for developing hydel power, hydel power के लिए भी लेक्स का यूज किया जाता है। इसके अलावा they moderate the climate of the surrounding and maintain the aquatic ecosystem, जो इकोसिस्टम जो क्रिएट हो जाता है लेक्स में उसको भी मेंटेन करके चलते हैं। Also enhance the natural beauty, जो नेचुरल ब्यूटी होती है आसपास के एरिया की उसको और ज़्यादा इन्हेंस किया जाता है, करती है उस लेक के द्वारा इन्हेंस करती है। Also help develop tourism and provide recreation, tourism भी इस, इसकी वजह से होता है। लाइक उदयपुर सिटी हो गया, राजस्थान का उदयपुर सिटी जिसको सिटी ऑफ लेक बोला जाता है, तो इस सो इन लेक्स की वजह से वहाँ पर टूरिज्म क्रिएट हो रहा है, टूरिज्म बन रहा है उस सिटी में, तो ये उसका एक एग्जाम्पल हो गया। देन इसके अलावा role of the river in the हमारी इकोनॉमी है, जो हमारी इकोनॉमी है उनमें रिवर का क्या रोल है। So river have been fundamental importance. So इनका जो रिवर का जो इंपॉर्टेंस है वो काफ़ी फंडामेंटल है थ्रू आउट द ह्यूमन के, बिकॉज ह्यूमन के लिए जो रिवर है काफ़ी इंपॉर्टेंट, बिकॉज जब कहीं भी सिविलाइजेशन पाई जाती है एंशिएंट में तो वो एक चीज़ सभी, सभी, सभी सिविलाइजेशन में कॉमन होती है कि वो जो सारी सिविलाइजेशन होती हैं वो एक रिवर के पास में ही मिलती हैं। तो ये सब चीज़ एक इसी वजह से ह्यूमन के लिए वो काफ़ी इंपॉर्टेंस हो जाती है रिवर के river. So water from rivers is a basic natural source essential for various human activities. So human activities के लिए बाकी जो रिसोर्स है नेचुरल रिसोर्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है। इसके अलावा therefore river bank have attracted settler from ancient time. जैसे मैं था एंशिएंट टाइम में काफ़ी इंपॉर्टेंस होती है बिकॉज सारी सिविलाइजेशन रिवर के, रिवर्स के आसपास होती हैं। इसके अलावा the settlements have now becoming big cities. और जब जो सेटलर, जो सेटलमेंट्स रिवर्स के पास थे अब जाके अब लेकिन आज के टाइम में वो सेटलमेंट्स काफ़ी बड़े सिटीज़ में कन्वर्ट हो गए हैं और वो अभी भी जो सिटीज़ हैं वो रिवर्स के आसपास ही हैं। सो, इसके अलावा using rivers for irrigation, rivers का यूज़ किया जाता है लाइक इरीगेशन में किया गया या नेविगेशन में किया गया या हाइड्रो पावर जनरेशन में रिवर्स का यूज़ किया जाता है और इसका इन सब का इसी वजह से इसका स्पेशल सिग्निफिकेंस हो जाता है particularly to country like India. India के लिए, इंडिया जैसी कंट्री के लिए तो रिवर्स का तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस होता है। सो वेयर एग्रीकल्चर और इंडिया जैसी कंट्री के लिए इससे हो जाता है बिकॉज इंडिया एक एग्रीकल्चर कंट्री है। सो इंडिया जो कि एग्रीकल्चर यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा मेजर सोर्स होता है लाइवलीहुड के लिए। सो इंडिया जो लाइवलीहुड के लिए मेजर सोर्स एग्रीकल्चर होता है, इससे इसी चीज़ की वजह से इंडिया में रिवर का जो इंपॉर्टेंस है और ज़्यादा इंक्रीज हो जाती है बिकॉज जब majority of population depends on the agriculture. Then इसके अलावा रिवर पॉल्यूशन, जब रिवर आती है तो रिवर पॉल्यूशन भी क्रिएट होता है। So growing domestic, municipal, industrial and agriculture demand, जब से ये सब चीज़ें इंक्रीज हो जाती है तो वाटर जो कि रिवर्स का होता है वो नेचुरल इफेक्ट होने लगता है। लाइक जब किसी एक रिवर है वहाँ पर जब वाटर जो होता है तो एक पर्टिकुलर टेन लाख इतनी पॉपुलेशन हो गया उनके लिए ठीक है, लेकिन जब वो पॉपुलेशन और ज़्यादा इंक्रीज टेन लाख के वन करोड़ हो जाती है तो उस रिवर का जो वाटर है वो कम पड़ने लगता है। सेम ऐसे ही जब वो इंडस्ट्री जब कहीं होती है तो उसके साथ जो निकलने वाला वेस्ट है उस रिवर में जाता है, इसी चीज़ की वजह से इन सबसे वो रिवर इफेक्ट होने लगती है। So as a result more and more water is being drained and out of the rivers reducing their volume. On the other hand heavy load of untreated sewage, sewage and industrial effluents are emptied into the river. So ये सब ये, ये सब ये हैं जो इस रिवर को इफेक्ट करते हैं। So these affects not only the quality of water but also self cleaning capacity of river. So जब इन सब चीज़ों की वजह से जो वाटर की जो क्वालिटी है वो तो इफेक्ट होती है, उसके अलावा जो रिवर की जो सेल्फ क्लीनिंग कैपेसिटी है रिवर की वो भी और ज़्यादा इफेक्ट होती है। लाइक इसमें एग्जांपल भी दिया गया है कि कि given the adequate stream flow of Ganga river जो वाटर है able to dilute assimilate pollution loads within the twenty kilometre of large large city. So example ये दे रखा है कि कोई सिटी है तो उसके आसपास का जो भी ट्वेंटी किलोमीटर है गंगा के किनारे वाला, तो ट्वेंटी किलोमीटर तक तो गंगा अपने अपने आप को खुद साफ कर लेगी, मतलब उसके ट्वेंटी किलोमीटर तो उस गंगा के गंगा के पास रिवर जो है उसके अब खुद के पास सेल्फ क्लीनिंग कैपेसिटी होती है। बट जब वो जो गंदी जो सीवेज ट्रीटमेंट में जो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज होने लगता है, but the increasing urbanization and industrialization do not allow it happen and the pollution level of many rivers has been rising. But जो पॉल्यूशन लेवल है दिन पर दिन और ज़्यादा इंक्रीज होने लगा है, तो जो सेल्फ क्लीनिंग कैपेसिटी है रिवर्स की वो कम पड़ने लगी है। सो ये इसमें बोला गया है। देन इसके संख्या concern over the rising pollution in our rivers led to the launching of various action plan to clean the rivers. So जब भी पॉल्यूशन राइजिंग हो, जो सो जो राइजिंग पॉल्यूशन की कंसर्न है उस चीज़ को देखते हैं काफ़ी सारे प्लान है, ये काफ़ी सारे ऐसे प्लान्स हैं, स्कीम है लॉन्च होने लगी हैं जो रिवर्स को साफ कर सके। लाइक गंगा को साफ कर, साफ बनाने के लिए नमामि गंगे प्रोजेक्ट स्टार्ट किया है, ऐसे इसमें बताया गया, एग्जाम्पल देंगे। सो अगर आपने UPSC library को फॉलो सब्सक्राइब नहीं किया तो आप subscribe the UPSC library and press the bell icon for the more updates. धन्यवाद। So hey guys, this is Kuldeep and you watching UPSC library. So आज के इस लेक्चर में हम बात करेंगे INDIAN GEOGRAPHY के चैप्टर नंबर फोर के बारे में। इससे पहले चैप्टर नंबर वन, टू और थ्री ऑलरेडी आ चुके हैं, आप हमारी UPSC library चैनल पर इनको सबको देख सकते हैं। सो, आज के चैप्टर के बारे में बात करेंगे चैप्टर नंबर फोर जो कि INDIAN GEOGRAPHY का है, जिसका नाम है क्लाइमेट। सो क्लाइमेट के बारे में जानेंगे, देन इसके बारे में क्लाइमेट की जो कंट्रोल, मतलब क्लाइमेट को जो कंट्रोल करते हैं, जो फैक्टर जो वर्क करते हैं क्लाइमेट को कंट्रोल करने वाले, उसके बारे में जानेंगे। फिर इसमें देखेंगे फैक्टर जो affecting the India's climate. So particular India's की क्लाइमेट के बारे में हम इसमें रीड करेंगे, जानेंगे जो इंडिया के जो क्लाइमेट को फैक्ट, जो फैक्टर जो अफेक्ट करते हैं उसके बारे में देखेंगे। सो, आज का chapter, chapter number four climate. And then इसके बाद आप हमारे UPSC library को टेलीग्राम, फेसबुक और इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। लिंक्स वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दी हुई हैं और आप UPSC library को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। सो चैप्टर करते हैं अब स्टार्ट क्लाइमेट। सो क्लाइमेट का मतलब क्या है? सो, इसमें लिखा हुआ है ये एनसीईआरटी में, climate refers to the sum of sum total of weather condition variation over the large area. मतलब किसी एक पर्टिकुलर लार्ज एरिया लाइक किसी स्टेट का हो गया, या जैसे कि फॉर एग्जांपल इंडिया के जो नॉर्थ इंडिया का जो क्लाइमेट है वो डिफरेंट है साउथ इंडिया। सो एक पर्टिकुलर एक लार्ज एरिया का जो क्लाइमेट हो गया उसको बोला जाता है पर्टिकुलर एक लार्ज एरिया का। और वेदर उसका एक छोटा टर्म है, लाइक किसी एक पर्टिकुलर सिटीज़ का हो गया। सो एक पर्टिकुलर सिटीज़ का वो भी किसी in any point of time, मतलब पर्टिकुलर टाइम के लिए। सो वेदर की जो कंडीशन है वो एक छोटी टर्म है in compare climate. So climate के अंदर ही वेदर आ गया। सो इस चीज़ को आप याद रखना। सो एक लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम इसमें बोला है मोर देन द थर्टी ईयर्स। सो ये थर्टी ईयर्स का इसमें लेके चलते हैं क्लाइमेट को अगर डिफाइन करना चाहिए। सो एग्जाम्पल दे सके तो सो इसमें एग्जाम्पल ले लीजिए कि जो जे एंड के का जो क्लाइमेट है वो काफ़ी वहाँ पर काफ़ी बर्फबारी होती है, वहाँ काफ़ी ठंडा क्लाइमेट है। और ऐसे ही राजस्थान का जो क्लाइमेट है वहाँ पर एकदम डेजर्ट है, गर्मी ज़्यादा होती है, तो वो एक तरह का क्लाइमेट होगा बिकॉज वहाँ पर हमेशा ही गर्मी रहती है और जे एंड के में बर्फ़ पड़ती है। और बट वेदर कंडीशन, वेदर मतलब किसी पर्टिकुलर टाइम में किसी पर्टिकुलर एरिया में, लाइक आज का वेदर ठीक है लेकिन आज का वेदर रेनी है प्लस, या आज गर्मी ज़्यादा पड़ेगी या आज ठंडी ज़्यादा पड़ेगी, तो उसको वेदर बोलते हैं। सो ये सिंपल लैंग्वेज में ये हो गया। देन इसके अलावा the elements of weather and climate are the same. जो भी इनके जो एलिमेंट्स है वेदर या क्लाइमेट के वो सब सेम होते हैं, like temperature, atmospheric pressure, wind, humidity and precipitation. So ये जो एलिमेंट्स होते हैं दोनों के ही सेम होते हैं। देन इसके बाद जो वेदर कंडीशन जो होती हैं, फ्लक जो weather condition fluctuate every often often even within a day. So ये सब जो फ्लक्चुएशन होती रहती है वेदर की कंडीशन, बिकॉज एक काफ़ी टेम्प्रेरी बेसिस का तो इस चीज़ की वजह से जो इसकी जो कंडीशन है वो फ्लक्चुएट होती रहती है। But there is some common pattern over a few weeks और मंथ। तो इस चीज़ को आगे देखते हैं कि उसमें जो एक पैटर्न क्रिएट होने लगता है, लाइक कि इस महीने ये, इस महीने ये रहेगा, इस दूसरे महीने ये रहेगा। लाइक इस महीने तीन महीने तो सर्दी पड़ेंगी, तीन महीने गर्मी पड़ेंगी, फिर रेनी सीजन आ जाएगा, देन पड़ता है। तो एक तरह का ये पैटर्न क्रिएट होने लगता है। सो उसी को ये इसके बारे में ये बोला, लाइक इसमें that is day are cool और hot, windy, calm, cloudy, bright and wet. So इसमें यही बोला गया। देन इसके अलावा on the basis of the generalise monthly atmospheric condition the year is divided into seasons such as winter, summer and rainy season. So इसी के बेसिस को, इसी के बेसिस पर ही ईयर को हम डिवाइड करते हैं, लाइक विंटर सीजन, विंटर हो गया, समर, रेनी सीजन, ऐसे ही डिवाइड किया जाता है। देन इसके बाद climate of India is describe, और जो इंडिया का जो क्लाइमेट है उसको किस टाइप से डिस्क्राइब किया है, मानसून टाइप से डिस्क्राइब किया है। सो इंडिया का जो क्लाइमेट है वो किस तरह का है, मानसून। सो इस चीज़ को आप याद रखना, इंडिया क्लाइमेट मानसून है। As in the Asia and this type of climate is found mainly in the south and South East Asia. Asia.
और इस टाइप का जो क्लाइमेट है कहाँ कहाँ मिलता है, पाया जाता है साउथ एशिया में या साउथ ईस्ट एशिया में। So South Asia, South East Asia, इस चीज़ को आप याद रखना। देन इसके अलावा और मानसून के बारे में दे रखा है, the word monsoon derive from the Arabic word, एक अरेबिक वर्ड से ड्राइव किया जिसको मौसम बोला गया है, विच लिटरली इसका जो मीन है उसको, इसका मीन रहता है मौसम। So monsoon refer to the seasonal reversal in the wind direction during a year. So ये इसके बारे में बताया गया है। सो इस चीज़ को आप याद रखना। Then despite an overall unity in general pattern they are perceptual regional variation in climate. इसमें बोला है कि रीजनल वेरिएशन में इसमें हो सकते हैं क्लाइमेट के, in climatic condition within the country, the country में रीजनल वेरिएशन भी हो सकते हैं। So in summer the mercury occasionally touch 50 degree Celsius. अब इसमें बोला है कि गर्मियों में या समर के टाइम में जो मरकरी है, जो टेम्परेचर है वो 50 डिग्री सेल्सियस तक हो सकता है in some parts of Rajasthan desert. ये रीजनल वेरिएशन के बारे में बताया कि ऐसे रीजनल वेरिएशन हो सकते हैं, जैसे कि राजस्थान में 50 डिग्री सेल्सियस तक टेम्परेचर वहाँ हो सकता है, whereas it may be around 20 degree Celsius in Pahalgam Jammu Kashmir. और सेम ऐसे ही वहाँ अगर दूसरी जगह देखा जाए वहाँ 20 डिग्री तक टेम्परेचर हो सकता है। ये इसमें बताया गया रीजनल वेरिएशन हो सकते हैं। देन इसके बाद ऑन ए विंटर नाइट, जब विंटर नाइट में देखा जाए टेम्परेचर एट द्रास जो कि जम्मू कश्मीर में वहाँ का एकदम माइनस फोर्टी फाइव डिग्री टेम्परेचर हो जाता है। देन जो तिरुवनंतपुरम है ऑन द अदर एंड में देखा जाए वहाँ टेम्परेचर 22 डिग्री टेम्परेचर रहता है। सो ये सही है, इसके रीजनल वेरिएशन हो गए। सो जगह जगह पर ही वहाँ पर वेदर कंडीशन चेंज होती रहती है। सो नॉर्थ में कुछ है तो साउथ में कुछ है, तो ईस्ट में कुछ टेम्परेचर तो वेस्ट में कुछ है। सो ये हो गई रीजनल वेरिएशन के एग्जाम्पल। देन इसके अलावा they are various and not only in the form and types of precipitation but also in its amount and seasonal distribution. ये इसके बारे में आगे बताया कि प्रेसिपिटेशन जो अब रेन है, सो रेन के बारे में बताया गया कि while precipitation is mostly in the form of snowfall. So वहाँ पर जो स्नो जो प्रेसिपिटेशन होती है नॉर्थ में, जो जहाँ बर्फबारी होती है वो स्नोफॉल के फॉर्म में होती है। In the upper part of Himalaya, जो अपर पार्ट का जो हिमालय का जो अपर पार्ट है वहाँ पर जो रेनफॉल होती है वो स्नोफॉल के फॉर्म में होती है। It rains over the rest of the country, और बाकी जो इट वो, वो पूरी और कंट्री में होती है बाकी जगह रेन की तरह। So in the the annual precipitation varies from the 400 centimetre, मतलब 400 सेंटीमीटर के इस बीच में ही ये वेरीज करती है जो प्रेसिपिटेशन जो रेन्स है। लाइक मेघालय में एकदम लेस देन 10 सेंटीमीटर, मतलब ये उसमें बोला है कि 4 सेंटीमीटर मेघालय में होती है और 10 सेंटीमीटर लद्दाख में, या उससे कमी हो सकती है, एंड वेस्टर्न राजस्थान में। सो ये बताया गया कि मेघालय में 400 एंड जो लद्दाख और जो राजस्थान वाला एरिया है वहाँ पर लेस देन 10 सेंटीमीटर तक।
सो ये बारे में बताया गया है कि जो एनुअल प्रेसिपिटेशन वेरीज कैसा करता है। देन इसके बाद most of the part of the country receive rainfall from the June to September. So country के जो काफ़ी सारे पार्ट्स में देखा जाए तो रेनफॉल कब से स्टार्ट होती है? जून से लेके सितंबर के बीच तक ये रेनफॉल होती है। बट सम पार्ट बट और किस पार्ट में देखा जाए, बट जो इसके अलावा जो कंट्रीज के जो पार्ट लाइक साउथ इंडिया में देखा जाए, तमिलनाडु के जो कोस्ट में, तो जब रेनिंग स्टार्ट हुए वो अक्टूबर और नवंबर में स्टार्ट हुए, बिकॉज ये जब साउथ ईस्ट का जो साउथ ईस्ट मानसून जब रिट्रीट होने लगता है तब होती है। ये आगे इस, इस चैप्टर में हम बाद में देखेंगे इस पॉइंट को। And in the general in general coastal area experience less contrast in temperature condition. ये बताया कोस्टल एरिया के बारे में बताया, मतलब जो कोस्टल एरिया होते हैं वहाँ पर जो टेम्परेचर होता है उनमें जो डेली का जो टेम्परेचर वो वेरिएशन होता है वो काफ़ी कम होता है, बिकॉज ऑफ द जो कोस्टल एरिया है तो वहाँ पर जो विंडी ओशन की वजह से जो विंड चलते हैं उनकी वजह से जो टेम्परेचर में जो वेरिएशन आता है वो काफ़ी कम होता है। So seasonal contrast are more in the interior of the country, so ये बताया गया है। देन इसके बाद there is a decrease in rainfall generally from the west to east. So east से वेस्ट में देखा जाए तो रेनफॉल में डिक्रीजन आने लगती है जो नदर्न प्लेन में, मतलब ईस्ट में सबसे ज़्यादा रेन होती है, बाद में जब वेस्ट में जैसे जाते आओगे तो वहाँ पर जो रेनफॉल है वो डिक्रीज होने लगती है, ये बताया। Then these variation have given rise to variety in lives of the people in terms of the food. मतलब जैसे ही इन सब चीज़ों को वेरिएशन को देखा जाए तो वहाँ पर जो रहने वाले लोग हैं उनके खाने पीने रहने से रहने में सब वेरिएशन आने लगा। उनके जो फूड में भी जो ईट कर मतलब कंज्यूम करते हैं उनमें वेरिएशन आने लगता है, उनके पहनाने में वेरिएशन आने लाइक जहाँ जहाँ गर्मी ज़्यादा होगी तो वहाँ पर लोग हल्के कपड़े पहन लेंगे और जहाँ सर्दी ज़्यादा होगी तो वहाँ वो ऊनी कपड़े ज़्यादा पहने जाएंगे। तो ऐसी चीज़ में वहाँ पर खाने पीने में वेरिएशन आने लगेंगे। So they wear and also the kind of house they live. So इन सब चीज़ों में वो वेरिएशन आने लगेंगे, ये इसमें बताया गया है। देन इसके बाद देखते हैं अब क्लाइमेटिक कंट्रोल, जो कंट्रोल जो क्लाइमेट को जो कंट्रोल करते हैं। So they are six major control of the climate of any place. तो इसमें बोला है कि जो सिक्स मेजर कंट्रोल होते हैं जो इन क्लाइमेट को कंट्रोल करते हैं। सो इनमें कौन कौन से, पहला हो गया लैटिट्यूड, फिर altitude, pressure and wind system, then distance from the sea, then ocean currents, इसके अलावा रिलीफ फीचर। सो ये सब चीज़ें हैं, ये फॉलो ये फैक्टर्स हैं, ये जो जो क्लाइमेट को कंट्रोल करते हैं। तो आगे इसमें देखते हैं, due to the curvature of the earth the amount of solar energy received varies according to latitude. इसमें ये बोला है जो अर्थ का जो कर्वेचर है, तो जैसे वो सन की जो रेस पड़ती हैं, अगर वो डायरेक्ट पड़ेंगी तो एक पर्टिकुलर एरिया में पड़ेंगी, बट जैसे ही वो टिल्टेड पड़ेंगी ना तो वो ज़्यादा एरिया को कवर करेंगी। तो इसमें बताया गया है। So as a result air temperature generally decrease from the equator तो इसमें ये बताया गया जो एयर टेम्परेचर है जो इक्वेटर के पास में वो जनरली डिक्रीज होने लगते हैं from the equator to towards the pole. तो जैसे कि ये यहाँ ये ये है अर्थ, तो बीच में ही इक्वेटर है, तो जैसे ही इक्वेटर से हम नॉर्थ की तरफ जाते लग, जाने लगते हैं, साउथ की तरफ जाने लगते हैं, तो टेम्परेचर और ज़्यादा डिक्रीज होने लगता है। तो इसमें ये बताया गया है। सो, इसके अलावा as one goes from the surface of the earth to the higher altitude, या जब सर, जब हम जब अर्थ से जब हम सरफेस से हायर एल्टीट्यूड की तरफ जाते हैं तो टेम्परेचर और ज़्यादा फिर कम होने लगता है। जैसे हम और ज़्यादा एल्टीट्यूड पर जाने लगते हैं, लाइक माउंटेन्स हो गए, वो ज़्यादा एल्टीट्यूड पर होती हैं, तो इस चीज़ की देखते हुए वो वहाँ पर टेम्परेचर और टेम्परेचर डिक्रीज, मतलब टेम्परेचर वहाँ पर डिक्रीज होने लगता है, ये उसमें बताया गया। सो और एटमॉस्फेयर, और इसके अलावा atmosphere become less dense and temperature decrease, the hills are therefore cooling during summer. तो इसी चीज़ की वजह से जो हिल्स हैं वो समर के टाइम में, जो गर्मियों के टाइम में भी ठंडी रहती हैं because of the higher altitude. Then इसके अलावा pressure and wind system of any area depend on the latitude and altitude. इसमें बताया है कि जो प्रेशर और जो विंड सिस्टम है वो किस चीज़ पर ज़्यादातर डिपेंड रहती हैं, लैटिट्यूड और एल्टीट्यूड। लैटिट्यूड मतलब वो किस लैटिट्यूड पर आती हैं, एल्टीट्यूड मतलब वो कितने हाइट पर है, मतलब कितने एल्टीट्यूड है फ्रॉम द सी अर्थ, मतलब from the sea surface. So thus it influence the temperature and rainfall. So इसी चीज़ के वो टेम्परेचर को इन्फ्लुएंस करती हैं और वो रेनफॉल पैटर्न को भी ये सब चीज़ें इन्फ्लुएंस करती हैं। देन इसके अलावा the sea exert as a moderating influence on the climate, और जी सो सी की जो, जो सी का जो रोल है जो क्लाइमेट को इन्फ्लुएंस करने है वो भी अच्छा खासा मॉडरेट है। As the distance from the sea increase, जैसे ही सी से डिस्टेंस अगर इंक्रीज होती है, it moderating influence the decreases, मतलब जैसे कि यहाँ पर सी है, जैसे अगर यहाँ सी से डिस्टेंस ज़्यादा होती जाएगी तो सी का जो इन्फ्लुएंस है वो कम होता जाएगा, ये इसमें बताया गया है। So the people experience extreme weather condition, और वहाँ के जो पास में जो लोग रहेंगे जो इतने भी सी से दूर हैं तो वो एक्सट्रीम कंडीशन को वेदर, जो वेदर की जो एक्सट्रीम कंडीशन है उसको एक्सपीरियंस करेंगे। So this condition is known as the continentally. So इस इन कंडीशन को कॉन्टिनेंटल बोला है, that is very hot during the summer and very cold during the winter. जैसे कि नॉर्थ इंडिया के पीपल्स एक्सपीरियंस करते हैं, गर्मियों में ज़्यादा गर्मी और सर्दियों में ज़्यादा गर्मी और सर्दियों में ज़्यादा ठंड। बट जो साउथ इंडिया के है, जो कोस्टल सिटीज़ हैं, वहाँ के लोग इतना फेव इन चीज़ों को एक्सपीरियंस नहीं करते because of the coastal areas. So coastal areas की वजह से वहाँ के लोग इतने इन सब चीज़ों को ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं करते होंगे। देन इसके अलावा ocean currents along with the onshore wind, मतलब ऑनशोर विंड मतलब जो सी की तरफ से जो विंड आ रही है लैंड की तरफ, उसको बोला है onshore wind. So affect the climate, वो सो ये भी इन ये विंड है भी क्लाइमेट को अफेक्ट करती हैं जो कोस्टल एरियाज के जो क्लाइमेट। लाइक एग्जांपल इसमें दे रखा है कि any coastal area with warm और cold current flowing past it, it will be warm और cold if the winds are onshore.
इसमें बोला है कि जो भी कोस्टल एरिया की तरफ से कोई भी या गर्म या कोल्ड करंट आएगी तो वहाँ के टेम्परेचर को, वहाँ के एरिया को वो या तो वार्म करेंगे या कोल्ड करेंगे। If the wind are on onshore, अगर वो विंड ऑन शोर हुई, ऑन शोर मतलब सी की तरफ से जो विंड चलेंगे उनको ऑन शोर बोला है, और जो लैंड की तरफ से जो विंड चलती हैं उनको ऑफ शोर बोला गया है। सो नाम से पता चल रहा है ऑफ मतलब वहाँ से अलग हो रही हैं, वहाँ से जा रही हैं, ऑन मतलब उस लैंड की तरफ जा रही हैं। सो इस चीज़ का याद रखना, ऑन शोर मतलब सी की तरफ से आती हैं और ऑफ शोर जो लैंड की तरफ से आती हैं। देन इसके अलावा finally relief to play a major role in determining the climate of a place, like high mountains act as a barrier for cold. So इसमें रिलीफ, रिलीफ के बारे में बोला है, जैसे लाइक जहाँ पर हाई माउंटेन होती हैं तो वो एक तरह का बैरियर की तरह काम करते हैं। Like they may also cause a precipitation for if they are high enough. अगर वो ऐसे प्रेसिपिटेशन के जो प्रेसिपिटेशन जहाँ ज़्यादा होता है वहाँ पर भी ऐसे एक तरह का रोल प्ले करते हैं, because if they are high enough lie in the path of rain break rain bearing wind and the मतलब लाइक जो हिमालय है वो सेंट्रल एशिया से आने वाली जो ठंडी हवाओं को वो एज ए इसको उनको रोकता है, मतलब एज ए बैरियर की तरह काम करता है। सो नॉर्थ इंडिया में वहाँ पर इतनी ज़्यादा एक्सट्रीम कोल्ड की कंडीशन नहीं रहती, और वहाँ पर जो अगर और जो मानसून आता है तो मानसून की जो विंड है वो हिमालय की वजह से वहाँ पर और ज़्यादा आगे तक नहीं जा रही। तो इसी चीज़ की वजह से वहाँ पर रेन भी होती है और प्लस जो, जो सर्दी है, जो कोल्ड की कंडीशन है वो इतनी एक्सट्रीम लेवल पर नहीं होती। सो इसमें ये बताया गया है। देन इसके बाद factor affecting India's climate. So India's के क्लाइमेट को वो फैक्टर जो अफेक्ट करते हैं इसमें देखते हैं। सो, पहला है लैटिट्यूड। सो लैटिट्यूड के बारे में देखते हैं। So the Tropic of Cancer passes through the middle of the country. So जो ट्रॉपिक ऑफ जो कैंसर है वो एकदम इंडिया के मिडिल से होके जाते हैं। लाइक पहले रन ऑफ कच्छ से लेके जो कि वेस्ट में है तो मिजोरम जो कि ईस्ट में है। इस पिक्स में आप देखिए, सो इसमें पता चलेगा। सो यहाँ से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर इंडिया को बीच में से काट रही है। सो यहाँ से रन ऑफ कच्छ से लेके मिजोरम तक। So this is west and this is east, और this is Tropic of Cancer जो कि इंडिया को मिडिल से काट रही है। सो ये बता इसमें बोला गया है। सो इसमें जो लैटिट्यूड है रन ऑफ कच्छ मिजोरम से चलती है, almost half the country lying south of the Tropic of Cancer, जो कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के साउथ में लाई करती है, belongs to the tropical area. So वो ट्रॉपिकल एरिया के में आ जाती हैं। So all the remaining area north, जो कि नॉर्थ ऑफ द ट्रॉपिक को lies, lies in the sub tropical area. ये डायरेक्शन वाले में बात करें, सो इसमें थोड़ा वैसा है। सो देयरफॉर इंडिया इज जो इसमें बताइए, therefore India climate has characteristic of the tropical as well as sub tropical. मतलब जो इंडिया की पोजीशन जो है, इंडिया की पोजीशन के जो इस जो है उसकी बेसिस पे बोला है कि जो इंडिया के जो क्लाइमेट है वो ट्रॉपिकल भी है और उसके साथ साथ सब ट्रॉपिकल क्लाइमेट भी है। तो सो इसमें ये बताया गया है। देन इसके अलावा लैटिट्यूड हो गया, लैटिट्यूड के बाद एल्टीट्यूड। एल्टीट्यूड मतलब जितनी हाइट पर हम हैं। सो India's mountain to the north, जो नॉर्थ में जो माउंटेन है विच हैव एवरेज हाइट सबकी होगी almost 6000 metres. And India also have a vast coastal area and where the maximum elevation is about 30 metres. So इसमें बताएं इंडिया की जो माउंटेन है एवरेज हाइट 6000 मीटर और प्लस जो इंडिया का जो कोस्टल एरिया है जिनका यहाँ का एलिवेशन लाइक और सबका एवरेज देखा जाए तो 30 मीटर है। इसके अलावा the Himalaya prevent cold wind from the Central Asia entering the subcontinent. Himalaya जो है, जो कोल्ड विंड जो आती हैं सेंट्रल एशिया से, उनको एंड अंदर आने से, मतलब उनको इंडिया में एंटर करने से रोकता है। Because it is because of these mountains और इन मानसून की वजह से जो सब हमारे जो सब कॉन्टिनेंट है वो एक तरह का वो जो वहाँ की जो सर्दी होती है जो सेंट्रल एशिया की, उसको जो उसको एक्सपीरियंस नहीं कर पाता। सो एक एक तरह का ये एक तरह का हमारे लिए बेनिफिट हो जाता है, तो हो जाता है कि इंडिया में इतनी ज़्यादा बर्फबारी नहीं होती because of the Himalayas. Then इसके अलावा pressure winds. So pressure wind में देखें तो the climate and the associated weather, then climate and associated weather condition India are governed by the following atmosphere condition. So climate जो है वो काफ़ी और उनकी कंडीशन देखा तो कुछ एटमॉस्फेरिक कंडीशन की वजह से वो गवर्न होती हैं। इसमें देखें तो पहले ही हो गए प्रेशर एंड सरफेस विंड, मतलब प्रेशर विंड जो है जो प्रेशर डालते हैं और सरफेस में जो ऊपर ऊपर जो विंड चलती हैं। देन इसके बाद अपर एयर सर्कुलेशन, मतलब एयर सर्कुलेशन जो होती रहता है। Then western cyclonic disturbance and tropical cyclone, जो साइक्लोन आते हैं जो वेस्टर्न की तरफ वेस्टर्न साइक्लोन होते हैं, देन ट्रॉपिकल साइक्लोन, उनकी उनकी वजह से भी वो ये क्लाइमेट वहाँ का चेंज होता रहता है। लाइक ट्रॉपिकल साइक्लोन आता है तो ज़्यादा ही रेन होने लगते हैं, तो इन सब चीज़ों को देखते हैं। सो ये एक तरह का एज ए फैक्टर की तरह वर्क करते हैं। Then India lies in the region of the north eastern wind. So India का जो इंडिया जो लाई करता है वो नॉर्थ ईस्टर्ली विंड के एरियाज में रीजन में लाई करता है। सो इस चीज़ को देखते हुए these wind originate from the sub tropical high pressure belt. So ये जो जो विंड्स हैं वो कहाँ से ओरिजिनेट होती हैं? सब ट्रॉपिकल हाई प्रेशर बेल्ट से, जो कि नदर्न होमी जो कि नदर्न हेमिस्फीयर में है। सो नदर्न हेमिस्फीयर के सब ट्रॉपिकल हाई प्रेशर बेल्ट से ये विंड्स ओरिजिनेट होती हैं। Also they blow southwards, they blow southwards and get deflected to the right due to the Coriolis force. So ये आती तो साउथवर्ड के बाद, बट कोरियोलिस जो कोरिलो जो कोरियोलिस फोर्स है उसकी वजह से वो डिफ्लेक्टेड होने लगती हैं राइट की तरफ and move towards the equator, और फिर ये इक्वेटर की तरफ चलने लगती हैं to the low pressure area. So low pressure area की तरफ ये चलने लगते हैं। So generally these winds carry little moisture. So ये विंड्स हैं वो लिटिल मॉइस्चर कैरी करती हैं as they originated and blow over the land. So therefore they bring little और नो रेन। सो जब ये विंड सब जब इंडिया में एंटरिंग करते हैं तो ये या तो कम वर्षा लाती है या कभी कभी वर्षा भी, कभी कभी रेन भी नहीं होती। Hence India should have been arid land और but but it is not so. So इसको बोलते हैं कि इंडिया या तो arid, but India arid land भी है but it is not so, but ऐसा है भी नहीं है because of the north India में इतनी ज़्यादा बारिश होती है और इस सो इस चीज़ को देखते हुए ये बात बोली गई है। देन इसके अलावा Pressure winds and condition over the India are unique. जो प्रेशर और विंड्स, प्रेशर एंड जो विंड कंडीशन है जो इंडिया में वो काफ़ी यूनिक है, इसमें बताया है। बिकॉज विंटर के टाइम में देखा जाए तो द हाई प्रेशर एरिया जो कि नॉर्थ के, जो नॉर्थ इंडिया में होता है और या जो of the north Himalaya, cold dry winds, cold dry winds blow from the this region to the low pressure area over the ocean to the south. So जो, जो कोल्ड ड्राई विंड्स है वो एकदम साउथ इंडिया की तरफ जाने लगती हैं बिकॉज ऑफ द ओशन की वजह से, ओशन की वजह से। So in summer low pressure area developed over the interior of Asia as the as well as as well as over the north western India. So जो लो प्रेशर एरिया है वो डेवलप होता है इंटीरियर ऑफ द एशिया की तरफ और एज वेल वो नॉर्थ वेस्टर्न इंडिया में भी ये डेवलप होता है। So this cause a complete reversal of direction of the wind. So इस चीज़ की वजह से जो रिवर्स, जो डायरेक्शन है जो विंड्स का वो एकदम कंप्लीट रिवर्सल होने लगता है सर्दियों, वो सॉरी गर्मियों में, समर के टाइम पे। देन इसके अलावा air move from the high pressure area over the southern Indian Ocean. जो एयर है वो हाई प्रेशर एरिया की वजह से सदर्न ओशन की तरफ, हाई प्रेशर एरिया से सदर्न ओवर की तरफ चलते हैं और इन, और जब साउथ ईस्टर्ली डायरेक्शन देखा जाए और साउथ ईस्टर्ली डायरेक्शन में चलते हैं और उसको क्रॉस, किसको क्रॉस करते हुए, इक्वेटर को क्रॉस करते हुए and turn the right towards the low pressure, और बाद में राइट की तरफ टर्न होने लगती हैं to the low pressure area के, मतलब हाई प्रेशर एरिया से लेके लो प्रेशर एरिया की तरफ जाती हैं। इस चीज़ को आप याद रखना कि वो विंड्स जो होती हैं वो हाई प्रेशर एरिया से लो प्रेशर एरिया की तरफ जाती हैं over the Indian subcontinent, Indian subcontinent के ऊपर ये सब होने लगता है। So these are known as the south west monsoon. So इन चीज को क्या बोलते हैं, साउथ वेस्ट मानसून विंड। इन्हीं इन्हीं विंड्स की वजह से साउथ वेस्ट मानसून इंडिया में एंटर होता है। So these winds blow over the warm ocean. So ये जो विंड्स हैं वो वार्म ओशन के ऊपर से ब्लो होते रहते हैं। सो गैदर मॉइस्चर। सो इसी चीज़ की वजह से वो मॉइस्चर गैदर करती हैं, bring wide spread rainfall over the main of India. So इन चीज़ सो इन इसी चीज़ की वजह से जो मेनलैंड इंडिया, जो इंडिया में, इंडिया में मानसून आता है और मानसून आता है तो वहाँ पर जब बारिश होती है, ये इसमें बताया गया है। देन इसके बाद upper air circulation in this region is dominated by the west. और जो अपर एयर सर्कुलेशन है वो किसकी चीज़ की वजह से डोमिनेट होता है, वेस्टर्ली फ्लोज की वजह से। So an important component of the flow is the jet stream, जो कि एक इंपोर्टेंट कंपोनेंट है किसका, जेट स्ट्रीम का। So these so the jet stream are located approximately, so jet stream की जो लोकेशन है इसमें बताइए कि 27 से लेके 30 डिग्री नॉर्थ लेटीट्यूड में ये इनकी लोकेशन होती है। And therefore they are known as a sub tropical westerly jet. So इसी चीज़ को वजह से इनको क्या बोला गया, sub tropical westerly, westerly jet stream इनको बोला गया। सो इसके बाद over the India the jet stream blow south of the Himalaya all through the year except in summer. So ये जो जेट, जो ये जो जेट स्ट्रीम है ये हिमालय के ऊपर ये ब्लो करते हैं, बट पूरी साल करते हैं, बट समर में ये सब ये नहीं होता। सो इस चीज़ को आप याद रखना। देन इसके बाद देखते हैं Indian monsoon. So Indian monsoon में देखते हैं वो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है इंडिया के लिए। So climate of the India is strongly influenced by the monsoon.
सो, जो इंडिया का जो क्लाइमेट है वो काफ़ी स्ट्रांगली इन्फ्लुएंस करता है इंडियन मानसून, मानसून की वजह, मानसून विंड्स की वजह से। वो इंडिया में, बिकॉज इंडिया में जब भी रेन होती है वो मानसून की वजह से होती है mostly. So the sailor who came to India in historic times, जो सेलर हैं जो इंडिया में आते हैं, जो हिस्टोरिक टाइम्स में देखा जाए, वो first time to notice the phenomena of the monsoon. तो फर्स्ट टाइम उन्होंने इस मानसून के फिनोमिना को देखा था, नोटिस किया था, ये अंडरस्टैंड किया था, ये इसमें बताया गया है। Then they benefited from the reversal of wind system as they came by sailing ship at the mercy of the wind. मतलब विंड्स की वजह से ही वो इंडिया में एंटर कर पाए, ऐसा इसमें बताया गया है। So the Arabs who has also come to India as traders name his seasonal reversal of the wind system called monsoon. So जो अरब्स थे जो इंडिया में एंटर आए थे इन विंड्स की वजह से, इन बिकॉज जब ये विंड्स इंडिया की तरफ चलेंगी तो उनके जो शिप्स में जो कपड़े का वाला जो झंडा लगा रहता है तो वो हवा की वजह से उस उनके जो शिप्स को पुश करता है। सो, इसी वजह से जो अरब्स थे उन्होंने इन विंड्स का नाम क्या रखा, मानसून। सो, ये टेक्निकल टर्म है। सो, अब इसमें देखा जाए इस पिक्चर में आपको पता चलेगा साउथ वेस्ट मानसून कैसे इंडिया में एंटर करता है। सो, यहाँ से ये मानसून की जो विंड है यहाँ से ही एंटर करती है इंडिया में, बट ये इंडिया में ये साउथ वाला पार्ट को हिट नहीं करती, पहले ये अरेबियन सी से आती हैं, कुछ बे ऑफ बंगाल से एंटर करती हैं। सो इसमें देखा, सो इसमें ये है atmospheric condition over the Indian subcontinent in the month of June. So ये जून मंथ का इसमें कंडीशन इसमें दिखाई गई है। देन अगर इसमें देखा जाए तो ये है कंडीशन जनवरी मंथ की। सो जब मानसून जब रिट्रीट मानसून मानसून जब रिट्रीट करता है मतलब जब वापस आता है तो यहाँ से वापस होता है। मैंने को बिकॉज वहाँ पे इसलिए होता है बिकॉज यहाँ पर हिमालय है, हिमालय की वजह से जब विंड आती है तो वहाँ टकराती हैं तो वापस ही मुड़ती हैं। सो अपनी डायरेक्शन चेंज करती हैं तो यहाँ से वापस होती हैं। तो ये कुछ विंड यहाँ से बे ऑफ बंगाल की तरफ से वापस होते हैं, कुछ यहाँ नदर्न इंडिया की तरफ से यहाँ पर वापस होती हैं। तो जब ये वापस ये बे ऑफ बंगाल की तरफ से आती हैं तब ये तमिलनाडु वाले एरिया को ऊपर से आती है। तो तभी इसी चीज़ को देखना तो सभी तभी तमिलनाडु में वहाँ पर हमेशा बारिश होती है अक्टूबर के मंथ में जब मानसून रिट्रीट करता है। तो इस कंडीशन को आप जानना, ये डायरेक्टली कभी कभी पूछा जाता है। So atmospheric condition over the Indian subcontinent in the month of January, वो जून वाला था और ये है जनवरी मंथ का। सो इस चीज़ को आप याद रखना। Then the monsoon are experience in the tropical area रफली between two degree twenty degree north to twenty degree south. So इसमें कंडीशन, इसमें रीजन बताया गया है कि जो मानसून जो मतलब मानसून है वो कहाँ कहाँ इस एरिया में कहाँ है, twenty degree north to twenty degree south. So इन दो एरिया के बीच में जो भी लैंड आएगा, जो भी कंट्री आएगी, वहाँ पर ये मानसून हिट करेगा। So to understand the mechanism of monsoon the following facts are important. So अब मानसून के मैकेनिज्म को सम-, समझना है, इन पॉइंट्स को देखते हैं। सो, पहला पॉइंट है कि differential heating and cooling of the land and water creates low pressure on the land mass of India while the sea around the experience completely high pressure. So मैं इसमें जो बोला गया, जो कूलिंग ऑफ द लैंड का जो कूलिंग है या जो वाटर क्रिएट्स लो प्रेशर, मतलब इंडिया के ऊपर लो प्रेशर वाली बेल्ट लो प्रेशर है वो क्रिएट होने लगता है जो इंडिया के ऊपर। सो इसी चीज़ की वजह से हाई प्रेशर, और जब विंड्स है वो हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ जाती हैं, और जो ओशन में जो साउथ वेस्ट मानसून वाला है वहाँ पर हाई, हाई प्रेशर बना हुआ और इंडिया के ऊपर लो प्रेशर बना हुआ। सो इस चीज़ को देखते हुए सभी वो जो साउथ वेस्ट मानसून में है वो इंडिया की तरफ आता है। तो इसमें ये बताया गया है। Then the shift of position of inter, और इसके बाद इंटर ट्रॉपिकल कन्वर्जेंस जोन है वो शिफ्ट करता है समर में। So over the Ganga plain this is the equatorial trough, trough normally position about the 5 degree north of the equator. So जब ये पोजीशन भी जब चेंज होती है, so it is also known as the monsoon trough during the monsoon season. So इसी चीज़ को हम क्या बोलते हैं, monsoon trough during the monsoon season. So then third point is the presence of the high pressure area east of Madagascar. जो हाई प्रेशर एरिया है जो ईस्ट ऑफ मेडागास्कर ईस्ट में देखा जाए अप्रोक्सीमेट 20 डिग्री साउथ के उसमें है, तो इस एरिया को बोलते हैं जो कि इंडियन ओशन में बनता है। So the intensity and the position of high pressure area affect the Indian monsoon. So जो हाई प्रेशर एरिया जो एरिया है वो अफेक्ट करता है इंडियन मानसून। जैसा मैं बताया हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ होता है, लो प्रेशर की तरफ ये विंड चलती हैं। तो वहाँ पर जो ईस्ट, जो मेडागास्कर, मेडागास्कर के ईस्ट में जो हाई प्रेशर एरिया है वहाँ पर हाई प्रेशर वो इंडिया की तरफ आता है, बिकॉज इंडिया के ऊपर लो प्रेशर एरिया क्रिएट, क्रिएट हो रखा है। और इस पिक्चर में आप इंटर, इंटर ट्रॉपिकल कन्वर्जन जो जिसको आई टी सी जेड बोलते हैं यहाँ देखेंगे तो यहाँ से ट्रॉपिकल ईस्टर्लीज यहाँ पर ये विंड आती हैं और यहाँ पर ये एरिया इसको inter tropical I T C Z create करते हैं। सो ये इसमें बताया गया है। देन इसके बाद डी पॉइंट्स में देखते हैं, the Tibetan plateau gets intensely, intensely heat during the summer. बताया, बताया कि जो तिब्बत का जो प्लेटू है समर के टाइम में काफ़ी ज़्यादा हीट, अ, रिसीव करता है, which result in the strong vertical air currents and formation of the low pressure. इसकी, इसकी वजह से भी वहाँ पर लो प्रेशर एरिया भी जनरेट होता है over the plateau at the about nine kilometre, nine kilometre above the sea level से। मैं बताया कि वहाँ पर एरिया, वहाँ के तिब्बत वाले एरिया में भी लो प्रेशर क्रिएट होने लगता है। इसमें ये इसमें बताया सिंपल लैंग्वेज में अगर जाने तो वहाँ पर भी लो प्रेशर एरिया क्रिएट होने लगता है, इसमें ये बताया। देन फिफ्थ पॉइंट या ई पॉइंट देखा है, देखें तो the movement of the westerly jet stream to the north of the Himalaya. जो वेस्टर्ली जो जेट स्ट्रीम है, जो उनका जो मूवमेंट देखा जाए वो नॉर्थ ऑफ हिमालय की तरफ है। एंड द जो presence of the tropical easterly jet stream है over the Indian, Indian peninsula during the summer. So जैसे कि वो, वो समर में उनकी पोजीशन चेंज होने लगती है, ऐसे इसमें बताया गया है कि समर में पोजीशन उनकी चेंज होने लगती है। सो इसके अलावा Apart from this it has also been notice that the changes in the pressure condition over the southern ocean. So जो सदर्न ओशन है उसकी जो कंडी-, प्रेशर कंडीशन वो भी चेंज होती है। सो उस ऑल्सो अफेक्ट द मानसून, वो जो कंडीशन चेंज होती है वो भी मानसून को अफेक्ट करता है। So normally when the tropical eastern south, south Pacific Ocean experience the high pressure, जब वहाँ पर जब साउथ पैसिफिक ईस्टर्न में जब हाई प्रेशर क्रिएट होता है तो tropical eastern India ocean experience low pressure. तो ईस्ट इंडियन ओशन का जो ईस्टर्न ट्रॉपिकल ईस्टर्न तो वहाँ पर लो प्रेशर क्रिएट होता है। ये एक कंडीशन है जो पांच कंडीशन ये बताई गई हैं, तो कैसे वहाँ पर लो प्रेशर क्रिएट होता है और कैसे वहाँ पर दूसरी जगह हाई प्रेशर क्रिएट होता है। इसके अलावा बट इन सर्टेन ईयर्स और कुछ साल में तो but in certain years there is a reversal in the pressure condition and eastern Pacific has lower pressure in comparison to eastern Indian Ocean. But उसमें बताया कि कुछ रिवर्सल, इसमें कोई रिवर्सल भी होने लगता है बिकॉज होने लगता है और प्रेशर कंडीशन है जो ईस्टर्न पैसिफिक में वो और ज़्यादा लो, वहाँ पर भी और ज़्यादा लोअर प्रेशर होता है इन कंपेरिजन देखा जाए eastern Indian eastern Indian Ocean में, बट वहाँ पर ऐसा मानसून वाली कंडीशन क्रिएट नहीं होती। देन इसके बाद दिस पीरियोडिक चेंजेस, जो पीरियोडिक चेंजेस है in pressure condition is known as the southern oscillation ocean और जिसको एसओ। सो ये जो पीरियोडिक चेंज होते हैं उसको क्या बोलते हैं, सदर्न ऑसिलेशन या एसओ शॉर्ट फॉर्म में बोला गया है इसको। सो इस चीज़ को आप याद रखना। So the differences in the pressure over the Tahiti, मतलब जो पैसिफिक वाला एरिया बोला गया है जिसको टेन जो अठारह डिग्री साउथ में और 149 डिग्री वेस्ट में, and Darwin in the northern Australia in Indian Ocean is computed so the predict intensity of the monsoon. ये थोड़ा टेक्निकल टर्म है तो इस चीज़ को थोड़ा वैसे देखना मैप में जाके। सो आगे है then if the pressure difference over, so if the जो if the pressure difference were negative it would mean blow और लेट मानसून। सो अगर जो प्रेशर है वहाँ पर उसमें कुछ चेंजेस आते हैं तो इस चीज, इस चीज़ की वजह से या तो मानसून जल्दी आएगा या लेट हो जाएगा, तो इसमें ये बताया गया है। देन इसके अलावा a feature connected with southern oscillation जिसको ऐसा बोला है is El Nino, El Nino form के बारे में बताया गया है, in which a warm ocean current that flow past of flow past the Peruvian coast, मतलब जो पेरुवियन कोस्ट है जो वो एक वार्म ओशन करंट है वहां से चलती है in place of the then in place of the cold Peruvian current. So जो पहले जो कोल्ड पेरुवियन करंट है उनकी उसकी जगह वार्म पेरुवियन करंट जो वहां से चलती है। सो इसमें बताया कि every two to five years change है, ऐसे ऐसे टू दो से पाँच साल के बीच में ये सब कंडीशन होने लगते हैं। So the changes in the pressure condition are connected to the El Nino. So इन सब प्रेशर कंडीशन जो चेंजेस हो रहा है इसी चीज़ की वजह से वहाँ पर एल नीनो कंडीशन वहाँ पर क्रिएट होने लगती है। Hence the phenomena is refer to the E N S O, जिसको बोला गया El Nino southern oscillation. So इस टर्म को भी आप याद रखना।
देन इसके बाद मानसून का जो विड्रॉल और मानसून के जो एडवांसिंग, मतलब कैसे मानसून आता है और कैसे मानसून के रिट्रीटिंग होती है, विड्रॉ होता है, इसमें ये जानेंगे। सो सीजन के बारे में देखते हैं। So the monsoon type of climate is characterized by the distinct season pattern. So monsoon जो क्लाइमेट का है उसको एज ए काफ़ी मतलब उसमें सीजन पैटर्न के बेसिस पर उसको डिस्टिंक्ट मतलब अलग किया है। So weather condition greatly changes from the one season to other season. So weather condition है वो चेंज किस पर है, one season to other season में बोला है। So these changes are particularly noticeable in interior parts. और ये जो कंडीशन जो चेंजेस आते हैं वो mostly interior parts of country मतलब इंडिया के अंदर ही चेंजेस होते हैं। एंड जो कोस्टल एरिया है वहाँ पर ऐसा चीज़ें एक्सपीरियंस होने को नहीं देखती because of the variation of the temperature and the coastal area है, तो इनसे इसी चीज़ की वजह से वहाँ पर ऐसे चेंजेस देखने को नहीं मिलते, इसमें ये बताया गया है। देन आगे जो इसमें फोर मेन सीजन बताएँगे, लाइक कोल्ड वेदर सीजन हो गया या हॉट वेदर सीजन हो गया या एडवांसिंग मानसून है। एडवांसिंग मानसून मतलब जब रेन आना स्टार्ट होती है तो उसको एडवांसिंग मानसून सीजन बोला गया है। देन रिट्रेटिंग मानसून सीजन मतलब जब मानसून वाला जो मानसून वाला सीजन है वो जब खत्म होता है, जब रेन आना मतलब रेन बंद होना बंद हो जाता है, उसको बोला गया retreating monsoon. And with some regional variation, और सम रीजनल वेरिएशन मतलब अलग अलग जगह पर अलग अलग कुछ वेरिएशन होंगे उसको बोला गया। सो, सबसे पहले देखते हैं द कोल्ड वेदर सीजन जिसको हम विंटर बोलते हैं। So cold weather, so so the cold weather season begin from the mid November in northern India and stay till February. So north India में जब कोल्ड वेदर सीजन कब से कब तक स्टार्ट होता है, नवंबर के मतलब नवंबर के मिड से, मिड से टिल फरवरी तक, फरवरी तक ये सब होता है। एंड दिसंबर जनवरी वाला जो होता है वो सबसे ज़्यादा कोल्डेस्ट मंथ होता है northern part of the India, northern India में। So the temperature decrease from the south to east. और जब टेम्परेचर है इंडिया का देखा जाए तो नॉर्थ से लेके साउथ में जो टेम्परेचर डिक्रीज होता है, सो नॉर्थ में ज़्यादा होगा और साउथ में कम होगा, मतलब नॉर्थ में कम होगा साउथ में ज़्यादा होगा temperature. So the average temperature देखा जाए चेन्नई का on the eastern coast is between 24 to 25 centigrade होता है, while in the same time northern plains में ये टेम्परेचर होता है 10 से लेकर 15 डिग्री सेल्सियस के बीच में। So the days are warm and the nights are cold. So दिन में गर्म होते हैं और रात में सर्दी होती है, ठंडा होता है। And frost is common in the north में, और नॉर्थ में जो फ्रॉस्ट जो होती है वहाँ पर वो नॉर्मल होते हैं। एंड द हायर स्लोप में जब या हायर एल्टीट्यूड में देखा जाए हिमालय में ये सब, वहाँ पर तो स्नोफॉल भी देखने को मिलेगी। सो इसमें ये बताया गया है। Then during the this season, season में विंटर सीजन में देखा जाए तो north east trade winds prevail over the country. जो नॉर्थ ईस्ट जो ट्रेड विंड्स है वहाँ पर पूरे कॉन्टिनेंट में, पूरे कंट्री में होती हैं। So they blow from the land to sea. So ये लैंड से सी की तरफ होती हैं। Hence for most part of the country it is a dry season. So बाकी अगर कंट्री में देखा है तो ये एक ड्राई सीजन होता है, but some amount of rainfall occur in the Tamil Nadu. But कुछ मतलब वो एक कोई रीजन रेनी सीजन नहीं होता था, वहाँ पर ड्राई सीजन होता है बिकॉज वहाँ पर रेन नहीं होता। बट तमिलनाडु वाले एरिया में देखा जाए तो अगर अगर rainfall, some amount of rainfall occurs on the Tamil Nadu coast from the these winds here they blow from the sea land. So ये सब बताया गया। तो जहाँ पूर, जहाँ पूरी कंट्री में ड्राई सीजन होता है वहीं पर ही, वहीं दूसरी जगह तमिलनाडु में रेनी सीजन, रेनी सीजन तो नहीं बोलेंगे बट वहाँ बारिश होती है, ये बताया गया है। So in northern parts of the country a feedable high pressure region develop. So northern part में हाई प्रेशर बेल्ट मतलब हाई प्रेशर रीजन डेवलप होने लगता है with the light wind moving towards the from this area. So winds हैं वो इस एरिया की तरफ मूव होने लगती हैं, लाइट छोटी में हल्क ज़्यादा एकदम उसमें एनर्जी नहीं होती, बस ये बताया गया है। इसके अलावा it, it influence by the relief these winds blow from the blow through the Ganga valley to the from the west and the north. So ये जो रिलीफ है, जो विंड्स है, वो कहाँ से, गंगा से लेके कहाँ तक होती है, नॉर्थ ईस्ट नॉर्थ वेस्ट की तरफ तक जाती हैं। सो इसके अलावा the weather is normally marked by the clear sky, और उस टाइम में क्लियर स्काई होता है, लो टेम्परेचर होता है एंड लो ह्यूमिडिटी होती है, फीवेल एंड वेरिएबल विंड्स होती हैं, वेरिएबल विंड्स होती हैं, मतलब कभी कभी ज़्यादा कभी कम। सो इसी ये, ये कुछ चेंजेस होते रहते हैं। देन इसके अलावा एक characteristic feature of the cold weather season over the northern plain, एक करेक्टरिस्टिक फीचर है मतलब फिर द साइक्लोनिक डिस्टर्बेंस होने लगता है and the west and the north west में, from the west and north west, मतलब western cyclonic, western cyclonic disturbance होने लगता है, इसमें ये बताया। So these low pressure system originate over the Mediterranean Sea, और ये सब चीज़ें कहाँ से होने लगती हैं, मेडिटेरेनियन सी से, यहाँ से इनका सोर्स होता है। ऑल्सो द वेस्ट एशिया भी उनका से सोर्स होता है। एंड मूविंग टू, और ये सब चीज़ें मेडिटेरेनियन सी और वेस्ट एशिया आती हैं और to India along with the western westerly flow. So इसको ये बोला गया है। देन इसके बाद देखें तो they cause much needed winter rains. So one जो विंटर है जो रेन होते हैं इन्हीं चीज़ इन्हीं इन कारण की वजह से वहाँ पर विंटर में रेन्स होती हैं over the plains and snowfall in the mountains. So north में जो प्लेन्स एरिया वहाँ पर तो रेन होने लगती है और जो माउंटेन वाले एरिया वहाँ पर स्नोफॉल होने लगती है। सो इसमें बताया although the total amount of winter rainfall locally known as Mahavat, और लोकल में उस रेनफॉल को क्या बोला गया है, महावत। इस पॉइंट को याद रखना है, डायरेक्टली क्वेश्चन में पूछा जा सकता है। So they are immense importance for the cultivation, और जो, जो रेनफॉल जो हो रही है इस टाइम वो, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है रबी, सॉरी रबी क्रॉप्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है। देन इसके अलावा the peninsular region does not have a well defined cold season. जो पेनिनसुलर रीजन है वहाँ पर इतनी ज़्यादा कोल्ड सीजन नहीं होते because of the इंडियन वो कोस्टल एरियाज की वजह से और वहाँ पे इतनी कंडीशन क्रिएट भी नहीं होती। So there is a hardly any noticeable season change. So वहाँ पर काफ़ी हार्डली ऐसे चेंजेस देखने को मिलेंगे टेम्परेचर में और बाकी जो। So during the winter due to the moderating influence of sea. So इसी सी की वजह से, सी के इन्फ्लुएंस की वजह से वहाँ पर ऐसे कोई भी चेंजेस या बहुत ही कम चेंजेस देखने को मिलेंगे। सो इसमें ये बताया गया है। देन इसके बाद हॉट वेदर सीजन जिसको समर बोला गया है। So due to the apparent north west northward movement of sun, so sun का जो नॉर्थवर्ड मूवमेंट है, द ग्लोबल हीट, जो the global heat belt shift shift northward. So जो ग्लोबल हीट है वो नॉर्थवर्ड की तरफ शिफ्ट करती है। As such March to the May, so March से लेके मई तक का जो महीना होता है वो काफ़ी गर्म होता है इंडिया में, स्पेशली नॉर्थ इंडिया। देन इसके अलावा the influence of the shifting of the heat belt can be clearly from the temperature recording taken during the March में एट डिफरेंट लैटिट्यूड। और जो, जो, जो शिफ्टेड होती हैं, जो हीट बेल्ट है, उससे, उसकी वजह से भी मार्च से लेकर मई में भी ये काफ़ी सारे चीज़ें देखने को मिलेंगी। सो मार्च में देखा जाए तो the highest temperature is about thirty eight degree Celsius और रिकॉर्डेड ऑन अ डेक्कन प्लेटो में ये सब टेम्परेचर इसमें देखने को मिलेंगे। और अप्रैल में ये टेम्परेचर गुजरात में देखा जाए और मध्य प्रदेश में देखा जाए अराउंड फोर्टी टू डिग्री सेल्सियस होते हैं। और मई में और मई में ये टेम्परेचर फोर्टी फाइव डिग्री सेल्सियस होंगे। कहाँ पे? North western part of country, north western part of country like Rajasthan वाले एरिया में बता बात चल रही है। देन इसके बाद पेनिनसुलर इंडिया में देखा जाए temperature remain lower due to the moderating influence of the ocean. But जो पेनिनसुलर इंडिया में देखा जाए तो ये सब कंडीशन फिर भी वहाँ पर मॉडरेट होती हैं because of the ocean. So the summer months experience rising temperature and falling air pressure और falling air pressure in the northern parts of the country. So वहाँ पर टेम्परेचर नदर्न इंडिया में देखा जाए तो वहाँ पर टेम्परेचर इन द इंक्रीज होता है और जो एयर प्रेशर है वो फेल हो मतलब नीचे गिरने लगता है, इसमें बताया गया है। So towards the end of the May, so मई के आने एंड तक an elongated low pressure area develop in the region extending from the, the Thar desert and the north west to Patna. So वहाँ पर ये लो प्रेशर वाला एरिया डेवलप होने लगता है थार डेजर्ट से लेके पटना तक and the Chota Nagpur plateau in the east to south east तक। तो इसमें बताया इतने एरिया तक लो प्रेशर वाला एरिया सर्कुलेट मतलब डेवलप होने लगता है। देन इसके अलावा circulation of the air begin to set in around this, और एयर सर्कुलेशन भी वहाँ पर स्टार्ट होने लगता है। और यही कंडीशन ही वहाँ पर रेन लाने का या मानसून लाने का वो जो एकदम कंडीशन है वो फ-, वो एकदम फुलफिल करती हैं। सो ये striking feature of the hot weather season is the loo. So सबसे अगर सो जिस टाइम पर सबसे ज़्यादा गर्मी होती है उस सीज़न को, उस वेदर को हॉट वेदर सीजन बोला, इसको क्या बोले? लू। उस टाइम पर, उस टाइम पीरियड को, वेदर को क्या बोलते हैं? लू बोलते हैं। So these are the strong Gusty hot dry wind. So उस टाइम पर ये ड्राई विंड्स काफ़ी चलती हैं, blowing during the day. So उस टाइम गर्मियों में इतना टेम्परेचर एकदम 50 तक, कभी कभार 50 डिग्री सेल्सियस तक पहुँच जाता है। सो इसी चीज़ को देखते हुए उस कंडीशन को लू बोला गया है। So sometimes they even continue until the late evening, और ये कभी कभी तो ये लेट इवनिंग रात तक में, रात में भी इन सब लू को एक्सपीरियंस कर देखने को मिलेगा। So direct exposure to the these winds may even prove to be fatal. अगर इन विंड्स को डायरेक्टली एक्सपोजर किया जाए, डायरेक्ट, डायरेक्टली एक्सपोज किया जाए तो कभी कभी हेल्थ पर भी इफेक्ट पड़ सकता है, लाइक बेहोशी आना। So dust storm are very common during the month of May. और जो डस्ट स्टॉर्म जो होती हैं, आंधी जो होती हैं, धूल भरी आंधी, तो मंथ मई में देखना काफ़ी ज़्यादा, मतलब काफ़ी ज़्यादा नॉर्मल कॉमन होता है। So these storm bring temporary relief, और जो ये इन स्टॉर्म की वजह से काफ़ी टेम्प्रेरी रिलीफ मिलने लगता है। As they lower the temperature, because ये टेम्परेचर को लोअर करती हैं, and may bring light rain and cool way. और कभी कभार ये थोड़ी हल्की हल्की बारिश, तो थोड़ी हल्की फुल्की रेन भी लाती हैं और ठंडी हवा भी इससे चलने लगती है। इसे इसमें बताया गया है। So this is also season for the localise thunderstorm associated with the violent winds and torrential downpour. So इसको कभी कभी वहाँ पर थंडरस्टॉर्म भी होने लगती हैं और वायलेंट विंड्स भी स्टार्ट होने से हो। सो इसमें ये बताया। और इसके अलावा वेस्ट बंगाल में इन स्टॉर्म को क्या बोला गया है, काल बैसाख। इस पॉइंट को आप याद रखना, वेस्ट बंगाल में इस पर्टिकुलर स्टॉर्म को क्या बोला है, काल बैसाख। देन इसके अलावा towards the closure close of the summer season, जब समर सीजन के क्लोज में देखा जाए तो pre monsoon shower are starting commonly specially in the Kerala and Karnataka. So Karnataka में हमारा प्री मानसून वाला टाइम स्टार्ट होने लगता है और सबसे ज़्यादा सबसे पहले कहाँ देखा जाता है, केरला में और कर्नाटका में। They help in early ripening of the mangoes, because ये मैंगोज की जो राइपनिंग में हेल्प करते हैं। इसी, इसी, सो इसी चीज़ को देखते हुए वहाँ पर इस शावर को क्या बोला, इस रीजन को क्या, इस रीजन को क्या बोलते हैं, मैंगो शावर। सो वहाँ का जब इस टाइम पर जब बारिश होती है उसको बोलते हैं मैंगो शावर। सो इस पॉइंट को भी आप याद रखना। देन अब आता है एडवांसिंग मानसून, जो कि जिसको बोलते हैं रेनी सीजन जिसको बोलते हैं। So by early June the low pressure condition over the northern plain intensify. So low pressure ये वाला जब जून के स्टार्टिंग में लो प्रेशर वाली कंडीशन स्टार्ट मतलब डेवलप होने लगती हैं। So it attract the trade winds. So ये सब चीज़ें ट्रेड विंड्स को अट्रैक्ट करती हैं ऑफ द सदर्न हेमिस्फीयर की वजह से, सदर्न हेमिस्फीयर, हेमिस्फीयर से। Then these south east trade winds originate over the warm subtropical area of the southern ocean. So southern eastern जो ट्रेड विंड्स है ओरिजिनेट होती हैं। So they cross the equator, और इक्वेटर क्रॉस करते हुए ये साउथ वेस्टर्ली लो के डायरेक्शन की तरफ चलने लगते हैं और बाद में वहाँ से ये इंडियन ओशन में एंटरिंग, एंटर होने लगती हैं as the south west monsoon के फॉर्म में। So as these wind blow over the warm ocean, जब ये वार्म ओशन के ऊपर से होती हैं दे ब्रिंग अबंडेंट मॉइस्चर, तो जब ये मॉइस्चर जो होती है वो अपने साथ लाती है टू द सब कॉन्टिनेंट, सब अपने इंडियन की तरफ, जो सब इंडियन सब कॉन्टिनेंट की तरफ। So these winds are strong And blow at the average velocity of thirty kilometre. तो यही विंड्स काफ़ी स्ट्रॉन्ग होती हैं, उनकी एवरेज वेलोसिटी देखा जाए तो थर्टी किलोमीटर पर आवर की स्पीड होती है, इसमें ये बताया गया है। सो, इनका जो फ्लो होता है साउथ वेस्ट मानसून की तरफ, south west monsoon in the India to into the India. So इनका जो फ्लो होता है इंडिया की तरफ होता है। So India to bring about the total change in the weather. So in so इस चीज़ की वजह से वेदर में बिल्कुल चेंज चेंज आने लगता है। सो अर्ली सीजन में देखा जाए the windward side of the Western Ghat receive very heavy rainfall. So Western Ghat में सबसे पहले रिसीव रेनफॉल रिसीव होती है और काफ़ी ज़्यादा हैवी रेनफॉल होती है, more than twenty to fifty centimetre तक वहाँ पर रेनफॉल होती है वेस्टर्न घाट वाले एरिया में। देन इसके अलावा Deccan plateau and parts of the MP, जिसको मध्य प्रदेश बोलते हैं, also receive some amount of rainfall. So वहाँ पर भी कुछ डेक्कन प्लेटो के पार्ट प्लस कुछ मध्य प्रदेश के पार्ट में भी ये रेनफॉल स्टार्ट मतलब वहाँ पर एक्सपीरियंस देखने को मिलेंगी। ऑल्सो रेन शेडो एरिया वहाँ पर बोला है। देन इसके अलावा maximum rainfall of this season is received in the northern eastern part. So जो इसकी जो मैक्सिमम रेनफॉल कहाँ पर होती है, northern eastern part of country. So India का जो नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट है वहाँ पर इसका सबसे ज़्यादा इसको फेस करने को एक्सप्लेन करने को मिलेगा। सो इस पिक्चर में आपको क्लियर हो जाएगा कैसे। सो, यहाँ से ये साउथ वेस्ट मानसून यहाँ आता है और यहाँ से भी आता है, तो यहाँ से आता है तो ये वाला एरिया है, ये वेस्टर्न घाट हो गया। सो यहाँ पर सबसे ज़्यादा हैवी रेनफॉल देखने को मिलेगी, जो बताया गया कि 250 सेंटीमीटर तक। देन ये नॉर्थ ईस्ट वाला पार्ट हो गया, ये कुछ एमपी वाला पार्ट हो गया, तो यहाँ पर भी देखने को मिले, यहाँ से भी आएगा साउथ वेस्ट वाला मानसून। सो ये मानसून यहाँ से आएगा। सो बट इस एरिया, इस वाले एरिया को ये टच नहीं कर रहा। ये कब टच करेगा, जब रिट्रीट होगा, तो रिट्रीट वाले टाइम में इस तमिलनाडु वाले एरिया को टच करता है। तो ये पॉइंट आप याद रखना। देन इसके बाद Mawsynram in the southern range of the Khasi Hill, जो खासी हिल का जो मासिनराम वाला एरिया है, receive the highest average rainfall in the world. So ये वाला एरिया, खासी हिल वाला एरिया जो है वो वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा हाईएस्ट एवरेज रेनफॉल फेस करता है, रिसीव करता है। देन इसके बाद rainfall in the Ganga valley, और जो गंगा वैली जो रेनफॉल होती है वो थोड़ी थोड़ी डिक्रीज होने लगती है टू द ईस्ट। जैसे कि मतलब जैसे ही ईस्ट से वेस्ट की तरफ जाएंगे तो रेनफॉल जो है वो थोड़ी डिक्रीज होने लगे। सो गंगा वैली तक वो थोड़ी डिक्रीज होने लगती है। सो इसी चीज़ को देखते हुए, इसी चीज़ की वजह से जो राजस्थान वाला जो एरिया है वहाँ पर रेनफॉल काफ़ी कम होती है, आपने नोटिस भी किया होगा। सो इसमें ये बताया, so Rajasthan and parts of Gujarat get scanty rainfall. So वहाँ पर काफ़ी कम रेनफॉल देखने को मिलती है। सो इस, सो इसमें यही बताया गया है। देन एनदर सो इसमें बताया कि another phenomena associated with the monsoon is that a tendency of the break in rainfall. So इसमें ब्रेक भी होने लगता है because thus it has wet and dry spell in the what the monsoon rain take place in only for a few days at a time. तो मतलब काफ़ी कुछ समय के लिए ये सब चीज़ें होती हैं।
बिकॉज ऑफ द मानसून में ये ब्रेक होने लगते हैं, तो इसमें ये बताया गया। देन इसके अलावा they are interspread with the rainless interval, मतलब कुछ इंटर-, रेनलेस इंटरवल होते हैं। So these breaks in monsoon are related to the movement of the monsoon trough. So उन मूवमेंट्स को मानसून बोला गया। So for various reason the trough and its axis keep on the moving northward and southward which determine the spatial distribution of rainfall. So इसी चीज़ की वजह से जो रेनफॉल का जो डिस्ट्रीब्यूशन है कहीं कहीं पर ज़्यादा है, कहीं कहीं पर कम है। सो स्पेशली सबसे ज़्यादा कहाँ होता है, नॉर्थ ईस्ट वाले, because of the Himalayas mountains. जब ये टकराता है वहीं पर ये सब कोई घूम जाता है, तो इसी चीज़ की वजह से ये सब बताया गया है। So when the axis of the monsoon trough lies over the plains, rainfall is good and these parts. So जब ये रेनफॉल नॉर्थ वाले पार्ट में जब होता है तो वहाँ पर अच्छा होता है। ऑन द अदर एंड जब देखा जाए, whenever the axis shift closer to Himalaya, they are longer dry spell in the plain and widespread in the rain occur in the mountains catchment area of the Himalayas river. So जब हिमालय की तरफ जाते हैं तो वही मोड़ने, मुड़ने लगती हैं। सो इसमें बताया जो हिमालय वाला एरिया है जो इन रिवर में, उन चीज़ की वजह से यहाँ पर वाइड से भी रेन देखने को मिलती हैं और जो उनका जो कैचमेंट एरिया है जो हिमालय का और ज़्यादा इंक्रीज होने लगता है। सो इसमें ये बताया गया है। देन इसके अलावा these heavy rains bring in the lake. So इनका जो रेन्स का जो पानी है लेक्स में आता है, रिवर्स में आता है, उनकी वजह से उनका जो कैचमेंट एरिया है वो ज़्यादा इंक्रीज होता है और जो रिवर्स में जो पानी होता है और ज़्यादा इंक्रीज होता है, डिवेस्टेटिंग द फ्लड्स। और इस चीज़ की वजह से जो फ्लड्स की जो कंडीशन है वो होने लगती हैं, causing damage to life and property. और वो लाइफ को प्लस प्रॉपर्टी को भी डैमेज पहुंचाती है प्लेन्स वाले एरियाज में। Then the frequency and the intensify the tropical depression too. और जो फ्रीक्वेंसी है, जो इंटेंसिटी देखा जाए ट्रॉपिकल्स की डिप्रेशन की, वो काफ़ी ज़्यादा होती है। Determine the amount of duration of monsoon rain में देखा जाए। देन इसके अलावा these depression form at the head of the Bay of Bengal, और ये कहाँ पर फॉर्म होते हैं, बे ऑफ बंगाल के हेड के ऊपर, मतलब उसके ऊपर होते हैं। And the cross over the mainland, और पूरे मेनलैंड पर। So the depression follow the axis of the axis of the monsoon trough of the low pressure वाले। सो ये एरिया को वो फॉलो करते हैं, monsoon trough of the low pressure वाले एरिया जो क्रिएट होता है उसको ये फॉलो करते हैं। देन इसके अलावा the monsoon is known for its uncertainty, और ये मानसून जो अपनी अनसर्टेनिटी की वजह से जाना जाता है, because the alternation of the dry and the wet spell vary in the intensity. और ये सब बिकॉज जो ड्राई और वेट स्पेल है वो काफ़ी वेरी करता है अलग फ्रीक्वेंसी अलग अलग रीजन में, लाइक फ्रीक्वेंसी हो गया, डिस्ट्रीब्यूशन में हो गया। So while it cause heavy flood in one part, because इसमें तो एक जगह पे तो काफ़ी ज़्यादा हैवी फ्लड होने लगती हैं because of the monsoon, but एक जगह पे देखा जाए तो एकदम पर ड्रॉट की कंडीशन होने लगती हैं। सो, सो अलग अलग जगह पे भी काफ़ी अनसर्टेनिटीज क्रिएट करता है, या इनकी फ्रीक्वेंसी या ड्यूरेशन काफ़ी जगह कम कम होती, होती है। इस भी चीज़ को ये इसमें इस पैराग्राफ में ये बताया गया है। इसके अलावा It is often irregular and its arrival and its retreat. So इसकी जो ऑफन रेगुलरिटी है वो काफ़ी इरेगुलर बोल जाती है अराइवल के टाइम में या रिट्रीटिंग के टाइम में। सो, कभी तो ये लेट आता है, कभी कभी ये अर्ली आता है, और कभी जब जाने का टाइम होता है इसका रिट्रीटिंग का वो भी इसका रेगुलर बताया गया है। So hence it sometimes disturb the farming schedule. So इसकी चीज़ की वजह से जो इसका जो फार्मिंग शेड्यूल जो होता है इंडिया का वो डिस्टर्ब होने लगता है, और उस चीज़ की वजह से millions of the farmers all over the country वो इसकी चीज़ की वजह से इफेक्ट होने लगते हैं, ये इसमें ये बताया गया है। देन इसके बाद रिट्रीटिंग या पोस्ट मानसून। सो इसके बाद इसमें बताया गया है रिट्रीट मानसून के बारे में, पोस्ट मानसून के बारे में कैसे ये इंडिया की से ये जाता है। So during the October November, October November वाले मंथ में देखा जाए apparently movement of the sun towards the sun. So sun की जो मूवमेंट है वो साउथ की तरफ ज़्यादा होती है। सो इसी चीज़ को देखते हुए the monsoon trough of the low pressure area जो होता है ओवर द नॉर्दर्न प्लेन बनता है वो वीक होने लगता है। सो लो प्रेशर वाला एरिया जब वीक होने लगता है वहाँ से वो सो मानसून वाला जो है वो वहाँ से फिर जाने मतलब मूवमेंट करेगा। So this is gradually replace by the high pressure area. तो वहाँ पर जैसे ही लो प्रेशर वाला कम होने लगता है तो वहाँ पर हाई प्रेशर वाला एरिया डेवलप होने लगता है। सो ये कंडीशन सूटेबल नहीं है फॉर द रेन प्रेसिपिटेशन के लिए। So so the south west monsoon winds weaken and start withdrawing gradually. So वो साउथ वेस्ट मानसून है वो वीकन वीक होने लगता है और विड्रॉल की कंडीशन में आने लगता है। So by the beginning of the October, so October की स्टार्टिंग में ही मानसून विड्रॉ की जो प्रोसेस है वो स्टार्ट होने लगता है नॉर्दर्न प्लेन से। सो नॉर्दर्न प्लेन से मानसून का विड्रॉल स्टार्ट होने लगता है। देन इसके बाद month of the October and November form a period of transition. और सो अक्टूबर नवंबर का जो महीना होता है वो ट्रांजिशन फॉर्म में होता है for from hot rainy region to dry winter condition. So जो हॉट रेनी सीजन है तो वहाँ से ड्राई विंटर कंडीशन की स्टार्ट, इस ड्राई विंटर की कंडीशन स्टार्ट होने लगती हैं, वहाँ से तब सर्दियाँ स्टार्ट होने लगती हैं। So the retreat of the monsoon is marked by the clear sky. So जब भी मानसून रिट्रीट होने तो क्लियर स्काई होने लगती हैं, टेम्परेचर राइज होने लगता है, वाइल्ड और दिन में टेम्परेचर और ज़्यादा हाई होता है, और नाइट्स में जो रात में देखा जाए तो रात थोड़ी ठंडी होती है, वहाँ टेम्परेचर थोड़ा लो होता है और अच्छा होता है। और लैंड इज स्टिल मॉइस्ट, और जो लैंड है वो थोड़ा मॉइस्ट होता है because of the early retreating and rain की वजह से। देन इसके बाद owing to the condition of high temperature and humidity the weather becomes rather oppressive and during the day this is commonly known as October heat. So इस पूरे कंडीशन को, इस पूरे जो इस पर्टिकुलर टाइम में जो वेदर है उसको पूरे को क्या बोला गया है, अक्टूबर हीट बोला है, बिकॉज उस टाइम भी हीट थोड़ी बहुत होती है। Then in the second half of October mercury begins to fall rapidly in the India. और जो अक्टूबर का जो सेकेंड हाफ है वो इसमें उस टाइम में टेम्परेचर वो काफ़ी रैपिडली डिक्रीज होता है, बिकॉज तब वहाँ से विंटर स्टार्ट होने लगती हैं।
देन इसके बाद low pressure condition over the north western India gets transfer to the Bay of Bengal, और जो लो प्रेशर वाली कंडीशन वो बे ऑफ बंगाल की तरफ ट्रांसफर होने लगती हैं और अर्ली नवंबर में। So this shift is the associate with the occurrence of the cyclone depression. So cyclone depression की जो कंडीशन वहाँ पर स्टार्ट होने लगती है which originate over the Andaman sea. So जो साइक्लोनिक डिप्रेशन की जो कंडीशन है वो अंडमान सी के आसपास में ये ओरिजिनेट होने लगती हैं। So the cyclone generally across the eastern coast of India. So जब भी साइक्लोन वहाँ पर होने लगते हैं, जनरेट होते हैं, तो वो इंडिया को ईस्टर्न कोस्ट से क्रॉस करते हैं। सो कॉज उसी चीज़, सो इसी चीज़ की वजह से वहाँ पर हैवी रेन और वाइड स्पीड रेन देखने को मिलते हैं और कभी कभार वहाँ पर वो लाइफ्स एंड प्रॉपर्टी का, लाइफ्स एंड प्रॉपर्टी को डैमेज देखने को मिलता है because of the tropical cyclones. So the thickly populated deltas of the Godavari and the Krishna and the Kaveri are frequently struck by the cyclone. So इन इनके जो गोदावरी, कृष्णा और जो कावेरी का जो, जो डेल्टाज है, जो थिकी डेल्टा है, उन चीज़ की वजह से साइक्लोन थोड़ा वहाँ पर स्ट्रक, स्ट्रक होने लगता है। ये काफ़ी हेल्प करते हैं, वहाँ पर डैमेज कम पहुँचाती हैं। मतलब इन चीज़ की वजह से वहाँ पर डैमेज कम पहुँचता है, which cause a great damage to the life properties और sometimes these cyclones. So in some, so इस सम साइक्लोन की वजह से बोला गया कि काफ़ी ज़्यादा डैमेज पहुँचाते हैं। So these cyclones at the coast of Odisha, और ये कहाँ कहाँ होता है, ओडिशा कोस्ट पर होता है, वेस्ट बंगाल, बांग्लादेश। सो ये एरिया होता है जो साइक्लोन जो हिट करता है। So the bulk of the rainfall of the Coromandel coast is derived from the depression and cyclone. So so in region पर साइक्लोन का वो अफेक्ट ज़्यादा होता है। देन इस पिक्चर में आपको पता चल जाएगा, जैसे यहाँ से रिट्रीट होता है तो रिट्रीट होता है तो इस तमिलनाडु वाले एरिया पर रेन स्टार्ट होने लगती है और यहाँ से ये रिट्रीट होता है और यहाँ पर साइक्लोनिक डिप्रेशन ज़्यादा होने लगता है। सो यहाँ पर ईस्ट उड़ीसा वाला हो गया, वेस्ट बंगाल वाला हो गया या बांग्लादेश वाला रीजन हो गया, तो यहाँ पर साइक्लोन इन, इन कोस्टल एरिया पर ज़्यादा अफेक्ट करता है। सो इसमें ये बताया गया। सो यहाँ पर साइक्लोनिक डिप्रेशन स्टार्ट होता है तो यहाँ पर ये साइक्लोन जब मोस्टली हम देखे होंगे तो साइक्लोन जितने भी आते हैं वो इस एरिया को ज़्यादा हिट करते हैं, इस ये पूरे कोरोमंडल कोस्ट को। तो इसमें इस चीज़ में आप याद रखना। देन अब इसके बाद है distribution of rainfall. So rainfall का जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो काफ़ी अलग अलग जगह पर वेरीज करता है। So parts of the western coast में देखा जाए और नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया में देखा जाए तो वहाँ पर सबसे ज़्यादा रेन देखने को मिलेगा, अबाउट 400 सेंटीमीटर। मतलब इंडिया का जो वेस्टर्न पार्ट हो गया, वेस्टर्न घाट वाला वेस्टर्न कोस्ट को देखा जाए वहाँ पर तो रेनफॉल अच्छी होता है और सेम एज नॉर्थ ईस्ट वाला एरिया हो गया। बट और जगह देखा लाइक राजस्थान वाला, वेस्टर्न राजस्थान में देखा है वहाँ पर बारिश कितनी होती है, 60 सेंटीमीटर, 60 सेंटीमीटर। और, और गुजरात वाले के कुछ एरिया में वहाँ पर भी सेम है, सेम कंडीशन है। सो ये चीज़, ये इसी चीज़ को बोलते हैं डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रेनफॉल या अनफेयर डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रेनफॉल। ऐसे ही rainfall is equally low in the interior of the Deccan plateau and the east of Sahyadris. So यहाँ पर इन एरियाज में भी रेनफॉल काफ़ी कम होते हैं, इन, सो इन एरिया को थोड़ा नोटिस कर लेना। सो इसमें बोला है कि why do these region receive low low rainfall. So इसमें रीजन है कि ये third area of the low precipitation is around Leh and Jammu Kashmir, the rest of the country receive moderate rainfall और snow is restricted to the Himalaya region. So इसमें बोला गया है कि जो थर्ड एरिया जो है इसमें ये तो चलो ये वैसा ही है, इसमें क्वेश्चन वैसे ही पूछा है, बुक वाला एरिया है तो इसमें ऐसा नहीं है, फिर मैं बता देता हूँ बिकॉज वहाँ पर जो, जो मानसून है वो ईस्ट से लेके वेस्ट की तरफ जाता है। जब वेस्ट की तरफ जो मूव करता है तो उसकी जो एनर्जी है, उसकी जो पावर है, जब वेस्ट की तरफ जाता है तो एनर्जी कम होने लगती है। तो वही इसी चीज़ की वजह से वहाँ पर इन जो वेस्टर्न एरिया जो राजस्थान वाला जो होता है या हरियाणा पंजाब वाला होता है, वहाँ पर पहुँचते पहुँचते उस जो मानसून की जो पावर होती है वो, वो थोड़ी कम होने लगती है। इसी चीज़ की वजह से वहाँ पर बारिश थोड़ी कम होती है। सो इसमें ये रीज़न है। देन इसके अलावा ये थर्ड एरिया ऑफ जो लो प्रेसिपिटेशन इज्म, मतलब इसमें ये बताया कि ये जो इंडिया का जो नॉर्दर्न, नॉर्दर्न वाला एरिया, जो ज़्यादा नॉर्थ ईस्टर्न वाला एरिया जो यहाँ पर बर्फबारी जम्मू कश्मीर वाला, वहाँ पर बारिश, बारिश ना होने के बाद वहाँ पर रेनफॉल होती है और रेनफॉल मॉडरेट रेनफॉल होती है और स्नोफॉल ज़्यादा होती है। सो इसी रीजन में ये इसमें बताया गया है। देन इसके अलावा owing to the nature of the monsoon, the annual rainfall is highly variable from year to year. So year to year जो रेनफॉल है वो कभी-कभी वेरिएबल में काफ़ी एनुअल रेनफॉल जो कभी-कभी हाईली हाई ज़्यादा होती है, कभी-कभी कम होती है, तो रीजन टू रीजन वो चीज़ वेरी वेरी करती है। So variability of the high in the region of the rainfall and low rainfall such as part of Rajasthan, Gujarat and leeward side of the Western Ghat. So इसमें ये बताया कि अलग-अलग रीजन में अलग-अलग, अलग-अलग रीजन में वहाँ पर रेनफॉल थोड़ी वैसी होने वो वेरीज करती है। So as such while area of the high rainfall are liable to the affect by flood. So इसमें बोला है जहाँ जहाँ रेनफॉल ज़्यादा होती हैं वहाँ पर तो फ्लड की कंडीशन आ जाती है, और जहाँ रेनफॉल कम है वहाँ ड्रॉट प्रोन एरिया भी ड्रॉट की कंडीशन आने लगती है। सो जहाँ जहाँ पॉजिटिव ज़्यादा है वहाँ पर भी उस पॉजिटिव से भी कुछ नेगेटिव्स भी हैं। सो ये इसमें बताएगा। सो इसमें आपको थोड़ा और क्लियर पता चल जाएगा रेनफॉल की डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में। सो ये जो पिक्चर है लेफ्ट वाली, इसमें बताया कि सीजनल रेनफॉल है जून से लेकर सितंबर के बीच में, और ये है दूसरी एनुअल रेनफॉल, मतलब ये पर्टिकुलर जून से लेकर सितंबर के बीच में जो रेनफॉल हो रही है उसके बारे में बताया गया पूरे इंडिया में। सबसे ज़्यादा जैसा मैं बताया कि वेस्टर्न घाट और प्लस नॉर्थ ईस्ट वाले एरिया में रेनफॉल ज़्यादा होती है, और प्लस जैसे मानसून जो ईस्ट से लेकर वेस्ट की तरफ जाता है तो वो वीक होने लगता है। तो पंजाब, राजस्थान तो और सम पार्ट्स ऑफ गुजरात, तो वहाँ पर रेनफॉल थोड़े कम होता है, और डेक्कन प्लेटो में तो रेनफॉल कम होती है, तो ये तो आपको पता ही है। और प्लस यहाँ पर रेनफॉल होती है और प्लस इन एरिया में तो स्नोफॉल होती है, तो इसमें जब बता दिया। और ये है एनुअल रेनफॉल, जो ये है पूरे साल का, पूरे साल का इसमें डेटा बताया। तो पूरे साल में भी नॉर्थ ईस्ट प्लस वेस्टर्न घाट वाले एरिया है वहाँ पर तो रेनफॉल होती है, प्लस ये नॉर्दर्न प्लेन हो गया, और सो इसमें बता दिया मैंने। सो, इसके बाद है सो, इसके बाद है monsoon as a unified bond. So monsoon का मतलब एज ए यूनिफाइड बॉन्ड के बारे में बताया कि you have already known that the way the Himalaya protect the subcontinent from the extremely cold winds from the Central Asia. मतलब इसमें बताया जो हिमालय जैसा हमें प्रोटेक्ट करता है सेंट्रल एशिया से, जहाँ से वो कोल्ड विंड्स आती हैं। This enable northern northern India to have all uniformly higher temperature compare to the other areas of the same latitude. So इसी चीज़ की वजह से जो सेम लेटीट्यूड पर जो जगह हैं, जो हिमालय के दूसरी तरफ, वहाँ पर टेम्परेचर तो काफ़ी कम है, बट इंडिया में काफ़ी ज़्यादा है इसी चीज़ की वजह से हिमालय के बाद। सिमिलरली द पेनिनसुलर प्लेटो में देखा जाए, under the influence of the sea from the three side the has moderate temperature. और जो पेनिनसुलर में देखा जाए तो दोनों तीनों तरफ से जो सी है तो वहाँ पर जो टेम्परेचर की कंडीशन है वो थोड़ी मॉडरेट है। तो इसमें बताया गया ये मानसून मानसून के थोड़ा यूनिफाइड बॉन्ड इसमें बताया गया। Then despite such moderating influence there are great variation in the temperature condition. So moderate influence के अलावा कुछ सॉरी टेम्परेचर कंडीशन भी सॉरी टेम्परेचर वेरिएशन में भी टेम्परेचर कंडीशन में काफ़ी वेरिएशन है। Like unifying influence of the monsoon on the Indian subcontinent is quite perceptible. ये सब इसमें बताया कि जो इंडियन कॉन्टिनेंट इंडियन सब कॉन्टिनेंट में जो मानसून की जो कंडीशन है, जो इन्फ्लुएंस है वो काफ़ी अच्छा परसेप्टेबल है। देन इसके बाद the seasonal alteration of the wind system and the associate weather condition prove provide a rhythmic cycle of the season. So इसी की वजह से जो एक साइकिल जो बनी हुई है वो प्रोवाइड कर देती है, एक रिदमिक साइकिल होती है। लाइक पहले winter, then summer, then rainy, तो एक तरह की वो साइकिल क्रिएट हो जाती है, एक रिदम में चलने लगते हैं। So even the uncertainties of the rain and uneven distribution of very are very much typical of the monsoon. So ये सब चाहे कितना भी अनइवन होने लग जाए तो एक साइकिल जो है वो स्लो मतलब फॉलो करती है। So the India's landscape, its animal and plants life, its entire agriculture calendar and the life of the people including their festive festivities and revolve around this phenomena. So ये सब चीज़ें इंडिया लैंडस्केप में पूरी इंक्लूड हैं, डिपेंड होती हैं। सो इस चीज़ में ये बताया गया है। देन इसके अलावा year after year people of India from the north to south and from the east to west eagerly awaited the arrival of the monsoon. So India में जितने भी पीपल लाइक वो नॉर्थ से लेकर साउथ तक हो, चाहे वो ईस्ट से लेकर वेस्ट तक हो, तो वो सभी के सभी जितने भी पीपल हैं वो मानसून का वेट करते हैं, बिकॉज वो मानसून उनकी लाइफ में कहीं ना कहीं वो एक इफेक्ट डालता है। सो उस चीज़ इसी चीज़ की वजह से वो मानसून का ज़्यादा इंडिया में जो पीपल हैं, सभी रीजन की पीपल इंडिया में मानसून का वेट करते हैं। So these monsoon winds bind the whole country, और जो सो इसी चीज़ की वजह से विंड जो मानसून विंड है पूरी कंट्री को बांधे हुए रखे बाय प्रोवाइडिंग वाटर, बिकॉज इसकी बिकॉज जब मानसून आता है वो वाटर प्रोवाइड करते हैं to set the agriculture activity in the motion, वो एग्रीकल्चर एक्टिविटीज़ के लिए और इसके अलावा जो खुद के यूजेस के लिए भी है। सो, आज के लेक्चर में बस इतना ही। अगर आपने upsc library को सब्सक्राइब नहीं किया तो please subscribe the UPSC library and press the bell icon for the more updates. धन्यवाद।
So hey guys, this is Kuldeep and you watching UPSC library. So आज के इस लेक्चर में हम बात करेंगे INDIAN GEOGRAPHY के चैप्टर नंबर फाइव के बारे में। इससे पहले chapter number one, two, three, four and five, four sorry four तक लेक्चर आ चुके हैं UPSC library के यूट्यूब चैनल पर, तो आप उनको देख सकते हैं। और ये चैप्टर है नंबर फाइव जिसका नाम है natural vegetation and wild life. So इस चैप्टर में हम देखेंगे नेचुरल वेजिटेशन के बारे में प्लस वाइल्ड लाइफ के बारे में। देन इसके अलावा हम देखेंगे फॉरेस्ट के बारे में और टाइप ऑफ फॉरेस्ट भी इसमें देखेंगे, प्लस वाइल्ड लाइफ के बारे में देखेंगे इस चैप्टर में। सो बने रहिए इस चैप्टर में। सो चैप्टर का नाम है chapter number five natural vegetation and wild life. अगर आपने UPSC library को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप UPSC library को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं और आप UPSC library को टेलीग्राम, फेसबुक और इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। लिंक्स वीडियो के नीचे, नीचे डिस्क्रिप्शन में दी हुई हैं। सो इंट्रोडक्शन में देखते हैं। सो इंट्रोडक्शन में ये है कि जो हमारी जो कंट्री जो इंडिया है ना, वो one of the twelve mega biodiversity होती है, उनमें से एक है हमारी कंट्री, उनमें से आती है। मतलब पूरे वर्ल्ड में ट्वेल्व मेगा बायोडाइवर्सिटी है, तो उनमें से हमारी कंट्री एक है। ये इस पॉइंट को आप याद रखना। देन इसके बाद with about forty seven thousand plant species, मतलब जो फोर्टी सेवन थाउजेंड प्लांट स्पीसीज हैं वो इंडिया में आती हैं और इस, इसी बेसिस पर उनका इंडिया का क्या प्लेस है, टेंथ प्लेस है उस बेसिस पर in the world. And fourth है एशिया में, मतलब टेंथ में है वर्ल्ड में और फोर्थ है, फोर्थ है एशिया में। तो इस चीज़ को आप याद रखना। Then there about fifteen thousand flowering plants in India, मतलब इंडिया में टोटल फिफ्टीन थाउजेंड फ्लावरिंग प्लांट्स हैं इन विच जो कि अकाउंट करता है पूरे वर्ल्ड का छः परसेंट, मतलब पूरे छः परसेंट पूरे वर्ल्ड का इंडिया में है। Then world's total number of the flowering plants. Then the country has many non flowering plants भी हैं इन कंट्रीज में, लाइक इंडिया में लाइक फर्म्स हो गया, देन एल्गी हो गया, फंगी, तो ये नॉन फ्लावरिंग प्लांट है, प्लांट्स हैं, तो इन चीज़ को याद रखना। देन इसके अलावा India is also approximate ninety thousand species of animals. मतलब इंडिया में नाइन्टी थाउजेंड के अलावा, मतलब नाइन्टी थाउजेंड से ज़्यादा एनिमल की स्पीसीज हैं, उसमें एनिमल के अलावा कुछ वेराइटीज़ भी स्पीसीज स्पीसीज की हैं। Then in fresh and marine waters, मतलब वो फ्रेश वाटर में भी हैं और मराइन वाटर्स की भी हैं, तो ये नाइन्टी थाउजेंड अप्रॉक्स इसमें बताई हुई है। देन इसके बाद नेचुरल वेजिटेशन में देखें तो नेचुरल वेजिटेशन को क्या बोला है? सो नेचुरल वेजिटेशन में ये बोला है कि it refer to a plant community which has grown naturally. मतलब नेचुरल नेचुरल वेजिटेशन वो है जो नेचुरली ग्रो हो रही है without human aid and interference, मतलब इसमें ह्यूमन का कोई भी इंटरफेरेंस ना हो। सो जो नेचुरली ग्रो हो रही है उसको नेचुरल वेजिटेशन बोला गया है। So and has been left undisturbed by the human for a long time. जैसे बिना ह्यूमन इंटरफेस के, बिना ह्यूमन एड के जो वेजिटेशन ग्रो हो रही है उसको नेचुरल वेजिटेशन बोला गया। So this term as a virgin vegetation, मतलब उसको एज ए वर्जिन वेजिटेशन में बोला गया है। Thus cultivated crops and fruits on orchard form part of the vegetation but not a vegetation. मतलब जो कल्टिवेटेड जो क्रॉप होते हैं या फ्रूट्स हो गए, जो ऑर्चर्ड होती है, वो वेजिटेशन का पार्ट तो है बट वो नेचुरल वेजिटेशन नहीं है, बिकॉज वो जिसमें वो ह्यूमंस के द्वारा ग्रो की जाती है, इसी वजह से वो नेचुरल वेजिटेशन है, बस वो वेजिटेशन है। इसमें ये डिफरेंसेस बताया। देन इसके अलावा जो फ्लोरा की जो टर्म है, फ्लोरा फोना होती हैं, तो इसमें भी फ्लोरा फोना के टर्म का एक्सप्लेन बताया कि जो फ्लोरा किनको बोलते हैं, तो फ्लोरा उनको उस चीज़ को डिनोट करते हैं जो प्लांट्स के या पर, उसके पर्टिकुलर के रीजन में आते हैं। सो फ्लोरा मीन्स प्लांट्स और फोना, फोना को उनको बोलते हैं जो एनिमल की स्पीशीज होती हैं। So flora plants and fauna जो एनिमल। सो इस चीज़ का भी अगर इसमें भी कन्फ्यूजन हो रही तो इसी चीज़ से याद रखना, जो फोना में जो एन आता है ना वो एनिमल में भी एन आता है। So N equal to N, इस चीज़ के याद रखना। फोना मीन्स एनिमल, वो एनिमल को डिनोट कर रहे हैं, और जो फ्लोरा है उसमें फ्लावर से डिनोट कर रहे हैं, और फ्लावर में भी आर आता है और इसमें भी आर है, तो इस चीज़ से आप याद रखना। So the huge diversity of flora and fauna kingdom is due to the following factor. जो, जो इंडिया में जो डाइवर्सिटी है फ्लोरा और फोना की, वो इसमें बताई गई कि आखिर कैसे है। सो, सो अपने इंडिया में जो रिलीफ है, रिलीफ लाइक लैंड माउंटेन्स हो गया, तो उसके बारे में ये बताया गया है। सो द लैंड अफेक्ट्स, जो लैंड के बारे में बताया गया, the land affect the natural vegetation, जो एक तो जो फ्लोरा फोना की जो इतनी ज़्यादा डाइवर्सिटी उसमें बताया गया, तो पहले तो ये जो लैंड है, so land affect the natural vegetation directly and directly, because अगर जहाँ की जो लैंड है तो उसमें जो सॉइल जो होती है वो अलग अलग डिफरेंट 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 वे की होती है, तो वो भी डायरेक्टली और इनडायरेक्टली उसको अफेक्ट करती है। So do you expect the same type of vegetation in mountains और plateau and the plain areas और इन ड्राई। मतलब इसमें ये बोला है कि जो वेजिटेशन है वो क्या माउंटेन्स में और प्लेट्यू और प्लेन एरिया में सेम होगी? नहीं ना, तो वही इसमें बताएगा। So the natural of the land land influence the type of vegetation. So जो नेचर जो है लैंड का वो इन्फ्लुएंस करता है वेजिटेशन को। सो इसी वजह से वहाँ अलग अलग टाइप की वेजिटेशन होती है। लाइक माउंटेन्स में किसी अलग तरह की वेजिटेशन होगी, प्लेट्यू में कुछ अलग तरह की वेजिटेशन होगी और प्लेन में कुछ अलग तरह की वेजिटेशन होगी, वहाँ पर फॉरेस्ट अलग होगा। तो यही इसमें चीज़, यही इसी पॉइंट में बताया गया। देन इसके अलावा Fertile level is generally devoted to the agriculture, और जो फर्टाइल जो लेवल होता है वो वो जो किसको डिवोटेड किया जाता है, एग्रीकल्चर को। Then the then इसके बाद the undulating and the rough terrain are areas where grassland and woodland develop and give shelter to a variety of wild life. और जो रफ टेरेन जो होता है और जो अनडेवलपिंग टेरेन होता है वो इस एरिया में ग्रासलैंड और जो वुडलैंड होते हैं वो एक तरह का शेल्टर की तरह काम करता है जो वाइल्ड लाइफ के उसके लिए। सो इसमें ये बताया गया है। देन इसके अलावा अलग पॉइंट फिर है सॉइल आ जाता है, जैसे लैंड हो गया तो सॉइल भी अलग अलग जगह पर अलग अलग किस्म, किस्म की अलग अलग टाइप की होती है। So the soil are also very where, so the soil also very मतलब वेरी करती है over the space. Different type of soils provide basis of different type of vegetation, मतलब जो डिफरेंट टाइप की सॉइल होती है वो डिफरेंट टाइप की, वो डिफरेंट टाइप की वेजिटेशन भी प्रोवाइड करेगी या उसको इन्फ्लुएंस करेगी। So the sandy soil of the desert support the cactus, और जो लाइक इसमें एग्जांपल दे रखे हैं, जो सैंडी सॉइल होती है वो कैक्टस के लिए सपोर्ट करेगी एंड जो थॉर्नी बुशेज है उनके लिए सपोर्ट करेगी। वाइल वेट मार्सी और डेल्टिक सॉइल है वो किसको सपोर्ट करेगी, मैंग्रोव्स को और डेल्टिक वेजिटेशन को। ऐसे ही the hill slope with some depth of the soil have conical tree, और वहाँ जो हिल स्लोप है जहाँ पे माउंटेन से जो हिल है वहाँ पर कॉनिकल ट्री ज़्यादा होंगे। तो अलग अलग टाइप के सोल अलग अलग तरह की वेजिटेशन को सपोर्ट करेगी, जो इसमें बताया गया है। देन अब इसके बाद क्लाइमेट में देखते हैं। क्लाइमेट में जो, जो टेम्परेचर है वो भी अफेक्ट करता है। Like the character and extent of the vegetation are mainly determined by the temperature along with humidity and air and precipitation and soil. मतलब इसमें जो वेजिटेशन का जो मेनली जो उस मतलब जो करेक्टरिस्टिक जो है वेजिटेशन की वो डिटरमाइन करता है, मतलब वो कहाँ किस एरिया में कैसे किस एरिया में, लाइक वहाँ टेम्परेचर ज़्यादा है या ह्यूमिडिटी कैसी है वहाँ की एयर में, या प्रेसिपिटेशन या सॉइल कैसा है। प्रेसिपिटेशन मतलब वहाँ पर बारिश कितनी ज़्यादा है, वहाँ पर वाटर की एबिलिटी है कि नहीं, बिकॉज डेजर्ट एरिया में जो वाटर की एबिलिटी बहुत कम है, तो इसी वजह से वहाँ पर कैक्टस भूसे ज़्यादा ऐसे वेजिटेशन ज़्यादा होती है और वहाँ की सॉइल भी ज़्यादा खास नहीं है। तो इसी चीज़ की वजह से अलग अलग तरह जगह में अलग अलग वेजिटेशन और वहाँ पर टेम्परेचर भी अच्छा रोल प्ले करता है। So on the slopes of the Himalaya and the hills of the peninsula above the height of 915 metre, जो स्लोप है जो हिमालय जिनकी हाइट नाइनटीन नाइन हंड्रेड फिफ्टीन मीटर से अधिक है ये ज़्यादा है। The fall in the temperate temperature affect the types of the vegetation, मतलब जहाँ जगह जहाँ मतलब वह ऐसा एरिया जहाँ पर नाइन फिफ्टीन से मीटर से ज़्यादा हाइट है वहाँ पर टेम्परेचर वो अफेक्ट करता है उस वेजिटेशन को और उसकी ग्रोथ में भी अफेक्ट करता है। सो एंड उसके and changes it from tropical to sub tropical, और वहाँ पर चेंजेस आने लगते हैं tropical to sub tropical temperate में और अल्पाइन वेजिटेशन। तो इन जी एस एस इस तरीके से टेम्परेचर वहाँ पर इफेक्ट करता है। और सो इस चार्ट में आप देखो जहाँ उस तरह की उस मतलब उस जोन में जो वेजिटेशन को बांट दिया गया है वहाँ पर मीन टेम्परेचर देखिए, देन वहाँ पर जो उसमें डिपेंड मतलब उसमें अलग अलग वेजिटेशन को अलग अलग एरिया में डिवाइड कर दिया। सो सो जो टेम्प जो वेजिटेशन टेम्प ट्रॉपिकल में होगी तो उसके लिए सूटेबल टेम्परेचर वहाँ के टेम्परेचर के ना ट्वेंटी फोर डिग्री या उससे ज़्यादा हो सकता है और मीन टेम्परेचर वहाँ का एटीन डिग्री हो सकता है लाइक इन जनवरी के टाइम में। सो, वहाँ पर कैसा होगा, नो फ्रॉस्ट होगा, मतलब वहाँ पर टेम्परेचर ठीक है वो वेजिटेशन के लिए, मतलब वहाँ पर वो अलग तरह की ट्रॉपिकल वेजिटेशन होगा। और जहाँ पर जो सब ट्रॉपिकल जो रीजन को जो बांटा गया उस सब ट्रॉपिकल रीजन में कैसा होगा, वहाँ पर टेम्परेचर सत्रह से लेकर चौबीस के बीच में होगा और मीन टेम्परेचर वहाँ का देखा जाए तो दस डिग्री से लेकर अठारह डिग्री टेम्परेचर होगा। और वहाँ पर फ्रॉस्ट इज, और वहाँ पर जो फ्रॉस्ट देखी जाएगी वो रेयर होगी, वहाँ इतनी ज़्यादा नहीं होगा। बट लेकिन जहाँ टेम्परेट जो जोन होता है वो टेम्परेचर जोन वहाँ पर टेम्परेचर काफ़ी कम होगा, साल मतलब सात से लेकर सत्रह डिग्री के बीच में होगा। और मीन टेम्परेचर देखा वहाँ पर माइनस वन तक पहुँच जा सकता है और माइनस वन से लेकर माइनस टेन तक। सो वहाँ पर फ्रॉस्ट काफ़ी होगी, लाइक स्नो भी हो सकती है। देन इसके लिए जो अल्पाइन वाले जोन में देखा जाए वहाँ पर सात डिग्री से नीचे टेम्परेचर होगा, मीन एनुअल टेम्परेचर देखा है, और बिलो वन डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर होगा मीन टेम्परेचर, और वहाँ पर स्नो तो होगी। सो इसी हिसाब से वहाँ पर ये इन जोन्स को डिवाइड किया गया है। देन इसके अलावा फोटो पीरियड, मतलब जहाँ सनलाइट ज़्यादा होगी, मतलब जहाँ सनलाइट होगी कि नहीं होगी, बिकॉज जहाँ सनलाइट अच्छी होगी तो वहाँ पर वो वेजिटेशन में और ज़्यादा निखर के आएगी और ज़्यादा ज़्यादा होगी। So the variation in the duration of the sunlight at different place is due to the difference in latitude. So जो सनलाइट में जो डिफरेंट प्लेसेस में डिफरेंट अलग अलग तरीके से होगी वो डिपेंड डिफरेंस होगी, लाइक उसमें जहाँ वो किस एल्टीट्यूड पर है, किस एल्टीट्यूड पर है, किस लेटीट्यूड पर है और किस कौन सा भी सीजन चल रहा है, लाइक विंटर सीजन में या जो क्लाउडी सीजन होगा तो वहाँ पर सनलाइट थोड़ी कम आएगी। Then the duration of the day कौन सा है, विंटर में डेज की जो ड्यूरेशन है वो काफ़ी कम हो जाती है और समर में ज़्यादा हो जाती है। So due to the longer duration of sunlight trees grow faster in summer. So इसी चीज़ को देखते हुए उन्होंने बोला गया है कि जो, जो समर में जो ट्रीज़ की जो ग्रोथ होती है वो काफ़ी ज़्यादा होती है। तो इस पॉइंट को आप याद रखना, ये एग्जाम में डायरेक्टली पूछा जा सकता है पॉइंट्स के फॉर्म में। देन इसके अलावा प्रेसिपिटेशन भी एक अच्छा रोल प्ले करती है। प्रेसिपिटेशन में जहाँ बारिश ज़्यादा होती है। So in India almost the entire rainfall is brought in by the advancing south west monsoon, जो कि जून से लेकर सितंबर के बीच में होता है। एडवांसिंग मतलब जब मानसून जब अप, अपने इंडिया में जब आता है सो उसको एडवांसिंग मानसून बोलते हैं, जो जून से लेकर सितंबर के बीच में होता है। And then the retreating north east monsoon, जो मतलब जब मानसून जाता है तो उसको रिट्रीटिंग मानसून बोलते हैं या विड्रॉल मानसून बोलते हैं, जो चैप्टर नंबर फोर में क्लाइमेट वाले चैप्टर में पढ़ाया हुआ था, आप उसको देख सकते हैं। So area of heavy rainfall है मोर डेंस वेजिटेशन। सो जहाँ रेनफॉल ज़्यादा हैवी होगी तो वहाँ पर जो वेजिटेशन होगी वो काफ़ी डेंस होगी as well compare to the areas of less rainfall. तो कंपेयर किया जाए जहाँ लेस, जहाँ लेस रेनफॉल है और जहाँ हैवी रेनफॉल है तो यहाँ की जो वेजिटेशन है वो काफ़ी मतलब वो वहाँ की वेजिटेशन कैसी होगी, वहाँ की वेजिटेशन काफ़ी डेंस होगी इन कंपेयर जहाँ पर लेस रेन रेनफॉल होगी। सो यहाँ पे यहाँ की वेजिटेशन काफ़ी कम होगी, यहाँ पर ज़्यादा होगी। तो ये इसमें इस पॉइंट में बताया गया। देन अब इसमें फॉरेस्ट के बारे में बताया गया है। तो फॉरेस्ट कैसे हो, सो इसमें होगी हैव यू एवर थॉट्स हो तो सो फॉरेस्ट में बोला कि forest are the renewable source of and play a major role in the enhancing the quality of environment. मतलब इसमें होता है कि फॉरेस्ट जो फॉरेस्ट है वो एक रिन्यूएबल सोर्स भी है, रिसोर्स है, बिकॉज फॉरेस्ट से वुड सप्लाई होता है, वाटर है, बाकी अलग काफ़ी और भी चीज़ें हैं। सो एक रिन्यूएबल सोर्स का तरह काम करता है and also play a major role in enhancing the quality of environment. और जो जो इन्वायरमेंट की जो क्वालिटी है और जो पॉल्यूशन उसको और ज़्यादा इन्हेंस करता है। सो जितना ज़्यादा फॉरेस्ट होगा उतना ही ज़्यादा पॉल्यूशन कम होगा, बिकॉज वहाँ से वो कार्बन डाइऑक्साइड उतनी कम उसको वहाँ से होगी और ज़्यादा इन्हेंस करेगा इन्वायरमेंट को। So they modify local climate. So वो मतलब इसका क्या रोल होता है, वो लोकल क्लाइमेट को मॉडिफाई करता है करता है। देन कंट्रोल सॉइल इरोजन, जो सॉइल इरोजन होता है वो कम होता है, जहाँ फॉरेस्ट जहाँ पेड़ पौधे ज़्यादा होंगे तो वहाँ सॉइल इरोजन इरोजन इतना नहीं होगा। देन रेगुलेट स्ट्रीम फ्लो, और स्ट्रीम फ्लो है उसको रेगुलेट करता है, मतलब जितनी ज़्यादा ट्री उतनी उतना कम स्ट्रीम फ्लो होगा, बिकॉज वहाँ की जो सॉइल होगी काफ़ी स्ट्रॉन्ग होगी, इतनी जल्दी नहीं वो ख़त्म हिलेगी। देन इसके अलावा support a variety of industry, मतलब कुछ टाइप की इंडस्ट्री उनको सपोर्ट करेगा। देन जो वुड इंडस्ट्री हो गया। Then provide a livelihood for many community, और जो कुछ कम्युनिटीज़ हैं जो उन फॉरेस्ट के ऊपर डिपेंड होती हैं उनको एज ए लाइवलीहुड प्रोवाइड करता है। Then offer panoramic and scenic view, और जो कुछ अच्छे खासे जो व्यूज़ होते हैं, सीनरी होती हैं, उनको वो प्रोवाइड करता है। Also they control wind force and temperature and cause rain. जो इसके अलावा वो विंड फोर्स को भी कंट्रोल करता है, देन जो टेम्परेचर है वो, वो भी थोड़ा कंट्रोल करता है, इफेक्ट करता है, और जो रेन्स है उसकी उस वो भी उसके द्वारा होती हैं। सो इस, इस पॉइंट में ये बताया गया है। देन इसके अलावा they provide humus to the soil and shelter to the wild life, और वो सॉइल को ह्यूमस प्रोवाइड करता है और जो वाइल्ड लाइफ जो होती है यहाँ के जो जानवर होते हैं उनको एज ए शेल्टर प्रोवाइड करता है। ऑल्सो इंडियाज नेचुरल वेजिटेशन जो है undergone many changes due to several factor. जो इंडिया की जो वेजिटेशन है वो काफ़ी सेवरल फैक्टर की मतलब काफ़ी फैक्टर्स की वजह से कुछ चेंजेस आए हैं, as such as like growing demand for cultivated land, जो कल्टिवेटेड लैंड की जो डिमांड है वो ज़्यादा और इंक्रीज होने लगे। देन डेवलपमेंट ऑफ इंडस्ट्री और माइनिंग, और जो इंडस्ट्री और माइनिंग की जो डेवलपमेंट है उस चीज़ की वजह से भी जो फॉरेस्ट के ऊपर काफ़ी इफेक्ट पड़ा है। देन अर्बनाइजेशन ज़्यादा होने लगा है। Then over grazing of pasture, जो मतलब जो जानवर होते हैं, जो गाय या बकरी है, जो और जो शाकाहारी जो होते हैं वो, वो उनकी ज़्यादा ओवर ग्रेजिंग मतलब ज़्यादा वो घास फूस या जो पत्ते वगैरह खाते हैं, तो उस चीज़ की वजह से उसके ऊपर फॉरेस्ट के ऊपर थोड़ा इफेक्ट पड़ने लगा है।
देन इसके अलावा the vegetation cover of India is large part part is no more natural in the real sense. So real sense में देखा जो, जो, जो रियल सेंस में देखा जाए तो वेजिटेशन कवर है जो इंडिया में वो नेचुरल नहीं है, बिकॉज अब वो जो वेजिटेशन है वो अब ह्यूमन के द्वारा लगाया जा रहा है। तो इसी चीज़ को बोला है कि वो नो मोर, उसमें कोई नेचुरल नहीं है। Then except in some inaccessible region, जो इनएक्सेसिबल रीजन में है, लाइक जो हिमालयस हो गए, इनएक्सेसिबल रीजन मतलब जहाँ पर ह्यूमन की इंटरफेस बहुत कम है, ना के बराबर। तो लाइक वो एरिया कौन से हो, वो हिमालयस हो गया, द हिली रीजन हो गया सेंट्रल इंडिया का, देन मरुस्थली रीजन हो गया। Then vegetation in most of the area has been modified at some place, मतलब वहाँ पर मॉडिफाइड हो गई है कुछ सम प्लेसेस में, और रिप्लेस्ड ऑल्सो और रिप्लेस और degraded by human occupancy. So इसमें बताया गया कि ह्यूमन की वजह से वहाँ पर मॉडिफाइड, मॉडिफिकेशन स्टार्ट होने लगी है, या जो या जो उनको रिप्लेस कर दिया गया या डिग्रेड कर दिया, मतलब वहाँ पर और टाइप के ट्रीज को वहाँ पर लाया गया है, लाइक और ह्यूमन की ऑक्यूपेंसी ज़्यादा होने लगी, तो इसमें यह बताया गया है। देन इसके अलावा कोई एक फैक्ट है कि according to the Indian data state of forest report 2011, मतलब जो स्टेट ऑफ फॉरेस्ट रिपोर्ट है इंडिया की 2011 के हिसाब से 2011 में फॉरेस्ट जो कवर था इंडिया में वो कितना था, 21.5%, मतलब 21.5% फॉरेस्ट कवर था पूरे इंडिया में। ये 2011 की रिपोर्ट है। 2019 की रिपोर्ट जो रिसेंट रिपोर्ट है उसके बारे में भी बताऊंगा, बट ये 2011 की रिपोर्ट से आप थोड़ा कंपैरिजन ठीक से करना, इससे पता चलेगा कि इंडिया में 2011 से दो हज़ार ग्यारह से लेकर 2019 के बीच तक कितना फॉरेस्ट कवर इंक्रीज हुआ है। सो, ये भी 2011 का डेटा है, उसमें ये चार्ट में 2013 से लेकर 14 का इसमें डेटा दे रखा है, तो कौन सा स्टेट सबसे ज़्यादा है। सो, ये है, इसमें एरिया दे रखा है, वो परसेंटेज के हिसाब से दे रखा है। सो, सो ये जो नागालैंड वाला एरिया है, तो नागालैंड वाला एरिया के परसेंटेज के हिसाब से आप देखें तो वहाँ पर परसेंट वो फॉरेस्ट का परसेंटेज काफ़ी ज़्यादा है। उसके बाद है, उसके बाद कौन सा स्टेट है, उसके बाद लक्षद्वीप, तो उसके बाद है लक्षद्वीप, देन, देन ये है अंडमान एंड निकोबार। सो अंडमान निकोबार ये है, ये सॉरी ये कौन सा, ये मिजोरम, सॉरी लक, वो नागालैंड, सॉरी ये मिजोरम, देन लक्षद्वीप, ये अंडमान निकोबार आइलैंड। ये परसेंटेज के टर्म में उनका एरिया देखा तो ज़्यादा है। देन यहाँ पर अरुणाचल प्रदेश। सो ऐसा कोई मेजर स्टेट्स नहीं है उस टाइम में। देन अब इसके बाद, अब इसके बाद 2019 की रिपोर्ट देखी जाए तो अब कितना डिफरेंस आया। सो 2019 के हिसाब से पहले तो ये देखो जो फॉरेस्ट जो रिपोर्ट है India state of forest report, वो एक बाई एनुअल पब्लिकेशन, मतलब 2 साल में एक बार आती है। सो, और इसको फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया जो है वो इस, ये इसको पब्लिकेशन, पब्लिक, पब्लिक मतलब उसको पब्लिश करता है, जो कि एक ऑर्गेनाइजेशन है, किसके अंडर है, ministry of environment forest and climate change के अंदर है forest survey of India. So the I S F R access the forest, उसकी क्या इसका मेन जो वर्क है क्या है, वो फॉरेस्ट जो ट्री कवर है, जो फॉरेस्ट है, जो बैम्बू रिसोर्सेज है, या जो कार्बन स्टॉक है, या जो फॉरेस्ट फायर है, उसको मतलब उसको इसकी स्टडी करता है, उसके बारे में बताता है। सो द अब इसमें देखा जाए जो टोटल फॉरेस्ट कवर है जो कंट्री का, वो इन टर्म्स कितना है, सात लाख बारह हज़ार दो सौ उनचास स्क्वायर किलोमीटर है। और परसेंटेज में देखा जाए twenty one point six seven percent है पूरे टोटल एरिया का इंडिया का। और दो हज़ार ग्यारह में ग्यारह में कितना है, ट्वेंटी वन पॉइंट जीरो, एक सेकेंड, हाँ twenty one point zero five, तो वो अब ये इंक्रीज़ हुआ है, तो इससे पता चल जाएगा जो पहले twenty one point zero five था अब कितना हुआ है twenty one point six seven है, मतलब ये एरिया इंक्रीज़ हुआ है। सो बट इसमें एक चीज़ भी याद रखना कि गवर्नमेंट ने कुछ जो क्या बोलते हैं परिभाषा जो होती है डेफिनेशन वो कुछ चेंज की है ट्री कवर्स की, तो उसमें ये भी याद रखना। तो इस हिसाब से देखा जाए तो फॉरेस्ट कवर अपना इंडिया में इंक्रीज हुआ है इन कंपेयर 2011 से कंपेयर करें 2017 के उस 2019 के डेटा से, तो वो इंक्रीज हुआ है, तो इस चीज़ को आप याद रखना। देन फॉरेस्ट कवर स्टेट के हिसाब से देखा जाए, फॉरेस्ट कवर अब एरिया वाइज देखा जाए तो सबसे ज़्यादा मध्य प्रदेश में, उसके बाद अरुणाचल प्रदेश, फिर छत्तीसगढ़, फिर उड़ीसा और महाराष्ट्र, ये एरिया वाइज देखा है। अब परसेंटेज वाइज देखा जाए तो मिजोरम आज भी सबसे ज़्यादा है, उसके बाद फिर ये अरुणाचल प्रदेश, फिर मेघालय, जहाँ पहले लक्षद्वीप और अंडमान निकोबार था तो अब वो नहीं है, मिजोरम अभी भी फर्स्ट पर है, बट उसके बाद है अरुणाचल प्रदेश देन मेघालय। तो इस चीज़ को आप याद रखना। अब देखते हैं टाइप्स ऑफ वेजिटेशन, मतलब वेजिटेशन कितने टाइप की होती है, सो मतलब फॉरेस्ट कितने टाइप के हो गए। सो इनसे देखा जाए तो फॉरेस्ट पांच पाँच टाइप के हो गए, tropical evergreen forest, tropical deciduous forest, tropical thorn forest and scrubs उनको बोला जाए, then mountain forest, then mangrove forest. तो ये इस हिसाब से उनको डिवाइड किया गया। सो, इस पिक्स में आपको पता चल जाएगा तो पूरे इंडिया में इन फॉरेस्ट को कैसे डिवाइड किया गया। तो इसमें ये टाइप दे रखे हैं, तो ये ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट है तो इस कलर से देखा तो जो वेस्टर्न घाट वाला एरिया हो गया, या थोड़ा ये ईस्टर्न घाट हो गया, या जो उड़ीसा और वेस्ट बंगाल वाला एरिया, देन ये नॉर्थ ईस्ट वाला एरिया, तो इनको ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट दे बोला गया। और ट्रॉपिकल डिसीडियस फॉरेस्ट इंडिया में सबसे ज़्यादा है, तो इस पॉइंट को भी आप याद रखना। ये जो पूरा एरिया है ये यहाँ से ये ट्रॉपिकल डिसीडियस फॉरेस्ट है, इस चीज़ को आप याद रखना। Then this is mountain forest, मतलब यहाँ माउंटेन है तो यहाँ पर ये जितना भी अरुणाचल अरुणाचल वाला एरिया हो गया, या जे एंड के या उत्तराखंड या हिमाचल प्रदेश, ये माउंटेन फॉरेस्ट है। देन इसके बाद और सॉरी सॉरी इसके बाद ट्रॉपिकल जो एवरग्रीन फॉरेस्ट जो वेस्टर्न घाट और ईस्टर्न घाट है, ये लक्षद्वीप और अंडमान निकोबार भी ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट में आता है, तो इस चीज़ को भी याद रखना है कुछ ये। देन इसके बाद मैंग्रोव फॉरेस्ट, तो जो मैंग्रोव मतलब जो वेस्ट बंगाल वाला जो एरिया है वो मैंग्रोव फॉरेस्ट के अंडर आता है। देन ये उड़ीसा वाला ये थोड़ा एरिया और है, तो इसको भी याद रखना mangrove forest. Then tropical thorn forest, thorn forest हो गया ये राजस्थान वाला, कुछ some parts of Gujarat, then ये यहाँ पर आंध्र प्रदेश, और कर्नाटका, तो ये इसको ट्रॉपिकल थॉर्न फॉरेस्ट बोला गया, तो इस चीज़ को आप याद रखना। अब इसको थोड़ा डिटेल्स में देखते हैं ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट के बारे में। सो, बोला गया है कि these forest are restricted to heavy rainfall, मतलब ये फॉरेस्ट वहाँ पर होते हैं जहाँ हैवी रेनफॉल होती है। So heavy rainfall areas like Western Ghat वाला हो गया, लक्षद्वीप हो गया, अंडमान निकोबार हो गया, ये अपर पार्ट ऑफ असम हो गया, तमिलनाडु कोस्ट हो गया। तमिलनाडु कोस्ट मतलब ईस्टर्न घाट वाला एरिया उसको बोला है। तो इन एरिया में ही ये ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट मिलेगा। So they are at their best area having more than 200, मतलब 200 सेंटीमीटर से ज़्यादा रेनफॉल वहाँ पर होती है with a short dry season, और वहाँ पर ड्राई सीजन काफ़ी कम होता है और शॉर्ट मतलब उनका टाइम पीरियड काफ़ी शॉर्ट होता है, इसी वजह से वो ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट, एवर मतलब इस नाम से ही पता चल रहा है वो एवरग्रीन फॉरेस्ट है, पूरे साल वहाँ पर फॉरेस्ट होती है, फॉरेस्ट होता है। So the tree reach great height, और वहाँ पर जो ट्रीज की जो हाइट होती है 60 मीटर या उससे भी ज़्यादा होती है। So since the region is warm and wet throughout the year, so वहाँ का जो एरिया है वार्म मतलब थोड़ा गर्म रहता है और वेट थ्रू आउट द मतलब पूरी साल गर्म रहता है और वेट भी रहता है because of the rains. Then it has luxurious vegetation of all kind, वहाँ पर जो वेजिटेशन है वो काफ़ी ज़्यादा है, आलिशान है, लाइक ट्रीज होंगे, स्क्रब श्रब्स होंगे, creepers, giving it multi layered structure. तो वहाँ पर जो वेजिटेशन है काफ़ी अच्छी है, इसी वजह से उसको ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट बोला गया है। देन इसके अलावा there is no definite time for trees to set their leaves, तो वहाँ पर कोई ऐसा कोई डेफिनेट टाइम नहीं है कुछ जो ट्रीज, जो ट्रीज की जो लीव्स को उनको सेट करने का। So as a such these forest appear green all the year. So इसी वजह से वहाँ का जो फॉरेस्ट कवर है, जो फॉरेस्ट है वो हमेशा पूरे साल ग्रीन रहता है। सो सम, और इसके अलावा some of the commercially important trees है वहाँ पर होते हैं, लाइक कौन कौन से होते हैं commercially important trees, so ebony, then mahogany, then rosewood, then rubber and chin, cinchona trees. तो ये कमर्शियली इंपोर्टेंट ट्रीज हैं, इन ना, इनका नाम भी याद रख लीजिए, ये डायरेक्टली एग्जाम में डायरेक्टली पूछे जाते हैं। देन इसके अलावा वहाँ कुछ जानवर भी मिलते हैं उस फॉरेस्ट में, लाइक एलिफेंट हो गया, monkey, then lemur, then deer. तो ये एनिमल भी उस उन फॉरेस्ट में पाए जाते हैं। इसके अलावा वन हॉर्न राइनोसोरस जो होता है, गेंडा जो एक सींग का, are found in the jungle of Assam, जो असम के जंगल में ये वन हॉर्न राइनो पाया जाता है। और इसके अलावा वेस्ट बंगाल में भी, बट अभी हाल फिलहाल में अब रिसेंटली देखा जाए तो असम में ज़्यादा मिलते हैं वन हॉर्न राइनो। इसके अलावा beside the animal plenty of the birds and bats, sloth, scorpion and snail are found in this area. इसके अलावा बर्ड्स भी होती हैं, बैट्स भी होती हैं, स्नेल भी होती हैं, स्कॉर्पियो, स्कॉर्पियंस भी इन एरिया, इन जंगल्स में, इन फॉरेस्ट में पाए जाते हैं।
ये एक पिक्चर है, कार्टून पिक्चर, तो इसमें पता चल जाएगा कितना फॉरेस्ट कवर और कितना डेंस फॉरेस्ट होता है। तो इतने और ये एकदम हाइट होती है ऑलमोस्ट सिक्सटी और या उससे अबव भी होती है इनकी हाइट। देन यहाँ पर एकदम कैनोपी काफ़ी ज़्यादा होती है। इसमें बताया गया कि ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट हो, one point height maximum sixty metre, evergreen layer, canopy ज़्यादा होती है, यंग ट्रीज होते हैं, फाइव मीटर श्रब लेयर। तो इसमें इस पिक्चर में थोड़ा बताया गया। देन इसके बाद ट्रॉपिकल डिसीडियस फॉरेस्ट। सो अब ट्रॉपिकल एवरग्रीन के बाद ट्रॉपिकल डिसीडियस फॉरेस्ट से थोड़ा वन ले वन लेवल कम होता है, मतलब ये भी होता है लेकिन उससे एक लेवल कम। So these are the most wide spread forest in the India. So India में देखा जाए सबसे ज़्यादा फॉरेस्ट कौन सा मिलेगा, tropical deciduous forest. So they are also called monsoon forest. तो इसको मानसून फॉरेस्ट बोलते हैं because spread over the region, because ये पूरे इंडिया के ऑलमोस्ट काफ़ी ज़्यादा एरिया में फैला हुआ है। स्मॉल मतलब spread over the region receiving rainfall between, और इस कितनी रेनफॉल कितनी रिसीव करता है, 200 सेंटीमीटर से लेके 70 सेंटीमीटर तक के बीच में ये एरिया, ये फॉरेस्ट रेनफॉल रिसीव करता है। इसके अलावा trees of this forest type shed their leaves for about six to eight month weeks in dry summer. तो ड्राई समर में छः से आठ महीने के बीच में ये इनकी जो फॉरेस्ट की जो लीव है वो शेड करती हैं। तो इस चीज़ को आप याद रखना। Then on the basis of the availability of the water, अब वाटर की अवेलेबिलिटी और के बेसिस पे देखा जाए so these forest are further divided, मतलब इन फॉरेस्ट को जो डिसीडियस फॉरेस्ट को डिवाइड किया गया लाइक मॉइस्ट और ड्राई फॉरेस्ट, मतलब अगर वहाँ पर पानी ज़्यादा है तो उसको मॉइस्ट बोला गया है और जहाँ पर पानी कम है उसको ड्राई डिसीडियस फॉरेस्ट में डिवाइड किया गया है। So the former is found in the area receiving rainfall, मतलब और उन एरियाज में 200 से लेकर 100 सेंटीमीटर के बीच में रेनफॉल रिसीव होती है, मतलब होती है बारिश। So these forest exist therefore, तो उनकी एरिया बताया कि ये जो फॉरेस्ट हैं वो like eastern part of country, country के ईस्टर्न पार्ट में लाइक नॉर्थ ईस्ट वाला एरिया में ज़्यादा होंगे, लाइक नॉर्थ ईस्टर्न हो गया, कुछ हिमालय का जो फुटहोल्स है नीचे वाला एरिया, हिमालय के नीचे वाला एरिया, वहाँ पर ये ज़्यादा मिलेंगे फॉरेस्ट। झारखंड हो गया, वेस्ट उड़ीसा हो गया, छत्तीसगढ़ या ईस्टर्न स्लोप ऑफ वेस्टर्न घाट, मतलब वेस्टर्न घाट का जो ईस्टर्न पार्ट है वहाँ पर भी ये फॉरेस्ट देखने को मिलेंगे। तो इस चीज़ को आप याद रखना, इनसे एरिया डिवाइड हो जाएगा। इसके अलावा teak is the most dominant species of the forest, और इस फॉरेस्ट का जो टीक है, जो टीक ट्री है वो काफ़ी मोस्ट डोमिनेंट स्पीसीज है, वो काफ़ी ज़्यादा पाई जाती है। देन बैम्बूज, साल, शीशम, सैंडलवुड, खैर, कुसुम, Arjun, mulberry are the other commercial important species. और ये जितनी स्पीसीज बताई गई मैंने, ये सारी कमर्शियली इंपॉर्टेंट स्पीसीज हैं, तो इस चीज़ को आप याद रखना। ये एक कार्टून पिक्चर है ट्रॉपिकल डिसीडियस फॉरेस्ट की, इस टाइप के ट्रीज होते हैं वहाँ पर।
देन इसके अलावा dry the dry deciduous forest हो जो होता है वो वहाँ पर जो रेनफॉल होती है वो सौ से लेके सत्तर सेंटीमीटर के बीच में होती सत्तर सेंटीमीटर के बीच में वहाँ पर रेनफॉल होती है। और so these forest are found in the rain part rain part मतलब ये एरिया कहाँ पर होता है, जो लाइक पेनिनसुलर जो प्लेटू होता है वहाँ पर मिलेंगे। देन बिहार का जो प्लेन एरिया वहाँ पर, देन यूपी का जो प्लेन एरिया वहाँ पर ये देखने को मिलेंगे। इसके अलावा दे आर ओपन स्ट्रेच, उनका जो स्ट्रेच है वो काफ़ी ज़्यादा ओपन रहता है, इन विच टीक, साल और पीपल और नीम ग्रो, नीम जो के पेड़ हैं वो ज़्यादा देखने को मिलेंगे इन फॉरेस्ट में। इसके अलावा a large part of this region has been clear for the cultivation, और इसका जो काफ़ी ज़्यादा बड़ा एरिया वो कल्टीवेशन के लिए और सम पार्ट जो ग्रेजिंग के लिए यूज़ किया जाता है। इनके अलावा in these forest the common animals मिलने को देखें, उनमें कॉमन एनिमल्स कौन से होंगे, लायन हो गया, टाइगर हो गया, पिग, डियर, एलिफेंट, ये कॉमन एनिमल होंगे। सो इन इन फॉरेस्ट में देखने को मिलेंगे। देन इसके अलावा a huge variety of birds, lizard, snakes and tortoise are also found. इनके अलावा बर्ड्स भी मिलेंगे देखने को, लिजार्ड भी देखने को मिलेंगे, स्नेक्स भी देखने को मिलेंगे, टॉर्टोइज भी देखने को मिलेंगे। सो इस मतलब इसके इन जितना ये बड़ा फॉरेस्ट है उससे ज़्यादा इसमें वैरायटीज ऑफ एनिमल स्पीसीज देखने को मिलेंगी। तो इस चीज़ को भी आप माइंड में याद रखना। इसके अलावा दे, नेक्स्ट देखते हैं द थॉर्न फॉरेस्ट या स्क्रब जिसको बोलते हैं। सो इन इन रीजन में बारिश तो काफ़ी कम होती है, लाइक सत्तर सेंटीमीटर या उससे भी कम इन रीजन में, इन फॉरेस्ट में बारिश हो, कम होती है। इसके अलावा जो इसका जो नेचुरल वेजिटेशन है या जो एकदम लाइक थॉर्नी ट्रीज होती हैं या बुशेज होते हैं, मतलब बिकॉज मतलब लैक ऑफ द वाटर की वजह से, पानी कम होने की वजह से उनकी जो पत्तियाँ होती हैं वो काफ़ी नुकीली होती हैं या कुछ छोटी सी होती हैं पानी की कमी की वजह से। So this type of vegetation is found the north western part of country, मतलब जो कंट्री का देखा जाए ये नॉर्थ, मतलब ये नॉर्थ हो गया, साउथ और ये ईस्ट और ये वेस्ट, तो नॉर्थ वेस्ट ने बोला तो इस वाले एरिया में देखा जाए, देखने को मिला, लाइक गुजरात वाला एरिया हो गया, राजस्थान हो गया, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, तो ये नॉर्थ वेस्ट वाला एरिया में देख, नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट एरिया के ज़्यादातर देखने को मिलेगा। तो इस चीज़ को आप याद रखना। इसके अलावा एकेसियन या पाम, यूफोर्बियंस या cactus are the main plant, और मतलब इन फॉरेस्ट में ये स्पीसीज मेन मेनली प्लांट्स हैं, मेन स्पीसीज हैं इस फॉरेस्ट में। इसके अलावा trees are scattered and have long roots, और ट्रीज हैं वो काफ़ी मतलब अलग अलग एकदम दूर दूर जगह पर देखने को यहाँ पर मिलेंगे, दूर दूर जगह पर, तो स्कैटर्ड हो रखे हैं एंड हैविंग लॉन्ग रूट्स, और सो इनकी जो रूट्स हैं वो काफ़ी बड़ी होती हैं और काफ़ी डीप तक पेनिट्रेट करती रहती है, बिकॉज वो इस वजह से पेनिट्रेट करती हैं इतनी दूर तक, वो पानी को मतलब जो वाटर है उसको उसकी उनकी सर्चिंग के लिए जाती हैं, तो इस चीज़ की वजह से वो काफ़ी दूर तक उनकी जड़ जड़ें ज़मीन के अंदर होती हैं। टू गेट मॉइस्चर, मॉइस्चर ढूंढती हैं, पानी मॉइस्चर मतलब वहीं से ही उनको पानी मिलेगा। So the stems are the succulent and the conserve water, और जो उनका स्टम हुआ था वो एकदम सकुलेंट की वे में वो वर्क करता है और जो पानी है उसमें उनके अंदर पानी भी कंजर्व होता है। तो इसमें ये बताया। इसके अलावा लीव्स आर मोस्टली थिक, उनकी जो लीव्स हैं वो थिक थिक होती हैं and small to minimise evaporation, और काफ़ी स्मॉल भी होती हैं और थिक होती हैं ताकि जो एवापोरेशन का जो है वो काफ़ी कम हो, एवापोरेशन का जो प्रोसेस है वो काफ़ी कम हो। इसके अलावा these forest give way to thorn forest and scrub in arid region. So इसकी वजह से वहाँ पर फॉरेस्ट जो है काफ़ी थॉर्न फॉरेस्ट देखने को मिलेगा, स्क्रब देखने को मिलेगा अराइड एरियाज में। सो इनमें जो कॉमन एनिमल देखने को क्या उनसे मिलेंगे, रैट हो गया, mice, rabbits, fox, wolf, tiger, lion, wild ass, horses, camel, ये एनिमल इन फॉरेस्ट में ज़्यादातर देखने को मिलेंगे। सो, इस तरह के होते हैं। तो इनकी पत्तियां भी काफ़ी कम हो, किसी की लंबी होगी तो इनकी जड़ें भी काफ़ी दूर तक जाती हैं, बिकॉज ये ऐसा एरिया है यहाँ पर बारिश कम होती है। तो बारिश कम होती है तो इनकी जड़ें दूर तक, दूर दूर तक देती हैं ताकि उनको पानी मिले। और यहाँ कुछ ये कैक्टस भी देखने को मिले, स्क्रब्स हो गए ये, तो इसमें बताएं। सो इन्हीं को बोलते हैं थॉर्न फॉरेस्ट एंड स्क्रब्स। अब आ गया माउंटेन फॉरेस्ट। सो माउंटेन नाम से पता चल रहा है माउंटेनियस होंगे, तो माउंटेनियस में ये माउंटेन्स के रीजन में उन एरियाज में ये फॉरेस्ट देखने को मिलेंगे। So in mountainous area the decrease in temperature, so temperature decrease की वजह से इन और टेम्परेचर जब कब गिरेगा, जब हम और ज़्यादा लैटिट्यूड पर चढ़ेंगे। सो जैसे हम अपना लैटिट्यूड ज़्यादा इंक्रीज होगा तो वहाँ का जो टेम्परेचर वो उतना ही डिक्रीज होता है। So leads to corresponding the change in the natural. और जैसे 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 हम अपना एरिया चेंज करते हैं तो ऐसे ऐसे वहाँ पर नेचुरल वेजिटेशन है वो भी चेंज होती जाएगी, बिकॉज उस, उस टेम्परेचर, उस वेजिटेशन, उस सॉइल के हिसाब से वेजिटेशन भी चेंज होती जाती है। So as such there is a succession of the natural vegetation belts in the same order as we have see from the tropical to tundra. तो सक्सेशन जो वेजिटेशन का बताया गया है ट्रॉपिकल टू टुंड्रा के बारे में, तो ऐसे वो चेंजेस देखने को मिलेंगे, वो सक्सेशन होता रहेगा नेचुरल वेजिटेशन का by we see from the tropical to tundra region. So the wet temperature, the wet temperate type of forest are found in between the height of 1000 to 2000 meter. और जो वेट टेम्परेट फॉरेस्ट है उस टाइप का जो फॉरेस्ट कहाँ देखने को मिलेगा, कितने हाइट पर देखने को मिलेगा, 1000 से लेकर 2000 मीटर की हाइट पर wet temperate type of forest देखने को मिलेगा। देन इसके अलावा एवरग्रीन ब्रॉड लीफ जो होती है ट्रीज सच एज लाइक ओक हो गया या चेस्टनट्स हो गई या ब्रॉडमैन, वो देखने को मिलेंगे। और इसके अलावा ये इनका जो हाइट हो 1500 लेकर 3000 के बीच, 3000 मीटर के बीच में ये टेम्परेट फॉरेस्ट जो कंटेनिंग कॉनिफर जो ट्रीज, मतलब जितनी जितनी हाइट पर जाते हैं वो, वो वेजिटेशन और ज़्यादा चेंज होती है। सो टेम्परेट फॉरेस्ट कंटेनिंग जो वहाँ के जो टेम्परेट फॉरेस्ट वो क्या, क्या किस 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 टाइप के ट्रीज को कंटेन करके चले गया, वहाँ पर जो मिलना है लाइक कॉनिफरस ट्रीज हो गया, लाइक उसमें कौन से होते हैं, पाइन हो गया, देवदार हो गया, सिल्वर फिर, स्प्रूस, सिदार एंड ऐसे ट्रीज वहाँ पर देखने को मिलेंगे।
इसके अलावा these forest cover mostly the southern slopes of the Himalaya. और ये जो कवर मिले फॉरेस्ट कवर कहाँ मिलेगा? हिमालय के सदर्न स्लोप पर। सो, मतलब हिमालय का जो फुट हिल्स है उसके थोड़ा ही ऊपर चढ़ेंगे, जब तक लमसम तीन हज़ार मीटर की हाइट पर आ जाएंगे तो ये फॉरेस्ट देखने को मिलेगा हिमालय के सदर्न स्लोप से। So place having high altitude in southern and north east India. So in so southern India plus जो नॉर्थ ईस्ट इंडिया वहाँ पर जो हाई एल्टीट्यूड पर जो देखने को ये फॉरेस्ट मिलेगा। इसके अलावा at higher elevation, higher elevation पर temperate grassland are common. So जब जितना भी हम हाई एल्टीट्यूड पर या हाई एलिवेशन पर जाएंगे तो वहाँ पर ऐसे टेम्परेट ग्लास देख ग्रासलैंड देखने को काफ़ी कॉमन होंगे। So at high altitude generally more than, अब और ज़्यादा हाइट पर जाने छत्तीस सौ मीटर हो गया almost. So above the civil sea level से छत्तीस सौ metre. So temperate forest are grassland giving way to the alpine vegetation. तो छत्तीस सौ मीटर्स के बाद वो अल्पाइन वेजिटेशन देखने को मिलेंगे उस ग्रासलैंड या टेम्परेट फॉरेस्ट में। देन इसके अलावा वहाँ पर और silver fir, junipers, pines, birches are common trees होंगे वहाँ उस फॉरेस्ट में। However they get progressively stunted as they approach the snow line. उनकी जो एग्रेसिव जो, जो होते हैं, जो दे प्रोग्रेसिवली स्टंट, स्टंटेड होते हैं बिकॉज इस, जो इस, इस स्नो, स्नो जो वहाँ पर स्नो ज़्यादा पड़ती है तो उस स्नो लाइन की वजह से ज़्यादा देखने को नहीं देखेंगे। सो, इसके अलावा ultimately through shrubs and scrubs they merge into the alpine grassland. इन वजह से वो अल्पाइन ग्रासलैंड में मर्ज हो जाते हैं। इसके अलावा these are the use extensively for grazing by nomadic tribes. जो नोमैडिक ट्राइब्स है वो उनकी वजह से उनके साथ जो वहाँ पर हैं वो ग्रेजिंग करते हैं। उसमें कुछ ट्राइब्स भी पाए लाइक नोमैडिक ट्राइब्स हो जिनको बोलते हैं, लाइक गुज्जर हो गए या बकरवाल्स हो गए, तो उनके सब उनके पास जो एनिमल्स होते हैं वो काफ़ी एक्सटेंसिव यूज तरीके से ग्रेजिंग कराते हैं, तो वहाँ से उन पर भी इफेक्ट पड़ता है। So so at higher altitude mosses and lichens from the part of the tundra vegetation. तो हायर एल्टीट्यूड में ये मॉजेस लिचन भी मिलते हैं, उनका पार्ट होता है टुंड्रा वेजिटेशन का। So the common elements found, वहाँ पर कौन से कॉमन एलिमेंट्स होंगे, एनिमल्स होंगे वहाँ फॉर्म मिलेंगे, लाइक कश्मीरी स्टैग हो गया, स्पॉटेड डियर हो गया, वाइल्ड सीप हो गया, जैक रैबिट या तिब्बतन एंटीलोप हो गया, याक हो गया, स्नो लेपर्ड हो गया, स्क्वायरल हो गया, शैगी हॉर्न या wild ibex, bear, rare, red panda, sheep, goat और थिक हेयर वाले ये ऐसे जानवर मिलेंगे जो इन वहाँ की स्नो को, वहाँ की ठंडक को वो बर्दाश्त कर सके, वहाँ को वो उसका एक्सपीरियंस कर सके। इसी तरह के वैसे वहाँ की वेजिटेशन भी चेंज होगी, वहाँ की वेजिटेशन के अलावा वहाँ के जो एनिमल स्पीशीज हैं वो भी चेंज होते जाएंगे। तो इसमें ये बताया गया। सो इस कार्टून पिक्चर में वहाँ के जो ट्रीज़ के बारे में बताया गया ऐसा ऐसे उनके कोनी कोनी वाले होंगे, मतलब बिकॉज ऑफ द वहाँ पर जो स्नो पड़ती है तो इस वजह से हायर एल्टीट्यूड पर ऐसे मिलेंगे, प्लस थोड़ा और कम एल्टीट्यूड पर ये होंगे तो ऐसे थोड़ा और चेंज होते आएंगे। तो इसमें बताया तो इनको बोला गया माउंटेन फॉरेस्ट, इसमें देखो।
इसके बाद है मैंग्रोव फॉरेस्ट। तो इनकी वेजिटेशन और ज़्यादा अलग है। सो ये कौन से होता है? So mangrove tidal forest are found in the areas, जो ऐसे मैंग्रोव फॉरेस्ट है वो किस एरिया में मिलेंगे? लाइक जो कोस्टल एरियाज होंगे, जो कोस्ट एरिया जो इन्फ्लुएंस होंगे, जो टाइड्स आएंगे या वाटर एरिया वाले होंगे, वहाँ पर ये मैंग्रोव टाइडल फॉरेस्ट में देखने को मिलेंगे। लाइक वहाँ पर मड और silt get accumulated on such coast, और इन कोस्टल पर मड और सिल्ट ज़्यादा देखने को मिलेंगे। So dense mangroves are the common varieties with roots of the plant submerged under the water. So वहाँ पर डेंस मैंग्रोव्स देखने को मिलेंगे जिनकी जो, जो रूट्स हैं वो पानी के अंदर सबमर्ज होंगी। सो डेल्टा, जो गंगा का जो डेल्टा है, देन महानदी का डेल्टा, कृष्णा, गोदावरी, कावेरी, वहाँ पर ये ऐसी काफ़ी सारी वेजिटेशन देखने को मिलेंगे। तो इस इनको याद रखना, गंगा के भी महानदी, कृष्णा, गोदावरी और कावेरी, यहाँ पर ये वैसी मैंग्रोव वेजिटेशन देखने को मिलेगी। इसके अलावा जो गंगा ब्रह्मपुत्र का जो डेल्टा है, सुंदरी ट्रीज आर फाउंड, सो वहाँ पर सुंदरी ट्रीज मिलेंगे गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा के पास में। देन विच जो कि क्या प्रोवाइड करते हैं, हार्ड टिम्बर, हार्ड टिम्बर या हार्ड वुड वहाँ पर ये प्रोवाइड करते हैं। देन पाम, कोकोनट, कोयरा, अगर E T C also grow in some parts of delta, और ये चीज़ें भी कोकोनट पाम भी उन एरिया में भी, उन डेल्टा के पार्ट्स में, मतलब वहाँ डेल्टास के जो और जो रीजन है वहाँ पर ये चीज़ें भी ग्रो होती हैं। इसके अलावा royal Bengal tiger, royal Bengal tiger जो कि फेमस एनिमल है इन फॉरेस्ट का, तो इस चीज़ को भी याद रखना है, रॉयल बंगाल टाइगर इस रीजन में ज़्यादा देखने को मिलेंगे। इसके अलावा टर्टल्स हो गए, क्रोकोडाइल्स हो गए, घड़ियाल, स्नेक्स, वहाँ पर ये सब जानवर भी, ये सब स्पीसीज भी देखने को मिलेंगे इन फॉरेस्ट में। सो, इस तरह के ये हो, नो, सॉरी, सो इस तरह की ये जो होता है मैंग्रोव फॉरेस्ट होते हैं, तो इनकी जो जड़ होती हैं वो पानी में सबमर्ज होती हैं, तो उन्हीं को बोलते हैं मैंग्रोव फॉरेस्ट। ऐसे काफ़ी सारे देखने को मिलेंगे। तो इनकी जो रूट्स हैं वो पानी में सबमर्ज होंगी, देखने को मिलेंगे। अब इसके अलावा कुछ मेडिसिनल प्लांट्स भी होते हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा उनकी जो वैल्यू होती है इन मेडिकल साइंस में काफ़ी ज़्यादा होती है। So India is known for its herbs and species for the ancient time. So India की जो नो इमेज है वो काफ़ी हर्ब्स के लिए या जो अपने स्पाइसेस के लिए जो एंशिएंट टाइम से ही काफ़ी फेमस है इंडिया अपनी इसमें इस इमेज के लिए। So sometimes 2000 plants have been describe in Ayurveda, मतलब इन आयुर्वेदा में 2000 से ज़्यादा ऐसे प्लांट्स ऐसे डिस्क्राइब हैं जिनकी रे-, उन, जिनको एज ए मेडिसिनल के यूज में काफ़ी यूज किया जाता है regularly. At the 500, at least 500 are regular use. उन 2000 में से 500 एटलीस्ट ऐसे 500 हैं जो रेगुलर यूज में लाए जाते हैं, उन्हीं को ही मेडिसिनल प्लांट्स बोलते हैं बिकॉज उनका मेडिकल पर्पज से काफ़ी ज़्यादा यूज़ होता है। सो वर्ल्ड कंजर्वेशन यूनियन जिसको रेड लिस्ट में आता है हैज़ नेम्ड 352 मेडिसिनल प्लांट्स। उन्होंने ऐसे 352 मेडिकल प्लांट्स हैं और उनमें से 52 ऐसे हैं जो क्रिटिकली थ्रेटेंड है एंड उसके अलावा 49 ऐसे इंडेंजर इंडेंजर है, तो उनको ऐसे लिस्ट में डाला। So the common use plants in India are, तो इसमें मैंने लिस्ट, इसमें लिस्ट दे रखी है जो कॉमन, काफ़ी कॉमन है, लाइक सर्बाकंदा, सर्पगंधा, इसमें इसका नाम है। सो इसको किसमें, किस डिसीज में, किसमें इसका यूज़ होता है, लाइक उसमें use to treat blood cancer, blood pressure, sorry cancer नहीं, ब्लड प्रेशर में इसका यूज़ होता है। और it found only in the India, और ये सिर्फ इंडिया में ही मिलता है। इसके अलावा जामुन हो गया, तो the juice from the ripe fruit is use to prepare vinegar, तो इसमें विनेगर के यूज़ में ये विनेगर प्रिपेयर करने में इसका यूज़ होता है, which is carminative and diuretic and has a digestive properties. So जो भी डाइजेस्टिव प्रॉपर्टी, जो जिसकी भी, जिसको भी डाइजेस्टिव का कोई भी प्रॉब्लम होती है वो इसके लिए काफ़ी अच्छा होता है। So the powder of the seed is use for controlling diabetes, और इसका जो पाउडर है उसको किसमें यूज करता है, डायबिटीज़ कंट्रोल करने के लिए इसका इसके पाउडर का भी यूज़ किया जाता है। इसके अलावा अर्जुन, इसका जो फ्रेश जूस है, इसके पत्तियों का, लीव्स का, is cure for earache, earache के क्योर में इसका यूज़ किया जाता है। It also use for regulate blood pressure, और ब्लड प्रेशर को रेगुलेट करने के लिए इस अर्जुन का यूज़ किया जाता है, इस मेडिसिन प्लांट का। देन इसके अलावा बबूल, बबूल का काफ़ी यूज़ किया था बिकॉज इसकी जो लीव्स हैं, इसकी जो पत्तियां हैं, उसमें किसके लिए यूज़ करते हैं, आई सोर्स के लिए। सो आइज़ के क्योर के लिए इनका, इनकी पत्तियों का यूज़ होता है। और its gum is use for a tonic, और इसको गम्स है इसको एज ए टॉनिक की तरह यूज़ किया जाता है। देन इसके अलावा नीम, जो कि एक हाई एंटीबायोटिक और एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ हैं, उसका यूज़ करता है। देन इसके अलावा तुलसी, इसको एज ए कफ, या जब कफ होता है या कोल्ड होता है तो इसकी पत्तियों का यूज़ करते हैं तुलसी का। देन इसके अलावा कचनर, जो कि इसका यूज़ होता है अस्थमा और अल्सर में इसका यूज़ किया जाता है। So the buds and the roots are good for digestive problem, और इसके जब डाइजेस्टिव प्रॉब्लम होती है तो इसके बड्स और रूट्स का काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है। तो इसमें बताएंगे ये सारे मेडिसिनल प्लांट्स हैं, तो इन चीज़ को आप याद रखना। देन इसके अलावा वाइल्ड लाइफ के बारे में इसमें बताया गया है। सो वाइल्ड लाइफ के बारे में देखें तो like flora, India is also rich in fauna. Flora means animal वाला है, तो फोना मीन्स सॉरी फ्लोरा जो प्लांट्स वाला हो गया, फ्लोरा वाला हो गया, तो फोना एनिमल वाला। सो जैसे फ्लोरा में जैसे वैसे हिसाब से India also rich in fauna, fauna के इस चीज़ में भी इंडिया काफ़ी रिच है। So it has approximate 90,000 animal species. So ऐसे देखा जाए तो इंडिया में लगभग 90,000 एनिमल स्पीसीज देखने को मिलती हैं। सो द कंट्री है अबाउट ट्वेंटी, कंट्री है अबाउट 2,000 स्पीसीज ऑफ बर्ड्स, और उसी हिसाब से अभी कंट्री में 2000 से ज़्यादा स्पीसीज बर्ड्स की हैं। और they constitute around 30% of the world total. और वर्ल्ड की जो टोटल देखा जाए तो इंडिया कितना, कितना है, 30% अपने अंदर कंस्टिट्यूट करता है, मतलब इतनी इंडिया में पाई जाती हैं।
इसके अलावा देयर आर ट्वेंटी थाउजेंड मतलब two thousand five hundred forty six species हैं जो कि फिशेज की होती हैं। देन इसके अलावा which account for nearly twelve percent of the world stock. So world के उसमें देखा जाए तो इंडिया में ऐसे ट्वेल्व परसेंट पूरे वर्ल्ड का ट्वेल्व परसेंट इंडिया में पाया जाता है। और it also share is between two five to eight percent of the world's amphibian, world की जो एम्फीबियन टोटल में देखा जाए तो इंडिया में फाइव टू एट परसेंट मिलता है। रेप्टाइल जिसमें मैमल्स सारे मिलते हैं। Then the elephant are the most majestic animal among the mammal. So इनमें देखा जाए तो एलिफेंट काफ़ी इंटेलिजेंट एकदम एनिमल होता है। So they are found in the hot wet forest of the Assam. और ये कहाँ मिला जाता है, कहाँ मिलता है ज़्यादातर असम के वेट फॉरेस्ट में, then Karnataka, then Kerala. So Karnataka, Kerala, Assam, इनमें यहाँ पर एनिमल्स देखने को, वो सॉरी एलिफेंट देखने को मिलेगा। इसके बाद one horn rhinoceros are other animal which are which live in swampy marshy land of Assam and West Bengal. जैसे मैं बताया कि जो वन हॉर्न राइनो वो असम और बंगाल के एरिया में देखने को मिलेगा। इसके अलावा arid areas of Rann of Kutch and Thar desert are the habitat of the wild ass. और जो रन ऑफ कच्छ और थार डेजर्ट का जो एरिया, वहाँ पर वाइल्ड आस और कैमल जो ऊँट है वो वहाँ पर देखने को मिलेंगे। और जो इंडियन बिजन है या नील गाय या चौसिंगा या फोर हॉर्न एंटीलोप है या गजेल हो गया या डिफरेंट इसके टाइप की different types of species of deer जो हिरन है वो देखने को मिलेंगी इन, इन एरियाज में, रन ऑफ कच्छ और डेजर्ट में। Are the some other animals found in the India. It also several species in monkey. और वहाँ के इसके अलावा इंडिया में मंकीज और भी काफ़ी सारी स्पीसीज देखने को मिलेंगी और वहाँ पर इंडिया में मिलती हैं। Also India is the only country in the world that has both tiger and lion. और इंडिया पूरे वर्ल्ड में ऐसा कंट्री है जहाँ पर टाइगर और लायंस दोनों ही मिलते हैं। और द नेचुरल हैबिटेट और इंडिया लायन की नेचुरल हैबिटेशन देखा तो वो गिर फॉरेस्ट है जो कि गुजरात में है। और टाइगर का देखा है तो नेचुरल, नेचुरल वेजिटेशन कहाँ पर है, वो मिलता है मोस्टली मध्य प्रदेश में, सुंदरबंस में और वेस्ट बंगाल और हिमालय रीजन में, तो वहाँ पर टाइगर देखने को मिला। और लेपर्ड जो है वो भी इंडिया में देखने को मिलेगा जो कि कैट फैमिली का एक मेंबर है या पार्ट उसको बोलेंगे, वहाँ से वो बिलोंग करता है। इसके अलावा they are important among the animals of prey because ये जो एनिमल्स है वो प्रे फैमिली के हैं, ये जो उसकी प्रे है जो शिकारी वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं, उनको रोल काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं और ऑल्सो ये प्ले करते हैं फूड चेन में भी। इसके अलावा the Himalaya harbour a hardy range of animal which survive in extreme cold. जो हिमालय हार्बर है वो काफ़ी ज़्यादा एक्सट्रीम कोल्ड की सिचुएशन में भी सर्वाइव कर सकता है। इसके अलावा लद्दाख का जो फ्रीजिंग हाई एल्टीट्यूड है वहाँ पर भी काफ़ी सारे याक देखने को मिलेंगे। The shaggy horn wild ox भी देखने को मिलेंगी। उसके बाद one tone the Tibetan antelope या भरल जो कि ब्लू शिप जिसको बोलते हैं वहाँ भी देखने को मिलेंगे। वाइल्ड शीप हो गया या कियांग जो कि तिब्बतन वाइल्ड एस होता है वो भी सब चीज़ें वहाँ लद्दाख के उस एक्सट्रीम कंडीशन जो विंटर कंडीशन वहाँ यहाँ पर ये देखने को मिलेंगे। इसके अलावा further more the ibex, bear, snow leopard and the red rare red panda वहाँ पर ही ये सब एनिमल्स वहाँ पर भी देखने को मिलेंगे। On the found certain pockets, मतलब अलग अलग पैचेस में, मतलब अलग अलग लैंड में वहाँ पर देखने को मिलेंगे, इतना कॉमन नहीं होंगे ये। इसके अलावा in the rivers, lakes and coastal area turtles, crocodiles, gharial are found. जो रिवर्स हैं या जो लेक्स या जो कोस्टल एरिया वहाँ पर टर्टल्स, क्रोकोडाइल और घड़ियाल देखने को मिलेंगे। Latter is only the representative of the variety of crocodile found in the world today. जो वर्ल्ड की जो क्रोकोडाइल की जो वैरायटी है वो अभी पूरा इंडिया, वो पूरे वर्ल्ड में सिर्फ अभी हम रिप्रेजेंट करते हैं। इसके अलावा बर्ड लाइफ इन इंडिया, जो इंडिया की जो बर्ड लाइफ है वो काफ़ी अच्छी है, बिकॉज वहाँ पर काफ़ी नंबर ऑफ, मतलब गुड नंबर ऑफ संख्या में ये बर्ड लाइफ देखने को मिलेंगे। Like peacock, pheasantry, duck, parakeets, cranes, pigeon, ये सब, ये सब बर्ड्स वहाँ देखने को मिलेंगे। और the sum of birds inhabiting the forest and the wetlands of the country, ये सब, ये सारी बर्ड्स इंडिया में देखने को मिलेंगी वेटलैंड में या ऐसे फॉरेस्ट में। तो we selected our crops from biodiverse environment like from reserve of edible plants, मतलब जो एडिबल जो रिजर्व प्लांट्स हैं उनका अलग अलग यूज़ है अपने बायोडाइवर्स एनवायरनमेंट है। लाइक इसके अलावा we also experimented the selected many medicinal plants. तो मेडिसिनल प्लांट्स हैं उनका हम यूज़ करते लगते हैं या उनके ऊपर एक्सपेरिमेंट भी करने, करते रहते हैं ताकि उनका जो मेडिसिनल जो यूज है और ज़्यादा इंक्रीज हो और, और उनके ज़्यादा और ज़्यादा पता चले। इसके अलावा जो एनिमल्स हैं were selected for a large stock provided by nature as milch animal, like जो एनिमल्स हैं उनका हम यूज़ करते हैं, लाइक वैसे सामान ढोने लाइक ऐसे इनमें बोला गया। Also they also provide as a draught power, transportation, meat, eggs. तो इनका यूज़ बताएगा कि हम कैसे जानवर प्लस उनका जो वेजिटेशन उनका यूज़ करते रहते हैं। So the fish provide nutritive food है, जो फिश है वो फिश का भी वो जो न्यूट्रिटिव या न्यूट्रिटिव फूड है वो प्रोवाइड करते हैं। लाइक इसके अलावा many insect help in the pollination, मतलब कुछ इंसेक्ट ऐसे हैं जो पॉलिनेशन में काफ़ी हमारा यूज़ करते हैं of like crops and fruit trees में, exerting biological controls in such insect are harmful. कुछ अच्छे भी हैं कुछ हार्मफुल भी हैं। And every species has a role to play in ecosystem, मतलब हर स्पीसीज का इकोसिस्टम में एक कुछ रोल है जो वो लोग वो रोल वो प्ले करते हैं। So hence conservation is essential. So conservation बोला है कि जो कंजर्वेशन है वो काफ़ी एसेंशियल है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। As seen mention earlier due to excessive exploitation, मतलब इसमें बोला है कि एक्सेसिव एक्सप्लॉयटेशन की वजह से plant and animal resources by the human being the ecosystem has been disturb. So ये जो ह्यूमन का जो एक्सप्लॉयटेशन का जो नेचर है वो एक ज़्यादा एक्सेसिव होने की वजह से तो जो इकोसिस्टम है, जो एनिमल्स हैं, जो प्लांट्स हैं, उसका जो इकोसिस्टम है वो थोड़ा डिस्टर्ब देखने को देखा गया। So about thirteen hundred plant species are endanger. तो इसमें बोला गया जो थर्टीन हंड्रेड की प्लांट स्पीसीज हैं तेरह सौ के लगभग वो इंडेंजर में, और बीस स्पीसीज वो अब तक एक्सटिंक्ट हो चुकी है, मतलब अब उनका कोई भी नाम नामो निशान नहीं है इंडिया में।
And quite a few animals species are also endangered. और ऐसे ही स्पीसीज में, एनिमल की स्पीसीज में देखा है जाए वो भी इंडेंजर्ड है and some have the become extinct. और उनमें से कुछ तो ऐसी हैं जो एक्सटिंक्ट हो चुकी हैं, मतलब अब उनकी कोई भी, मतलब वो ऐसी ही नहीं है जो इंडिया में मिले, तो बिल्कुल एक्सटिंक्ट हो गई हैं। तो इसमें ये बताया गया है कि due to the excessive exploitation of the humans. इसके अलावा the main cause for the major threat to the nature are hunting. और इसके अलावा एक और मेजर कॉज दे रखा है जो है हंटिंग करते हैं। So greedy hunter for the commercial purpose, और कुछ ग्रीडी हंटर ऐसे होते हैं जिसको जो कमर्शियल पर्पज की वजह से हंटिंग करते हैं। और इसके अलावा जो पॉल्यूशन है due to the chemical and industrial waste waste और एसिड डिपॉजिट्स हैं। सो जो पॉल्यूशन होता है लाइक जो केमिकल पॉल्यूशन हो गया या जो इंडस्ट्रियल वेस्ट हो गया या एसिड डिपॉजिट हो गया, इंट्रोडक्शन ऑफ एलियन स्पीसीज, या जो एलियन स्पीसीज होती है मतलब ऐसी स्पीसीज जो किसी दूसरी स्पीसीज को उगने नहीं देती, तो उनको, उनको जो ग्रो नहीं होने देती वहाँ के जो लोकल स्पीसीज है, तो उस स्पीसीज को एलियन स्पीसीज बोला गया है। इसके अलावा रेकलेस कटिंग होने लगी इंडस्ट्रियल पर्पज की वजह से, कमर्शियल यूज की वजह से of the forest to bring land under cultivation या हैबिटेशन में लाया जाए, are also responsible for the imbalance. So इन कारणों की वजह से इस वहाँ की जो इकोसिस्टम वहाँ का जो फॉरेस्ट है वो इम्बेलेंस होने लगा है। So to protect the flora and fauna of the country the government has taken many step. So जो कंट्री जो कंट्री है, जो इंडिया का जो फ्लोरा है, जो फोना है, उसको प्रोटेक्ट करने के लिए जो हमारी जो गवर्नमेंट है, इंडियन गवर्नमेंट है, उसने काफ़ी सारे स्टेप ले गए हैं। सो, जैसे ही काफ़ी सारे इसमें like government on save to vulture task, जो वल्चर है उनका रोल भी काफ़ी अच्छा होता है इकोसिस्टम को मैनेज करने के लिए, बैलेंस करने के लिए। सो, सो उसके ऊपर भी गवर्नमेंट ने काफ़ी सारे स्टेप लिए हैं। अगर आप वल्चर के ऊपर वीडियो देखना चाहें, वल्चर, वल्चर के टास्क के ऊपर, तो वल्चर के टास्क के ऊपर वीडियो है अपने UPSC library में, तो आप उसको चेक कर सकते हैं, देख सकते हैं। इसके अलावा टाइगर प्रोटेक्शन में भी गवर्नमेंट ने काफ़ी अच्छा रोल प्ले किया है। सो टाइगर्स डाइंग सेंसर जो वो कम है, तो उनकी जो अभी प्रेजेंट में देखा जाए तो टाइगर की जो नंबर नहीं है वो काफ़ी इंक्रीज हुए हैं। Rhino killed for horn, so rhino जो की जो किलिंग होती है उसके सब सींग की वजह से, तो उसके उनके ऊपर भी गवर्नमेंट ने प्रोग्राम इनिशिएट किए हैं, लाइक सी बी, मतलब ये ऐसे काफ़ी सारे स्टेप गवर्नमेंट अभी ले रही है। इनमें से देखा जाए तो आ, इसमें और देखें तो 18 biosphere reserve have been set up in the country. So अभी के हिसाब, अभी के टाइम पे कंट्री में एटीन, अठारह बायो रिजर्व हैं इंडिया में जो फ्लोरा और फौना को प्रोटेक्ट करते हैं। इनमें से जो 10 हैं लाइक सुंदरवन हो गए, Nanda Devi, gulf of Mannar, Nilgiri, Nokrek, great Nicobar, Manas, Simlipal, Pachmarhi, अचनाक, अचना कमर एंड अमरकंटक, ये उनमें से ही कुछ हैं जो have been included in the world network of the biosphere, जो कि वर्ल्ड नेटवर्क जो है बायोस्फीयर का, बायोस्फीयर रिजर्व का, वो इनमें से एक हैं। इसके अलावा जो फाइनेंशियल और जो टेक्निक असिस्टेंट है वो प्रोवाइड कर रही है अपनी government to many botanical garden है जो गवर्नमेंट ने प्रोवाइड, जो इस्टेब्लिश किए हैं सिंस 1992 से, ये इसमें बताया गया है। देन इसके अलावा कुछ प्रोजेक्ट हैं जो काफ़ी स्पेसिफिक उन्हीं एनिमल्स के लाइक प्रोजेक्ट टाइगर होगा, सो स्पेसिफिक से टाइगर के, टाइगर की संख्या को बढ़ाने के लिए लाइक प्रोजेक्ट राइनो हो गया तो राइनो की संख्या को बढ़ाने के लिए प्रोजेक्ट ग्रेट इंडियन बस्टर्ड हो गया, तो उसके स्पेशली उन पर्टिकुलर एक स्पीसीज को भी प्रोजेक्ट किया गवर्नमेंट ने, तो उनके, उनके नंबर को इंक्रीज करने का। So and many other eco development project have been introduce. So और भी ऐसे काफ़ी सारे इको डेवलपमेंट प्रोजेक्ट है जो इंट्रोड्यूस किए हुए हैं गवर्नमेंट ने। इसके अलावा 103 national park, 535 wild life sanctuary and zoological garden are set up to take care of the natural heritage. जो अपना जो नेचुरल हेरिटेज है उसको टेक केयर करने के लिए ये national park, wild life sanctuary और जूलॉजिकल गार्डन है वो सेटअप किए हैं गवर्नमेंट के द्वारा। इसके अलावा all of us, all of us must realise that the importance of the natural ecosystem for own survival, मतलब अपने खुद के सर्वाइवल के लिए हमें रियलाइज करना पड़ेगा जो इनकी जो नेचुरल जो इकोसिस्टम है उसकी इंपॉर्टेंस कितनी है। So it is possible if indiscriminate destruction, जो अभी डिस्ट्रक्शन जो हो रहा है इनडिस्क्रिमिनेट, मतलब उनको एकदम इनडिस्क्रिमिनेट जो है उसका जो डिस्ट्रक्शन हो रहा है वो पॉसिबल हो सकता है, उसको हम रोक सकें, इमीडिएट एंड उसका या उसका जो इमीडिएट एंड है वो कर सकें। सो इसमें देखें। देन इसके, इसके अलावा इस पिक में देखेंगे जो मैं बताया है, जो बायोस्फीयर हो गया या वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हो गया, बर्ड सेंचुरी हो गया या नेशनल पार्क हो गया, तो इस पिक में बताया गया है। सो यहाँ पर ये डच्चिंगम है, ये नेशनल पार्क है, ये राजाजी हो गया, ये national park, Dudhwa national park, ये सरिस्का, ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हो गया, ये किलाद हो गया, ये नेशनल पार्क हो गया, ये रणथंभौर, ये नेशनल पार्क है। तो इनकी जो लोकेशन बताई गई है। सो दक्षिण जे एन के में हो गया, सरिस्का ये किलादी हो, ये राजस्थान में हो गया, तो ये संजय गांधी महाराष्ट्र में, ये गिर नेशनल पार्क गुजरात में, तो इनकी लोकेशन बताई हुई है। तो आप इसको पॉज करके एक बार इस ढंग से देख सकते हैं। काजीरंगा हो गया असम में हो गया, मानस असम में हो गया, तो ये सब इनकी लोकेशन बताएंगे और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है बिकॉज UPSC और जो अदर स्टेट पीसीएस हैं वो डायरेक्टली लोकेशन से ही डायरेक्टली क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। देन इसके अलावा जो माइग्रेटरी बर्ड भी हैं, बिकॉज ये इंडिया में तो नहीं रहती बट ये माइग्रेट करती रहती है इंडिया से कभी अलग कंट्री में, तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। सो माइग्रेटरी बर्ड कौन सी होती हैं? Some of the wetland of the India are popular with migratory bird. ना कुछ ऐसे वेटलैंड है जो माइग्रेटरी बर्ड्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं, लाइक वो because during the winter bird such as a Siberian crane हो गया come in the large number. So सर्दियों के टाइम में जो साइबेरियन क्रेन है वो काफ़ी बड़े नंबर में, काफ़ी बड़ी संख्या में आते हैं। ये साइबेरियन क्रेन हो गया।
So one such place favour with the birds is the Rann of the Kutch. जो रन ऑफ कच्छ है वो काफ़ी फेमस प्लेस है इन बर्ड्स के लिए। So at a place where the desert merge with the sea, जो वो कौन सा प्लेस जहाँ सी डेजर्ट से मर्ज करता है, मर्ज होता है। Flamingo with their brilliant pink flame come in the thousands of the to build nest and mounts from the salty and mud and raise their young ones. So ऐसे बताया कि जो वहाँ जो पक्षी जो आते हैं वहाँ पर अपने नेस्ट बनाते हैं, वहाँ पर जो, जो यंग वन है मतलब जो नए जो होते हैं वहाँ पर ग्रो होते हैं। So it is one of the among many extraordinary sign sites in the country. It is not a rich animal heritage of the ours. So इसमें ये बताया गया जो रन ऑफ कच्छ है वो काफ़ी अच्छा है, काफ़ी रिच है, इसमें ये बताया गया है। सो, आज के लेक्चर में बस इतना ही। अगर आपने upsc library को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप subscribe the UPSC library and press the bell icon for the more update. धन्यवाद। So hey guys, this is Kuldeep and you watching UPSC library. So आज के इस लेक्चर में हम बात करेंगे INDIAN GEOGRAPHY के चैप्टर नंबर 6 के बारे में, जो जिसका नाम है पॉपुलेशन। सो, इसमें देखेंगे पॉपुलेशन के बारे में, मतलब स्पेशली हम इंडिया की पॉपुलेशन के बारे में यहाँ डिस्कस करेंगे इसके बारे में। सो, जितने भी पॉपुलेशन के जितने भी डायमेंशन होंगे वो सारे इस चैप्टर में पढ़ेंगे। और देन इसके अलावा नेशनल प्रोडक्ट पॉपुलेशन पॉलिसी जो 2000 में आई थी तो इसके बारे में भी देखेंगे थोड़ा। सो चैप्टर नंबर 6 इसका नाम है पॉपुलेशन। और इससे पहले चैप्टर नंबर 1 2 3 4 5 ये हमारे चैनल upsc library आ चुके हैं, आप इनको देख सकते हैं। तो पूरी सीरीज़ है और ये चैप्टर लास्ट चैप्टर है इसका, तो इस लास्ट चैप्टर को ध्यान से देखिए। आप upsc library को टेलीग्राम, फेसबुक और इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। लिंक्स वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दी हुई हैं। और आप upsc library को, जो upsc library का यूट्यूब चैनल है उसको सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। सो पॉपुलेशन, सो पॉपुलेशन क्या होती है? तो पॉपुलेशन एक मतलब पीपल, जो पॉपुलेशन के बारे में देखें तो पॉपुलेशन ये है कि बंच ऑफ द पीपल, जो ह्यूमन पॉपुलेशन जो होती है जिसमें मैन, वुमेन, चाइल्ड जो होते हैं, तो उसको बोलते हैं पॉपुलेशन। और पॉपुलेशन में ये नहीं specifically human population, animal population भी होती है। सो स्पेशली हम इसमें ह्यूमन बींग्स के बारे में बात करेंगे। सो इसमें देखें तो people are important to develop the, the economy and society. इसमें बताया गया है कि जो पीपल जो होते हैं, जो पर्सन, जो ह्यूमन बींग्स होंगे, उसको बताया गया है कि वो सोसाइटी के लिए और इकोनॉमी के लिए कितने इंपॉर्टेंट है, जो उसकी इकोनॉमी के डेवलपमेंट के लिए और प्लस इकोनॉमी सोसाइटी के डेवलपमेंट के लिए पीपल कितना इम्पोर्टेंट है। सो देन इसके अलावा द पीपल मेक श्योर, मतलब जो पीपल होते हैं वो, वो श्योर करते हैं लाइक जो रिसोर्सेज जो होते हैं तो उनका यूजेज और प्लस उसको जो मेक मतलब उसके रिसोर्सेज जो उनको बनाना भी प्लस उनका यूज़ करना पीपल्स को, वो जो इंसान जो है ह्यूमन बीइंग को उनको अच्छे तरीके से आते हैं। Then themselves resources with varying quality. So इसी के उन्हीं की पीपल के हिसाब से उस रिसोर्स की जो क्वालिटी है उन पर डिपेंड करती है। लाइक इसमें एग्जांपल दे रखे हैं, जैसे कोल हो गया, कोयला हो गया, वैसे तो एक वो पीस ऑफ रॉक है, वो एक तो एकदम पत्थर का टुकड़ा है, बट जो पीपल जो ह्यूमन बीइंग है उसको एकदम उन्होंने उनके पास ऐसी टेक्नोलॉजी मतलब जो ऐसी टेक्नोलॉजी को उन्होंने इन्वेंट किया कि उस पत्थर के टुकड़े को ऐसे रिसोर्सेज की तरह यूज़ करने लगे। सो उसके जब पत्थर के रॉक को जब उसको उन्होंने टेक्नोलॉजी के थ्रू जो इन्वेंट की तो उसको कोयले के फॉर्म में उसको यूज़ किया और फिर उस उस रिसोर्स फिर उस रिसोर्स को फिर उसने उन्होंने यूज़ करना स्टार्ट किया। तो यही इसमें बताया गया। सो इसके अलावा पीपल जो है पॉपुलेशन के बारे में और भी इसमें बताया गया कि जो पीपल की इंपॉर्टेंस कितने की, लाइक जो नेचुरल इवेंट जो होते हैं, जो फ्लड हो गया या सुनामी हो गई, वैसे तो ये पूरे नेचुरल इवेंट थे, बट ये तब तक नेचुरल इवेंट जब तक वो किसी पॉपुलेशन को इफेक्ट ना करे। लाइक ये तभी डिजास्टर बनता है जब तक वो अफेक्ट एक क्राउड डेड विलेज और टाउन, मतलब जब तक वो ह्यूमन पॉपुलेशन को इफेक्ट ना करे तब तक वो नेचुरल इवेंट्स हैं। लाइक नेचुरल इवेंट एक ये देख लीजिए, रेनबो हो गया। सो रेनबो से हमें कोई भी ऐसा कोई भी नेचुरल कैलेमिटीज नहीं बना कि मतलब उससे कोई भी हमें खतरा नहीं, तो वो एक नेचुरल इवेंट्स। बट जब नेचुरल इवेंट्स एकदम डिजास्टर बन जाता है, लाइक फ्लड हो गया या सुनामी आ जाती है या तो, तो ये नेचुरल इवेंट्स वो डिजास्टर के फॉर्म में क्रिएट होने लगता है। वो मतलब यही कि जब तक वो जो पीपल फॉर्म है, जो ह्यूमन बीइंग को जब तक अफेक्ट ना करे तो वो नेचुरल इवेंट्स नेचुरल इवेंट ही रहते हैं। तो इसमें ये बताया गया कि देन इसके बाद बोला गया कि population is a pivotal element in social studies, मतलब सोशल स्टडीज में देखा जाए तो पॉपुलेशन का वो एक ना इंपॉर्टेंट रोल बताया गया है। So it is the point reference तो from which all other elements are observe and from which they derive significance and meaning. मतलब वही एकदम वो डिसाइड करते हैं या उसकी जो मीनिंग होता है वो उनके हिसाब से वो काफ़ी सिग्निफिकेंस या इंपॉर्टेंट मानी जाती है। सो लाइक इसमें हो गया जो रिसोर्सेज हो गए, कैलेमिटीज़ हो गई या डिजास्टर हो गई, ये सब उनकी मीनिंगफुल जो all are meaningful only in the relation to the human being. तो इनकी जो इंपॉर्टेंस है वो ह्यूमन बीइंग के रिलेशन में देखा जाए, उनके पर्सपेक्टिव में देखा जाए तो वो काफ़ी इंपॉर्टेंट आती है। सो वो तभी ये रिसोर्स कैलेमिटी डिजास्टर वो तभी मीनिंगफुल होते हैं जब वो ह्यूमन बीइंग को किसी ना किसी तरीके से वो अफेक्ट करते हैं। So their number, so their number and distribution, growth and characteristic are qualities and provide the basic background for understanding and appreciating all aspect of environment. So यही जो पीपल के पीपल की जो अंडरस्टैंडिंग है, तो उनके जो समझने की वो है ना, सो इनका जो उनका जो डिस्ट्रीब्यूशन हो गया या उनकी कैरेक्टरिस्टिक हो गया या उसकी क्वालिटी हो गई, सो उसको अंडरस्टैंडिंग, अंडरस्टैंडिंग उसकी समझने और प्लस उसकी उस चीज़ को और ज़्यादा अप्रिशिएट करनी है, उसको और ज़्यादा यूज़ में लाना है, उसको कैसे किस तरीके से हम यूज़ कर सकते हैं उस एनवायरनमेंट की उस पर्सपेक्टिव को या उस पर्टिकुलर एक थिंग को, तो वो पीपल ये वो ह्यूमन बींग्स के बारे में इसको बोला गया है। Then human beings are मतलब ह्यूमन बींग्स आर प्रोड्यूसर, मतलब उनको बताया कि वो प्रोड्यूसर भी हैं और प्लस वो कंज्यूमर भी, मतलब वो प्रोड्यूस भी कर सकते हैं और प्रोड्यूस की चीज़ को कंज्यूम भी कर सकते हैं। तो लाइक उन दोनों को यही बोला कि वो प्रोड्यूसर भी है और कंज्यूमर्स भी है ऑफ द अर्थ रिसोर्सेज, जितने भी अर्थ के रिसोर्सेज हैं। Then therefore it is important to know how many people are there in country. So ये इंपॉर्टेंट, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। It is important to know, मतलब ये जानना इंपॉर्टेंट हो जाता है कि how many people are there in the country, मतलब देश में किसी एक कंट्री में, मतलब किसी एक कंट्री या किसी देश में कितने आदमी हैं, कितने ह्यूमन बीइंग, मतलब कितने आदमी रह रहे हैं। आदमी स्पेशली मीन ह्यूमन आदमी औरत पीपल। सो वो कहाँ रह रहे हैं, वेयर do they live, मतलब वेयर डू दे लिव, मतलब कहाँ रह रहे हैं और कैसे रह रहे हैं, how they numbers are increasing है, उनकी जो नंबर है, उनकी जो संख्या है वो कैसे बढ़ रही है, कैसे घट रही है, व्हाट आर देयर कैरेक्टरिस्टिक, या उसके क्या नेचर है या उसके क्या कैरेक्टरिस्टिक है। सो ये काफ़ी जानना काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, ये सब चीज़ें जानना। सो इसी चीज़ की वजह से so census of India provide us the information regarding the population of the country. So जो सेंसस ऑफ इंडिया, जो इंडिया का जो सेंसस, जो गणना जो होती है भारत की जनगणना जिसको हम बोलते हैं, तो एक इसी सो इसी भारत की जनगणना की वजह से वो हमें काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करता है, ताकि उससे हमें पता चल जाता है कि किसी पर्टिकुलर एरिया में वो पॉपुलेशन आखिर इंक्रीज हो रही है या डिक्रीज हो रही है, अगर डिक्रीज हो रही है तो क्यों हो रही है, या इंक्रीज हो रही है क्यों हो रही है। तो इन सब चीज़ें की जो इन्फॉर्मेशन जो हमें मिलती है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। देन इसके अलावा से इसी वजह से we are primarily concern with three major question about the population. So population related से मतलब हमारे जो तीन मेजर क्वेश्चन हो जाते हैं जो काफ़ी कंसर्न होते हैं। सो, इसमें पहला होता है पॉपुलेशन का साइज एंड डिस्ट्रीब्यूशन, मतलब पॉपुलेशन का साइज कितना है या उसका डिस्ट्रीब्यूशन कितना। सो मीन्स इसका मतलब ये है कि how many people are there and where they located, मतलब वहाँ पर कितने लोग हैं और वहाँ कि कहाँ पर ये लोकेटेड है, मतलब किस जगह पर है। इसके अलावा सेकंड इज पॉपुलेशन ग्रोथ या process of population change. So population growth मतलब कितनी पॉपुलेशन ग्रोथ हो रही है, मतलब कैसे, और जो पॉपुलेशन में जो चेंजेस आ रहा है उसका प्रोसेस क्या है, मतलब process in the sense birth rate, death rate या ऐसे ऐसे और कंपोनेंट उसी के हिसाब से। देन इसके अलावा characteristic of qualities of population, जो पॉपुलेशन की जो करेक्टरिस्टिक या क्वालिटीज़ देखी जाए वो क्या है, like age, sex composition, literacy, man है, फीमेल है, कितने मेल है, कितने फीमेल है, कितने बच्चे हैं, तो ये इसकी करेक्टरिस्टिक होगी या क्वालिटीज़ होगी। सो एज, सेक्स या लिटरेसी लेवल या ऑक्यूपेशनल स्ट्रक्चर देखा जाए, हेल्थ कंडीशन देखा, तो ये सब ये तीन मेजर क्वेश्चन हो जाते हैं जब हम पॉपुलेशन के बारे में देखते हैं। तो सो इंडिया के पॉपुलेशन में देखें तो इंडिया के पॉपुलेशन और साइज और डिस्ट्रीब्यूशन देखें बाई नंबर में, तो इंडिया पॉपुलेशन जो मार्च 2011 से देखा जाए तो मतलब मार्च 2011 से इसे देखते हैं, बिकॉज हमारा जो सेंसस जो होता है इंडिया का सेंसस जिसको भारत की जनगणना बोलते हैं, वो लास्ट मार्च 2011 में होगा। अब मार्च 2011 में होता और अब जो नेक्स्ट जो सेंसस होने वाला है वो 2021 में होगा, जिसकी, जिसका प्रोसेस अब स्टार्ट हो चुका है। तो अब अगर आप 2021 में इसको देख रहे हैं तो आप नए वाले सेंसस थे इसको, सेंसस से इसको रिलेट करते हुए चलना। तो अभी मार्च 2011 वाले वाले सेंसस है तो अभी इस, इसके ही इसकी इंफॉर्मेशन लेके चलेंगे। सो मार्च 2011 के सेंसस अकॉर्डिंग देखा जाए तो इंडिया में 121 करोड़ पॉपुलेशन है इंडिया की। सो 121 करोड़ पॉइंट मतलब 121 करोड़ साठ, साठ लाख ये इसकी पॉपुलेशन है। सो विच अकाउंट फॉर, तो ये पॉपुलेशन पूरे वर्ल्ड में देखा जाए तो इंडिया की पूरे वर्ल्ड की कितनी पॉपुलेशन बैठती है, 17.5% ये पूरे वर्ल्ड की पॉपुलेशन बैठती है। So these 1.2 billion people are unevenly distributed, मतलब ये जो पू-, पूरी टोटल है वो अनइवनली डिस्ट्रीब्यूटेड है, मतलब ये नहीं है कि किसी सभी पूरे इंडिया में हर जगह पर सेम पॉपुलेशन है। इसी वजह से कहीं किसी ज़्यादा ज़्यादा मतलब यूपी में सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन है तो पॉपुलेशन, ऐसी देखें सिक्किम में सब-, सबसे कम पॉपुलेशन है, तो इसी हिसाब से इसको बोला गया है कि अनइवन, अनइवनली डिस्ट्रीब्यूटेड है अपनी जो पॉपुलेशन। और कंट्री का जो वास्ट एरिया है वो कितना है, 3.28 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर। तो इस पॉइंट को भी याद रखना है, ये डायरेक्टली एग्जाम में पूछा जाता है। सो कंट्री का एरिया देखा जाए तो 3.28 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर, जो कि पूरे वर्ल्ड से देखा जाए तो कितना परसेंट है, 2.4% ऑफ द वर्ल्ड एरिया का है। सो ये आगे फिगर में दिखाऊंगा पूरे एक इमेज में। सो 2011 का जो सेंटर डेटा था वो रिवील करता है कि उत्तर प्रदेश जो है विद द पॉपुलेशन साइज एक सौ निन्यानवे मिलियन, एक सौ निन्यानवे मतलब उन्नीस करोड़ नब्बे लाख, जो 2011 के सेंसस के हिसाब से उत्तर प्रदेश की इतनी जनसंख्या की जो उसकी पूरे इंडिया का सबसे मोस्ट पॉपुलस स्टेट हो जाता है। जैसे मैं बताया कि उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन है, और ऐसे ही उस हिसाब से देखा जाए सिक्किम में, सिक्किम कंपनी में देखा जाए तो काफ़ी कम है। तो अभी अनइवनली डिस्ट्रीब्यूशन है पॉपुलेशन का, तो ये इसमें बताया गया है। सो, सो एक इमेज में देखा तो पॉपुलेशन चार्ट पता चल जाएगा। So rest of the world का दे रखा है, रेस्ट मतलब पूरे वर्ल्ड में 82% है, तो पूरा जो ये वाला हिस्सा है तो इंडिया की कितने बताए सत-, साढ़े सत्रह परसेंट पूरे वर्ल्ड के परसेंट में देखा तो इंडिया की पॉपुलेशन साढ़े सत्रह परसेंट है पूरे वर्ल्ड से कंपेयर करें। ऐसे ही एरिया में 2.4%, सो 2.4%, सो ये इंडिया का शेयर है वर्ल्ड के एरिया और population. So this is, this is population और दिस इज एरिया। सो इस चीज़ को आप याद रखना। देन आगे देखें तो उत्तर प्रदेश का account for about 60% of the country's population. So Uttar Pradesh की पॉपुलेशन 19.9 थी, तो जो कि पूरे इंडिया की पॉपुलेशन कितना है, 16% है। So on the other hand देखा जाए हिमालय स्टेट जो कि सिक्किम है has the population of just 0.6 million, मतलब सिर्फ पॉइंट सिक्स मिलियन है, पूरा एक मिलियन में मतलब छः लाख लोग हैं पूरे सिक्किम में। और लक्षद्वीप में देखा जाए तो उससे ज़्यादा कम लाइफ सिर्फ सिर्फ कितना चौंसठ हज़ार चार सौ उनतीस लोग सिर्फ लक्षद्वीप में रहते हैं। So almost half of the India's population lives in just five. और देखा जाए तो इंडिया की जितनी भी हाफ पॉपुलेशन है वो सिर्फ इन पाँच स्टेट में रहती है। पाँच स्टेट वो कौन कौन से हैं? उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, बिहार, वेस्ट बंगाल एंड आंध्र प्रदेश। सो ये पाँच स्टेट हैं जिनमें इंडिया की आधी पॉपुलेशन देखी जाएगी। ऑल्सो द राजस्थान द जो कि एक बिगेस्ट स्टेट है इन टर्म्स ऑफ एरिया, मतलब राजस्थान को देखा जाए, मतलब राजस्थान को देखा जाए एरिया के हिसाब से काफ़ी बड़ा स्टेट है, सबसे बड़ा स्टेट है। बट वहाँ पर जो पॉपुलेशन परसेंटेज है वो फाइव पॉइंट फाइव परसेंट है, तो वो भी पूरे इंडिया का। तो जो सो ये अनइवन मतलब एरिया ज़्यादा लेकिन वहाँ पर पॉपुलेशन कम है। तो यही बताया गया है कि अनइवन डिस्ट्रीब्यूशन है, जहाँ एरिया ज़्यादा वहाँ पॉपुलेशन कम है और जहाँ पॉपुलेशन ज़्यादा वहाँ एरिया इतना ज़्यादा एरिया कम है। सो एक स्पेक्ट में पता चल जाएगा। सो ये जो बड़ा साइज दिखाई दे रहा है ये है उत्तर प्रदेश, इसकी सिक्सटीन परसेंट है पूरी इंडिया के टोटल पॉपुलेशन से। बाद में फिर ये महाराष्ट्र, बिहार, वेस्ट बंगाल, आंध्र प्रदेश। सो यही इसमें देख रहे हैं। सो ये इसमें बताया गया कि distribution of the population. So इस पिक्चर में आप थोड़ा क्लियरली पता चल जाएगा। देन आप देखा जाए इंडिया के पॉपुलेशन डिस्ट्रीब्यूशन में और डेंसिटी के हिसाब से। सो पॉपुलेशन डिस्ट्रीब्यूशन तो मैं बता दें, अब डेंसिटी क्या होती है? तो डेंसिटी होती है मतलब किसी एक पर्टिकुलर एरिया में, किसी पर्टिकुलर एरिया में, पर्टिकुलर एरिया में वहाँ पर कितने ज़्यादा लोग रहेंगे। तो सो अगर उस एरिया में सबसे, अगर उस लोग एरिया में सबसे ज़्यादा लोग रहेंगे तो वहाँ की पॉपुलेशन डेंसिटी बहुत ज़्यादा। अगर उस एरिया में कंपेयर किया जाए तो वहाँ पर दो काफ़ी कम रह रहे हैं तो उस एरिया की डेंसिटी काफ़ी कम है। सो इसी में ये, यही बताया गया है। सो इसमें देखें तो population density provides a better picture of uneven distribution. जो पॉपुलेशन डेंसिटी है वो अनइवन डिस्ट्रीब्यूशन को काफ़ी अच्छा तरीके से पिक्चर करता है और शो करता है। सो पॉपुलेशन डेंसिटी कैलकुलेट की जाए तो as the number of the person per unit area, मतलब किसी एरिया में, किसी एक यूनिट एरिया में वहाँ पर पर्सन की जो पॉपुलेशन वहाँ पर कितनी है, सो वही बताया। So India is the one of the mostly most densely populated countries है और पूरे वर्ल्ड में, सॉरी पूरे वर्ल्ड में। सो इसमें यही है कि India one of the most most densely populated countries है पूरे वर्ल्ड में। सो, इसके बाद population density of India is the 2011 से हिसाब से देखा जाए तो इंडिया की पॉपुलेशन डेंसिटी कितनी है, तीन सौ बयासी पर तीन सौ बयासी है पर स्क्वायर किलोमीटर, मतलब एक स्क्वायर किलोमीटर है पूरे इंडिया में तीन सौ बयासी लोग रहते हैं। ये पूरे इंडिया की है। सो इसको पूरे इंडिया की मानना। सो और इसके अलावा डेंसिटी वेरी फ्रॉम, मतलब डेंसिटी वेरी करती है, लाइक जो बिहार में अगर बिहार की डेंसिटी देखा जाए तो वहाँ पर ग्यारह से दो लोग रहते हैं पर स्क्वायर एरिया में, मतलब जो कि ओनली सत्तर परसेंट पर स्क्वायर किलोमीटर। और अरुणाचल प्रदेश में देखा जाए तो अरुणाचल प्रदेश में सिर्फ सत्तर लोग रहते हैं पूरे एक किलोमीटर वाले स्क्वायर किलोमीटर वाले एरिया में। सो, जहाँ बिहार में ग्यारह सौ दो है वहीं अरुणाचल प्रदेश में सत्तर परसेंट है। सो, ऐसे ही ये जो पॉपुलेशन डिस्ट्रीब्यूशन है वो काफ़ी अलग तरीके से अनइवनली है। सो, इसमें ये बताया। So a study of the जो बाद में ये पिक्चर देखेंगे तो उसमें आपको पता और क्लियर हो जाएगा। Then noted the state with population density below the two fifty percent per square kilometre, मतलब ये तो अलग उस बुक में दे रखा है तो इसको ज़्यादा देखना नहीं। तो अब देखें तो rugged terrain and unfavourable climatic condition are primarily responsible for the sparse population these area. So इसमें कंडीशन दे रखी है कि जहाँ पॉपुलेशन ज़्यादा होती है तो उनकी कंडीशन अलग है, मतलब अगर वहाँ पर रग्ड एरिया है या अनफेवरेबल क्लाइमेटिक कंडीशन तो वहाँ पर पॉपुलेशन इतनी ज़्यादा नहीं हुई। लाइक अरुणाचल प्रदेश वाला एरिया हो गया या लद्दाख वाला एरिया, तो वहाँ पर क्लाइमेटिक कंडीशन इतनी अच्छी नहीं है और वहाँ पर जो टेरेन है वो भी ऊबड़ खाबड़ है, तो वहाँ पर पॉपुलेशन काफ़ी कम देखने को मिलेगी। सेम एज जो यूपी में देखा जाए तो वहाँ पे की जो क्लाइमेटिक कंडीशन है वो काफ़ी अच्छी है और प्लस वहाँ का जो टेरेन है वो काफ़ी प्लेन एरिया है, तो इसी वजह से उन एरिया में पॉपुलेशन डेंसिटी और पॉपुलेशन नंबर बहुत ज़्यादा में देखने को मिलेगा। इसी हिसाब से Assam and most of the peninsular state है मॉडरेट पॉपुलेशन डेंसिटी। इसी हिसाब से असम और प्लस जो पेनिनसुलर स्टेट है वहाँ पर पॉपुलेशन मॉडरेट देखने को मिलेगी, इतने एक्सट्रीम नहीं देखने को मिलेगी जो यूपी बिहार बाकी वगैरह स्टेट्स में है। सो हिली या dissected and the rocky nature of the terrain and moderate up to low rainfall, shallow and the less fertile soil have influence population and density in these areas. तो जैसे हम बनाया कि वहाँ पर अगर टेरेन अच्छा नहीं होगा या जो क्लाइमेटिक कंडीशन अच्छी नहीं होगी तो वो पॉपुलेशन को इन्फ्लुएंस करती हैं या इफेक्ट डालती हैं। तो ऐसे ही अगर हिली एरिया होगा या रॉकी नेचर वहाँ पर माउंटेन ज़्यादा होंगी या मॉडरेट या वहाँ पर रेन जो रेनफॉल है या मॉडरेट से लो लो होगी, मतलब रेनफॉल इतनी ज़्यादा नहीं होगी, या वहाँ पर जो फर्टाइल जो सॉइल है वो वहाँ पर फर्टाइल ज़्यादा नहीं होगी, तो वो सब चीज़ें ऐसे ऐसे पूरे फैक्टर हैं पूरे वर्क करते हैं वहाँ की पॉपुलेशन को इन्फ्लुएंस करने के लिए। सो, इसी में यही बताया गया है। सो, इसमें और देखा जाए नदर्न प्लेन्स है और जो केरला है जो कि southern Kerala in the south have high to very high population density because the flat plain with fertile soil and abundant rainfall. तो जैसे मैं बताया कि नदर्न प्लेन्स में और जो केरला का साउथ वाला एरिया वहाँ पर पॉपुलेशन डेंसिटी क्यों ज़्यादा, बिकॉज वहाँ पर जो सॉइल है वो काफ़ी सॉइल जो वहाँ की जो सॉइल है वो काफ़ी फर्टाइल है और प्लस वहाँ के जो रेनफॉल है वो भी काफ़ी अच्छी है, तो इसी वजह से ये इन एरिया में पॉपुलेशन डेंसिटी बहुत ज़्यादा है। देन इसके अलावा ये तो दे रखा वैसे बुक में दे रखा है एन सी ई आर टीज़ में। देन अब देखा जाए पॉपुलेशन ग्रोथ, मतलब पॉपुलेशन ग्रोथ एंड जो प्रोसेस है पॉपुलेशन जो चेंजेस आते हैं वो उसमें देखेंगे। सो पॉपुलेशन को उसमें बताया गया कि वो एक dynamic phenomenon, dynamic dynamic phenomena वो क्यों बोला है, बिकॉज जो पॉपुलेशन का जो नंबर है कभी घटता बढ़ता रहता है, तो इसी वजह से वो काफ़ी डायनामिक हो जाए। So numbers and distribution and जो कंपोजिशन है पॉपुलेशन है वो कॉन्स्टेंट कॉन्स्टेंटली चेंज होता रहता है, इसी वजह से उसको डायनेमिक बोला गया है पॉपुलेशन को। सो This is the influence of the interaction of the three process. So इनमें तीन प्रोसेस हैं जो इस पॉपुलेशन को चेंज करते रहते हैं, जो कॉन्स्टेंटली चेंजिंग होते हैं, जो इसको डायनेमिक बनाते हैं। लाइक पहला हो गया बर्थ, दूसरा डेथ, तीसरा हो गया माइग्रेशन। मतलब बर्थ रेट अगर ज़्यादा होगी तो वहाँ पर पॉपुलेशन ज़्यादा होगी, अगर डेथ रेट कम होगी तो वहाँ पर पॉपुलेशन ज़्यादा होगी, अगर डेथ रेट ज़्यादा हुई तो वो भी पॉपुलेशन पर इफेक्ट करते हैं। देन माइग्रेशन, सो एक जगह से किसी दूसरे जगह जब लोग जाते हैं तो उस चीज़ को माइग्रेशन बोलते हैं, और प्लस जब दूसरी जगह से वो पहली, पहली जगह पर आते हैं उसको रिवर्स माइग्रेशन बोलते हैं। तो इस पॉइंट को भी याद रखना है, बिकॉज ये कोरोना कोविड नाइन्टीन के पेंडेमिक जब लॉकडाउन वाला पीरियड चला था तो रिवर्स माइग्रेशन वाला पॉइंट काफ़ी न्यूज़ में आया था। तो बिकॉज ये रिवर्स माइग्रेशन स्टार्ट हो गया था, बिकॉज लोग शहर से गांव की तरफ जाने लगे थे, ना कि गांव से शहर। सो उसको बोलते हैं reverse migration. Then population growth में देखा जाए तो growth of population refer to the change in the number of inhabitants of the country और territory during specific period of time. से मतलब एक specific period, specific period of time में उस पॉपुलेशन के नंबर में कुछ चेंजेस आता है या वहाँ रहने वाले लोगों में उनकी संख्या में कुछ चेंजेस आता है, उसको ग्रोथ, पॉपुलेशन ग्रोथ बोला गया। और ये हमारे इंडिया में दस ईयर के मतलब दस ईयर के टाइम पीरियड पर देखा जाता है जब सेंसस होता है। So such a change can be express into two ways. उनको दो तरीके से देखा जाए, in terms of absolute number and, and a percentage change. मतलब एब्सोल्यूट नंबर मतलब वहाँ पर कितने लोग आए, लाइक सौ आए हैं, दो सौ आए, तीन सौ आए, तो ये एब्सोल्यूट नंबर। और फिर परसेंटेज वाले मतलब दस परसेंट इंक्रीज हुआ है या बीस परसेंट इंक्रीज हुआ है या तीस परसेंट इंक्रीज, तो ये परसेंटेज के पर चेंज फॉर्म में देखा जाए तो ये दो तरीके से ये पॉपुलेशन ग्रोथ को देखा जाता है। देन अब देखें तो जो absolute number added each year, मतलब जो एब्सोल्यूट नंबर है वो हर साल ऐड होता रहता है या घटता रहता है, and is the magnitude of the increase. So it is obtained by the simply subtracting the earliest population like दो, अब जैसे कि जो अब एब्सोल्यूट नंबर जो आता है तो वो पिछली वाली जो सेंसस जो होता है वहाँ से वहाँ से पिछली वाला सेंसस होता है वहाँ से जो नंबर आता है पॉपुलेशन वहाँ से वहाँ से उसको घटा देते, तो इसी वजह से सबसे करने के बाद तो वो चीज़ें जो आती है वो एब्सोल्यूट नंबर आते हैं। लाइक इसमें दो हज़ार ग्यारह में से दो हज़ार, सॉरी, दो हज़ार एक में से दो हज़ार ग्यारह वाला को नंबर घटाते तो वहाँ से वो एकदम एब्सोल्यूट नंबर आगे निकल के आता। So from the later production, जो लेटर जो पॉपुलेशन होते हैं वहाँ से, so it is refer to a absolute increase. So वहाँ से पता चलता है वो एब्सोल्यूट इंक्रीज हुआ है, मतलब इंडिया में तो हमेशा एब्सोल्यूट इंक्रीज हुआ, तो एब्सोल्यूट इंक्रीज उसमें देखा जाएगा। So the rate और the pace of the population increase is the other important aspect. So जो पॉपुलेशन इंक्रीज है, जो उसका जो किस डायमेंशन से या किस उससे चेंज हो रही है, वो उसका अदर इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है। Like it's thirty then the percent, percent per annum, मतलब एक साल में परसेंट देखा जाए तो एग्जाम्पल है जो एक परसेंट है वो दो परसेंट के उस पर वो एक कहीं किसी एरिया में पॉपुलेशन इंक्रीज तो उसका जो रेट आ जाता है या जो पाता है वो दो परसेंट आ जाता है पर एनम। पर एनम मतलब एक साल का देखते हैं। So That in a given year so this there was an increase of two percent for every year. तो इसका ये होना कि अगर कहीं पर 100 लोग हैं तो अगले साल वहाँ पर 102 लोग आए तो, तो वहाँ पर कितने की परसेंट इंक्रीज हुआ, तो वहाँ पर हुआ 2% की, तो 2% के हो गए। तो ऐसे इसमें बताया गया है। Then this is refer to as the annual growth rate. तो उसी टर्म को बोलते हैं एनुअल ग्रोथ रेट। मतलब इंडिया में देखा जाए तो मतलब एक फॉर एग्जांपल हाइपोथेटिकली देखा जाए तो 10% की एक एनुअल ग्रोथ होती है। 10% एनुअल ग्रोथ मतलब हर साल 10% लोग इंक्रीज हो जाते हैं। तो ये एग्जांपल है। So India's population has be steadily increase from 361 million से लेके, जो कि एक उन्नीस सौ इक्यानवे मतलब 36 करोड़ थी जब 1951 के टाइम पर, और अब कितनी होगी 121 करोड़ 2011 के सेंसस के हिसाब से। तो कितनी ज़्यादा इजाफा हुआ है, तो इसी में ये बताया गया है। सो अब ये इसमें देखा चार्ट में देखें तो इसमें बताया, सो 1951, 61, 71, 81, 91, 2001, 2011। तो इसमें बताया तो 1951 में जो पॉपुलेशन तीन सौ वो छत्तीस करोड़ थी, तो अब जाके 2011 में कितना हुआ 121 करोड़। तो इसमें बताया गया। सो एब्सोल्यूट इंक्रीज देखें, मतलब इसमें 1951 का मतलब ये 1941 से इसमें देखा हो तो इसमें एब्सोल्यूट नंबर हुआ है 42, कितना ये मिलियन में हुआ, मतलब 42 मिलियन मतलब 4 करोड़। तो एब्सोल्यूट नंबर में अगर इंक्रीज हुआ है तो ये 4 करोड़ हुआ। 1911 से 1941 से यहाँ पर कंपेयर किया है। और एनुअल ग्रोथ देखा जाए कितनी हुई है 1.25%। तो सेम अगर 2011 और 2001 से डेटा कंपेयर किया जाए तो एब्सोल्यूट नंबर कितना आता है 181, मतलब 18 करोड़, मतलब 18 करोड़ की यहाँ पे इंक्रीज हुई है। और प्लस और परसेंटेज के फॉर्म में देखा जाए तो 1.64 की एनुअल ग्रोथ रेट हुई है। तो इसको इस फेज में इसमें बताया गया है इस बहुत ही ईजी लैंग्वेज में। देन और देखें तो टेबल में बताया कि वो इसमें सारे इसमें बताया कि जो मैंने बताया कि उस उसमें कि उनको कंपेयर किया है। सी 1951 का डेटा 60 70 तो ऐसे 2011 का डेटा इसमें बताया गया। सो सिंस और इसमें बोला है कि जो उन्नीस सौ इक्यासी के बाद से ही how the rate of the growth, जो ग्रोथ रेट है वो स्टार्टेड डिक्लाइन। 1981 में जो ग्रोथ रेट थी वो डिक्लाइन हो गई थी gradually, but during this period उस टाइम जब बर्थ रेट था डिक्लाइन ही रैपिडली, बिकॉज ऑफ जो ग्रोथ रेट थी वो डिक्लाइन क्यों नहीं, बिकॉज जो बर्थ रेट था वो डिक्लाइन हो गया था। सो बर्थ रेट डिक्लाइन होगा तो पॉपुलेशन कम होगी। So still the 182 million people were added to the total, मतलब बेशक वहाँ पर जो ग्रोथ रेट थी वो बेशक डिक्रीज थी, बट उसके बाद भी 18 करोड़ लोग भी, जो 18 करोड़ लोग थे वो एडेड मतलब ऐड हो गए थे पॉपुलेशन में। सो ये, ये अंतर होता है परसेंटेज के फॉर्म में और प्लस एक्चुअल नंबर के फॉर्म में। सो इसमें ये बताना, बताया जा रहा है। So people were added the total population in the nineteen nineties and annual addition larger than ever before. So इसमें ये बताया गया।
सो, इस फॉर्म में देखा जाए 1901 से लेके 2011 का पूरा डाटा देखा है। सो इक्यासी वाला देखा जाए तो इसमें इंक्रीज हुआ, बट जब उसमें एनुअल ग्रोथ रेट देखा जाए तो काफ़ी कम था। सो ये पूरे डेटा में यही देखा है। So it is essential to realise that the India has a very large population. तो इसमें देखा जाता है तो उससे पता चलता है इंडिया की जो पॉपुलेशन है वो काफ़ी ज़्यादा है। When a low annual rate is applied to a very large population it yield a large absolute increase. So जो एनुअल रेट है वो काफ़ी कम होने के बावजूद भी वो जो पॉपुलेशन है वो काफ़ी और ज़्यादा और इंक्रीज हो रही है, वो भी एब्सोल्यूट इंक्रीज में भी। So when more than a billion people increase event at lower rate the total number being added becomes very large. So बेशक लो रेट होने के बावजूद, मतलब इंडिया में बेशक जो लो, जो रेट है वो लोअर होता है, बट जो नंबर जो ऐड होता है पॉपुलेशन वो और ज़्यादा होते हैं। सो इंडिया का ये अभी केसेस में इसमें बताया गया। सो इंडिया की जो एनुअल इंक्रीज है जो पॉपुलेशन देखा जाए is large enough to the net neutralise effect to the conserve the resources endowment and the environment. मतलब जो इंडिया की जो, जो पॉपुलेशन इंक्रीज होती है वो एकदम न्यूट्रलाइज इफेक्ट डालती है conserve of resources development endowment पर, जो एनवायरनमेंट का जो रिसोर्स है उस पर। सो इसमें ये बताने की कोशिश की गई है। देन आगे इसमें देखें तो the declining trend of the growth rate is indeed a positive indicator of the effort of birth and birth control. मतलब जब किसी पॉपुलेशन में जो ग्रोथ रेट है वो अगर जो डिक्लाइनिंग जो ग्रोथ रेट है उसमें जब डिक्रीजिंग आता है, जो नेगेटिव डिक्लाइनिंग ट्रेंड देखने को मिलता है, मुझसे पता चलता है जो बर्थ कंट्रोल की जो बर्थ कंट्रोल है वो काफ़ी अच्छी तरीके से उसको फॉलो किया जा रहा है, तो वो एक पॉजिटिव इंडिकेटर होता है बर्थ कंट्रोल में। So despite that the total addition to the population base continue to grow, India may overtake China. मतलब इसमें बताया है कि बेशक इसके अलावा जो भी पॉपुलेशन है वो ग्रो कर रही है लगातार, इंडिया की पॉपुलेशन लगातार ग्रो कर रही है, तो ऐसे हिसाब से देखा जाए इंडिया चाइना को 2045 तक पॉपुलेशन के टर्म्स में उसको ओवरटेक कर लेगा। सो अभी चाइना फर्स्ट पर है और इंडिया सेकंड पर है, बट 2045 के बाद इंडिया फर्स्ट पर होगा और चाइना सेकंड पर होगा, तो इसमें यह बताया गया। So China in two to becomes the most population populous country in the world, ये इंडिया के बारे में बोला गया है। सो अब प्रोसेस में देखते हैं जो पॉपुलेशन चेंज जो होता है या जो पॉपुलेशन जो ग्रोथ होती है उसका जो प्रोसेस देखते हैं। सो इसमें बताया कि दे आर मेन थ्री, मतलब तीन मेन प्रोसेस हैं जो पॉपुलेशन को चेंज करते हैं। सो पहला है birth rate, death rate, then migration. So these जो, जो नेचुरल जो इंक्रीज होती है पॉपुलेशन वो is the difference between the birth rate और डेथ रेट। सो जब भी नेट जो कहीं भी इंक्रीज होता है तो बर्थ रेट और प्लस डेथ रेट का जो डिफरेंस आता है वो उसमें आता है। मतलब बर्थ रेट दो है और डेथ रेट एक है, तो प्लस अगर उनका कंपेयर करेंगे तो एक आया, तो मतलब एक इंसान या एक आदमी उसमें ऐड हो रहा है। अगर कहीं बर्थ रेट ज़्यादा, बर्थ रेट कम हो रहा है एक और डेथ रेट ज़्यादा हो दो, तो मतलब एक, तो उसकी पॉपुलेशन, वहाँ की पॉपुलेशन इंक्रीज मतलब डिक्रीज हो रही है एक की, तो यही देखा जाता है इसमें। सो बर्थ रेट के साथ, बर्थ रेट के बारे में देखें तो क्या है, birth rate is the number of the lives birth per thousand person. So मतलब पर थाउजेंड में बर्थ रेट निकलेगा इसमें। सो लिव जो जन्म हो रहा है पर थाउजेंड पर्सन पर एक साल में, उसको जो जो आएगी, जो टर्म्स निकल के आएगा उसको बोला जाएगा birth rate. So it is a major component of the growth. So एक काफ़ी मेजर इंपॉर्टेंट ये फैक्टर होता है, जो कंपोनेंट होता है इंडिया की ग्रोथ, इंडिया की पॉपुलेशन ग्रोथ में, because birth rate has always been higher in than the death. Because India के केस में देखा जाए बर्थ रेट हमेशा ज़्यादा होता है डेथ रेट से, specially in the India's case. So अब नेक्स्ट इसमें देखते हैं डेथ रेट, बर्थ रेट के बारे में देख ले, अब देखते हैं डेथ। सो डेथ रेट क्या है, number of death per thousand person, मतलब एक हज़ार पर्सन पर कितनी डेथ हो रही है एक साल में। सो उसी को पूरे जो निकल के आएगा उसको बोला जाएगा death rate. So the main cause of the rate of the growth of the Indian population has been rapid decline in the death. So India की जो पॉपुलेशन रैपिडली जो इंक्रीज हो रही है तो उसमें मेन मेन पॉइंट ये है कि जो रैपिडली डिक्लाइन जो आ रहा है डेथ रेट में वो है। सो आदमी कम मर रहे हैं, इसी वजह से इंडिया की पॉपुलेशन ज़्यादा हो रही है, ये इसमें बताया गया है। So till 1980s, high birth rate and declining death rate relate to the large differences between the birth rates and death rate, resulting into the higher rates of population. इसमें यही बताया है कि जो बर्थ रेट है और जो डेथ रेट है उनमें काफ़ी ज़्यादा अंतर देखने के बावजूद, मतलब देखने के बाद ही इंडिया की जो पॉपुलेशन वो काफ़ी रैपिडली इंक्रीज हुई है। So it resulting in higher, higher rates of the population growth. So since 1981 birth rates have also started declining gradually, resulting in a gradual decline in the rate of the population growth. मतलब 1981 के बाद से बर्थ रेट्स में डिक्लाइन देखने को मिला है। सो इसी वजह से जो पॉपुलेशन ग्रोथ रेट है वो थोड़ी कम हुई है, बट वो अभी भी पॉजिटिव में है, नेगेटिव में नहीं आई है। सो अभी भी इंडिया की पॉपुलेशन इंक्रीज हो रही है। देन इसमें देखा जाए सो द थर्ड कंपोनेंट इसको बताया गया माइग्रेशन। पहला बर्थ हो गया, देन डेथ हो गया, third one is migration. So migration क्या होता है? सो माइग्रेशन होता है movement of people across region और टेरिटरी, मतलब किसी एक जगह से दूसरे जगह तक जो इंसान जो जाते हैं, जो लोग जाते हैं, उसको माइग्रेशन बोलते हैं। सो अक्रॉस द रीजन, पूरे रीजन में देखा जाए। So migration can be internal. So जो माइग्रेशन जो होता है वो इंटरनल भी हो सकता है, जो विद इन कंट्री, जो कंट्री के अंदर, और प्लस वो इंटरनेशनल होता है जो कंट्री, एक कंट्री से दूसरे कंट्री के अंदर। विद इन इंटरनल मतलब मैं किसी स्टेट से दूसरे स्टेट गए या किसी एक सिटी से दूसरे सिटी गए तो उसको इंटरनल बोला है। और एक्सटर्नल इंटरनेशनल बोला है कि मतलब इंडिया से जो बाहर लोग जाते हैं काम करने या जॉब के सिलसिले में या रहने, तो उसको इंटरनेशनल बोला गया है। So internal migration does not change the size of the population. So जो इंटरनल माइग्रेशन होता है, इसमें बताया गया जो इंटरनल माइग्रेशन होता है वो पॉपुलेशन की साइज को चेंज नहीं करता, बिकॉज जो माइग्रेशन हो रहा है वो इंटरनली हो रहा है, एक स्टेट से दूसरे स्टेट या एक सिटी से दूसरे सिटी, तो वो है तो इंडिया के अंदर, तो इसी वजह से जो पॉपुलेशन है उसके नंबर में कोई भी चेंज हो रहा नहीं हो रहा। But influence of the distribution of population within the nation, but जो इन्फ्लुएंस वाले डिस्ट्रीब्यूशन, जो पॉपुलेशन जो डिस्ट्रीब्यूशन है उसमें जरूर चेंज आना है, इसी वजह से अनइवन भी डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है, उसमें जरूर चेंज आ रहा है। So migration play significant very significant role in changing the composition and distribution. So इसी वजह से जो माइग्रेशन है उसका काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है जो पॉपुलेशन की जो डिस्ट्रीब्यूशन है उसमें। देन अब इसमें और देखा जाए इंडिया में देखा जाए तो most migration have been from rural to area. तो मोस्टली जो माइग्रेशन होता है इंडिया में वो रूरल एरिया से अर्बन एरियाज में होता है, लाइक गांव से सिटी के सिटी की तरफ माइग्रेशन इसमें स्पेशली देखा जाता है, बिकॉज रूरल से अर्बन एरिया की तरफ, because because the push factor in the rural area, जो रूरल एरिया में जो पुश फैक्टर है वो वर्क करते हैं। Push factor in in the sense मतलब वहाँ पर जॉब नहीं है, रिसोर्सेज की कमी है, प्लस जो वहाँ पर जो और जो वहाँ पर जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उतना अच्छा नहीं है, तो वो ये सारे जो फैक्टर हैं वो पुश फैक्टर की तरह वहाँ पर रूरल एरिया में वर्क कर रहे हैं। So these are the adverse condition of the poverty and unemployment. So इसी वजह से वहाँ पर पॉवर्टी ज़्यादा होगी और एम्प्लॉयमेंट है वहाँ पर और ज़्यादा होगी रूरल एरिया में, तो ये सब पुश फैक्टर की तरह वहाँ पर वो वर्क कर रहे हैं। So in the rural area and the pull factor, pull factor कहाँ होंगे, जहाँ पर वो सिटी की तरफ जा रहे हैं, मतलब वहाँ पर पॉवर्टी नहीं होगी, वहाँ पर रिसोर्सेज ज़्यादा होंगे, वहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर भी अच्छा होगा, वहाँ पर जॉब होगी, मतलब जॉब मतलब वहाँ पर एम्प्लॉयमेंट ज़्यादा होगी, तो वो पुल फैक्टर मतलब वो अपनी तरफ खींच रहे हैं, पुल कर रहे हैं। और जो पुश हो रहे हैं मतलब गांव में जो रूरल एरिया वो पुश कर रहे हैं, मतलब वहाँ से निकलो और सिटी वाले यहाँ अपनी तरफ खींच रहा है, मतलब यहाँ पर आओ, तो पुश पुल ये हो गया। पुश मीन्स रूरल एरियाज में और पुल फैक्टर वो अर्बन एरियाज में। So migration is an important determinant of the population change. So इसी वजह से माइग्रेशन है वो काफ़ी सिग्निफिकेंट रोल प्ले करता है और इम्पोर्टेंट पॉइंट हो जाता है पॉपुलेशन चेंजेस में। सो, इसके बाद it changes not only the population size but also the population composition. So इसी वजह से जो माइग्रेशन है वो पॉपुलेशन साइज है वो तो चेंज चेंज तो होता है, बट ऑल्सो इसके अलावा पॉपुलेशन जो कंपोजिशन है अर्बन और रूरल एरियाज में वो भी चेंज करता है। मतलब रूरल वाली पॉपुलेशन अर्बन में पहुंच जाती है, तो इसी वजह से जो रूरल की जो पॉपुलेशन वो कम हो जाती है। सो कंपोजिशन अर्बन और प्लस रूरल की जो पॉपुलेशन वो भी चेंज होता है, लाइक एजेस के फॉर्म में हो जाता है या जो सेक्स कंपोजिशन है वो भी चेंजेस होने लगते हैं।
तो ये इसमें बताया गया है। देन अब आगे और देखें तो इंडिया में जो रूरल अर्बन माइग्रेशन होता है has resulted in the steady increase the percentage of the population in cities. So इसी वजह से जब सो जो रूरल अर्बन माइग्रेशन होता है इसी वजह से जो सिटीज़ में जो पॉपुलेशन होता है वो रैपिडली इंक्रीज हो जाती है सिटीज़ में और टाउन्स में। So the urban population has increase by seven point seventeen point two nine percent of the total population in 1952 से, मतलब इसमें बताया जो उन्नीस सौ इक्यानवे जो अर्बन पॉपुलेशन कितनी थी, सत्रह परसेंट टू नाइन थी, वो अब दो हज़ार ग्यारह के हिसाब से देखा जाए तो इकतीस परसेंट है। मतलब इक्यावन में जो सत्तर परसेंट थी अर्बन पॉपुलेशन, अब जाके कितनी होगी, इकतीस परसेंट। तो इस हिसाब से इन जो दो नंबर्स में जो रोल जिसने सिग्निफिकेंट रोल प्ले किया वो है माइग्रेशन ने किया है, बिकॉज वो पुल जो पुश और पुल फैक्टर वहाँ पर वर्क कर रहे थे। So there has been a significant increase in the number of millions plus cities. So million plus cities में भी इंक्रीज देखने को मिला है, जो 35 से लेके 53 in just one decade, that is 2011 से देखे मिलियंस प्लस प्लस सिटीज़ में। सो इन सिटीज़ में भी नंबर, इन सिटीज़ के नंबर में देखने को चेंजेस मिला है। तो अब एज कंपोजिशन देखें, सो पॉपुलेशन हम देख लिया किस एरिया में, अब उस एरिया में जो पॉपुलेशन है वो किस एजेस में है, लाइक वो कम उम्र की है या ज़्यादा उम्र की है, ओल्ड है, यंग है, बच्चे हैं, बूढ़े, तो उसमें आप ये देखते हैं। So the age composition of the population refer to the number of people in different age group. मतलब किसी पॉपुलेशन में, किसी पर्टिकुलर एरिया में जो डिफरेंट एज ग्रुप के पीपल हैं पूरी कंट्री में वो देखें। So it is one of the most basic characteristic of the population. So वो काफ़ी मोस्ट बेसिक है, बेसिक इसमें बोला है। So it is too important at degree a percent age influence and what is need by does. और ये इसलिए इंपॉर्टेंट होता है because particular age different people हैं, वो मतलब जो बच्चा होगा उसकी डिमांड अलग होगी, उसकी ज़रूरतें अलग होगी, जो यंग होगा उसकी ज़रूरतें अलग होंगी, उसकी डिमांड अलग होगी। तो इसमें ये इससे इसी वजह से वहाँ पर ये चीज़ें जानना, जानने को मिलती हैं, उनकी अंडरस्टैंडिंग और ज़्यादा होती है समझने। और so consequently the number and the percentage of the population found within the children, working age and age group are notable determinants of the population social and economic structure. So in age की वजह से लाइक चिल्ड्रन या वर्किंग एज या एज ग्रुप है, वहाँ से उस पॉपुलेशन का जो social and plus economic structure देखने को पता चलता है, तो इसमें बताया गया है। सो, आगे इसमें देखा जाए, so the population of the nation is generally group in the three broad category. So age के हिसाब से देखा जाए तो अपनी जो इंडिया की जो पॉपुलेशन को तीन कैटेगरी में डिवाइड किया है। सो, पहला है चिल्ड्रन, जो जनरली पंद्रह साल तक के, पंद्रह से साल नीचे तक के उनको चिल्ड्रन बोला जाए। So they are economically unproductive, मतलब अनप्रोडक्टिव मतलब इससे अभी, मतलब अभी उनकी वजह से नेशन में या उनकी जी, नेशन की जीडीपी में कोई भी वो, वो कंट्रीब्यूट नहीं कर, मतलब वो अनप्रोडक्टिव है, कोई भी चीज़ें प्रोड्यूस नहीं कर रहे। So need to be provided with food, उनको किस चीज़ की ज़्यादा जरूरत पड़ेगी, food, cloth, education, medical care. तो ये अभी बिल्कुल अनप्रोडक्टिव है, उनके ऊपर खर्चा करने वाला चीज़ है। Then second group is working age, जो कि 15 से लेके 59 ईयर्स तक के लोगों को उनमें वर्किंग एज की ग्रुप में डाला है। So they are economically productive है, मतलब इकोनॉमिक प्रोडक्टिव मतलब वहाँ से वो कंट्रीज़ की जीडीपी में प्रोड्यूस, मतलब उनको शेयर करेंगे, मतलब करेंगे। वो इकोनॉमिक प्रोडक्टिव मतलब वो पैसा कमाएँगे तो पैसा कमाएँगे तो वो इंडिया की, इंडिया की जीडीपी में वो कंट्रीब्यूट करेंगे। सो बायोलॉजिकली रिप्रोडक्टिव भी हैं, बायोलॉजिकल रिप्रोडक्टिव मतलब उनकी वजह से पॉपुलेशन में चेंजेस आने को देखने को मिलेंगे, पॉपुलेशन में चेंजेस देखने को मिलेंगे। So they compromise the working population, also compromise the working population, वहाँ से भी वर्किंग पॉपुलेशन में कंप्रोमाइज देखने, मतलब सभी के सभी जो भी इस ग्रुप में एज ग्रुप में आएँगे तो सभी के सभी वो कमाने वाले तो नहीं होंगे या वर्किंग पीपल तो नहीं होंगे, तो इसी वजह से उसमें वर्किंग कंप्रोमाइज देखने को मिलेगा। Then third one is age जो होती है वो अबव द 59 ईयर्स, मतलब 59 ईयर्स से ज़्यादा के लोग इसमें देखने को। So they are economically productive तो हैं but they may have retired, मतलब इकोनॉमिक रिटायर्ड तो हैं बट अब वो रिटायर्ड हो चुके हैं, इस फॉर्म में इस एज में आ चुके हैं, आ चुके हैं, तो अब इतने ज़्यादा इकोनॉमिकली प्रोडक्टिव मतलब सभी नहीं होते, लाइक जो कुछ लोग होते हैं जो रिटायर्ड की एज में आ जाते हैं। So they may be working voluntary, मतलब वो वर्क, वॉलेंट्री वर्क करेंगे but they are not able available for employment through the recruitment. So वो वॉलेंटरीली तो वर्क कर सकते हैं बट एज ए रिक्रूटमेंट की तरह वो एम्प्लॉयमेंट नहीं ले सकते। So the percentage of children and the age effect of the dependency, so जो परसेंट चिल्ड्रन का परसेंटेज देखा जाए या, या जो एज इफेक्ट देखा जाए dependency ratio, because these groups are not producer. So इनका जो इफेक्ट आता है डिपेंडेंसी रेशियो होता है वो बिकॉज इस वजह से होता है बिकॉज जो ये जो एज ग्रुप है चिल्ड्रन वाला वो कोई प्रोड्यूसर नहीं है। So the proportion of the three group in India's population is already presented in the 6.5 figure, मतलब नेक्स्ट फिगर में इसको देखने को मिलेगा इस, इस एज ग्रुप के। सो सबसे ज़्यादा देखा जाए एडल्ट लोगों की पॉपुलेशन का जो कैटेगरी है वो काफ़ी ज़्यादा है, जो 58% है, और जो चिल्ड्रन का वो 34% है, और जो एजेड पीपल हैं उनका सबसे कम है। मतलब बच्चे वो हैं वो सेकंड नंबर पे, चिल्ड्रन हो गए, एडल्ट एंड एजेड, ये सेकंड पोजीशन, एजेड सब ओल्ड कर लेना, ओल्ड वाला, तो ये हो गया फर्स्ट और ये हो थर्ड। तो जो वर्किंग पॉपुलेशन है वो इंडिया में सबसे ज़्यादा है, उसके बाद चिल्ड्रन में वो दूसरे नंबर पे है, देन थर्ड नंबर जो एज्ड पीपल हैं, जो एजेड पीपल हैं वो हैं। तो इसमें ये बताया गया, एज कंपोजिशन बताया गया इसमें इंडिया की।
अब सेक्स रेशो में देखा जाए, मतलब अब इसमें एज तो देख लिया, अब उस एज में कितने मेल हैं और कितने फीमेल हैं, अब इसमें पता करते हैं। So the sex ratio is defined as the number of female per hundred. तो सेक्स रेशो, जब सेक्स रेशो काफ़ी ज़्यादा पूछा जाता है, सेक्स रेशो उसको डिफाइन करेंगे तो कैसे डिफाइन करेंगे, मतलब हज़ार आदमी पर, मतलब हज़ार मेल्स पर, थाउजेंड मेल्स पर फीमेल्स कितनी हो आ रही हैं, आ रही हैं। So number of the females पर थाउजेंड मेल्स, उसी के हिसाब से वहाँ पर सेक्स को, सेक्स रेशो वो पता चलेगा पूरे population. So this information is important for social indicator, मतलब ये काफ़ी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन होती है, सोशल इंडिकेटर होती है सोसाइटी के लिए। To measure the extent of the equality, मतलब वहाँ पर इक्वलिटी पता करने के लिए between the males and females. So males and females के बीच में इक्वलिटी पता करने के लिए सोसाइटी के लिए और बाकी अदर चीज़ों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन होती है। So the sex ratio in the country has always remained unfavourable. So India के परसेप्शन या इंडिया में ऑलवेज देखा गया है जो सेक्स रेशो है, जो सेक्स रेशो है वो काफ़ी अनफेवरेबल है, मतलब कम ही रहा है सेक्स रेशो, जो एकदम अनफेवरेबल रहा है इंडिया में। इसमें ये बताएगा। सो इस पिक्चर में आपको क्लियर पता चल जाएगा उन्नीस सौ इक्यानवे जो सेक्स रेशो था वो नाइनटीन फोर्टी सिक्स था, मतलब उन्नीस सौ छियालीस था, मतलब नाइन नौ सौ छियालीस था पर थाउजेंड, ये दिया रखा है। सो बाद में फिर ये कम हुआ, फिर और ज़्यादा कम हुआ, फिर थोड़ा इंक्रीज हुआ, फिर थोड़ा कम हुआ, फिर इंक्रीज हुआ, अब जाके दो हज़ार ग्यारह में कितना सेक्स रेशो है उन्नीस सौ तैंतालीस। सो कंपेयर किया जाए उन्नीस सौ इक्यासी इक्यावन के हिसाब से तो ये अभी काफ़ी कम है, मतलब बिकॉज उन्नीस सौ इक्यावन से कंपेयर किया तो ऐसा लगता है कि इन, इन, कुछ इंक्रीज हुआ नहीं बल्कि डिक्रीज हो गया तीन पॉइंट। तो इसमें ये बताया गया है। तो सेक्स रेशो इंडिया की कंडीशन, इंडिया के परसेप्शन में देखा जाए तो काफ़ी अनफेवरेबल है। सो, अब इसके बाद देखते हैं literacy rate. So male female वाला एज वाला देख लिया, अब लिटरेसी रेट देखते हैं हम कितने लोग पढ़े लिखे हैं कितने नहीं हैं। सो लिटरेसी देखा जाए तो एक काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वालिटी हो जाती है पॉपुलेशन में, बिकॉज उसी से उसी के साथ पता चलता है कितने लोग पढ़े लिखे हैं, उसी के हिसाब से वो लोग एम्प्लॉयमेंट जनरेट करते हैं, एम्प्लॉयमेंट उनको मिलता है। So obviously only an inform and educated citizen can make intelligent. इसमें बोलता है कि इन्फॉर्म्ड एंड एजुकेटेड सिटीजन होते हैं वो काफ़ी इंटेलिजेंट, मतलब इन्फॉर्म भी बोला गया ना कि अनएजुकेटेड बोला गया। So informed and plus educated citizen can make intelligent choice and undertake research and development for project, development project. So इसके लिए इसी वजह से लिटरेसी इसमें इंपॉर्टेंट बताई गई है। So low levels of literacy, literacy are serious obstacle for economic improvement. So जहाँ लिटरेसी रेट काफ़ी कम होगी तो वो इकोनॉमिक इम्प्रूवमेंट में या सोसाइटी की, की इम्प्रूवमेंट में वो एक, एक मतलब एक ब्रेकर की तरह काम करेगा, ऑब्स्टिकल की तरह वो काम करता है लो लिटरेसी रेट। सो 2011 के सेंसस के हिसाब से देखा जाए, ए पर्सन एज 7 ईयर्स जिसकी साल एंड अबव है उससे ज़्यादा है, can read and write with understanding in language. तो जो जो पर्सन जो 7 साल है या 7 साल से ज़्यादा है उसको पढ़ना और लिखना आना चाहिए with understanding in any language is treated as literate. तो उसकी ये लिटरेट, लिटरेसी की फॉर्म दे रखी है, डेफिनेशन इसमें दे रखी है, तो इस चीज़ को भी आप याद रख लेना। 2011 के सेंसस के हिसाब से इसमें दे रखी है लिटरेसी की definition. So there has been a steady improvement in the literacy. So अगर बाकी दो, बाकी जो सेंसस के हिसाब से देखा जाए तो जो लिटरेसी के जो रेट है वो उनमें इम्प्रूवमेंट देखने को मिले, इंक्रीज होता है देखा rate. So literacy level in the India. So literacy rate, rate जो है कंट्रीज में 2011 के हिसाब से देख, सेंसस के हिसाब से देखा जाए तो 73% जो लोग हैं पूरे इंडिया में वो लिटरे, वो लिटरेट हैं, वो मतलब, मतलब पढ़ सकते हैं और लिख सकते हैं। सो 73% people of the India are literate and 80.9% जो मेल हैं पूरे परसेंट, मतलब इस 73% में से 80% जो मेल हैं वो लिटरेट हैं। अब जो इनमें से और 64.6% फीमेल है वो फीमेल वो लिटरेट हैं, लिटरेट हैं। सो इसमें ये बताएगा, तो ये डाटा भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है बिकॉज ये डायरेक्टली एग्जाम में पूछा जाता है, तो इस चीज़ को भी आप याद रखना। देन अब ऑक्यूपेशनल स्ट्रक्चर देखते हैं, मतलब जो जिस जॉब स्ट्रक्चर, मतलब किसकी जॉब किस तरीके की है, वो लेबर जॉब है या डेस्क जॉब है या किस टाइप की जॉब है। तो the percentage of the population that is economically active is an important index of development. जो प-, जो पॉपुलेशन है जो इकोनॉमिकली एक्टिव है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट इंडेक्स बन जाता है डेवलपमेंट में, बिकॉज वो उसी हिसाब से इंडिया की जो नेशन का जो डेवलपमेंट, डेवलपमेंट है उस हिसाब से वो कंट्रीब्यूट करना है। So distribution of the population according to different types of occupation. So जो पॉपुलेशन जो डिफरेंट पॉपुलेशन डिफरेंट टाइप की तरीके से जो डिफरेंट टाइप की ऑक्यूपेशन उनके होती है तो वो उसी हिसाब से कंट्रीब्यूट करता है। सो, सो उनके हिसाब से is refer to as the occupation structure. तो इस हिसाब से अलग-अलग ऑक्यूपेशनल स्ट्रक्चर उसमें दिया है। So an enormous variety of occupation are found in any country. So काफ़ी तरीके की वेराइटीज जो ऑक्यूपेशन में देखी जाते हैं अलग-अलग कंट्रीज में देखी जाते हैं। So occupation like generally classified as primary, secondary and tertiary. तो इस जो ऑक्यूपेशन को तीन भाग में, तीन टाइप में डिवाइड करें, like primary, secondary and tertiary, इन डिवाइड में किया गया। सो प्राइमरी में कौन कौन सी एक्टिविटीज़ आती हैं, जो एग्रीकल्चर, Animal husbandry husbandry forestry, fishing, mining and quarrying. तो इन सब सेक्टर में जो लोग काम कर रहे हैं तो वो प्राइमरी एक्टिविटीज़ में या प्राइमरी वाले फॉर्म में आएंगे। सो अब सेकेंडरी वाले में देखें तो सेकेंडरी वाले कौन होते हैं, जो मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री में हो, जो बिल्डिंग इंडस्ट्री में या कंस्ट्रक्शन वर्क में हो, तो वो सेकेंडरी उनकी एक्टिविटीज़ में आएंगे। देन अब टर्सरी वाली देखा जाए तो टर्सरी वाले में कौन आता है, जो ट्रांसपोर्ट वाले में हो या जो कम्युनिकेशन वाले में हो, कॉमर्स इंडस्ट्री, एडमिनिस्ट्रेशन वाले में हो या अदर सर्विस वाले में हो, तो एडमिनिस्ट्रेशन वाले होते हैं वो कौन से होते हैं, टर्सरी वाले। तो इन तीनों की अलग अलग डेफिनेशन होंगे। So the proportion of the people working in different different activities varies in developed and developing countries. उसमें दे रखा है जो डेवलप्ड कंट्रीज होती हैं और जो डेवलपिंग कंट्रीज होती हैं तो उनमें जो अलग अलग तरह जो प्रोपोर्शन है, जो पीपल जो वर्क करते हैं उनका पॉपुलेशन प्रोपोर्शन है वो अलग अलग होता है। मतलब डिफरेंट जो डेवलप्ड कंट्री में जो प्रोपोर्शन है वो काफ़ी ज़्यादा होगा, मतलब वेरीज करेगा डिफरेंट अलग अलग कंट्रीज में। डेवलप्ड कंट्रीज में अलग होगा, डेवलपिंग कंट्रीज में अलग होगा। और इंडिया जो अपनी कंट्रीज है वो अपनी इंडिया जो कंट्रीज है अपनी कौन सी है, वो है डेवलपिंग कंट्रीज। सो इस चीज़ को भी आप याद रखना। सो डेवलप्ड नेशन में देखा जाए हाई प्रोपोर्शन होता है पीपल का जो सेकेंडरी और टर्सरी एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व ज़्यादा होते हैं। तो डेवलप कंट्रीज़ में देखा जाए तो वहाँ के लोग सेकेंडरी और टर्सरी एक्टिविटीज एक्टिविटीज़ में ज़्यादा इन्वॉल्व होते हैं। और डेवलपिंग कंट्रीज़ में देखा जाए तो हाई प्रोपोर्शन कहाँ पर ज़्यादा होता है, वर्क कोई काम है वो प्राइमरी सेक्टर में या प्राइमरी एक्टिविटीज़ में ज़्यादा होते हैं, एग्रीकल्चर वाले एरिया में हो गया। सो इसी वजह से इंडिया जो about 64% of the population engage in only agriculture. इसी वजह से बिकॉज इंडिया की जो 64% है वो सिर्फ और सिर्फ एग्रीकल्चर सेक्टर में ही इंगेज है। इसी वजह से इंडिया की जो पॉपुलेशन है वो मोस्टली प्राइमरी सेक्टर प्राइमरी एक्टिविटीज़ में एंगेज है। So proportion of the population depended on secondary and tertiary sector is about 13 और 20। सो जो इंडिया की पॉपुलेशन है जो सेकेंडरी और टर्सरी में कितने हैं, 13 और 20% है, ये इसमें बताया गया है। सो इसी हिसाब से so there are has been occupational shift in favour of secondary and tertiary sector because growing industries, industrialisation, urbanisation in recent time. But अब जो, जो इनमें जो डेटा आया है प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्सरी सेक्टर में वो काफ़ी फेवरेबल है, बिकॉज जो इंडस, जो इंडस्ट्रियलाइजेशन जो हुआ इंडिया में या जो अर्बनाइजेशन जो हो रहा है इंडिया में वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हुआ। इसी वजह से जो, जो ऑक्यूपेशनल जो स्ट्रक्चर है, जो टर्सरी सेकेंड, जो सेकेंडरी और टर्सरी सेक्टर का जो नंबर है, जो परसेंटेज है, जो इंगेज है, वो इंक्रीज हुई है इसी हिसाब से because of the industrialisation and the urbanisation in India. तो इस पॉइंट को भी आप याद रखना। देन अब इस पॉपुलेशन की हेल्थ भी अच्छी होनी चाहिए, ये सब चीज़ें हो तो health is the important component of the population composition which because which it affect the process of development. Because अगर हेल्थ अच्छी होगी तो उस नेशन के डेवलपमेंट में काफ़ी अच्छा पुश मिलेगा। अगर हेल्थ अच्छी ना होगी थी तो वो उस नेशन के डेवलपमेंट में थोड़ा ऑब्स्टेकल क्रिएट होंगे। So sustain effort of government programme have resisted significant improvement in the health condition of the Indian population. So government के ऐसे काफ़ी सारे प्रोग्राम होते हैं जो वो जो पॉपुलेशन के लिए, जो पॉपुलेशन की जो हेल्थ के लिए काफ़ी ज़्यादा चलाए जाते हैं ताकि जो हेल्थ कंडीशन रहे वो काफ़ी ठीक रहे उनकी इम्प्रूवमेंट के लिए। लाइक लाइक जो डेथ रेट है वो काफ़ी इंडिया में डिक्लाइन हुआ है पच्चीस परसेंट फ्रॉम द पच्चीस पर थाउजेंड। सो अगर थाउजेंड में देखा जाए तो पच्चीस इतना डिक्लाइन हो गया डेथ रेट, मतलब इंडिया के डेथ रेट में कमी आई है। तो इस हिसाब से देखा जाए तो इंडिया के हेल्थ में जो गवर्नमेंट जो, जो एक्सपेंडिचर कर रही है ठीक कर रही है, मतलब वो उसके इंडिया की पॉपुलेशन की हेल्थ को थोड़ा ठीक कर, इसी वजह से जो डेथ रेट है, डेथ रेट है वो काफ़ी कम हुआ है। सो डेथ रेट जो दो हज़ार जो उन्नीस सौ इक्यानवे देखा जाए जो पच्चीस परसेंट था वो अब दो हज़ार ग्यारह में कितना है, सेवन पॉइंट टू परसेंट है। तो इसी हिसाब से देखा जाता है सो गवर्नमेंट हेल्थ एक्सपेंडिचर इस वजह से इतना ज़्यादा करती है। और जब लाइफ, लाइफ एक्सपेंडिचर देखा जाए, लाइफ एक्सपेंडिचर मतलब कौन, मतलब आदमी की जो जीने की जो एज जो होती है, जो साल होते हैं वो कितना ज़्यादा है। सो लाइफ एक्सपेंसी देखा जाए उन्नीस सौ इक्यानवे में कितना था, छत्तीस साल से जो अब दो हज़ार बारह में कितना हुआ है, सड़सठ साल। तो वो भी लाइफ एक्सपेंसी भी बढ़ी है इंडिया में। तो इस चीज़ से पता चलता है वहाँ पर हेल्थ के कितने सारे प्रोग्राम चल रहे हैं। So the substantially improvement is the result of many factor including improvement in public health, prevention of infection disease, application of modern medical practice and diagnosis and treatment. तो ये जो चीज़ें फैक्टर जो इनकी जो में जो डेटा जो आ रहा है निकल के, जिसमें डेथ रेट कम हुआ है, जो लाइफ एक्सपेंसी एक्सपेंसी है वो काफ़ी इंक्रीज हुई है, तो ये सब होते हैं जो उनकी पब्लिक हेल्थ पर ज़्यादा फोकस करते हैं तब होता है, ये जो डिसीज़ है उन पर ज़्यादा वो उनको प्रिवेंट करते हैं तब होता है, या जो मॉडर्न मेडिकल प्रैक्टिस है उनमें ज़्यादा फोकस करते हैं, तो ये सारे फैक्टर तभी वर्क करते हैं। सो, इसके अलावा despite considerable achievement the health situation is matter of the major concern of India. जो हेल्थ सिचुएशन ये सब चीज़ें होने के बावजूद भी जो हेल्थ सिचुएशन है इंडिया में वो काफ़ी मेजर है और अभी भी कंसर्न पर है, सो कंसर्न है। So the per capita calorie consumption देखा जाए इंडिया में वो काफ़ी कम है जो रिकमेंडेबल लेवल जो दे रखे हैं उसके हिसाब से। एंड जो माल न्यूट्रिशन जो देखा जाए लार्ज परसेंटेज एरिया में अपनी पॉपुलेशन में देखा जाए वो काफ़ी ज़्यादा है। सो, अभी भी इंडिया के पॉपुलेशन के हिसाब से वो जो डेटा है वो अभी इतना फेवरेबल नहीं है। सो, इसमें ये बताने की कोशिश की गई है। सो, इसके अलावा सेफ ड्रिंकिंग वाटर मतलब पानी की फैसिलिटी, सेफ ड्रिंकिंग वाटर जो होती है पानी की फैसिलिटी लाइक, इसके अलावा basic sanita-, sanitation amenities are available to only one third of the rural population. So India में देखा जाए रूरल पॉपुलेशन है उसको, रूरल पॉपुलेशन जो वन थर्ड है उसको ही सिर्फ रूरल जो उसको ही सेफ ड्रिंकिंग वाटर की फैसिलिटीज़ है और प्लस उसको बेसिक सैनिटेशन है उसको प्रोवाइड है सिर्फ वन थर्ड पॉपुलेशन को। So these problem need to be tackle through an appropriate population policy. So जितने भी जो स्टेप ऑब्स्टेकल हैं या जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं उसको टैकल करना पड़ेगा किसी एक पॉपुलेशन पॉलिसी की वजह से, वजह से।
देन अब इसमें आगे देखते हैं एडोलसेंट पॉपुलेशन। जो एडोलसेंट पॉपुलेशन होती है वो क्या होती है। सो इसमें, इसमें देखा जाए the most significant feature of the Indian population is the size of adolescent population. So India की पॉपुलेशन का एक स्पेशल फीचर देखें तो इंडिया की पॉपुलेशन ये कि जो इंडिया की जो पॉपुलेशन है उसमें सबसे ज़्यादा बड़ा साइज है एडोलसेंट पॉपुलेशन, जो वर्किंग एज ग्रुप है। सो एडल्ट मतलब किशोर अवस्था जिसको बोला है बोलते हैं। So it constitute one fifth of the total population of the, और इसकी जो एरिया, इसका जो साइज देखा जाए पूरे पॉपुलेशन के वन फिफ्थ है। सो, मतलब बीस परसेंट देखा जाए तो बीस percent. So adolescent are generally, adolescent को कितना में उनको एडोलसेंट किशोर अवस्था जिसको बोला है वो जनरली क्या होते हैं, दस से लेके उन्नीस साल तक के बीच में जितने भी पॉपुलेशन है उसको बोला गया adolescent. So they are the most important resource for the future because ये आगे जाके इकोनॉमी में कंट्रीब्यूट करेंगे, इसी वजह से इसको काफ़ी मोस्ट इंपोर्टेंट रिसोर्स बोला गया। सो न्यूट्रिशन रिक्वायर्ड होता है इन सब एडोलसेंट को like higher than the those of normal child, मतलब नॉर्मल चाइल्ड के नॉर्मल चाइल्ड से कंपेयर किया जाए या एडल्ट से कंपेयर किया जाए तो इस एडोलसेंट एज ग्रुप को काफ़ी ज़्यादा न्यूट्रिशन की ज़रूरत पड़ती है। सो अगर, अगर प्योर न्यूट्रिशन होगा can lead it can lead to deficiency and stunted. So pure poor nutrition की वजह से इन सबको डेफिशिएंसी की प्रॉब्लम आएगी, लाइक स्टंटेड की स्टंटेड ग्रोथ, इस सब की प्रॉब्लम आएगी। But in India diet available to adolescent is inadequate in all nutrient. But India में देखा जाए जो डाइट की जो अवेलेबिलिटी है जो एडोलसेंट के लिए वो इनएडुकेटेड है, मतलब पूरी मतलब पूरी एडुकेट नहीं है, इनएडुकेट है, कुछ कमी है पूरे ऑल न्यूट्रिएंट्स में देखा जाए। So all the a large number of adolescent girl, मतलब गर्ल्स के जो देखा जाए एडोलसेंट जो गर्ल्स है दस से उन्नीस साल के बीच में जो गर्ल्स आती हैं वो सफ़र कर रही हैं एनीमिया। एनीमिया मतलब जो खून की जो कमी होती है, जो रेड सेल्स होते हैं उनकी कमी होती है। सो बिकॉज सो इस ये वो इतने एज की जो, जो एडोलसेंट जो गर्ल हैं वो एनीमिया का एनीमिया से सफ़र कर रहे हैं। So their problem have so far not received adequate attention in the process of development. So इनकी जो प्रॉब्लम है अभी तक कोई भी ऐसे एडुकेट ऐसे अटेंशन अभी इनको देखने को मिलेंगे नहीं मिली, और ना ही ऐसा कुछ डेवलपमेंट प्रोसेस अभी स्टार्ट नहीं हुए हैं, और कुछ हुए हैं तो उनमें ऐसा अच्छा रिजल्ट देखने को मिले नहीं मिला है। सो द एडोलसेंट गर्ल जो have to sensitize to the problem और दे कन्फ्रंट कन्फ्रंट। सो उनको जो प्रॉब्लम है जो एडोलसेंट गर्ल की, उनको थोड़ा सेंसिटाइज करना पड़ेगा, उनकी जो प्रॉब्लम उनको तो और तरीके से थोड़ा और चेंजेस में देखने पड़ेंगे। देन इसके अलावा जो अवेयरनेस जो है among them can be improve through the spread of literacy and education. So इनके बीच में जो अवेयरनेस है उसको इंक्रीज करने के लिए जो जो लिटरेसी है, जो एजुकेशन है, और ज़्यादा इसकी और ज़्यादा इंक्रीज करना पड़ेगा ताकि उनके बीच में अवेयरनेस और ज़्यादा आए। देन अब इसमें देखते हैं national population policy. So India की नेशनल पॉपुलेशन पॉलिसी जो टू थाउजेंड में स्टार्ट हुई थी, पर उससे पहले कुछ और भी डेटा है।
So recognize that the planning of families would improve individual health and welfare. So इसमें देखा जाए जो फैमिली प्लानिंग जो होती है, जो फैमिली प्लानिंग अगर ठीक से होगी तो फैमिली प्लानिंग पर ना ही कोई इकोनॉमिक बर्डन आएगा, ना ही कोई ज़्यादा हेल्थ इशूज़ देखने को मिलेंगे। बट सो इसी इसमें देखा गया कि it improve the individual health plus welfare. So government of India initiated comprehensive family planning programme in 1952। So government, government जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है वो 1952 में एक फैमिली प्लानिंग प्रोग्राम लेके आई, एक comprehensive family planning, planning programme. So the family welfare programme has sought to promote, मतलब एक क्या क्या चीज़ प्रमोट करती है, रेस्पॉन्सिबल एंड प्लान पेरेंटहुड, मतलब, मतलब एक रेस्पॉन्सिबल और प्लान पेरेंटहुड होना चाहिए, उसको प्रमोट कर, करती है। देन वॉलेंट्री बेसिस पर ये सब चीज़ें स्टार्ट होने को स्टार्ट हुई थी वॉलेंट्री। बट इसके बाद 2000 में नेशनल पॉपुलेशन पॉलिसी स्टार्ट हुई थी, जो इन सब जितने भी एफर्ट्स अब तक दिए गए थे उसका एक पूरा ये था, जितने आज तक एफर्ट हुए थे उसका ये पूरा वो सब्जुएट किए जाए, कमीशन किया जाए, तो वो पूरा बाद में निकल के आते हैं नेशनल पॉपुलेशन पॉलिसी। सो इस नेशनल पॉपुलेशन पॉपुले-, पॉलिसी सॉरी पॉलिसी जिसको एन पी पी 2000 बोला गया, तो it provide a policy framework for imparting free and compulsory school education for up to 14 years of age. मतलब इसमें ये दिया गया था कि जो स्कूल एजुकेशन को कंपलसरी उसको बनाया गया था जो 14 साल तक के बच्चों के लिए। Then reducing infant mortality rate, और जो मॉर्ट-, जो इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट था उसको भी कम करना था, लाइक बिलो 30 पर, मतलब जो इसकी जो इन्फेंट मॉर्टेलिटी जो उसको पर थाउजेंड में उसको कैलकुलेट करते हैं तो उसको भी थोड़ा उसको भी कम करना था। देन इसके अलावा achieving universal immunization of the children against the vaccine prevent disease, और जो वैक्सीनेशन हो रहा था, जो इंटरनेशनल जो वैक्सीन थी उसको भी पूरा यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन करना था बच्चों में। Then promoting delayed in marriage for the girls, और जो गर्ल्स मैरिज जो होती थी जल्दी, जिसको चाइल्ड मैरिज बोलता था, उसको ख़त्म करना था। और डिलेड मैरिज मतलब गर्ल्स की जो एज बना दी थी लाइक 21, सो 18 एज, 18 ईयर्स उसको कंफर्म कर दी, तो उसको और प्रमोट करना, लाइक गर्ल्स की शादी जितना डिले हो उतना अच्छा है। Promoting delayed marriage for the girls, girls के लिए डिलेड मैरिज को प्रमोट कर रहे थे, लाइक उसकी एक तो एज 18 कर दी थी, इतनी होनी चाहिए, तो इसमें ये है। देन इसके अलावा making family welfare for a people centred programme, मतलब एक पीपल सेंटर्ड प्रोग्राम स्टार्ट किया फॉर फैमिली वेलफेयर के लिए। सो ये सब चीज़ें इस नेशनल पॉपुलेशन पॉलिसी 2000 में ये सब चीज़ें थी। तो इसमें इसके अलावा एडोलेसेंट पर भी थोड़ा फोकस किया था। So it identified the adolescent as one of the major section. So इसमें जो एडोलेसेंट था उसको उस सेक्शन को काफ़ी मेजर सेक्शन की तरह ट्रीट किया गया, बिकॉज इट, एंड इसके अलावा population that need great attention, so इसको एज ए, ए इंपॉर्टेंट सेक्शन की तरह ट्रीट करने लगे। So beside nutrition requirement the policy puts greater emphasis on the और मतलब इनको उनको मतलब कुछ अलग ग्रेटर इंफॉर्मेशन इनको देने लगे on other important needs like adolescent including protection from the unwanted pregnancy and sexually transmitted disease. So unwanted pregnancy जो होती है प्लस जो सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीज होती है, इन चीज़ पर भी और ज़्यादा फोकस करने लगे एडोलेसेंट के और उस एज सेक्शन को फोकस करते हुए। सो इन चीज़ों पर भी नेशनल नेशनल पॉपुलेशन पॉलिसीज़ पर ये सारे प्रोग्राम भी इनके अंडर चलाए गए। देन इसके बाद it call program for that aim to towards encouraging delayed marriage. So इसमें भी encouraging delayed marriage and child bearing, education for adults and about the risk of unprotected sex, then making contraceptive service access, accessible and affordable, and then provide food, supplements, nutrition services, strengthening legal measure to prevent child marriage. तो ये सब चीज़ें इस एनपीपी के अंडर ये सब चीज़ें, इन सब चीज़ों के पॉइंट को या उन पर चीज़ों को फोकस करके चला पर चलना चलाया गवर्नमेंट ने। देन इसके बाद people are the nation's most vulnerable resources, मतलब पीपल जो है नेशन का मोस्ट वल्नरेबल रिसोर्सेज है and a well educated healthy population provides potential power. और जब कोई भी पॉपुलेशन जो होती है, एक एजुकेटेड पॉपुलेशन होती है, हेल्थी पॉपुलेशन होती है, वो क्या मतलब एक पोटेंशियल पावर को प्रोवाइड करती है, मतलब वो एक नेशन के लिए एक, एक पोटेंशियल क्रिएट होता है, पोटेंशियल पावर क्रिएट होती है अगर वो पॉपुलेशन हेल्थी होगी और एजुकेटेड होगी। इसमें ये बताने को, इसमें ये बताया। सो, आज के लेक्चर में बस इतना ही। अगर आपने upsc library को सब्सक्राइब नहीं किया तो please subscribe the UPSC library and press the bell icon for the more updates. धन्यवाद।